रोबर्ट टी कियो साकी के द्वारा लिखित पूस्तक रिच डैड पूर डैड की प्रस्तावना इसकी बहुत जरूरत है क्या स्कूल बच्चों को असली जिंदिगे के लिए तयार करता है मेरे ममे डैडी कहते थे मेहनत से पढ़ो और अच्छे नमबर लाओ क्योंकि एसा करो तो एक अच्छी तंक्वा वाले नोपरी मिलेगी उनके जीवन का लक्षा यही था कि मेरी बड़ी बहन और मेरी कालेज की सिक्षपूरी हो जाई उनका मानना था कि अगर कोलेज की सिक्षपूरी हो गई तो हम जिंदगी में ज़्यादा कामियाव हो सकेंगे जब मैंने 1976 मे अपना डिपलोमा हासिल किया मैं फ्लोरिडा स्टेट युनिवेस्टी में अकाउंटिंग में ओनर्स के साथ ग्रेजुएट होई और अपनी कक्षा में काफी उंचे स्थान पर रही तो मेरे ममी डैडी का लक्षय पूरा हो गया यह है उनके जिंदगी की सबसे बड़ी अस्टर प्लान के हिसाब से मुझे एक बिग एट अकाउंटिंग फर्म में नोकरी भी मिल गई अब मुझे उमीद थी एक लंबे करियर और कम उमर में रिटायर्मेंट की मेरे पती माइकल भी इसी रास्ते पर चले थे हम दोनों ही बहुत मेहंती परिवारों से आये जो बह पेटेंट लामें विशे सगेता रखने वाली वासिंग टन डेसी की एक मानियोई लाफर्म में नोकरी मिल गई और इस तरह उनका बविश्य भी सुनेरा लग रहा था उनके करियर का नक्सा साफ था और यह बात तै थी कि वे भी जल्दी रिटायर हो सकते थे हालांकि हम दोनों ही अपने करियर में सफल रहे परंतु हम जो सोचते थे हमारे साथ ठीक वैसा ही नहीं हुआ हमने कई बार नोकरियां बदली हालांकि हर बार नोकरिय बदलने के कारण सही थे परन्तु हमारे लिए किसी ने भी पेंशन योजना में निवेस नहीं किया हमारे रिटायर्मेंट फंड हमारे खुद के लगाई पैसों से बढ़ रहे थे हमारी शादी बहुत सफल गई और हमारे तीन बच्चे हैं उन में से दो कोलेज में हैं और तीसरा भी हाई स्कूल में गया ही है हमने अपने बच्चों को सबसे अच्छी सिक्षा दिलाने में बहुत सा पैसा लगाया 1996 में एक दिन मेरा बेटा स्कूल से घर लोटा स्कूल से उसका मो बंग हो गया था वह पढ़ाई से उप चुगा था मैं उन विशों को पढ़ने में इतना चाता समय क्यों बरबाद करूँ जो असली जिन्दगी में मेरे कामी नहीं आएंगे उसने विरोध किया बिना सोचे विचारई मैंने जवाब दिया क्योंकि अगर तुमारे अच्छे नमर नहीं आए तो तुम कभी कालेज नहीं जा पाओगे चाहे मैं कालेज जाओँ या ना जाओँ उसने जवाब दिया मैं अमीर बन कर दिखाऊंगा अगर तुम कालेज से ग्रेजवेट नहीं होगे तो तुम्हें कोई अच्छी नोकरी नहीं मिलेगी मैंने एक मां की तरह चिंतित और आसंकित होकर कहा बिना अच्छी नोकरी के तुम किस तरह अमीर बनने के सपने देख सकते हो मेरे बेटे ने मुश्करा कर अपने सिर को बोरियत बरे अंदाज में हिलाया हम यह चर्चा कई बार पहले भी कर चुके थे उसने अपने सिर को जुगाया और अपनी आंखे गुमाने लगा मेरी समझदारी वरिसला एक बार फिर उसके कानों के बितर नहीं गई थी हालांकि वह स्मार्ट और प्रबल इच्छा सक्टी वाला यूवक था मम्मी उसने बोलना शुरू किया और भासन सुनने के बार यह मेरी थी समय के साथ चलिए अपने चारों तरफ देखिए सबसे अमीर लोग अपनी शिक्षा के कारण इतने अमीर नहीं बने है माइकल जोर्डन और मैडोना को देखिए यहां तक की बीच में हारवड छोड़ देने वाले बिल गेट्स ने माइक्रोसुप्ट काईम किया आज भी अमेरिका के सबसे अमीर विखती है और अभी उनकी उमर भी 30 से 40 के बीच में है और उस बेशवाल पीचर के बारे में तो आपने सुना ही होगा जो हर साल 40 लाग डालर कमाता है जबकि उस पर दिमाकी तोर पर कमजोर होने का डिलेबल लगा हुआ है हम दोनों काफी समय तक चूप रहे अब मुझे यह समझ में आने लगा था कि मैं अपने बच्चों को वही सला दे रही थी जो मेरे माता पिता ने मुझे दी थी हमारे चारों तर्व की दुनिया बदल रही थी परंतु हमारी सला नहीं बदली थी अच्छी सिक्षा और अच्छे ग्रेड हासिल करना अब सभलता की गारंटी नहीं रह गए थे और हमारे बच्चों के अलावा यह बात किसी की समझ में नहीं आई थी मम्मी उसने कहा मैं आपकी और डैड़ी की तरह कड़ी मेनत नहीं करना चाता आपको काफी पैसा मिलता है और हम एक शांदार घर में रहते हैं जिसमें बहुती कीमती समान है अगर मैं आपकी सला मानूँगा तो मेरा हाल भी आपकी ही तरह होगा मुझे भी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी ताकि मैं और ज़्यादा टेक्स बर्स कूँ वैसे भी आज की दुनिया में नोखरी की सुर्क्षा तो बची नहीं है मैं यह जानता हूँ कि छोटे और सही आकार की फर्म कैसी होती है मैं यह भी जानता हूँ कि आज के दोर में कालेज के सनातकों को कम तनख़वा मिलती है जबकि आपके जमाने में उन्हें ज्यादा तनक्वा मिला करती थी डोक्टर को देखी वे अब उतना वैसा नहीं कमाते जितना पहले कभी कमाया करते थे मैं जानता हुँ कि मैं रिटाइर्मेंट के लिए समाजीक सुर्क्षा या कंपनी पेंसरपर बरोशा नहीं कर सकता अपने सวालों के मुझे नई जवाब चाहिए वे हैं सही था उसे नई जवाब चाहिए थे और मुझे भी मेरे मैताविता की सलाय उन लोगों के लिए सही हो सकती थी जो 1945 के पहले पैदा हुए थे पर यह उन लोगों के लिए विनासकारी सावित हो सकती थी जिनोंने तेजी से बदल रही दुनिया में जनम लिया था अब मैं अपने बच्चों से यह सिदिसी बात नहीं कह सकती थी स्कूल जाओ, अच्छे ग्रेड असिल करो और किसी सुरक्षित नोकरी की तलास करो मैं जानती थी कि मुझे अपने बच्चों की सिक्षा को सही दिसा देने के लिए नए तरीकों की खोज करनी होगी एक माँ और एक अकाउंटेन होने के नाते मैं इस बात से परिशान थी कि स्कूल में बच्चों को धन संबंदी सिक्षा या वित्तिय सिक्षा नहीं दी जाती हाई स्कूल खतम होने से पहले ही आज के युगाउं के पास अपना क्रेडिट कार्ड होता है यह बात अलग है कि उन्होंने कभी धन संबंदी बाठेकर में भाग नहीं लिया होता है और उन्हें यह भी नहीं पता होता कि इसे किस तरह निवेश किया जाता है इस बात का ग्यान तो दूर की बात है कि क्रेडिट काड़ पर चक्रवर्दी ब्याज की गरना किस तरह की जाती है इसे आसान वासा में कहें तो उन्हें धन सम्मंदी सिक्षन नहीं मिलती और यह ग्यान भी नहीं होता कि पैसा किस तरह काम करता है इस तरहे वे उस दुनिया का सामना करने के लिए कभी तयार नहीं हो पाते जो उनका इंतजार कर रही है एक एसी दुनिया जिसमें बचत से ज़्यादा मैतव खर्च को दिया जाता है जब मेरा सबसे बड़ा बेटा कॉलेज की शुरुवाती दिनों में अपने क्रेडिट कार्ड को लेकर करज में डूब गया तो मुझे उसके क्रेडिट कार्ड को नस्ट करने में उसकी मदद करनी पड़ी साथ ही मैं ऐसी तरकीब भी खोजने लगी जिससे मेरे बच्चों में पैसे की समझ आ सके पिछले साल एक दिन मेरे पती ने मुझे अपने ओफिस से फोन किया मेरे सामने एक सजन बैठे हैं और मुझे लगता है कि तुम उनसे मिलना चाओगी उन्होंने कहा उनका नाम रबर्ट कियोसा की है वे एक व्यवसाई और निवेसक हैं तथा वे एक सेक्षनिक उतपात का पेटेंट करवाना चाते हैं मुझे लगता है कि तुम इसी चीज की तलास कर रही थी जिसकी मुझे तलास थी मेरे पती माईक रबर्ट कियोसा की द्वरा बनाई जा रहे नए सेक्षनिक उतपात कैस्पलों से इतने प्रवावित थे कि उन्होंने इसके परिक्षन में हमें बुलवा लिया यह एक सेक्षनिक खेल था इसलिए मैंने स्थानिया विस्विदेल में पढ़ रही अपनी 19 वर्ष यह बेटी से भी पुछा कि क्या वह मेरे साथ चलेगी और वह तैयार हो गई इस खेल में हम लगवग 15 लोग थे जो तीन समुव में विबाजिक थे माइक सही थे मैं इसी तरह के सेक्षनिक उतबात की खोज कर रही थी यह किसी रंगीन मोनोपली बोर्ड की तरह लग रहा था जिसके बीच में एक बड़ा सा चूहा था परन्तु मोनोपली से यह इस तरह अलग था कि इसमें दो रास्ते थे एक अंदर और दूसरा बाहर खेल का लक्षय था अंदर वाले रास्ते से बाहर निकलना जिसे रावर्ट चूहा दोड कहते थे और बाहरी रास्ते पर पहुँझना या तेज रास्ते पर जाना रावर्ट के मुताबिक तेज रास्ता हमें यह बताता है कि असली जिन्दगी में अमीर लोग किस तरह पैसे का खेल खेलते हैं राबट ने हमें चुहा दोड के बारे में बताया अगर आप किसी भी ओसत रूप से शिक्षित कड़ी मेनत करने वाले आदमी की जिन्दगी को देखें उसमें आपको एक साही सफर दिखेगा बच्चा पैदा होता है, स्कूल जाता है, माता पिता खुश हो जाते हैं क्योंकि बच्चे को स्कूल में अच्छे नमर मिलते हैं और उसका दाखिला कालेज में हो जाता है बच्चा सनातक हो जाता है और फिर योजना के अनुसार काम करता है वह किसी आसान शुरक्षित नोकरी या करियर की तलास करता है बच्चे को एसा ही काम मिल जाता है शायद वह डोक्टर या वकिल बन जाता है या वैसे नामे बरती हो जाता है या फिर वह सरकारी नोकरी करने लगता है बच्चा पैसे कमाता है उसके पास थोक में क्रेडिट कार्ड आने लगते हैं और अगर अब तक उसने खरीदारी करना शुरू नहीं किया है तो अब जम कर खरीदारी शुरू हो जाती है खर्च करने के लिए पैसे पास में होते हैं तो वह उन जगों पर जाता है जहां उसकी उमर के ज़्यादा नोजवन जाते हैं लोगों से मिलते हैं, डेटिंग करते हैं और कभी कवार शादी भी कर लेते हैं अब जिंदगी में मज़ा आ जाता है क्योंकि आज कल पुरूस और मैलाएं दोनों नोभरी करते हैं दो तनकोएं बहुत सुखत लगती है पती-पत्नी को लगता है कि उनकी जिंदगी सफल हो गई है उन्हें अपना वविशय सुनायरा नजर आता है अब वे घर, कार, टेलिवजिन खरीदने का फैसला करते हैं सुट्या मनाने कहीं चले जाते हैं और फिर उनके बच्चे हो जाते हैं बच्चों के साथ उनके खर्चे भी बढ़ जाते हैं कुशहाल पती-पत्नी सोचते हैं कि ज़्यादा पैसा कमाने के लिए अब उन्हें ज़्यादा मेनत करना चाहिए उनका करियर अब उनके लिए पहले से ज़्यादा माइने रखता है वे अपने काम में ज़्यादा मेहनत करने लगते हैं ताकि उन्हें पर्मोशन मिल जाए या उनकी तनक्वाएं बढ़ जाए तनक्वाएं बढ़ती है पर उसके साथी दूसरा बच्चा भी पैदा हो जाता है अब उन्हें एक बड़े घर की जरूरत महसूस होती है वे नोकरी में और भी ज़्यादा मेहनत करते हैं बेहतर करमचारी बन जाते हैं और ज़्यादा मन लगा कर काम करने लगते हैं ज़्यादा विशेसग्यता हासिल करने के लिए वे एक बार फिर किसी स्कूल में जाते हैं ताकि वे ज़्यादा पैसा कमा सकें हो सकता है कि वे दूसरा काम भी खोज लें उनकी आमदनी बढ़ जाती है परन्टू उस आमदनी पर उन्हें इनकम टेक्स भी चुकाना पड़ता है यही नहीं उन्होंने जो बड़ा गर खरीदा है उस पर भी टेक्स देना होता है इसके अलावा उनने समाजिक सुरक्षय कर का टेक्स तो चुका नहीं है इसी तरह बहुत से टेक्स चुकाते चुकाते उनकी तनक्वा चुक जाती है वे अपनी बड़ी हुई तनक्वा लेकर घर आते हैं और हैरान होते हैं कि इतना सारा पैसा आखिर कहां चला जाता है भविश्य के लिए बचत के इसाब से वे कुछ म्यूचिल फंड भी खरीद लेते हैं और अपने क्रेडिट कार्ड से घर का किराना खरीदते हैं उनके बच्चों की उमर अब 5 या 6 साल हो जाती है इसके साथ ही उनने अपने रेटायर्मेंट के लिए पैसा बचाने की चिनता भी सताने लगती है 35 साल पहले पैदा हुए यह खुशाल धंपती अब अपने नोकरी के बाकि दिन चुहादोड और में फंसकर बिताते हैं वे अपनी कमपनी के मालिकों के लिए काम करते हैं सरकार को टेक्स चुकाने के लिए काम करते हैं और पैंक में अपनी गिर्वी संपती तथा क्रेडिट काड के करज को चुकाने के लिए काम करते हैं फिर वे अपने बच्चों को यह सला देते हैं कि उन्हें मन लगा कर पढ़ चलती है इसे चुहा दोड कहते हैं चुहा दोड से निकलने का एक ही तरीका है और वह यह है आप अकाउंट्स और इन्वेस्टमेंट दोनों चेतरों में निपुन हो जाएं दिक्कत यह है कि इन दोनों ही विश्यों को बोरिंग और कठिन मना जाता है मैं खुद एक सीपी हू और मैंने बिग एट अकाउंटिंग फर्म के लिए काम किया है मुझे यह देखकर ताजुब हुआ कि रावर्ट ने इन दोनों बोरियत और कठिन विश्यों को सीखना इतना रोचक सरल और रोमान्चक बना दिया था सीखने की प्रकिरिया इतनी अच्छी तरह से चुपा ल लगा खेल के दोरान हम दोनों ऐसे विशों पर बात कर रहे थे जिनके बारे में हमने पहले कभी बाते नहीं की थी एक लेखा पाल होने के कारण इंकम स्टेडमेंट और बैलेंस सीट से जुड़ा खेल खेलने में मुझे कोई परिशानी नहीं हुई मैंने खेल के नियम और इसकी बारिकियां समझाने में अबनी बेटी और दूसरे लोगों की मदद भी की उस रोज मैं चुहादोड से सबसे पहले बाहर निकली और केवल मैं ही बाहर निकल पाई बाहर निकलने में मुझे 50 मिनट का समय लगा हालांकि खेल लगब तीन गंटे तक चला मेरी टेबल पर एक बैंकर बैठा था इसके लावा एक वेफसाई था और एक कंप्यूटर प्रोग्रामर भी था मुझे यह देखकर बहुत एरानी होई कि इन लोगों को अकाउंटिंग या इन्वेस्टमेंट के बारे में इतनी कम जानकारी है जबकि यह विशे उनकी जिंदगी में कितने ज्यादा एमियत रखते थे मेरे मन में यह सवाल भी उठ रहा था कि वे असल जिंदगे में अपने पैसे देले के कारूबार को कैसे समबलते होंगे मैं यह समझ सकती थी कि मेरी 19 साल के बेटी क्यों नहीं समझ सकती पर यह लोग तो उससे दुगनी उमर के थे और उन्हें यह बात समझ में आनी चाहिए थी चुहादोड से बाहर निकलने के बाद मैं दो गंटे तक अबने बेटी और इन सिक्षित अमीर वेसकों को पासा फेंगते और अपना बाजार पहलाते देखती रही हालांकि मैं खुश थी कि वे लोग कुछ नया सीख रही थे लेकिन मैं इस बात से बहुत परेशान और विचलित थी वेसक लोग समाने अकाउंटिंग और इन्वेस्टमेंट के मूलबूत पिंदों के बारे में कितना कम जानते थे उन्होंने अपने इन्कम स्टेटमेंट और अपनी बैलेंस सीट के आपसी सम्मंद को समझने में भी बहुत समय लगाया अपनी संपति खरीदते और बेशते से में उन्हें ध्यानी नहीं रहा कि हर सोदे में उनकी महिने के आमदनी पर असर पड़ रहा है मैंने सोचा असल जिन्दिए में इसे करोणों लोग होंगे जो पैसे के लिए सिर्फ इसलिए परेशान हो रही है क्योंकि उन्होंने ये दोनों विशे कभी नहीं पड़े मैंने मन में सोचा बगवान का शुक्र है कि हमें मजा आ रहा है और हमारा लक्षा खेल में जीतना है जब खेल खतम हो गया तो रावर्ट ने हमें पंदरे मिनट तक कैश पलो पर चर्चा करने और इसकी समिक्षा करने के लिए कहा मेरी टेबल पर बैठा भी अफसाई खुश नहीं था उसे खेल पसंद नहीं आया था मुझे यह सब जानने की कोई जुरूट नहीं है उसने जोर से कहा मेरे पास इन सब के लिए अकाउंटेंट बेंकर और वकील है जिनें यह सब मालूम है रावर्ट का जवाब था क्या आ आयवे लोग स्मार्ट होते हैं परंतु उन में से ज्यादातर अमीर नहीं होते हैं चुकि हमारे स्कूल में वह सब नहीं सिखाते जो अमीर लोग जानते हैं इसलिए हम इन लोगों को सला देते हैं परंतु एक दिन जब आप किसी हाईवे पर कार से जाते हैं आप ट्रेफि तरफ देखते हैं और आपको वहां आपका बेंकर भी उसी हाल में नजराता है इससे आपको हालात का अंदाज़ा हो जाएगा कंप्यूटर प्रोग्रामर भी इस खेल से प्रवावित नहीं हुआ था यह सीखने के लिए मैं साफ्टेर खरीद सकता हूँ बेंकर जरूर परवावित हुआ था मैंने स्कूल में अकाउंटिंग सीखा था परन्तु मैं अब तक यह नहीं समझ पाया था कि इसे असल जिंदगी में किस तरह काम में लाया जाए अब मैं समझ गया हूँ मुझे चुहा दोड़ से बाहर निकलने के लिए खुद को तयार करने की जरूरत है परन्तु मेरी पूत्री के विचारों से मैं सबसे ज़्यादा रोमान चित हुई उन्होंने कहा मुझे सीखने में बड़ा मजाया मैंने इस बार में बहुत कुछ सीखा कि पैसा असली जिंदगी में किस तरह काम करता है और इसका निवेश किस तरह करना चाहिए फिर उसने आगे कहा अब मैं जानती हूँ कि मैं अपने काम करने के लिए किस तरह का व्यवसाई चुनू और यह व्यवसाई चुनने का कारण नोकरी की सुरक्षा उससे मिलने वाले फाइदे या तनक्वा नहीं होगे अगर मैं इस खेल में सिखाए जाने वाली बातें सीख जाती हूँ तो मैं कुछ भी करने के लिए आजाद हूँ और वह सीखने के लिए आजाद हूँ जो मैं दिल से सीखना चाहती हूँ अभी तक मुझे उस खेल को सीखना पड़ता था जिससे मुझे नोक्री पाने में मदद मिले अब मैं यह खेल सीख जाती हूँ तो मुझे नोक्री की सुरक्षा और सामाजिक सुरक्षा की ज़्यादा चिंता नहीं होगी जैसी की मेरी बहुत सी सहलियों को होती है खेल खत्म होने के बाद मुझे रोवर्ट से बात करने के लिए ज़्यादा समय नहीं मिला हमने उसकी योजना पर आगे बातें करने के लिए बाद में मिलने का फैसला किया इतना तो मैं जानती थी कि इस खेल के बाहने रोवर्ट यह चाहते थे कि लोगों में पैसे की बेतर समझ विक्षित हो जाए यही कारण था कि मैं उनकी योजनाओं के बारे में ज़्यादा जानने के लिए उच्शुक थी मेरे पती और मैंने रावर्ट और उनकी पत्री के साथ अगले अपते डिनर मिटिंग रख ले हलंकि यह है हमारा पहला समाजिक मेल जोलदा फिर भी मुझे ऐसा मैसूस हो रहा था जैसे हम एक दूसरे को बर्सों से जानते हो हमने पाया कि हमें बहुत से बाते एक जैसी है हमने बहुत से विशों पर बातें की खेलों नाटकों रेस्तराओं और सामजिक आर्थिक विशों पर हमने बदलती होई दुनिया के बारे में बातें की हमने इस मुद्धे पर बहुत समय तक विचार किया कि ज्यादातर अमेरिकी कैसे अपने रिटायर्मेंट के लिए बहुत कम पैसा बचा पाते हैं या बिल्कुल नहीं बचा पाते हमने सामाजिक सुरक्षा और मेडिकेर की लगवग दिवालिया हालात पर विचर्चा की क्या हमारे बच्चों को साड़े साथ करोड वरद लोगों के लिए रिटायर्मेंट के लिए पैसा चुकाना होगा हम हैरान थे कि लोग पेंशन योजना के बरों से बैठकर कितना बड़ा खत्रा मोल ले रही है रावर्ट की सबसे बड़ी चिंता यह है थी कि अमीरों और गर इसकी उमर में रिटायर होने में सफल हो गए थे वे काम इसलिए कर रहे थे क्योंकि उन्हें भी वही चिंता थी जो मुझे अपने बच्चों को लेकर सता रही थी वे जानते हैं कि दुनिया बदल चुकी है परन्तु इसके बावजूद शिक्षा पदतियां बिलकुल नही आने वाले हैं और वे एसी दुनिया के लिए तैयारी करते हैं जिसका आप नामों निसान भी नहीं बचा है आज आप किसी भी बच्चे को जो सबसे खतरनाक सला दे सकते हैं वह है यह है स्कूल जाओ अच्छे नंबर लओ और सुरक्षित नोकरी ढूंड़ो उन्होंने कहा यह पुरानी सला है और यह खराब सला है अगर आप यह देख सकते हैं कि एसिया यूरोप दक्षिन अमेरिका में क्या हो रहा है तो आप भी उतनी ही चिंतित होंगी जितनी की मैं रवट के अनुसार यह बुरी सला है क्योंकि अगर आप चाते हैं कि आपके बच्चे का बव मेरी तरह के लोग अलग तरह के नियमों से खेलते हैं और आपकी तरह के लोग पुराने नियमों की लीक पर ही चलते रहते हैं उन्होंने कहा क्या होता है जब कोई कोर्परेशन स्टाफ कम करने की गोश्णा करता है लोगों को नोकरी से निकाल दिया जाता है परिवार तबाव हो जाते हैं बेरोजगारी बढ़ जाती है हाँ परन्तु कंपनी पर इसका क्या आसर पड़ता है खासकर जब वह है कंपनी स्टोक एक्षेंज में दर्ज हो जब स्टाफ कम करने की गोस्टा होती है तो स्टाफ की कीमते बढ़ जाती है मैंने कहा जब कंपनी तनक्वा का खर्चा कम करती है तो बाजार इस बात को पसंद करता है एसा चाहे स्टाफ कम करने के लिए किया जाए या फिर कंप्यूटर के मादम से किया जाए उन्होंने कहा आप ठीक कह रही है और जब स्टाक की कीमते बढ़ती है तो मेरी तरफ से लोग यानी जिनके पास उस कंपनी के शेयर होते हैं वे ज़्यदा अमीर हो जाते हैं अलग तरह के नियमें से मेरा यही आश्या है करमचारी हारते हैं मालिक और निवेसक जीतते हैं रावट करमचारी और मालिक के बीच के फरक को समझा रही थे यह फर्क था अपनी किस्मत पर खुद अपना नियंतर्ण होना या फिर आपकी किस्मत पर किसी दूसरे का नियंतर्ण होना परंतु जादातर लोग यह नहीं समझ सकते कि ऐसा क्यों होता है मैंने कहा उन्हें लगता है कि यह ठीक नहीं है उनका जवाब था इसलिए तो बच्चों से यह कहना मुर्गता है अच्छी सिक्षा प्रापत करो यह सोचना मुर्गता है कि स्कूलों में दी जा रही सिक्षा से बच्चे उस दुनिया का सामना करने के लिए तैयार हो जाएंगी जिसमें विकालेज के बात पहुंचने वाले हैं हर बच्चे को ज़्यादा सिक्षा की जरूरत है एक अलग तरह की शिक्षा की और उन्हें नए नियमों को जानने की भी जरूरत है अलग तरह के नियमों को जानने की धन के कुछ नियम होते हैं, जिन से अमीर लोग खेलते हैं, और धन के कुछ और नियम होते हैं, जिन से बाकी 95% लोग खेलते हैं, और ये 95% लोग उन नियमों को अपने घर और स्कूल में सीखते हैं, इसलिए आज कल किसी बच्चे से यह कहना खतरनाक है, मन लगा कर पढ़ो और अच्छी नोकरिक हो जो, आज बच्चों को अलग तरह की सिख्षा की जरूरत है, और आज की सिख्षा निती उन्हें कुछ मूलबूत बातें नहीं सिखा पा रही है, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि क्लास रूम में कितने कंप्यूटर रखे हैं, या स्कूल कितना पैसा खर्च कर रहे हैं, जब सिख्षा निती में यह विशे ही नहीं है, तो उसे किस तरह पड़ाया जा सकता है, अब सवाल यह उठता है, किस तरह माताबिता अपने बच्चों को यह सिखा सकते हैं, जो वे स्कूल में नहीं सिख पातें, आप अपने बच्चों को एकाउंटिंग किस तरह सिखाते हैं, क्या इससे वे बोर नहीं हो जाते हैं, और आप उसे किस तरह निवेश करना सिखाएंगे, जब एक पालक के रूप में आप खुद निवेश के खत्रे से टरते हैं, अपने बच्चों को सुरक्षे जीवन के लिए तैयार करने के बज़ाएं, मैंने यह बेतर समझा कि उन्हें रोमान्चक जीवन के लिए तैयार किया जाएं, तो आप किस तरह किसी बच्चे को धनों और उन सब चीज़ों के बारे में सिखा सकते हैं, जिन पर हमने अभी विचार किया हैं, मैंने रावट से पूछा, हम किस तरह इसे माता-पिता के लिए आसान बना सकते हैं, खास कर तब जब उन्हें खुद ही इसकी समझ नहीं हो, उन्होंने कहा, मैंने इस विशे पर एक पुस्तक लिखी है, वह है पुस्तक कहा है, मेरे कम्प्यूटर में, यह बर्सों से वहीं बिखरी पड़ी है, मैं कभी कवार उसमें, कुछ बातें जोड़ देता हूँ, परन्तु मैं आज तक उसे कभी कठा नहीं कर पाया, मैंने इस पुस्तक को तब लिखना शुरू किया था, जब मेरी पहली किताब बेस्ट सेलर हो गई थी, परन्तु मैं अभी तक अपनी नई किताब को पूरा नहीं कर पाया हूँ, यह अभी भी खंडों में है, और यह पुस्तक निश्चित रूप से खंडों में ही थी, उन बेतरतिव खंडों को पढ़ने के बाद, मैंने यह फैसला किया कि पुस्तक निश्चित रूप से बेतरीन थी और समाज में इसकी बहुत जरूरत थी, खास कर एसे लोगों में जब दुनिया तेजी से बदल रही थी, हम दोनों ततकाल इस निर्णे पर पहुंचे कि मैं रावट की पुस्तक में सहलेखक बन जहूँ, मैंने उनसे पूछा कि उनके विचार से किसी बच्चे को कितनी वितिया आई की जरूरत होती है, उन्होंने कहा कि यह बच्चे पर निर्वर करता है, अपने बच्चमन में उन्होंने यह जान लिया था, कि वे अमीर बनना चाते थे, और उन्हें एक ऐसे पिता सुरूब व्यक्ति मिल गई, जो अमीर थे, और जो उनका मार्क दर्शन करने के इच्चुख भी थे, रावट का कहना था, कि शिक्षा ही सफलता की नीम है, जिस तरह सकूल में सिखे गई बातें बहुत मैत्वपूर्ण होती है, उसी तरह धन संबंदी, समझ और बोलने की कला भी मैत्वपूर्ण होती है, आगे की काने रावट के दो डेडियों के बारे में हैं, जिन में से एक अमीर है और दूसरे गरीब, जिनके जरिये रावट उन रहष्यों को बताएंगे जो उन्होंने अपने जीवन में सिखे हैं, दोनों डेडियों के बीच का अंतर एक खास बात उजागर करता है, इस पुस्तक को मैंने बढ़ाया है, जिसमें कुछ जोड़ा और गटाया है, और इसे व्यवस्तित करने के लिए काम किया है, जो अकाउंटेंट इस पुस्तक को पड़े, उनसे मेरा यही कहना है कि, वे अपने किताबी ज्यान को एक तरव रख दें, और अपने दिमाग में रोबर्ट के सिदांतों को गुस जाने दे, हलांकि उन मेंसे कई सिदांत पहली नजर में गलत लगेंगे, अकाउंट्स के सिदांतों की बुनियादी बातों को चुनोत्ती देते लगेंगे, परंतु यह याद रखें, कि वे एक मैतोपोन दरश्टी देते हैं कि किस तरह सचे निवेसक अपने निवेस के फैसलों का विशलेशन करते हैं जब हम अपने बच्चों को स्कूल जाने, मेहनत से पढ़ने और अच्छी नोकरी पाने की सला देते हैं तो अक्सर हम ऐसा सांसकर्तिक आदतों के करन करते हैं ऐसा करना हमेशा सही चीज मानी गई है जब मैं रावर्ट से मिली तो उनके विचारों ने शुरू में तो मुझे चोंका दिया दो डैडियों के साथ पले बड़े रावर्ट के सामने दो अलग-लग लक्षे होते थे उनके पड़े लिखे डैडियोंने कर्परेशन में नोवरी करने की सला देते थे और उनके अमीर डैडियोंने कॉर्परेशन का मालिक बने की सला देते थे दोनों ही कामों में सिक्षा की जरूरत थी परंतु पढ़ाई के विशे बिलकुल अलग लग थे पढ़ेलिके डैडी रावर्ट को स्मार्ट बनने के लिए प्रोचसाइद करते थे अमीर डैडी रावर्ट को यह जानने के लिए प्रोचसाइद करते थे किस तरह समार्ट लोगों की सेवाईं ली जाएं दो डेडियों के होने से कई समश्चाएं भी पैदा हुई रावट के असली डेडि हवाई राज्ये के सिक्षा परमुक थे जब रावट 16 साल के हुए तो उन्हें इस बात की कोई खास चिंता नहीं सता रही थी अगर तुम्हें अच्छे नमर नहीं मिलते तो तुम्हें कोई अच्छी नोकरी नहीं मिलेगी वे पहले से ही ये जानते थे कि उनके करियर का लक्षय था कॉर्परेशन का मालिक बनना ने कि उसमें नोकरी करना सच तो यह है कि अगर हाई स्कूल में समझदार और मेहंती परामर्जदाता नहीं मिला होता तो रावर्ट कभी कालेज नहीं गई होते वे इस बात को मानते हैं वे दोलत कमाने के लिए बेताब थे परंतु वे आखिर कारमानी गई कि कालेज की सिक्ष्या से भी उन्हें फाइदा हो सकता है दरसल इस पुस्तक में दिये गए विचार शायद बहुत से माता पिताओं को करांतिकारी और अतिशोक्ति पूर्ण लगेंगे कई लोगों को तो अपने बच्चों को स्कूल में रखने में भी काफी परेशानी, काफी मेनत करनी पड़ती है परन्तु बदलते हुए समय को देखते हुए हमें नई और जो किमबरे विचारों की तरफ ध्यान देने की जरूरत है अपने बच्चों को करमचारी बनने की सला देने का मतलब यह है कि हम उन्हें जिन्दगी भर अपनी खून पसेने की कमाई से इंकम टेक्स और भी नहीं जाने कितने टेक्स चुकाने की सला देते हैं और इसके बाद भी पेंशन की कोई गारंटी नहीं होती और यह है सच है कि आज के जमाने में टेक्स किसी व्यक्ति का सबसे बड़ा खर्च है हकीकत में ज्यादातर परिवारतों जन्वरी से आदी मई तक सिर्फ अपने टेक्स चुकाने के लिए ही सरकार की नोकरी करते हैं आज नई विचारों की बहुत जुरूरत है और यह है पुस्तक हमें नई विचार देगी रावर्ट का दावा है कि अमीर लोग अपने बच्चों को अलग तरह की शिक्षा देते हैं वे अपने बच्चों को घर पर सिखाते हैं डीनर टेबल पर सिखाते हैं हो सकता है कि ये विचार वे नए हो जिन पर आप अपने बच्चों से बात करते हों परंतो उन पर नज़र डालने के लिए धन्यवाद और मैं आपको सला देती हूँ कि आप खोज करते रहें एक माँ और एक CPA होने के नाते मैं तो यही सोचती हूँ कि अच्छे नंबर लाना और एक बड़ी अनोकरी पा लेना एक पुराना विचार है हमें अपने बच्चों को नए तरह के विचार देने होंगे हमें उन्हें अलग तरह की सिक्षा देनी होगी शायद हम अपने बच्चों को यह सिखाएं कि अच्छे करमचारी होने के साथ साथ वे अपना खुद का निवेश कोर्परेशन भी खोल सकें दोनों का यह तालमेल बढ़िया रहेगा एक माह होने के नाते मुझे उमीद है कि यह पुस्तक सभी अभीवावकों के लिए फाइदे मंद होगी रावट लोगों को यह बताना चाहते हैं कि कोई भी व्यक्ति अगर ठान ले तो अमीर बन सकता है अगर आप एक माली या गेट की पर है या पूरी तरह वेरुजगार है तो भी आप में खुद को अपने और अपने परिवार के लोगों को धन संबंदी बातें सिखाने की काबलियत है यह याद रखें कि धन संबंदी बुद्धी वह दिमागी तरीका है जिससे हम अपनी धन संबंदी समश्याओं को सुलजाते हैं आज हम एसे विश्व याप्टी तकनिकी परिवर्तनों का सामना कर रहे हैं जिनका सामना हमने आज से पहले कभी नहीं किया किसी के पास भी जादू की पुड़िया नहीं है परन्तु एक बात तो तय है एसे परिवर्तन हमारे सामने आने वाले हैं जो हमारे यथाप्ट से परे हैं कौन जाने वो विश्याँ हमारे लिए क्याल आता है पर जो भी हो हमारे पास दो मूलबूत विकल्ब मुझूद है या तो हम सुरुक्षा की रापर चलें या फिर हम स्मार्ट बनकर खुद को धन सम्बंदी क्षेत्रों में सिक्षित करें और अपने बच्चों की धन सम्बंदी परतिबा को भी जाकरीत करें शेरान लेक्टर धन्यवाद आईए चलतें अध्याए एक की तरफ रिच डैड पूर डैड रावर्ट कियो साकी के अनुसार अध्याए एक रिच डैड पूर डैड रोवर्ट कियो साकी के अनुसार मेरे दो डैड़ी थे एक अमीर और दूसरे करीब एक बहुत पड़े लिखे और समझधार थे वे PhD और उन्होंने अपने चार साल के undergraduate कार्वे को दो साल से भी कम समय में कर लिया था इसके बाद वे आगे पढ़ने के लिए Stanford University, University of Chicago तता North Western University गए और यह जब उन्होंने पूरी करह से scholarship के सारे किया मेरे दूसरे डेड़ी आठवें से आगे नहीं पड़े थे, दोनों ही अपने करियर में सफल थे, दोनोंने जिंदगी भरकड़ी मेहनत की थी, दोनोंने यह काफी पैसा बनाया था परंतो उन्हों में से एक तो पूरी जिंदगी के लिए परिशान होते रहे और दूसरे हवाई के सबसे अमीर विक्तियों में से एक बन गई एक डैड़ी के मरने पर उनके परिवार, सर्च और जरूर्द बंदों को करोडों डोलर की दोलत मिली और दूसरे अपने पीछे कर्द छोड़ कर मर गई मेरे दोनों डैड़ी इरादे के पक्के, सम्तकारी और प्रभावशा ली थे दोनों ने मुझे सला दी परन्तों उनकी सलाएं एक सी नहीं थी दोनों इस शिक्षा पर बहुत जोर देते थे परन्तों उनके दोरा सुझाए गए पढ़ाई के विशे अलग-अलग थे अगर मेरे पास केवल एक ही डैड़ी होते तो मैं या तो उनकी सलाएं मान लेता या फिर उसे ठुकरा देता चुकि सला देने वाले दो थे इसलिए मेरे पास दो विरोधावासी विचार होते थे किसी भी एक विचार को सीधे-सीदे मान लेने या नए मानने के बज़ाए मैं उनकी सलाओं पर काफी सोस विचार करता उनकी तुलना करता था और फिर खुद के लिए फैसला किया करता था समझ्चा यह है थी कि अमीर डेडी अभी अमीर नहीं थे और गरीब डेडी अभी गरीब नहीं थे दोनों ही अपने करियर शुरू कर रहे थे और दोनों ही दूलत तथा परिवार के लिए मेहनत कर रहे थे परंतु पैसे के बारे में दोनों के विचयार और नजरिये एकदम अलग थे उधरन के तोर पर एक डेड़ी कहते थे पैसे का मोह ही सभी बुराईयों की जड़ है जब कि दूसरे डेडी कहा करते थे पैसे की कमी ही सभी बुराईयों की जड़ है जब मैं छोटा था तो मुझे दोनों डेडीयों की अलग-अलग सलाओं से दिक्कत होती थी एक अच्छा बच्चा होने के नते मैं दोनों की बाते सुनना चाहता था पर एसानी यह है थी कि दोनों एक सी बाते नहीं करते थे उनके विचारों में जमीन आस्मान का फर्क था खासकर पैसे के मामले में मैं काफी लंबे समय तक यह सोचा करता कि उन में से किसने क्या कहा क्यों कहा और उसका परिणाम क्या होगा मेरा बहुत सा समय सोच विचार में गुजर जाता था मैं कुछ से बार बार इस तरह के सवाल पूछा करता उन्होंने इसा क्यों कहा और फिर दूसरे डैडी के दुआरा कही होई बातों के बारे में भी इसी तरह के सवाल पूसता काश मैं यह बोल सकता हाँ वे बिल्कुल सही हैं मैं उनकी बातों से पूरी तरह सहमत हूँ या यह कहकर मैं सीधे उनकी बाट टुकरा सकता था बुड़े को यह भी नहीं पता कि वे क्या कह रहा है क्योंकि दोनों ही मुझे प्यार करते थे इसलिए मुझे खुद के लिए सोचने पर मज़ूर होना पड़ा इस तरह सोचना मेरी यादत बन गई जो आगे चल कर मेरे लिए बहुत फाइदे मन साबित हुई अगर मैं एक तरह से ही सोच पाता तो यह मेरे लिए इतना फाइदेवन नहीं होता धन दौलत का विशय स्कूल में नहीं बलकि घर पर पढ़ाया जाता है शायद इसलिए अमीर लोग और ज़्यादा अमीर होते जाते हैं जबकि गरीब और ज़्यादा गरीब होते जाते हैं और मद्यम वर्क कर्ज में डूबा रहता है। हम में से ज़्याद अतर लोग पैसे के बारे में अपने माता-पिता से सीखते हैं। कोई गरीब माता-पिता अपने बच्चों को पैसे के बारे में क्या सिखा सकता है। वह सिर्फ इतना ही कह सकता है। स्कूल जाओ और मेहनत से पढ़ो, हो सकता है वह बचा अच्छे नंबर से कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर ले, फिर भी पैसे के मामले में उसके मान सिकता और उसके सोचने का धंग एक गरीब आदमी जैसा ही बना रहेगा, यह सब उसने तब सीखा था जब वह चोटा धन का विशे स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता, स्कूलों में सेक्षन एक और व्यवसाइक निपूंताओं पर जोड दिया जाता है, नहीं कि धन संबंदी निपूंता पर, इससे यह साप हो जाता है कि जिन स्मार्ट बैंकर्स, डॉक्टर्स और अकाउंटेंट्स के स्क के बारे में बहुत कम जानते हैं, मैं एकसर नई सदी में आने वाली समश्याओं के बारे में सोचता हूँ, तब क्या होगा जब हमारे पास एसे करोडों लोग होंगे, जिने आर्थिक और चिकित सकिया मदद की जरूरत होगी, धन संबंदी मदद के लिए या तो वे अपन मारी की जिम्मेदारी माता पिता के उपर छोड़ दी जाएगी, जिन में से ज़्यादार गरीब हैं या गरीब होंगे, चुंकि मेरे पास दो पर वहोशाली डेडी थे, इसलिए मैंने दोनों से ही सीखा, मुझे दोनों की इसला पर सोचना पड़ता था, इस तरह से सोचते मैंने यह भी जान लिया, कि किसी व्यक्ति के विचार उसकी जिन्दगी पर कितना जवर्दस्त असर डाल सकते हैं, उधारन के तोर पर, एक डेडी को यह कहने की आदत थी, मैं इसे नहीं खरीच सकता, दूसरे डेडी इन शब्दों का इस्तेमाल से चिड़ते थे, वे दूसरे में आप सोचने के लिए मजबूर हो जाते हैं, मेरे जल्दी अमीर बनने वाले डेडी ने मुझे समझाया, कि जब हम कहते हैं, मैं इसे नहीं खरीच सकता, तो हमारा दिमाग काम करना बंद कर देता है, इसके बजाए, जब हम यह सवाल पूछते हैं, मैं इसे कैसे खरीच सकता हूँ, तो हमारा दिमाग काम करने लगता है, उनका यह मतलब नहीं था, कि आपका जिस चीज पर दिल आ जाये, उसे खरीदी लें, वे लगबग दिवानगी की हद तक अपने दिमाग को कसरत करवाना चाते थे, और उनके ख्याल से दिमाग दुनिया का सबसे त खरीच सकता हूँ, उनका मानना था कि मैं इसे नहीं खरीच सकता, कहना दिमाग की आलश्य की पहचान है, हालांकि दोनों ये डेडी अपने काम में कड़ी मेहनत करते थे, परंदु मैंने देखा कि पैसे के मामले में एक डेडी की आदत यह थी कि वे अपने दिमाग को सुल होते चले गई, इसे इस तरह से समझें कि एक वेक्ति हर रोज कसरत करने के लिए जिम जाता है, जबकि दूसरा वेक्ति अपने सोपे पर बैठकर टीवी देखता रहता है, शरीर की सही कसरत से आफ ज्यादा तंदुरूस्त हो सकते हैं, और दिमाग की सही कसरत से आफ ज्या ज्यादा टेक्स देना चाहिए, ताकि बेचारे गरीबों को ज्यादा फाइदा मिल सके, जबकि दूसरी डैडी सोचते थे, टेक्स उन लोगों को सजा देता है, जो उतपादन करते हैं, और उन लोगों को इनाम देता है, जो उतपादन नहीं करते, एक डैडी सिकाते थे, मेहनत से पढ़ो ताकि तुम्हें किसी अच्छी कंपणी में नोकरी मिल जाए जोकि दूसरे डैडी की सीखिया थी मेहनत से पढ़ो ताकि तुम्हें किसी अच्छी कंपणी को खरीदने का मोका मिल जाए एक डैडी कहते थे मैं इसलिए अमीर नहीं हूँ फैसे की बातें करने लिए मना करते थे एक का कहना था जहां पैसे का सवालो सुरक्षित कदम उठाई खत्रा मत उठाऊ दूसरे का कहना था खत्रों का सामना के सीखो एक का मानना था हमारा घर हिरे सब सबसे बड़ा निवेश और हमारी सबसे बड़ी संपत्ति है जबकि दूसरे का मानना था मेरा घर मेरा दाइत्तव है और अगर आपका घर आपकी नजर में सबसे बड़ा निवेश है तो आप कष्ट में हैं दोनों ही डैडी अपने बिल समय पर चुकाते थे परंत उन में से एक सबसे पहले अपने बिल चुकाता था जबकि दूसरा सबसे आखिरी में एक डैडी का यह मानना था कि कंपनी या सरकार को आपका ध्यान रखना चाहिए और आपकी जरूरतों को पूरा करना चाहिए वे हमेशा तनखवा में बड़ोतरी रिटायरमेंट योजनाओं मेड अपने रिटायरमेंट और जीवन भर के लिए आराम का इंतजाम कर लिया था वे मेडिकल लाब के विचार को पसंद करते थे और सेना दवारा अपने रिटायर करमचारियों को दी जारे सुईदाओं की भी तारिफ करते थे उन्हें विश्व द्यला का टेन्योर सिस्टम भ दूसरे डेड़ी पूरी तरह से आर्थिक स्वावलंबन में विश्वास करते थे वे सुईदाबोगी मानसिक्ता के विरोधी थे वे यह मानते थे कि इस तरह की मानसिक्ता लोगों को कमजोर और आर्थिक ग्रूप से जरूर्तमन बनाती है उनका द्रड विश्वास था कि आदमी को आर्थी ग्रूप से सक्षम होना चाहिए एक डैडी उस डॉलर बचाने के लिए परिसान रहते दूसरे डैडी एक के बाद एक निवेश करते रहते एक डैडी ने मुझे बताया कि अच्छी नोकरी तलासने के लिए अच्छा बायोड़टा कैसे लिखा जाए दूस मैंने पाया कि दरसल लोग अपने विचारों से ही अपने जीवन को दिसा देते हैं उधारन के तोर पर मेरे गरीव डैडी हमेसा कहा करते थे मैं कभी अमीर नहीं बन पाऊंगा और उनकी यह वविश्यवनी सही सावित होई दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी हमेसा खुद को अमीर आदमी ही कहते थे वे अपने समर्थन में यह कहते थे गरीव होने और पैसा ने होने में फर्क होता है पैसा पास में ने होना ऐस्ताई होता है जबकि गरीव इस्ताई होता है मेरे गरीव डैडी यह भी कहते थे मेरी पैसे में कोई रूची नहीं है या पैसा में तप सके फिर भी बच्पन में ही मैं यह समझ गया था कि हमें विचारों पर ध्यान देना चाहिए और अपनी अभी व्यक्ति पर भी मैंने देखा कि मेरे गरीब डेड़ी इसलिए गरीब नहीं थे क्योंकि वे कम कमाते थे बलकि इसलिए गरीब थे क्योंकि उनके विचार और काम गरीबूं की तरह थे दो डैडी होने के कारण बच्पन से ही मैं इस बारे में बहुत सावधन हो चला था कि मैं किस तरह की विचारदारा को अपना हूँ मैं किस की बात मानूं अपने अमीर डैडी की या अपने गरीब डैड ही ही आलांकि दोनों ही सिख्षा और ग्यान को वैत्वपूर मानते थे परंतु क्या सिखा जाए इस बारे में दोनों की राए अलग लग थी एक चाहते थे कि मैं पड़ाई में कड़ी मेनत करूं डिगरी लूं और पैसे कमाने के लिए अच्छी सी नोगरी डूंड लूं वे चाहते थे कि मैं एक पेशेवर अधिकारी वकील या अकाउंटेंट बन जाओ या एंबिये कर लूं दूसरे डेड़ी मुझे परोटसाइद करते थे कि मैं अमीर बनने का रहसे सीख लूं यह समझ लूं कि पैसा किस तरह काम करता है और यह जान लूं इससे अपने देड़ी से सिखूँगा यह है फैसला करने का मतलब था अपने गरीब डेड़ी की बातों पर ध्यान नहीं देना हालांकि उनके पास कालेज की बहुत सी डिग्रियां थी जो मेरे अमीर डेड़ी के पास नहीं थी रावर्ट फ्रास्ट का सबग रावर्ट फ्रास्ट मेरे पसंद दीदा कभी हैं हालांकि मुझे उनकी बहुत सी कभीता यह पसंद है परन्तु दरोड नाट टेकन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है मैं इसकी सिख्षय का इस्तेमाल हर रोज करता हूँ दरोड नाट टेकन वह राव जिसे चुना नहीं गया पीले जंगल की दो राव बढ़ती थी और अफसोस कि मुझे एक को चुनना था और मैं देर तक खड़ा रहा दूर तक यह देखते हुए कि यह राव कहां तक जाती है जुर्मटों में मुढ़ने से पहले फिर मैंने दूसरी रहा चुनी उतनी ही सुन्दर और शायद बेतर भी क्योंकि यहां गास ज्याता थी और कम लोग गुजरे थे हालांकि लोगों के गुजरने से यहां भी उतना ही नुक्सान हुआ था और दोनों ही उस सुबह बराबर थी पत्यों पर काले कदम नहीं थी और मैंने पहली को अगले दिन के लिए रखा पर यह जानते हुए कि किस तरह रास्ते निकलते हैं मुझे शक था कि मैं कभी लोटूँगा मैं आख बरकर यह करूँगा आज से सदियों बाद शायद एक जंगल में दो रहीं बढ़ती थी मैंने कम चलियों रहा को चुना और इसी बात से सारा प्रक पड़ा बहुत समय गुजर चुका है पर मैं अब भी रावट फ्रास्ट की कविता पर चिंतन करता रहता हूं पैसे के बारे में अपने पड़े लिखे डैडी की सला और नजरिय मेरी धन संबंदी सिख्षा शुरू हो गई मेरे अमीर डैडी ने मुझे 30 साल से विज्यादा समय तक सिखाया तब तक जब तक कि मेरी उमर 49 साल नहीं हो गई और इसके बाद उन्होंने सिखाना बंद कर दिया उन्होंने यह देख लिया था कि मैं वह सब समझ चुका हूं जो वे मेरी मोटी बुद्धी में भरने की कोशिश कर रही थे पैसा एक तरह की ताकत है परन्तु इससे भी बड़ी ताकत है विद्धिय शिक्षा पैसा तो आता और जाता रहता है परन्तु अगर आप यह जानते हैं कि पैसा किस तरह से काम करता है तो आप ज़्यादा तक काम करता है इसलिए वे पैसे के लिए काम करने में अपनी सारी जिंद्गी बरबाद कर देते हैं मेरी सिक्ष्य जब शुरू हुई थी तब मैं केवल 9 साल का था और इसी कारण मेरे अमीर डैडी ने मुझे जो पढ़ाया वे बहुत आसान थे और सारी बातों को छोड़ कर विचार किया जाए तो उन्हों ने मुझे 30 साल तक कुल 6 मैतर पूर्ण पाट पढ़ाई यह पुष्टक उनी 6 पाठों के बारे में है और इसे भी उतना ही आसान बनाने की कोशिस की गई है जितना की मेरे अमीर डैडी ने मुझे मेरे लिए आसान बनाया था यह पाठ आपके लिए जवाब की तरह नहीं लिखे गई हैं बलकि मार्गदर्सक की तरह लिखे गई हैं एसे मार्ग दर्शक जो ज़्यादा अमीर बनने में आपकी और आपके बच्चों की मदद करेंगे। चाहे बदलती हुई इस एनिस्चित दुनिया में कुछ भी होता रही। धन्यवाद। आईए चलते हैं अध्याई दो की तरह। जो है अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते हैं। आपका दिन शुब हो। रिच डैड पूर डैड अध्याई दो अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते हैं। डैडी क्या आप मुझे बता सकते हैं कि अमीर कैसे बना जाए। यह सुनते ही मेरे डैडी ने अपना शाम का अखवार नीचे रख दिया बेटे क्या तुम अमीर बनना चाते हो क्योंकि यार जिमी की ममी अपनी नई कैडलिक कार में आई और वे लोग पिकनिक पर अपने समुन्दर तट वाले गर पर जा रही थे जिमी अपने साथ हमने तीन दोस्तों को ले गया परंतु माई को और मुझे नहीं ले गया उसने हमसे यह कहा कि वह हमें इसलिए नहीं ले जाएगा क्योंकि हम लोग गरीब बच्चे थे उसने ऐसा कहा डैडी ने आतमिस स्वास से पूछा हाँ बिल्कुल मैंने दर्द बरी आवाज में कहा डैडी ने अपना सेरे लाया नाग तक अपने चस्मे को चड़ाया और फिर अख़बार पढ़ने लगी मैं उनके जवाब का इंतजार करता रहा यह है 1956 की बात है तब मैं 9 साल का था किस्मत की बात थी कि मैं उसी पुविलिक स्कूल में जाता था जिसमें अमीर लोगों के बच्चे पढ़ते थे हम शुगर प्लांटेशन के कस्वे में रहते थे प्लांटेशन के मैनेजर और कस्वे के बाकी लोग जैसे डोक्टर और बिजनस में और बैंकर अपने बच्चों को पहली कक्षा से चटी कक्षा तक इसी स्कूल में बेजते थे चटी कक्षा के बाद बच्चों को प्राइवेट स्कूल में बेजा जाता था अगर मेरा परिवार सड़क के दूसरी छोर पर रहा होता तो मुझे अलग तरह के स्कूल में बेजा जाता जहां मेरे जैसे परिवारों के बच्चे पढ़ते थे सटीक अक्षा के बाद इन बच्चों की तरह मैंने भी पबलिक इंटरमेडियेट और हाई स्कूल किया होता क्योंकि उनकी ही तरह मेरे लिए भी प्राइविट स्कूल में जाना संभव नहीं था मेरे डेली ने आखिर अख़बार को नीचे रख दिया मुझे पता था वे क्या सोच रही थे उन्होंने दिमे से शुरू किया अगर तुम अमीर बनना चाते हो तो तुम्हें पैसा पनाना सीखना चाहिए मैंने पूछा मैं पैसे बनाना किस तरह सीख सकता हूँ अपने दिमाग के इस्तिमाल से उन्होंने मुश्कुराते हुए कहा इसका असली मतलब यह था बस मैं तुम्हें इतना ही बता सकता हूँ या मैं इसका जवाब नहीं जानता, इसलिए मुझे तंग मत करूँ अगली सुबह मैंने अपने सबसे अच्छे दोस्त माइक को अपने डेडी की बातें बताई जहां तक मुझे याद है, उस स्कूल में मैं और माइक ही दो गरीब बच्चे थे बाइक भी मेरी तरह था, क्योंकि वह भी किस्मत की वज़ाए से इस स्कूल में था ऐसा लगता था, जैसे किसी ने कस्पे के स्कूलों की सरदें तैक कर दी थी और इसी कारण हम लोग अमीर बच्चों के स्कूलों में पढ़ रहे थे सच का जाए तो हम लोग गरीब नहीं थे परन्तु ऐसा हमें लगता था, क्योंकि बागी सभी बच्चों के पास नए बेसबाल गलाउज नए साइकलें और हर चीज नहीं होती थी मम्मी और डैडी हमें भी सभी जरूटतों की चीज़ें जिलवाते थे जैसे खाना, घर, कपड़े, परन्तु इससे ज़्यादा कुछ नहीं मेरे डैडी कहा करते थे अगर तुमें कोई चीज चाहिए तो उसके लिए काम करो हमें बहुत से चीज़ें चाहिए थे परन्तु नो साल चीज़ें के करने के लिए जैदा काम मोजूद माईक ने पूछा तो पैसा बनाने के लिए क्या करना चाहिए मैं नहीं जानता मैं ने कहा परन्त, क्या तुम में इस काम में मेरे पार्टनर बनना चाहोगे वह राजी हो गया और उस शनिवार की सुवे माइक मेरा पहला बिजनस पार्टनर बन गया हम दोनों पूरी सुवे यही सोचते रहे कि पैसा किस तरह कमाया जाए कभी कभार हम उन बेफिकर बच्चों के बारे में बतें करते जो जिमी के स्पूंदर तट वाले घर पर मजे कर रही होंगी इस से थोड़ी चोट पहुंचती थी परन्तु यह चोट अच्छी थी क्योंकि इस ने हमें यह सोचने के लिए प्रेदित किया कि पैसा कैसे कमाया जाए आखिर कार उस दो फैर को हमारे दिमाग में बिजली कौंड गई यह एक एसा विचार था जो माईक ने किसी विज्ञान की किताब में पढ़ा था रोमांचित होकर हमने हाथ मिलाई और पार्टनर्शिप के पास अब एक बिजनस था अगले कुछ अपतों तक मैं और माईक दोड़ भाग करते रहे हर दरवाजे पर दस्तक देते थे और पडोसियों से कहते थे कि वे अपने इस्तेमाल किये हुए टूथ पेस्ट टूब हमारे लिए रख ले हैरत से हमें देखते हुए जालातर लोगों ने मुश्करा कर हमारी बात मान ले उसने हमसे पूछा कि टूथ पेस्ट टूब हमें क्यों चाहिए इसके जवाब में हमने कहा हम आपको यह नहीं पता रखते हैं यह एक बिजनस सीक्रिट है सब्ता गुजटते गई और मेरी माँ बहुत दुकी हो गई अपने कच्चे माल को इकठा करने के लिए हमने जो जगेतु नहीं थी वह उनकी वाशिंग मशीन के ठीक पास थी एक भूरे कार्डबोर के बकसे में जिसमें कभी केचप की बोतले रखी रहती थी हमारे इस्तेमाल किये हुए टूथ पेस्ट के टूब्स और मैं यह नहीं सुनना चाहती कि यह एक बिजनस सिगरेट है इस कच्रे को साफ कर दो या मैं इसे बाहर उठा कर फैंक दूँगी माईक और मैंने उनके हाथ पेर जोड़े उन्हें यह बताया कि हमारी ही जल्दी हमारा कच्चा माल पर अप जमा हो जाएगा और फिर हम उत्वादन शुरू कर देंगे हमने उन्हें बताया कि हम कुछ पडोशियों का इंतजार कर रहे थे ताकि वे अपने टूथ पेस्ट के ट्यूब्स खतम कर ले माने हमें एक अपते की मोलत दे दी उत्वादन का काम यह था कि वे पडोशियों को अपने टूथ पेस्ट चल्दी खतम करने के लिए कहे और साथ में यह भी जोड़ दे दान्त के डाक्टरों का कहना है कि दिन में कई बार ब्रश करना चाहिए मैं उत्वादन की परक्रिया को ठीक ठाक करने में जुट गया एक दिन मेरे डैड़ी अपने एक दोस्त के साथ कार में बैठकर पोर्च में आई और उनके आस्चरिया का ठिकाना नहीं रहा जब उन्होंने वहाँ नो साल के दो बच्चों को उत्वादन की परक्रिया में पूरी कती से जुटे देखा हर तरब बारिक सफेद फाउडर बिखरा हुआ था एक लंबी मेजबर स्कूल से लाए गए दूद के छोटे कार्टन थे और हमारे परिवार की हिवाची ग्रिल लाल दैकते कोईलों के साथ अधिक्तम गर्मी पर चल रही थी डेड़ी साथ आनी से चल कर हमारे करीब आए जो कि हमारी उत्पादन की परक्रिया ने पोर्ट्स पर कबजा कर लिया था इसलिए उन्हें कार बाहर ही खड़ी करनी पड़ी जब वे और उनके दोस्त पास आए तो उन्होंने कोईलों के उपर रखा एक स्टील का बर्तन देखा जिसमें टूथपेस्ट के ट्यूद पिगल रही थे उन दिनों टूथपेस्ट प्लास्टिक के ट्यूब्स में नहीं आते थे ट्यूब्स सीशे के बने होते थे एक बार पेंट जल जाए तब हम ट्यूब्स को स्टील के बर्तन में डाल देते थे ताकि वे पिगल कर दरववया के रूप में आसके इस पिगले वेसे से कौम छोटे छेद वाले दूद के काटनों में डाल रहे थे दूद के इन काटनरों में प्लास्टिक आप परीसब रहा था हर तरफ फैला सफेद पाउडर प्लास्टिए ही था जिसमें हमने पानी मिलाया था जल्द बाजी में मैंने उसके बैक को गिरा दिया था और पूरी जमीने से लग रही थी जैसे वहाँ अभी अभी वर्प का तुपान आया हूँ दूद के कार्टन बाहरी बक्से थे जिनके वेदर प्लास्टरा आप पेरिस के सान से थे मेरे डैड़ी और उनके दोस्त में देखते रहे और हम पिगले वे सीसे के प्लास्टरा पेरिस के क्यूब के उपसे चोटे छेद में डालते रहे संभल कर मेरे डैड़ी ने कहा मैंने बिना सीर उपर उठाई हामीबर दी आखिर कार जब सीजे को डालने का काम खतम हो गया तो मैंने स्टील के बर्तन को नीचे रख दिया और फिर अपने डैड़ी की तरफ देखकर मुस्कुराया उन्होंने अलकी मुस्कान के साथ पूछा तुम लोग क्या कर रहे हो हम वही कर रहे हैं जो आपने बताया था हम अमीर बनने जा रहे हैं मैंने कहा हाँ माइक ने सीर को हिलाते हुए और मुस्क्राते हुए कहा हम दोनों पारटनर हैं डैड़ी ने पूछा और इन प्लस्टर के संसों में क्या है देखिए मैंने कहा इन्वे एक बहुत अच्छी चीज है चोटे अतोडे से मैंने सील को ठोका जिससे बाहर ही खोल तूट गया सावधानी से मैंने उपर के आदे प्लास्टर को अठाया और जस्ते का एक सिक्का बाहर घिर गया हे वगवान मेरे डैडी ने कहा तो तुम लोग जस्ते के सिक्के डाल रहे थे बिल्कुल सही माइक ने कहा हम वही कर रहे थे जैसा आपने हमसे कहा था हम पैसा बना रहे थे मेरे डैडी के दोस्ट जोर से हंसने लगे मेरे डैडी भी मुस्कुराई और उन्होंने अपना सीरे लाया उनके सामने आग और टूथपेस्ट की टूब्स के बकसे के साथ सफेद धूल में लिप्टे हुए दो बच्चे खड़े थे जो इस कान से उस कान तक मुश्कुरा रही थे उन्होंने हम से कहा कि हम सब कुछ छोड़ कर उनके साथ चले और घर के सामने वाली सीडी पर बैखें मुश्कुराते हुए उन्होंने हमें जालसा सी सब्द का मतलब समझाया हमारे सपने धरासा ही हो गई थे तो आपका मतलब है कि यह गैर कनूनी है माइक ने कापती आवाज में पूछा छोड़ो भी डेडी के दोस्त ने कहा हो सकता है कि बच्चे अपने जन्मजाद पर तेबागो विक्षित कर रहे हो मेरे डेडी हमें गुरते रहे हाँ यह गैर कनूनी है डेडी ने नर्मी से कहा परंतु तुम लोगों ने यह थाबित कर दिया कि तुम में बहुत ज़्यादा रसनात्मक्ता और मॉलिक भी चार है इसी तरह आगे बढ़ते रहो मुझे तुम पर गर्व है निरास होकर माइक और में तकरिबन 20 मिनिट तक चुप चाप अपना सिर पकड़ कर बैठे रही इसके बाद हमने सारा आटाला साप करना शुरू कर दिया पहले ही दिन हमारा बिजनस चोपट हो गया था पाउडर साप करते वे मैंने माइक की तरफ देखा और कहा मुझे लगता है जिमी और उसके दोस्त ठीक है यह है कि तुमने कुछ किया ज्यादातर लोग के वल अमीर बनने के बारे में बातें करते रहते हैं और उसके सपने देखते रहते हैं तुमने कुछ किया है मुझे तुम दोनों पर गर्व है मैं एक बार फिर से यही कहूंगा आगे बढ़े चलो, हार मत मनो, माईक और मैं खामोस खड़े रहे, यह सब चुनने में अच्छे थे, परन्तु हमें यह पता नहीं था, कि हमें क्या करना चाहिए, तो ऐसा क्यों है डेडी, कि आप अमीर नहीं है, मैंने पूछा, क्योंकि मैंने एक स्कूल टीचर बनने का फैसला लिया था, स्कूल के टीचर अमीर बनने के बारे में नहीं सोचते, हम सिर्फ पढ़ाना पसंद करते हैं, कास कि मैं तुम लोगों की मदद कर सकता, परन्तु हकीकत में मैं यह नहीं जानता, कि दोलत कैसे कमाई जाती है, माईक और मैं पल्टे, और अपने सफाई अभियान में जुट डैडी नहीं कहा, अगर तुम लोग यह सीखना ही चाते हो, कि अमीर कैसे बना जाता है, तो मुझस से मत पूछो, माईक तुम अपने डैडी से ही यह सवाल पूछो, मेरे डैडी माईक नहीं हेरानी से कहा, हाँ तुम्हारे डैडी मेरे डैडी ने मुश्कराकर दो रहा है तुम्हारे डैडी और मेरा बैंकर एक ही है और वह तुम्हारे डैडी की बहुत तारिफ करता है उसने मुझे कई बार यह बताया है कि पैसा बनाने में तुम्हारे डैडी का कोई जवाब नहीं है मेरे डैडी माइक ने एक बार फिर हैरानी से पुछा फिर ऐसा क्यों है कि स्कूल के अमीर बच्चों की तरह हमारे पास शांदार कार और आलिसान बंगला नहीं है शांदार कार और आलिसान बंगले के होने का यह मतलब नहीं कि आप निश्ची दूप से अमीर है या आप पैसा बनाने की कला जानते हैं डेडी ने जवाब दिया जीमी के डेडी सुगर प्लांटेशन में काम करते हैं उन में और मुझ में ज़्यादा फरक नहीं है वे एक कमपनी के लिए काम करते हैं और मैं सरकार के लिए कमपनी उन्हें कार खरीद कर दे देती है इस समय शक्कर की कमपनी आर्थिक संकड में फजी हुई है और जीमे के डेडी के पास जल्दी कुछ नहीं बचेगा तुम्हारे डेडी अलग है माई ऐसा लगता है कि वे एक समराज ये बनाने जा रहे है और मेरा अंदाजा है कुछी सालों में बहुत अमीर बन जाएंगी यह सुनकर माईक और मैं एक बार फिर रोमांचित हो गए नए उत्सा से हमने अपने डूबी वे वेवसाई के कच्रे को साफ करना शुरू कर दिया जब हम सभाई कर रहे थे तो हमने यह भी योजना बना ली कि कब और कैसे माईक के डेडी से बात की जाई समझ्य यह थी कि माईक के डेडी बहुत जारा काम करते थे और देर रात तक घर नहीं लोटते थे माईक के डेडी के पास कई वेराउज, कंस्ट्रक्शन कंपनी, स्टोर्स की स्रंगला और तिन रेस्तरा थे रेस्तराओं के कारणी उन्हें घर लोटने में देरी हो जाती थी सफाई खत्म करने के बाद माईक बस बकड़कर अपने घर चला गया वह अबने डेडी से बात करने वाला था चाहे वे कितनी देर से घर लोटे और उनसे पूसने वाला था कि क्या वे हमें अमीर बनने की तरकीब सिखाने के लिए तयार है माइक ने मुझसे वादा किया कि जैसे ही वे अपने डेड़ी से बात कर लेगा वे अब मुझे फोन करेगा चाहे कितनी देर क्यों नहीं हो जाए फोन रात को साड़े आट बजे आया ओके अगले शनिवार मैंने करा और फोन रख दिया माइक के डेड़े माइक और मुझसे मिलने के लिए तयार हो गए थे शनिवार की सुबह साड़े साथ बजे मैंने शहर के दूसरे हिसे में जाने के लिए बस पकड़ी माइकल और मैं सुबह आट बजे उसके डेड़ी से मिले वे पहले से इव्यस्त थे और उनके पास एक गंटे से भी ज़्यादा का कम मौझूद था जब मैं उनके साधान सोटे और साफ गर के सामने पहुंचा तो मैंने देखा कि उनका कस्ट्रक्शन सुपरवाईजर अपने पिक अप ट्रक में वहां से जा रहा था माइक मुझे दर्वाजे पर ही मिल गया डैडी अभी फोन पर है और उन्होंने काया कि हम लोग पीछे के पोर्स में उनका इंतजार करें माइक ने दर्वाजा कोलते हुए कहा जब मैंने उस पूराने घर की देलेज के अंदर कदम रखा तो लकडी के पूराने फर्स की चर्मराहट सुनाई दी दर्वाजे के बीतर सस्ती सी चटाई थी चटाई वहां इसलिए रखी गई थी ताकि फर्स पर पड़े अंगिनत कदमों के निशानों को चुपाया जा सके हालांकि वह साब थी पर यह सपष्ट दिखता था कि उसे बदल लेना चाहिए जब मैं संक्रे लिविंग रूम में गुसा तो मेरा दम गुटने लगा था वहां पुराने फर्निचर की बू आ रही थी और निश्ची दूरूब से उस फर्निचर को संग्राले में होना चाहिए था सोबह पर दो मैलाएं बैटी थी उनकी उमर मेरी मां से थोड़ी ज़्यादा थी मेलाओं के सामने एक पुरूस मजदूरों के कपड़ों में बैठा हुआ था उसने खाकी पैंट और खाकी शर्ट पैन रखा था हलांकि कपड़े साफ और प्रेस किये हुए थे पर उन्तों में स्टार्च नहीं किया था उस आदमी की उमर मेरे डेड़ी से लगबग 10 साल ज़्यादा होगी शायद 45 साल जब मैं और माईक उनके पास से गुजरिते हुए किचन की तरफ गई जहां से पोर्च का रास्ता था तो वे मुश्कुर आई मैं भी जवाब में शर्मा कर मुश्कुरा दिया ये लोग कोन है मैंने पुछा अरे ये लोग डेड़ी के लिए काम करते हैं बुड़ा व्यक्ति उनके वे रावसों को संबालता है और मैलाए रेस्त्राओं की मैनेजर है और तुमने उस कंस्ट्रक्शन सुपर्वाइजर को तो देखा ही होगा जो यहां से 50 मिल दूर एक सड़क पर योजना पर काम कर रहा है उनका दूसरा सुपर्वाइजर जो पहुच से घर बना रहा है वे तुमारे आने से पहले ही जा चुका है क्या इसा हमेसा ही होता है मैंने पूछा हमेसा थो नहीं फरक्सर एसा ही होता है माइक ने कहा और मेरे पास अपनी कुर्सी खिंचते वे मुस्कुराया मैंने उनसे पूछा था कि क्या वे हमें पैसा बनाना सिखाएंगे माइक ने मुझे बताया अच्छा और उन्होंने इसका क्या जवाब दिया मैंने साउधा निपुर्व कुछ सुक्ता से पूछा पहले तो उनके चेहरे पर आशी आई पर फिर कुछ सोच कर उन्होंने कहा कि वे हमारे सामने एक उफर रखेंगे अच्छा मैंने कहा और अपनी कुर्सी की पीट दिवार से टिका ली मैं वहां कुर्सी के पिछले दो पैरों के सारे टिका बैठा रहा माइक ने भी ऐसाई किया क्या तुम्हें पता है कि वे कौन सा आफर देने वाले हैं मैंने पूछा नहीं पर हमें जल्दी इसका पता चल जाएगा अचाना माइक के डैड़ी उस पूराने दर्वाचे से गुश कर पोर्च में दाखिल हुए माइक और मैं अपने पैरों पर कूद गई आदर के कार नहीं बल्कि इसलिए कि हम चौग गई थे तो बच्चों तयार हो माइक के डैड़ी ने एक कुर्शी हमारे पास खिशकाते हुए पूछा हमने अपने सिरह लाए और अपने कुर्शियों को दिवार के पास से खींच कर उनके सामने रख लिया वे एक विशाल सरीर के मालिक थे लगबग 6 पिट उन्चे और 200 पाउंड बजनी मेरे डैड़ी इसे उन्चे थे लगबग इसी बजन के और माईक के डैड़ी से 5 साल ज़्यादा बड़े वे लगबग एक जैसे ही थे हलांके दोनों एक ही प्रजाती के नहीं थे हो सकता है कि उनकी उर्जा एक सी हो माईक का कहना है कि तुम पैसा कमाना सिखना चाहते हो क्या यह सही है रावट मैंने तत्काल से अमती में अबना सीरी लाया हलांके मुझे थोड़ा सा डर भी लग रहा था उनके शब्दों और मुस्कुराट के पीछे बहुत ताकत थी अच्छा यह रहा मेरा आपर मैं तुमें सिखाऊंगा परंतु मैं इसा क्लासरूम की शैली में नहीं करूँगा अगर तुम मेरे लिए काम करोगे तो इसके बदले में मैं तुमें सिखाऊंगा अगर तुम मेरे लिए काम नहीं करोगे तो मैं तुमें नहीं सिखाऊंगा अगर तुम काम करते हो तो मैं तुम्हें ज्यादा तेजी से सिखा सकता हूँ और अगर तुम सिर्फ बैठ कर मेरी बाते सुनते हो जैसा कि तुम लोग स्कूल में करते हो तो इससे मेरा समय बरबाद होगा यह मेरा आफर है इसे या तुमान लो या फिर वापस लोड़ जाओ क्या मैं आप से पहले एक सवाल कर सकता हूँ मैंने पूछा नहीं इसे या तो मान लो या फिर वापस लोड़ जाओ मेरे पास परबाद करने के लिए फाल तु समय नहीं है अभी डेर सा काम पड़ा है अगर तुम में ततकाल फैसला करने के किशमता नहीं है तो तुम कभी पैसा बनाना नहीं सीख पाओगे मोके आते हैं और चले जाते हैं इसलिए ततकाल निरने लेने की किशमता एक मैत्वपून कला है तुमने जैसा चाहा था वैसा एक मोका तुमारे सामने मौजूद है अगले दस सेगेंड में या तो पढ़ाई चलू हो जाएगी या फिर यह हमेसा के खतम हो जाएगी माइक के डैड़ी ने चिड़ने वाली मुस्कुरार्ट के साथ कहा मन्जूर हम दोनोंने कहा बहुत बढ़िया माइक के डैड़ी ने कहा दस मिनिट में मिसेज मार्टिन आ जाएंगी उन से बातें करने के बाद मैं तुम्हें उनके साथ भेच दूँगा और तुम लोगों का काम शुरू हो जाएगा मैं तुम्हे एक गंटे के 10 सेंट दूँगा और तुम हर सेनिवार तिन गंटे काम करूँगी पर आज तो मेरा साफ्ट वाल का मैच है मैंने कहा माइक के डैडी ने अपनी आवाज को दिल्मा पर उन्तु कड़क करके कहा या तो माल लो या फिर वापस लोड जाओ माल लिया मैंने जबाब दिया साफ्ट वाल खेलने के बजाए काम करने और सीखने का भी कल्ब चुनने में ही समझदारी थी शनिवार की खुष उमा सुबह नो बज़े माई और मैं मिसेज मार्टिन के साथ काम कर रहे थे वे एक दयालू और धहरेवान में ला थी वे हमेशा कहा करते थी कि माईक और मुझे देखकर उन्हें अपने दोनों बच्चों की यात आ जाती है और अब वे बड़े हो गई थी तदा दूर चले गई थे हालांकि वे दयालू थी पर अंतो वे कड़ी मेहनत में बरोसा करते थी और इसलिए वे हमें हमेशा काम में जुटाई रखते थी वे बहुत कड़क मेनेजर थी हम तीन गंटे तक डिवाबन साबानों को सेल पर से उतारते थे उनकी दोल साफ करते और फिर उन्हें करेने से जमाते थे यह बड़ी मेहनत का काम था और बोरियत का भी माईक के डेड़ी को मैं अपना आमीर ठेरी कहता हूँ उनके पास इस तरह के नो सुपरेस्ट थे जहां पार्किंग के लिए बहुत सी जगह थी पर सेवन इलेवन कन्विनियन्स स्टोर के शुरवाती संसकर्ण थे परोडोस के जनरल स्टोर जहां लोग दूद, प्रेड, बटर और सिगरेट चैज़े-चीज़ें खरीते थे समझे यह थे कि हवाई में एर कंडिशनिंग नहीं थी और गर्मी के कार्ण स्टोर से अपना दरवाजा बन नहीं कर सकते थे स्टोर के दोनों और दरवाजों को पूरा खुला रखा जाता था ताकि सड़क और पार्किंग के जगे सामने दिखती रहे जब भी कोई कार पार्किंग में आती तो उसके साथ दूल का गुबार भी आता था जो स्टोर में गुशकर डिबों पर जम जाता था इसलिए हम लोगों की नोगरी तब ही तक चलती जब तक की एर कंडिशनें नहीं हो जाती तीन अगतों तक माईक और मैं मिसेज मार्टिन के साथ जाकर तीन गंटे तक काम करते रहे दोपैर तक हमारा काम खतम हो जाता था और वे हम में से हर एक के हाथ में तीन चोटे सिक़्े डाल देती थी उस समय पचास के दसक में नो साल की उमर में भी तीस सेंट कमाने में कोई खास कुशी नहीं होती थी तब कामिक्स की किमत दस सेंट हुआ करती थी इसलिए मैं अपनी कमाई को कामिक्स पर खर्च कर देता था और घर लोड जाता था चोथे हफ़ते के बुद्वार तक मैंने काम छोड़ने का मन बना लिया था मैं सिर्प इसलिए काम करने के लिए तैयार हुआ था क्योंकि मैं माईक के डैडी से पैसा कमाना सीखना चाता था चोथे हफ़ते के बुद्वार तक मैंने काम चोड़ने का मन बना लिया था मैं सिर्फ इसलिए काम करने के लिए तैयार हुआ क्योंकि मैं माईक के डैड़ी के पास पैस अक्त बनाना सीखना चाहता था इसलिए मैं दस सेंड परती गंटे के गुलामी कर रहा था और सबसे बड़ी बात तो यह थी उस पहले सेनिवार के बाद से मैंने माईक के डेड़ी खुद देखा तक नहीं मैं काम चोड़ रहा हूँ मैंने लंज के समय माईक से कहा स्कूल लंज बड़ा निरासा जनक था स्कूल भी उबहू था और अब तो मेरे पास सेनिवार भी नहीं थे इसलिए मैं इंतजार कर सुकूँ परनतु 30 सेंट के कारण मुझे बहुत दक्का लगाए इस बार माईक मुस्कुराया तुम किस बात परांस रहे हो मैंने गुस्चे और खुंठा से पूचा डेड़ी ने कहा था कि यह साई होगा उन्होंने कहा था कि जब तुम काम छोड़ने का फैसला कर लो तब वे तुमसे मिलना चाहिने क्या मैंने आवेस में पूचा क्या वे मेरे उपता जाने का इंतजार कर रहे थे कुछ-कुछ एक ने कहा मेरे डेड़ी जरा अलग किसम के थे उनका सिखाने का तरीका तुम्हारे डेड़ी के पढ़ाने के तरीके से बिल्कुल अलगा है तुम्हारे ममी डेड़ी बहुत बाते करते हैं दूसरी तरफ मेरे डेड़ी बहुत कम बोलते हैं तुम सिर्फ इस सेनिवार तक इंतजार कर लो मैं उन्हें बता दू कि तुमने काम सोडने का फैसला कर लिया है इसका मतलब यह है कि मेरे साथ नाटक खेला गया है नहीं ऐसा नहीं हुआ है पर शयद हो सकता है डैडी से निवार को इसे समझाएंगे मैं उनका सामना करने के लिए तैयार था यहां तक कि मेरे असली डैडी भी उनसे नाराज था पर आसली डैडी जिने मैं गरीब डैडी कहता हूँ यह मानते थे कि मेरे अमीर डैडी बाल स्रम करूनों को लंगन कर रहे थे और इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए मेरे पडेल के गरीब डेड़ी ने मुझसे यह कहा कि मैं अच्छी तनकुआ मंगू कम से कम 25 सेंट परती गंटा मेरे गरीब डेड़ी ने मुझसे कहा कि अगर मेरे तनकुआ नहीं बढ़ती तो मुझे ततकाल नोगरी छोड़ देनी जाए और वैसे भी तुम्हें इस गटिया काम की जुरूरत नहीं है मेरे गरीब डेड़ी ने जला कर कहा शनिवार को सुब़े आठ बजे मैं एक बार फिर माईक के गर में उसी पुराने दरवाजे के अंदर गुसरा था कुर्शी पर बैटो और लाइन में इंतजार करो माईक के डेड़ी मेरे गुस्ते ही कहा फिर वे अंदर जाकर अपने छोटे से आफिस में बैट गए जो बेडरूम के पास था मैंने कमरे के चारों तरफ देखा परंतु मुझे माईक नहीं दिखा अजीब सा महसूस करते हुए मैं उन्ही दोनों मैलाओं की बगल में बैट गया जो मुझे चार अपते पहले वहीं पर मिले थी वे मुस्कराई और सोपे पर थोड़ी सी खिसक गई ताकि मैं भी बैट सकूँ 45 मिनिट गुजर गए थी और मैं उबल रहा था दोनों मैलाओं उन से मिलकर तकरिबं 30 मिनिट पहले वहां से जा चुकी थी एक बुड़ास आदमी वहां 20 मिनिट तक बैठा और पिर वहे भी निकल गड़ चला गया घर खाली था और हवाई में खुशन वासुवै को मैं सीलन बरे अंदेरे लिविंग रूम में बैठा हुआ था और इस बात का इंतजार कर रहा था कि एक लालची और बच्चों का सोचन करने वाल आदमी मुझसे बाते करे मैं सुन सकता था कि वे फोन पर बाते कर रहे थे ओफिस में इधर उदर के काम कर रहे थे ठीक नो जे अमीर डेड़ी अपने आफिस से बाहर निकले बिना कुछ कही उन्होंने हाथ से मुझे इसारा किया कि मैं उनके दर्वे नूँ आफिस में आज़ो अमीर डेड़ी ने आफिस की कुर्सी में बैठते हुए कहा या तो तुम्हारी तनक्वा बढ़ाई जाए या तुम काम छोड़ रहे हो है ना हाँ समझोते के मताबिक आप अपनी शर्थ पूरी नहीं कर रहे है मैंने लगवगासों से विगेस्वर में कहा नो साल के बच्चे के लिए एक वेसक का सामना करना बहुत ज़्यादा डरावना था आपने कहा था कि अगर मैं आपके लिए काम करूँगा तो आप मुझे पैसा कमाना सिखाएंगे अपनी तरफ से मैंने आपके लिए काम किया है मैंने कड़ी मेहनत की है इस काम के लिए मैंने अपने बेसबाल गेम की भी कुरवाने दी है और अब आप अपने वादे से मुकर रहे है आपनो मुझे कुछ भी नहीं चिखाया आप दोपे बाज़े जैसा शायर के सभी लोग कहते है आप लाल्ची हैं आपके लोग पैसा कमाना चाहते हैं और अपने करमचारियों का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते आपने मुझे इतनी देर तक बाहर बिठाई रखा और मेरी जराब इज़त नहीं मैं एक चोटा सा बच्चा हूँ और आपको मेरे साथ इससे बेतर बरताव करना चाहिए था अमीर डैडी अपने कुर्सी में पीछे जुग गई अपने हाथों को ठुड़ी तक लाकर उन्होंने मुझे गुरा ये साल लग रहा था जैसे वे मेरा स्विशलेशन कर रहे हूँ बुरा नहीं है उन्होंने कहा एक महिने से भी कम समय में तुम वही भासा बोल रहे हो जो मेरे ज़्यादा तर करमचारी बोलते हैं क्या मैंने पूचा मैं समझ नहीं पा रहा था कि वे क्या कह रहे थे और इसलिए मैंने अपना दुबड़ा रोना चालू रखा मुझे लगता था कि आप अपने वादे पर काईम रहेंगे और मुझे कुछ सिखाएंगे इसके बजाए आप तो मुझे पर अत्याजार करना चाहते है यह तो जुल्म है सरा सर जुल्म मैं तुम्हें सिखा तो रहा हूं डैड़ी ने धहिमे से आवाज में कहा आपने मुझे क्या सिखाया कुछ भी नहीं मैंने गुछ से में कहा एक बार मैं संसिक्कों में काम करने के लिए तेयार हो गया उसके बाद तो आपने मुझे बात तक नहीं की दस सेंट परती गंटे, मैं आपके शिकायत सरकार से करूँगा, हमारे देश में भी बालक श्रम कनून है, आप तो जानते ही हैं, पिर मेरे डेड़ी सरकार के लिए काम करते हैं, शाबास, हम इस डेड़ी ने कहा, अब तुम उन जादातर लोगों भी बासा बोल रहे हो, जो क मुझे ये लग रहा था, कि कम उमर के बावजूद में बावदूरी से बतें कर रहा था, आपने मुझे जुट पुला, मैंने आपके लिए काम किया, और आपने अबादा पूरा नहीं किया, आपने मुझे कुछ भी नहीं सिखाया, कौन कहता है कि मैंने तुम्हें कुछ न अंदाज में कहा, क्या सिखाने का मतलब के बासन या बादचीती होता है, अमेरे डैड़ी ने पूछा, और क्या, मैंने चवाब दिया, इस तरह से वे तुम्हें स्कूल में सिखाते हैं, उन्होंने मुझकरा कर कहा, परंतु जिन्दगी तुम्हें इस तरह नहीं सिखाती, और मेरा यह मानना है कि जिन्दगी सबसे बड़ी है टीचर होती है, ज्यादातर वक्त जिन्दगी आपसे बातें नहीं करती, यह एक तरह से आपको धक्का देती है, हर धक्के के जरीए जिन्दगी आपसे कहती है, जाग जाओ, मैं तुम्हें कुछ सिखाना चाहती हूँ, यह आदमी किसी बेज सिर्पैर की बातें कर रहा था, मैंने अपना आपसे पूछा, जिन्दगी अगर मुझे तक्का देती है, तो इसका मतलब है कि जिन्दगी मुझे बातें करती है, अब मैं जान चुका था, कि मुझे यह काम तदकाल छोड़ देना चाहिए, मैं किसी य इसा नहीं करते हो, तो जिन्दगी तुमें लगातार दख्के देती रहीगी, लोग दो चीजें करते हैं, कुछ लोग जिन्दगी के दख्के को सेहन करते चले जाते हैं, बाकि लोग गुसा हो जाते हैं, और जिन्दगी को दख्का दे देते हैं, परंतु वे दख्के देत कुछ लोग हर मान लेतेιαं बाकी की BEC लोगल शीख लेते और आगे बढ़ जाते पर जिंद्गी के दुक्रूब का स्वागत करते हैं इन गिने चुने लोगों के लिए इसका मतलब यह होता है कि एपकर को नया है वे शीकते हैं और आगए बढ़ते जाते यह ज्यादातर लोग छोड़ देते हैं और कुछ लोग तुमारी तरह लड़ते भी हैं अमीर डैड़ी खड़ी होगे और उन्होंने टूटी फूटी किड़की को बंद कर लिया अगर तुम यह ऐसा वक सीख लेते हो तो तुम एक समझदार अमीर और सुखी युवक बन सकते हो अगर तुम यह नहीं सीखते तो तुम जिन्दगी बेर अपनी समझ्याओं के लिए अपनी नोकरी, कम तनख्वा या अपने बोस को कोशते रहोगे तुम हमेशा ऐसे बड़े मोके की उमीद करते रहोगे जो आए और तुमारी आर्थिक समझ्याओं को सुलजा दे अमेरी डैडी ने मेरी तरफ देखा कि क्या मैं अब भी उनकी बातें सुन रहा हूँ उनकी आँखे मेरी आँखों से मिली हमें एक दूसरे की तरफ देखते रही और हमारी आँखों के बीच संप्रेशन की दारहें बहने लेगी आखिर जब मैं उनके संदेश का मतलब समझ गया तो मैंने अपनी नजरें जुखा ली मैं जान गया था कि वे सही थी मैं उन्हें दोसी ठहरा रहा था जबकि सीखने के जिद मेरी ही थी मैं फालतों में लड़ा था अमेर डेड़ी ने कहा अगर आप इस तरह के आदमी है जिसमें हिम्मत नहीं है तो आप जिंदगी के हर थपेड़े के सामने हार मान जाते है अगर आप इस किसम के आदमी है तो आप जिन्दगी बर सुरक्षित खेल केलते रहेंगे सही चीज़ें करते रहेंगे और किसी ऐसे वक्त का इंतजार करते रहेंगे जो आने वाला नहीं है और फिर आप एक बोरिंग बुड़े की तरह मर जाएंगे आपके बहुत से दोस्त होंगे जो आपकी सिर्फ इसलिए तरिफ करेंगे क्योंकि आप एक मेहनती और भले आदमी थे आपने अपने जिन्दगी सुरक्षित खेल खेलने और सही चीज़ें करने में गुजार दे परन्तु सच बाप तो यह है जान पाएंगे कि आपने कभी जीतने की कोशिस नहीं की आपने सुरक्षित खेल खेलने के विकल्प चुना हमारी नजरें एक बार फिर मिले दस सेगेंड तक हम एक दूसरे की तरफ देखते रहे और एक बार फिर मैंने तभी नजरें हटाई जब मैं उनकी बात समझ गया आप मुझे दक्का दे रहे थे मैंने पूछा कुछ लोग ऐसा कह सकते हैं हमेरी डैड़ी मुस्कुर है मैं तो यही कहूँगा कि मैं तुम्हें जिन्दगी का सवाद सखा रहा था कैसा सवाद मैंने कूछा मैं अब भी गुसा था परन्तु अब मेरे जिक्यासा भी जाग गई थी अब मैं सीखने के लिए तयार भी था तुम दोनों यह से पहले लोग हो जिन्नों नो मुझे पैसा बनाने की कला सीखने का आग रखिया मेरे पास डेट सो से भी ज़्यादा करमचारी है पैसे के लिए काम करने के लिए बर्बाद कर देते हैं और आखिर तक कि यह कभी समझ नहीं पाएंगे कि दरसल वे किस के लिए काम कर रहे हैं मैं पूरा ध्यान लगाकर उनकी बात सुनता रहा तो जब माईग ने मुझे कहा कि तुम पैसे कमाने के कला सीखना चाते हो तो मैंने एक ऐसा कोर्स तैयार किया जो असले जिन्दगी के करीब था मैं बोलते बोलते ठक जाता पर अंतु तुम कभी मेरी बात का मतलब नहीं समझ पा थे इसलिए मैंने यह फैसला किया कि तुमें जिन्दगी के थपेड़ों का स्वात चखा दिया जा ताकि तुम मेरी बात सुन भी सको और समझ भी सको इसी कारण मैंने तुमें एक गंटे के दस सेंट दी तो दस सेंट परती गंटे काम करने के बाद मैंने क्या सबक्सी खाया यही कि आप गटिया है और अपने करमचारियों का सोसन करते है अमीर डैडी अपनी कुर्सी पर पीछे की तरफ जुकते हुए जोर से हंसने लगे जब उनकी हंसी बंद हुई तो उन्होंने कहा अच्छा होगा अगर तुम अपना सोचने का नजरिया बदल लो मुझे समश्या मत बनाओ मुझे दोस्त देना छोड़ दो अगर तुम सोचते हो कि तुम्हारी समश्या मैं हूँ तो तुमें मुझे बदलना चाहिए इसके बजाए अगर तुम्हें यह लगता है कि तुम्हारी समश्या तुम खुद हो तो तुम खुद को बदल सकते हो सीख सकते हो और जादा समझतर बन सकते हो जादातर लोग साते हैं कि दुनिया का हर आदमी बदल जाए बस हम खुद ही नहीं बदले मैं तुम्हें यह बता दूँ कि किसी दूसरे को बदलने से ज़्यादा आसान है यह कि खुद को बदला जाए मैं आपके बाद ठीक से समझ नहीं पाया मैंने कहा अपनी समश्याओं के लिए मुझे दोस देना छोड़ दो अमीर डेड़ी ने अधिरता से कहा पर आपने मुझे सिर्फ 10 सेंट का इवेतन दिया तो तुमने क्या सिखा अमीर डेड़ी ने मुस्करा कर पूछा यही कि आप घटिया हैं मैंने सरात वरी मुस्कान के साथ कहा अच्छा तो तुम यह सोचते हो कि समश्या मैं हूँ अमीर डेड़ी ने कहा वो तो आप हैं ही खैर इसी तरीके से सोचते रहूँ और तुम जिन्दगी बर कुछ नहीं कर पाओगे अगर तुम्हारा नजरिया यही है कि समश्या मैं हूँ तो तुम्हारे पास क्या विकल बरह जाते हैं अगर आप मेरी तनक्वा नहीं बढ़ाते अगर आप मेरी तनक्वा नहीं बढ़ाते या मुझे ज़्यादा इजट नहीं देते तो मैं काम चोड़ कर चला जाँगा ठीक है अमिर डेड़ी नहीं कहा और ज़्यादातर लोग यही करते हैं पर काम चोड़ कर चले जाते हैं और दूसरी नोक्री की तलास करते हैं जहां उन्हें बेहतर मोके और ज़्यादा अच्छी तनक्वाइं मिलती है तुमें यह कलत फैमी होती है नई नोक्री या ज़्यादा तनक्वा से समश्या सोलच सकती है ज़्यादातर मामलों में ऐसा नहीं होता तो समझ्या किस तरह सोल सकती है मैंने पूछा 10 सेंट परती गंटे के हिसाब से तनक्वा लेकर मुस्कराते हुए हमेरी डैडी मुस्कराई यही बाकी लोग करते हैं वे यह जानते हुए कि कम तनक्वा में काम करते हैं क्योंकि नोकरी छूट जाने पर उनका और उनके परिवार का पेट कैसे बरेगा इसलिए मन मसूश करवे नोकरी करते हैं और यह सोच करते हैं कि ज़्यादा पैसा आने से समझ्या सुलच जाएगी ज़्यादातर लोग ऐसा ही सोचते हैं और कड़ी मेहनत करते हुए उनने तनका कमी मिलती है मैं फर्ष को गुर्टा रहा अब मैं अमीर डैडी के सबक को समझने लगा था मुझे यह एहाइसास हो गया था यह जहिद्गी का सुआद है आखिर कर मैंने उपर की और देखा और अपना सवाल दो रहाया तो पिर यह समझ्या किस तरह सुल जाएगी इस सवाल के जवाब में अमीर डैडी ने मुझे वह बेस्क लिमती नजरिया दिया जो उन्हें अपने करमचारियों और मेरे गरीब डैडी से अलग करता था और जिसके बदोलत वे हवाई के सबसे अमीर आदमी बनने जा रही थी जबकि मेरे पड़े लिखे गरीब डैडी जिन्दगी पर पैसे की तंगी से जूजने माले थे यह एक अद्बुत नजरिया था जिसने मेरे जिन्दगी का नक्षा ही बदल दिया अमीर डैडी ने बार-बार मुझे यह नजरिया याद दिलाया जिसे मैं पहला सबक कहूँगा गरीब और मद्ध उमर गिया लोग पैसे के लिए काम करते हैं अमीरों के लिए पैसा काम करता है मेरे गरीब डैडी ने जो मुझे सिक्षा दी थी शनिवार के उस खुषन वासुबै मैं उससे बिलकुल अलग नजरिया सीख रहा था नो साल की उमर में मैं यह समझ गया था कि दोनों ही डैडी चाते थे कि मैं सीखूँ दोनों ही डैडी मुझे पढ़ने के लिए प्रेरित करते थे फरक सिर्फ इतना था कि दोनों के सुझाई वीशे अलग अलग थे मेरे पड़े लिके डैडी चाते थे कि मैं वही करूँ जो उन्होंने किया था बेटे मैं चाता हूँ कि तुम में इनत से पड़ो अच्छे नमर लाओ ताकि तुम्हें किसी बड़ी कंपनी में सुरक्षित नोक्री मिल सके और यह अच्छी तरह इस देख लो उसमें बहुत से दूसरे लाओ हो मेरे अमीर डैडी चाते थे कि मैं सीखूँ कि पैसा कैसे काम करता है ताकि मैं इससे अपने लिए काम करवा सकूँ यह सबक मुझे जीवन भर उनके मारक दर्शन में सीखना था ने की किसी क्लासरोम में मेरे अमीर डैडी ने मेरा पहला सबक जारी रखा मैं खुश हों कि तुम दस सेंट परती गंटे की इसाब से काम करने पर गुसा होगे अगर तुम गुसा नहीं होते और तुम्हे ऐसा कुशी कुशी करते रहते तो मैं तुम्हें साफ कह देता कि मैं तुम्हें नहीं सिखा सकता यह जानलो की सच्ची सिक्षा में उर्जा प्रबल वावना और जबरदस्त इच्छा की जरूरत होती है गुसा उसफार में लेगा एक बहुत बड़ा हिस्सा है क्योंकि प्रबल वावना में गुसा और प्रेम का समने में होता है जब पैसे की बात आती है तो ज़्यादातर लोग सुरुच्छित रास्ता कोचते है इजले प्रबल वावना उन्हें राह नहीं डिखा पाती उन्हें राह दिखाता है उनका दर तो क्या इसलिए वे कम तनकवा पर काम करतने के लिए राजी हो जाते हैं मैंने पूछा हाँ, अमिर टेड़ी नहीं कहा कुछ लोग कहते हैं कि मैं लोगों का सोशन करता हूँ क्योंकि मैं उन्हें उतनी तनकवा नहीं देता जितनी उन्हें सुगर प्लांटेशन या सरकार की तरफ से मिलती है मैं यही कहना चाहता हूँ कि लोग खुद अपना सोशन करते हैं, डरते हैं भी मैं नहीं पर क्या आपको नहीं लगता कि आपको उन्हें ज़्यादा तनकुआ देनी चाहिए मैंने पूछा मुझे ज़्यादा देने के जूर्ट नहीं है और इसके अलावा ज़्यादा पैसा मिलने से उनकी समस्चा नहीं सुल जेगी अपने डैडी को ही देख लो वे बहुत सा पैसा कमाते हैं और फिर भी वे अपने बिलों का बुकता नहीं कर पाते दुनिया में इसे बहुत से लोग हैं जिने अगर ज़्यादा पैसा मिल जाए तो वे ज़्यादा करज में डूप जाएंगी तो इसी कारण आपने मुझे 10 सेंट परती गंटे की तंकवा दी मैंने मुस्कराते वे कहा यह सबक का इससा था बिल्कुल सही अमेरी डैडी ने मुस्करा कर कहा देखो तुमारे डैडी स्कूल गई और उन्होंने बहुत बढ़ी असिक्षा इसलिए आसिल की ताकि उन्हें अच्छी तंकवा वाले नोकरी मिल सके जो उन्हें मिल गई फरंद उनके पास आज भी पैसे की तंगी है एसा इसलिए है क्योंकि उन्होंने स्कूल में पैसे के बारे में कुछ नहीं सीखा और सबसे बड़ी बात यह है और वे पैसे के लिए काम करने में वरोशा करते है और आप नहीं करते हैं मैंने पूछा नहीं सत पूछा जाए तो नहीं हमें डेरी नहीं कहा अगर तुम पैसे के लिए काम करना सीखना चाते हो तो स्कूल में ही रहो यह सीखने के लिए उससे बढ़िया जए और कोई नहीं है परन्तु अगर तुम यह सीखना चाहते हो कि पैसा तुमारे लिए किस तरह काम करे तो यह मैं तुम्हें सिखा ज़कता हूँ परन्तु तभी जब तुम सीखना चाहो क्या हर कोई यह नहीं सिखना चाता मैंने पूछा नहीं अमेरे डैडी नहीं कहा सिर्फ इसलिए क्योंकि पैसे के लिए काम करना ज्यादा आसान है खास तोर पर तब जब पैसे के बारे में आपकी मूल बाऊना डर हो मैं समझ नहीं पाया मैंने तियोरियां से डाहकर कहा उसके चिंता फिलाल मत करो अभी इतना ही समझ लो कि डर के कारण ही ज़्यातर लोग अपने नोक्रियां करते हैं अपने बिलों का बुदान नयकर पाने का डर नोक्रे से निकाल दिया जाएगा इस बात का डर प्रयाप पैसा नहीं होने का डर एक बार फिर से शुरूब करने का डर यह किसी व्यवसाई को सीखने और पैसे के लिए काम करने की कीमत है ज़्यातर लोग पैसे के खुलाम बन जाते हैं और फिर वे अपने बोस पर अपने बढ़ास निकालते हैं तो आपकी नजर में पैसे से अपने लिए काम करवाना एक बिल्कुल अलग भी शेह मैंने पूछा बिल्कुल हम एड़ेडी ने जवाब दिया बिल्कुल शनिवार के उस खुसनु वासुब हावाई में हम लोग चुप-चाप बैठे रहे मेरे दोस्त उसमें लिटिल लीग बेसबाल गेम शुरू करी रहे होंगे और किसी वज़ाई से मैं खुस था कि मैंने दस सेंट परती गंटे के इसाब से काम करने का फैसला किया था मुझे लगा कि मैं कुछ हैसा सीखने जा रहा था जो मेरे दोस्त स्कूल में नहीं सीख पाएंगी सीखने के लिए तैयार हो अमीज डैडी ने पूछा बिल्कुल मैंने दाथ निकाल कर कहा मैंने अपना वादा निवाया है मैंने तुम्हें दूर बैठे बैठे ही सिखाया है अमीज डैडी ने कहा नो साल की उमर में तुम्हें ये पता चल चुका है कि पैसे के लिए काम करना कैसा होता है अपने पिछले महीने को पचास सालों से गुना कर और तुम्हें इस बात का अंदाजा हो जाएगा कि ज्यादातर लोग अपने जिन्दी किस तरह गुजाते हैं मैं समझ नहीं पाया जब तुम मुझे मिलने के लिए रहे थे तो तुम्हें कैसा लग रहा था एक बार नोकरी के लिए और दूसरी बार तंख वरड़वाने के लिए बया नख मैंने कहा अगर तुम पैसे के लिए काम करने का विकल्ब चुनते हो तो ज्यादादर लोगों के लिए जिन्दिगी का मतलब यही होता है हमीर डैडी नहीं कहा और तुम्हें तब कैसा लगा था जब मिसेज मार्टिन तुमारे हाथ में तीन गंटे के काम के लिए तीन सिक्के थमाई थे मुझे लगा था कि यह काफी नहीं है मुझे लग रहा था कि यह कुछ भी नहीं है मैं निरास हुआ था मैंने कहा और यही ज़्यादार करमचारियों को लगता है जब वे अपनी तनक्वा के चेक को देखते हैं खास कर तब जब उससे टेक्स और बाकी कटोतियां कर ली जाती है कम से कम तुम्हें पूरी तनक्वा मिले थी उन्हें तो पूरी तनक्वा भी नहीं मिलती आपका मतलब है ज़्यादतर करमचारियों को पूरी तनक्वा नहीं मिलती मैं है हैरान था नहीं हमेरे डेड़ी ने कहा सरकार हमेशा अबना इसा पहले ही ले लेती है सरकार इसा कैसे करती है मैंने पुछा टैक्स अमीर डैडी ने कहा जब आप कमाते हैं तो आप पर टैक्स लगता है जब आप खर्च करते हैं तो आप पर टैक्स लगता है जब आप बचाते हैं तो भी आपड़ टेक्स लगता है लोग सरकार को इसा क्यों करने देते हैं अमीर लोग इसा नहीं करने देते अमीर डेड़ी ने मुश्कुरा कर कहा परंतु गरीब और मद्य उमर गिये लोग इसा करने देते हैं मैं दावा करता हूँ कि मैं तुम्हारे डैड़ी से ज़्यादा कवाता हूँ परंतो वे ज़्यादा टेक्स देते हैं यह कैसे संभवगर मैंने पूछा 9 साल का बच्चा इस जीव आंकडे को समझ नहीं पा रहा था कोई आदमी सरकार को इसा करने की इजाज़त कैसे दे सकता है अमीर डैड़ी चुचप बैठे रहे मैं समझ गया कि वे चाहते थे कि मैं सुनू ने कि उनसे फाल तो सवाल पूछू आखिर मैं शान्त हो गया जो मैंने सुना था वे मुझे अच्छा नहीं लगा था मैं जानता था कि मेरे डैड़ी हमेशा टेक्स का रोना रोते रहते थे पर अंतु दारसल इस बारे में वे कुछ भी नहीं करपाते थे क्या जिन्दगी उन्हें धका दे रही थी अमीर डैड़ी मेरी तरफ देखते हुए अपने कुर्सी ने धीमे दिमे और खामोसी से हिलने लगे सीखने के लिए देयारो उन्होंने पूछा मैंने अपना सिर्थी में से हिलाया जैसा मैंने कहा सीखने के लिए बहुत कुछ है पैसे से अपने लिए काम कैसे करवाया जाई यह जिन्दगी बर चलने वाली पढ़ाई है ज्यादातर लोग 4 साल के लिए कालेज जाते हैं और उनकी पढ़ाई पूरी हो जाती है मैं पहले से ही जानता हूँ कि मेरी धन संबंदी पढ़ाई जीवन बर चले ही और इसकी बज़ाई यह है कि मैं जितना ज़्यादा जान लेता हूँ चलता है उससे भी ज़्यादा जानने की मेरी जिग्या साब बढ़ती चली जाती है ज्यादा तर लोग इस वीशेगुक कभी नहीं पढ़ते ही वे नोकरी पर जाते हैं अपनी तनख्वा लेते हैं अपनी चेक बुक को बैलेंस करते हैं और बात खतम हो जाती है इसके बाद भी उन्हें अचरज होता है कि उनके जीवन में पैसे की समच्चा ही क्यों है फिर वे सोचते हैं कि ज़्यादा पैसों से उनकी समच्चा हल हो जाएगी बहुत कम लोगों को यह ऐसास होता है कि असली समच्चा धन समंदी सिक्षा या ग्यान की है तो मेरे डेड़ी को टेक्स की समच्चा है इसलिए है क्योंकि उन्हें पैसे की समच्च नहीं है मैंने विचली तोकर पूछा देखो अमेर डेड़ी ने कहा पैसे के लिए अपने लिए कैसे काम करवाया जाए टेक्स तो उस सिक्षा का सिर्फ एक हिस्सा है आज जो मैं सिर्फ यह देखना चाहता था कि तुम में अभी पैसे के बारे में सीखने की प्रवल इच्छा बची है या नहीं ज़्यादातर लोगों में सीखने की प्रवल इच्छा नहीं होती बेश्कूल जाना चाहते हैं कोई वेवसाई सीखना चाहते हैं अपनी नोकरी में मज़े करना चाते हैं वो डेहर सारा पैसा कमाना चाते हैं एक दिन वे तब जागते हैं जब उनके सामने पैसे की समश्या आ जाती है और तब वे काम करना बंद नहीं कर सकते पैसे के लिए काम करने की यही कीमत होती है और उन्हें यह कीमत चुकाना इबढ़ता है अगर वे पैसे से अबने लिए काम करवाना सीख लेते तो उनके सामने यह समस्या नहीं आती तो तुम्हें अब सीखने की जानने की जिग्यासा है अमेरे डैड़ी ने पूछा अच्छा, अमेरे डैड़ी ने कहा अब काम पर वापस जाओ और इस बार मैं तुम्हें बिल्कुल तंक्वा नहीं दूँगा मैंने हैरानी से पूछा तुमने सही सुना तंक्वा बन, तुम हर शनिवार तिन गंटे उसी तरह काम करोगे परंदू इस बार तुम्हें 10 सेंट पर 3 गंटे के हिसाब से तंक्वा नहीं मिलेगी तुम्हें ने तो कहा है कि तुम पैसे के लिए काम करना नहीं सीखना चाते इसलिए मैं तुम्हें बदले में कुछ भी नहीं दूँगा मैंने माइक से पहले ही बात कर लिया तुमने कहा था कि तुम सीखना चाते हो अगर तुम इस बात को अभी नहीं सीख पाओगे तो तुम भी उन्हीं दो मैलाओं और बुड़े आदमी की तरह बन जाओगे जो मेरे लिविंग रूम में बैठे थे ये लोग पैसे के लिए काम करते हैं और डरते हैं कि उन्हें मैं नोपरे से निकालने दूँ या तुम अपने डेड़ी की तरह बन जाओगे जो पैसा तो बहुत कमाते हैं पर दुगले तक करज में डूबे रहते हैं शायद उन्हें यह उमीद रहती है ज़्यदा पैसे जो उनकी समझे हैं सुझ जाएंगी अगर तुम यही चाहते हो तो मैं एक बार फिर दस सेंट के अपने पुराने वादे पर लोटने को तयार हूँ या तुम वहे कर सकते हो जो ज़्यदातर लोग करते हैं इस बारे में शिकायत करो कितन ख़वा बहुत कम है और तुम यह नोगरी छोड़कर दूसरे नोगरी तलास चुरू कर दो मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ मैंने पूछा अमीर डैडी ने अपने सिर्प रोंगली रखी इसका इस्तेमाल करूँ उन्होंने कहा अगर तुम इसका इसा ही इस्तेमाल करोगे तो तुम मुझे जल्दी इस बात के लिए धन्यवाद दोगे कि मैंने तुमें मुका दिया और एक दिन तुम बहुत अमीर आदमी बन जाओगे मैं वहाँ यह सोचते वे खड़ा था कि मुझे कितना गटिया फिकल्ब दिया गया है मैं यहाँ अपनी तनक्वा बढ़वाने आया था और अब मुझे मुझे मुफ्त में काम करने के लिए कहा जा रहा है अमीर डैडी ने एक बार फिर अपने उंगली को सिर पर रखा और कहा इसका इस्तेमाल करो अब यहाँ से जाओ और अपने काम में जुड़ जाओ सबक ए अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते मैंने अपने गरीव डैडी को यह नहीं बताया कि अब मैं मुफ्त में काम कर रहा हूँ उन्हें यह समझ में नहीं आता मैं उन्हें इसकी वज़ा ठीक से इसलिए नहीं समझाओ सकता था क्योंकि मैं खुद भी इसे ठीक से नहीं समझ पाया था अगले तीन अपते माई को और मैं तीन गंटे तक हर शनिवार को काम करते रहे मुफ्त में काम बहुत परेशानी वाला नहीं था और वक्त गुज़ने के साथ-साथ यह ज़्यादा आसान होता जा रहा था मुझे अफसोस था तो अपने छुटे वे बेसबाल गेम्स और कमिक्स का अब मैं उनका मज़ा नहीं ले सकता था तीसरे अपते दो पैर में अमी डेड़ी आई हमने उनके ट्रक के पार्किंग में आने की आवाज सुनी वे स्टोर में गुशे और उन्होंने मिसेज मार्टिन को गले लगा कर अब ग्वांदन किया स्टोर में क्या चल रहा है यह जानने के बाद वे आईस क्रीम फ्रीजर के पास गाई उसमें से दो आईस क्रीम निकाली उनका दाम चुकाया और इसके बाद मेरी और माईक की तरवी सारा करके कहा चलो गुमने चलते हैं हम सड़क के पार कई कुछ कारों को चक्मा दिया और एक बड़े गास के मैदान में टहलने लगे जहां कुछ ब्यासक साफट वाल खेल रहे थे दूर की पिगनेक टेवल पर बैठकर उन्होंने माईक और मुझे आईस क्रीम दी कैसा चल रहा है बड़िया माईक ने कहा मैंने सेम्टी में से रिलाया कुछ और सिखा हमें एक डैड़ी ने पूछा माईक और मैंने एक दूसरे के तरफ देखा अपने कंदे उचकाई और अपने सिर को नहीं में एक सा हिलाया अच्छा यह होगा कि तुम बचपन से ही यह सोचना चालू कर दो तुम अगर जिन्दगी के सबसे बड़े सबग को देख रहे हो अगर तुम इस सबक को सीख लेते हो तो तुम बहुत ज़्यादा आजादी और सुरक्षा बरी जिन्दगी का सुख ले सकते हो अगर तुम यह सबक नहीं सीख पाते हो तो तुम भी मिसेज मार्टेन और इस पार्क में खेल रहे ज़्यादतर लोगों की तरह बन जा हुई वे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं परन्तु उनके बदले में उन्हें बहुत कम पैसे मिलते हैं पर नोकरी की सुरक्षा के मोह में फसे रहते हैं हर साल मिलने वाले तीन अफ़ते की चुटियां और 45 साल तक काम करते रहने के बाद मिलने वाली थोड़ी सी फिंचन का सफना देखते रहते हैं अगर इस तरह की जिन्दगी जीने में तुमें सुख मिलता है तो मैं तुम्हारी तन को अब ड़ाकर 25 सेंट परती गंटे कर सकता हूँ परन्तो ये लोग अच्छे लोग हैं और मेंती भी हैं फिर आप उनका मजाग क्यों उड़ा रहे हैं मैंने पूछा हमेरी डेडे के चेहरे पर मुस्कान आ गई मिसेज मार्टिन मेरे लिए माज ऐसी है इतना कटोर नहीं हो सकता कि उनका मजाग उड़ा हो ये कटोर लगता जरूर है क्योंकि मैं तुम दोनों के सामने स्थितिस पस्ट करना चाता हूँ और वह भी असान सब्दों में मैं तुम्हारे नजरीयों को बढ़ा करना चाता हूँ ताकि तुम कुछ आगे भी देख सको दूर तक देख सको ज्यादातर लोगों को आगे देखने का फाइदा कई बार सिर्फ इसलिए नहीं मिल पा था क्योंकि उनके देखने का दाइरा बहुत चोटा हुता है ज्यादातर लोग जिस जाल में फसे हुई हैं वे उसे देख ही नहीं पते। माई को और मैं वहाँ पर सोचती वे बैठे रही क्योंकि हम उनकी बातों का मतलब पूरी द्रह से समझ नहीं सके थे। उनकी बातें सुनने में कटोर और कड़वी लग रही थी। परंतु हम यह भी जानते थे। वे हमें कुछ सिखाने की काफी कोशिस कर रही थे। मुस्कराट के साथ हमेरी डैड़ी ने कहा क्या 25 सेंट परती गंटे आप पर अच्छा नहीं लगा? क्या इससे दिल की दरकन तेज नहीं हुई? मैंने अपना सिख नहीं में ही लाया जबकि असल में ऐसा ही हुआ था एक गंटे काम के बदले 25 सेंट मेरे हिसाब से बहुत बढ़ी असोदा था अच्छा मैं तुम्हें एक गंटे के एक डालब डूँगा? अमीर ड़ड़ी शरार्थ बले मुस्कराट के साथ कहा अब मेरा दिल तुफान मेल की तरह दोड़ रहा था मेरा दिमाग चीख चीख कर कह रहा था इनकी बात मान लो, मान लो मुझे अपने कानों पर गोरुसा नहीं हो रहा था परन्तों फिर भी मैं चुप था अच्छा दो डालर परती गंटे? मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे छोटे से नो साल पुरानी दिमाग में किसी ने बम फोड़ दिया हो उननीसो चपन में दो डालर परती गंटे मैं मुझे दुनिया का सबसे अमीर बच्चा बना दे थी मैं इतना सारा पैसा कमाने के गलपनाई भी नहीं कर सकता था मैं हा कहना चाहता था मैं सोदा पका करना चाहता था मुझे नई साइकल दिख रही थी नई बेसबाल के कलप दिख रही थी मेरे पास कड़क नोट देखकर मेरे दोस्तों की जलन और तारिब भी मुझे साब दिख रही थी सबसे बड़ी बात तो यह थी कि जिमी और उसके दोस्त मुझे फिर कभी गरिब नहीं कह सकते थे परन्तु किसी बज़े से मैं खामोस खड़ा रहा हो सकता है कि मेरे दिमाग में गर्मी बढ़ जाने के कारण फ्यूज उड़ गया हूँ परन्तु मनी मन दो डालर परती गंटे का आप पर मानने के लिए बेताओ था आइस क्रीम पिगल चुकी थी और मेरे हाथ पर बह रही थी आइस क्रीम की डंडी खाली थी जिसके नीचे वनिला और चाकलेट के टुगड़े थे जिनके मज़े चिंटिया ले रही थी हमीरेडी हम दोनों बच्चों को देख रही थे जो आँखे फाड़ कर और खाली दिमाग से उन्हें गूर रही थे उन्हें मालूम था कि वे हमारी परिक्षा ले रही है और वे यह भी जानते थे कि हमारे दिल का एक कोना उसाफर को मानने के लिए बेताव हो रहा था वे जानते थे कि हर वेक्ति की आत्मा का एक इसा कमजोर और जरूरतमत होता है जिसे खरीदा जा सकता है और वे यह भी जानते थे कि हर व्यक्तिकी आत्मा का ये किसा मजबूत दरड़ निश्चे ही होता है जिसे कभी नहीं करीता जा सकता असली सवाल यह था कि इन में से कौन सा इस्सा जाला तक्तवर है उन्होंने अपनी जिन्दिगी में हजारों लोगों की परिक्षा ले थी जब वे नोकरी मागने के लिए आये लोगों का इंट्रिव लेते थे तो वे हर बार आत्माउं की परिक्षा लेते थे अच्छा पांस डॉलर परती गंटे अचानक मेरे अंदर शान्ती छा गई कुछ था जो बदल गया था हाफर बहुत ही बड़ा था और मुर्क ता कुन लग रहा था उन्निस सो चपन में गिने चुने वेसकों को पांस डॉलर परती गंटे से जाता मिलता होगा लालच खातम हो गया था और इसकी जगए शान्ती ने ले ली थी धीमे से मैं अपने बाईं तरफ खड़े माईक की तरफ मूड़ा उसने मेरी तरफ देखा मेरी आत्मा का जो इससा कंजोर और जरूट बन था वह खामोस हो चुका था मेरा वह इससा जिसे खरीदा नहीं जा सकता था वह आगे आ चुका था मेरे दिमाग और आत्मा में पैसे को लेकर हुवे इस युद में शान्ती और विश्वास जित चुके थे मैं जानता था कि माईक भी उसी बिंदू पर पूंच चुका था अच्छा अमेर ड़ड़ी ने दिमे से खा ज्यादतर लोगों की एक किमत होती है और उनकी किमत इसलिए होती है क्योंकि हम सभी में दो बाउना ही होती है दर और लालच पहले वो पैसे के बिना रहने के दर से कड़ी मेनत करते हैं इसके बाद जब हमें तनकौा मिलती है तो हमें लालाच या इच्छा की बावना जाग जाती है पैसे होने पर हम उन बड़ी आचीजों के बारे में सोचने पर मजबूर हो जाते हैं जो उस पैसे से खरिदी जा सकती है इस तरह हमारे जिन्दगी का एक पैटरन बन जाता है किस तरह का pattern मैंने पूछा सुबह जागने, काम पर जाने, खर्च करने, सुबह उठने, काम पर जाने, खर्च करने लोगों के जिन्दगी हमेशा डर और लालच इनी दो बाउनों से चलती है उन्हें अगर ज्यादा पैसा दे भी थे तो वे इसी pattern पर चलकर अपना खर्च बढ़ा लेंगे इसी pattern को मैं चुहा दोड कहता हूँ क्या कोई दूसरा रास्ता भी है? माईक ने पूछा हाँ, अमीर डैडी ने दिमे से का परन्तों ये बहुत कम लोग खोज पाते हैं और वह रास्ता क्या है? माईक ने पूछा उसी रास्ते को तुम लोग काम करते वे और मेरे इसाब से सीखते वे खोज लोगे, मैं यही उमीद करता हूँ इसी कारण मैंने तुम्हें पैसे देना बंद कर दिया इस बारे में कोई संकेत तो दीजिये वाइक ने कहा हम लोग मेनत से काम करते करते ठक चुके हैं खास कर तब जब इसके बदले में कुछ नहीं मिला हूँ पहला कदम तो यह है कि तुम लोग सच बोलो हमेरे डैड़ी ने कहा हम लोग जूट नहीं बोल रहे हैं मैंने कहा मैंने कब कहा कि तुम लोग जूट बोल रहे हूँ मैं तो यह कह रहा हूँ कि सची बात कह देना चाहिए हमेरे डैड़ी ने जवाब दिया किस बारे में मैंने कहा इस बारे में कि तुम लोगों को कैसा लग रहा है अमेरी डैडी ने कहा तुमें यह किसी और से कहने की जुरूरत नहीं है सिर्फ अपने आप से सच बोलो आपके कहने का मतलब यह है कि इस पार्क में मौजूद लोग आपके लिए काम करने वाले लोग यह सब लोग ऐसा नहीं करते मुझे ऐसा ही लगता है अमीर डैडी नहीं कहा इसके बजाए उन्हें अमेशा पैसा नहीं होने का डर सता आथा रहता है उस डर का सामना करने के बजाए सोचने की बजाए लोग सिर्फ पर्तिकरिया करते हैं इस दोरानवे दिल से काम लेते हैं, दिमाग से नहीं अमीर डैडी ने अपने सिर पर उंगली ठोकते हुए कहा फिर उनके हाथ में कुछ पैसे आ जाते हैं और उनमें खुशी इच्छा, लालच की भाउना आ जाती है और एक बार फिर वे दिमाग से सोचने के बजाए दिल से काम करने लगते हैं तो वे दिल से, अपनी बाउनाओं से सोचते हैं, माइक ने कहा बिल्कुल ठीक, हमीर डैडी ने कहा वे इस बारे में सच नहीं बताते कि उन्हें कैसा लग रहा है वे अपनी बाउना से काम करते हैं और दिमाग से सोचने का कश्ट नहीं उठाते, उन्हें डर लगता है, वे नोकरी करने जाते हैं और आसा करते हैं कि ज्यादा पैसे आने से उनका डर दूर हो जाएगा, परंतो ऐसा नहीं होता है, वही पुराना डर उन्हें फिर से सताने लगता है, वे फिर से नोकरी करने ज करते हैं ऐसा कमाते हैं और आसा करते हैं कि डर से उनका पीचा छूट जाएगा परंदू हर रोज जब वे उठते हैं तो उनका पुराना डर भी उनके साथ उठता है वही पुराना डर करोड़ों लोगों को रात बर जगाता है और उनकी रात बहुत चिंता और परेशानी से गुजरती है इसलिए वे उठते हैं खाम पर जाते हैं और यह आसा करते हैं कि तनक्वा के चेक से उनके दिल को पुतरने वाले इस डर्कों वे मोत के गाट उतार देंगे सच बात तो यह है कि पैसा उनकी जिन्दगी को चला रहा है परन्तु वे इस बारे में कभी सच नहीं बोलते पैसे ने उनके बहुनों पर कबजा कर लिया है और उनकी आत्माओं पर भी यह कहकर अमीर डेडी खामोस होगे ताकि उनके शब्दों में छुपा संदेश हमारे अंदर चला जए माईक और मैंने उनकी बातें सुनी थी परन्तु हम उनका मतलब पूरी तरह समझ नहीं पाई थी मुझे अक्सर यह आरानी होती है कि लोगों को आफिश जाने के इतनी जल्दी क्यों होती है उन्हें अपनी नोगरे में खास मजा नहीं आता था और वे कभी खुश भी नहीं दिखते थे फिर क्या बज़े थी कि वे उन्हें जल्दी आफिश जाने के लिए प्रेडित करती थी जब अमीर डैडी ने देख लिया कि हम जितना समझ सकते थे हमने उतना समझ लिया तो उन्होंने आगे का मैं यह चाहता हूं कि तुम लोग यह जाल से बचो दरसल मैं तुमें यही सिखाना चाहता हूं मेरा मकसद सिर्फ अमीर बनना सिखाना नहीं है अमीर बनने से समझा नहीं सुझेगी मैंने अस्टरे से पुछा बिल्कुल नहीं मुझे दूसरी बहोना इच्छा के बारे में अपनी बात पूरी करने दो कुछ लोग इसे लालच कहते हैं पर दू मैं इसे इच्छा कहना ज़्यादा पसंद करता हूं यह बुरा नहीं है कि हम किसी बेतर ज़्यादा सुंदर, ज़्यादा सुखर या रोमांचक चीज़ की इच्छा करें लोग इच्छा की वजए से भी पैसे के लिए काम करते हैं उन्हें सुख के लिए भी पैसे की ज़रूरत होती है क्योंकि वे मानते हैं कि पैसे सुख खरीदा जा सकता है परंतु पैसा जो खुछी देता है वो एकसर पल बर्की होती है उने जजदा कुछी जदा अनंध जदा आराम जदा सुरक्षा हसिल करने के लिए और जदा पैसे के ज़ूरूर्ट होती है इसलिए बिए काम करते रहते हैं और यह सूसते रहते हैं कि पैसा डर और लालत से परशान उनके आत्माओं को शंत कर देगा परन तो पैसा यह काम नहीं कर सकता अमीर होने के बाद भी नहीं माइक ने कहा हाँ अमीर होने के बाद भी नहीं अमीर डैडी ने कहा दरसल बहुत से अमीर लोग इच्छा के कारण नहीं बलकि डर के कारण अमीर होते हैं वे सचमुच सोचते हैं कि दोलत हो तो पैसे नय होने का डर गरीब होने का डर खतम हो जाता है इसलिए वे धेर सारी दोलत जमा कर लेते हैं और तब जाकर उन्हें पता चलता है कि उनका डर और बढ़ गया है उन्हें या वो इसके खोने की चिंता सताने लगी है मैं ये से दोस्तों को जानता हूँ जो बहुत सा पैसा होने के बाद भी काम में जुटे रहते हैं, मैं ये से लोगों को भी जानता हूँ, जिनके पास आज करोडों की दोलत है, परतु वे आज उससे भी ज्यादा चिंतित और परेशान है, जितने वे अपनी गरीबी के दिनों में थे, उन्हें इस बात का डर है, कि वे अपनी सारी दोलत खो देंगी, अमीर बनने से पहले जो डर उन्हें सता रहे थे, वे अमीर बनने के बाद और भी पड़ गई है, दरसल उनकी आत्मा का कमजोर और जरुत्मन हिसा अब और तेजी से चीक रहा है, वे अपने आलिशान बंगलों, शांदार कारों और उस एस वाराम की जिंदी को खोना नहीं चाते, जो पैसे से खरीदी गई है, वे इसी चिंता में गुलते रहते हैं, कि अगर वे कंगाल हो गई, तो उनके दोस्त क्या कहेंगी, इसी चिंता की बज़े से कई लोग तो नियोरोटिक और कुंठी तक हो चुके हैं, हालांकि वे अ ऐसे से दूर रहना भी उतना ही बड़ा पागल पन है जितना कि उसके पीछे बागना, उसी समय तरस्बे का एक पागला हमारी मेज के पास से गुज़रा और कुड़े दान के पास रुपकर उसने कुछ ढूनने लगा, जैसे उसे किसी ने समझा कर बेजाओ, चर्चा के इस मोड पर हम तीनों उसके अरकतों को दिल्चस्पी के साथ देख रहे थे, जब कि इस से पहले हमने उसे नजर अंदाज कर दिया होता, अमीर डेड़ी ने अपने पर्स में से एक डालर निकाला और उस पागल बुड़े को पास आने का इसारा किया, पैसा देखते ही वे ततक अमीर डेड़ी को धेर सारी सुब काम नहीं दी और अपनी अच्छी किसमत पर खुश हो कर गया, जल्दी से वहां से चला गया, इसमें और मेरे ज्यादातर करमचारियों में बहुत सा अंतर नहीं है, अमीर डेड़ी ने कहा, मैं ऐसे बहुत से लोगों से मिलता हूँ, जो क नहीं है, तो में नोकरी पर क्यों जाते हैं, इस तरह का चिंतन पागलपन का चिंतन है, उस कंजूसी बरे चिंतन से भी ज्यादा पागलपन का है, जिसमें कोई अमीर पैसे पर कुनली मारकर बैट जाता है, जब मैं वहाबने अमीर डेड़ी की बात सुन रहा था, तब मेर मेरे दिमाग में यह ख्याल आ जाता था, कि मेरे गरीब डेड़ी हजार बार कह चुके थे, मुझे पैसे में कोई रूची नहीं है, वह है इसा अक्सर कहा करते थे, वे खुद की असली बाउनाओं को चुपाने के लिए हमेशा यह भी कहा करते थे, मैं इसलिए काम करता हू मैंने पूचा, यही कि हम पैसे के लिए काम नहीं करें, जब तक कि हमारे मन से डर और लालच की बाउनाओं पूरी तरहें निकल नहीं जाएं, उसमें तो बहुत समय बरबाद हो जाएगा, हमें डेड़ी ने कहा, बाउनाओं के कार्णी तो हम इंसान है, इन्हीं के कार्ण अमारी हस्ती है, बहुना सब्त का मतलब है चला इमानों जाओ, अपनी बहुनाओं के बारे में इमानदार रहो, और अपने दिमाग और बहुनाओं का इस्तेमाल अपने समर्थन में करो, ने की विरोध में, आह माइक ने कहा, अगर तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आई तो इस बात की बहुत संभावना है कि उसकी बावना ही फैसला कर रही है इस बिचार का असली कारण है पैसा नय होने का डर परन्तु अपनी जिंदगी चलाने के लिए लोगों को पैसे की जुरूर तो पढ़ती ही है मैंने कहा बिलकुल पढ़ती है हमेर डैडी मुस्कुराई मैं सिर्फ यह कह रहा हूँ कि उनके डर के कारण उनके मन में यह विचार आता है मैं समझ नहीं पाया माइक ने कहा हमेर डैडी ने कहा अगर आपके मन में पैसे की कमी का डर जाग जाए तो ततकाल नोकरी डूनने के लिए दोड मत लगाई ताकि कुछ पैसों के सारे उस डर को मार दिया जाए इसके बज़ाए आप खुछ से यह सवाल पूछिए क्या लंबे समय में इस डर का सबसे बढ़िया इलाज नोकरी है मेरे ख्याल से इसका जवाब नहीं होता है खासकर जब आप किसी आदमी की पूरी जिन्दिकी को देखते हैं नोकरी दिर्ग कालिन समश्या का अल्प कालिन समादान है पर नदु मेरे डड़ी हम ऐसा कहा करते है स्कूल में पढ़ो अच्छे नमबर लाओ ताकि तुमें एक सुरक्षित और अच्छी नोकरी मिल सके मैंने हडबड़ी में बोल दिया हाँ मैं समझ सकता हूँ कि वे इसा क्यों कहते है अमीर ड़ी ने मुस्करा कर कहा ज्यादातर लोग ऐसी सला देते हैं और ज्यादतर लोगों के लिए एक अच्छा विचार होता है परंतों लोगों के इस सला के पीछे भी डर चुपा होता है आपका यह मतलब है कि मेरे ड़ी ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि वे डरे हुए हैं हाँ हमें ड़ी ने कहा वे गवराई हुए हैं कि शायद तुम पैसा नहीं कमा पाओगे और समाज में फिट नहीं हो पाओगे मुझे गलत मत समझना वे तुम्हें प्यार करते हैं और तुम्हारा बला चाते हैं और मैं सोचता हूँ कि उनके डर सही भी है शिक्षा और नोपरी मैं तो पुर्ण है परन्तो इससे डर का इलाज नहीं होगा वही डर जो तुम्हें सुबह उठकर कुछ रुपए कमाने के लिए प्रेरित करता है उसी डर के कारण वे स्कूल जाने पर इतना जोर देते हैं तो आपकी सला क्या है मैंने पूछा मैं चाहता हूँ कि तुम्हें पैसे की ताकत पर काबू पना सिखाऊ पैसे का डर तुम्हारे दिमाग से निकल जाना चाहिए और यह स्कूल में नहीं सिखाया जाता अगर तुमें इसे नहीं सिखोगे तो तुम पैसे के गुलाम बन जाओगे अब उनके बाते मेरी समझ में आ रही थी वे हमारे विचारों को ज़्यादा व्यापक बनाना चाहते थे वे चाहते थे कि जो मिसेज मार्टिन नहीं देख सकती थी उनके करमचारी नहीं देख सकते थे या मेरे टेड़ी तक नहीं देख सकते थे वह देखने की योगविता हम में आ जाए उन्हों ने जो उतारन दिये थे वे उस समय कठोर जरूर लग रही थे परंतों मैं उन्हें कभी नहीं मुला मेरा नजरिया उस दिन बहुत बड़ा हो गया था जब मैं उस जाल को देख सकता था जो ज्यादातर लोगों के सामने बिचा होता है देखो आखिरकार हम सभी लोग एक करमचारी है हम क्यों अलाग लग इस तरों पर काम करते हैं हम ये टेड़ी ने कहा मैं तुम लोगों से बस यही कहना चाहता हूँ कि तुम लोग इस जाल से बचे रहो डर और लालच इन दो फंदों से बचने वाले जाल से इनका इस्तेमाल अपने समर्थन में करो अपने विरोध में नहीं मैं तुम लोगों को यह नहीं सिखाना चाहता कि धेर सारा पैसा कैसे इकठा कर लिया जाए उसे डर या लालच को नहीं जिता जा सकता अगर तुम्हें डर और लालच पर काबू पाना नहीं आता तो तुम चाहे कितने भी अमीर बन जाओ असलियत में तुम्हें एक बड़ी तनक्वा पाने वाले गुलामी रहोगे तो हम किस तरह से इस जाल से बच सकते हैं मैंने पूछा गरेबी या पैसे की तंगी का खास कारण डर और अग्यान होता है नेकी अर्थवेवस्ता या सरकार या अमेर लो यह खुद का ओड़ा हुआ डर या अग्यान होता है जो लोगों को इस जाल में फसाई रखता है इसलिए तुम बच्चों को स्कूल जाना चाहिए और अपने कालेज की पढ़ाई पूरी करनी चाहिए मैं तुम लोगों को यह जरूर सिखाऊंगा इस जाल से कैसे बचा जा सकता है पहले के टुकड़े अब सामने आ चुके थे मेरे पड़े लिखे डैडी के पास बड़ी डिग्रियां थी और एक बड़िया करियर था परन्तु स्कूल में उन्हें ये कभी नहीं सिखाया कि धन्या आपके डर को किस तरह काभू में रखा जा सकता है अब मैं समझ सुका था कि मैं अपने दो डैडियों से अलग अलग परन्तु में तो को बात सीख सकता हूँ तो आप पैसे नहीं होने के डर के बारे में बात कर रहे थे पैसे कि इच्छा किस तरह हमारे सोच पर असर डालती है माइक ने पूछा तुम्हें तब कैसे महसूस हुआ जब मैंने तुम्हारी तनकवा बढ़ाने का लालस दिया था क्या तुमने यह देखा था कि तुम्हारी च्छाएं किस तरह बढ़ रही थी हमने अपने सिरामी में लाए पर तुमने अपने बाउनों के सामने हार नहीं मानी और इस कारण तुम लोगों ने जल्दबाजी में काम नहीं लिया इससे तुम्हें सोचने का वक्त मिल गया यह सबसे महतोपूर्ण है हमें हमेशा डर और लालस की बाउना ही होती है इस एक शन्से तुम लोगों के लिए सबसे महतोपूर्ण है कि तुम इन बाउनाओं का इस्तेमाल अपनी समर्थन में करो और लंबे समय तक करते रहो अपनी बाउनाओं को अपने दिमाग पर हावी मत होने दो इस तरह अपने विचारों को दूसित मत होने दो ज्यादातर लोग डर और लालच का इस्तेमाल खुद के विरोध में करते हैं यह अग्यान की शुरुवात होती है डर और इच्छा की बावनाओं के कारण ही ज्यादातर लोग तनक्वा के चेक, तनक्वा की बड़ोतरी और नोक्री की सुरुक्षा के पीछे बागते बागते अपने पूरी जीकी निकाल देते हैं असल में मैं यह सोचते ही नहीं है कि भावनाओं के आदार पर बने हुए यह विचार उन्हें किस तरफ ले जा रही है यह तो वही बात हो गई जिसमें घाड़ी खींजने वाले गदे के सामने उसके मालिग गाजर लचकाई रखता है जो उसके नाक के ठीक सामने होती है गदे का मालिग जहान जाना चाता है वहाoga जाता है पर अदुख गदा तो लालच के कारण बाग रहा है कल गदे के लिए दूसरी गजर आ जाईगी और गदा उसका पीछा करने लगेगा आपके कहने का मतलब यह है कि जिस समय मैंने एक पेसवाल कलब्स, केंडी योर्ट और खिलोनों के सपने देखना शुरू किया उस समय मेरी आलत उस गदे की तरह हो गई थी जो गाजर के पीछे बागता है माइक ने पूछा हाँ और उमर के साथ-साथ तुमारे खिलोने वे ज़्यादा महंगे होते जाएंगे अपने दोस्तों कर रोब जाड़ने के लिए नई कार एक नाव और एक अलिशन गर अमीर डैडी ने मुस्करा कर कहा डर आपको दर्वाजे से बाहर धक्का देता है इच्छा आपको अंदर बुलाती है आपको चटानों की तरह लल्चाती है यही जाल है तो इसकी काट क्या है माइक ने पूछा डर और इच्छा अग्यान की वज़े से बढ़ते हैं इसलिए अमीर लोगों के पास जितना ज़्यादा पैसा होता है उनका डर भी उतना ही ज़्यादा बड़ा होता है धन ही गाजर है ब्रह्म है अगर गदापूरी तस्वीर देख सकता तो शायद वह गाजर का पीछा करने के अपने फैसले पर दुबारा सोचता अमीर डैरी ने आगे यह समझाया कि आदमी की जिन्दगी अग्यान और ग्यान के बीच होने वाला संगर्स है उन्होंने बताया कि एक बार को यह आदमी खुद के बारे में ग्यान की खोज करना बंद कर देता है तो उसकी जिन्दगी में अग्यान खोज जाता है यह संगर्स हर पल होता है इसलिए हमें यह फैजला करना है यह सीखना है कि अपने दिमाग को खुला रखा जाई या इसे बंद कर लिया जाई देखो स्कूल बहुत बहुत ज़्यादा मैतुकूर्ण है पर आप स्कूल इसलिए जाते हैं ताकि आप वहां कोई कला या व्यावसाई सीख सकें और इस तरह से आप समाज में योगदान दे सकें हर समाज में सिख्षकों, डोक्टरों, मेकैनिकों, कलाकारों, रस्वयों व्यावसाईक लोगों, पुलिस अफसरों, आग बुजाने वालों और इसी भाईयों की जुरूरत होती है स्कूल उने यह सब सिखाते हैं ताकि हमारा समाज विक्सित हो सके और हमारी संस्कृति सम्रद हो सके अमीर डेड़ी ने कहा दुरुबा कैसे कई लोगों के लिए स्कूल सिख्षा का अंतोहना है शुरुआत नहीं एक लंबी खमोसी चाही रही अमीर डेड़ी मुस्कृरा रहे थे उस दिन उनने जो कहा था वे पूरी तरह से समझ नहीं आया पर उन्तु ज़्यादा तर महान सिख्षोगों के सब सालों तक हमें सिखाते रहते हैं उनके सब्द इसी तरह से आज भी मेरे साथ है मैं आज थोड़ा निर्मम हुआ अमीर डेड़ी ने कहा मैं एक वज़ाय से निर्मम हुआ मैं चाहता था कि तुम लोगों को आज की यह चर्चा हमेशा याद रहे मैं चाहता हूं कि तुम लोग हमेशा मिसेज मार्टिन के बारे में सोचो मैं चाहता हूँ कि तुम लोग हमेशा उस गड़े के बारे में सोचो इन्हें कभी मत मुलना अगर तुमने अपनी समझदारी से उन्हें काबू नहीं किया तो डर और लालच की तुमारी दोनों बावनाई तुम्हें जिन्दगी के सबसे बड़े जाल में फसा सकती है अपनी जिन्दगी को डरते डरते गुजारना अपने सपनों को पूरा नै करना निर्ममता है यह भी निर्ममता है कि पैसे के लिए कड़ी मेनत की जाई और यह सोचा जाई कि पैसे से खरीदी की चीजें सुक दे सकती है बिल चुकाने के डर से गवरा कर आदी रात को जागना जीने का एक पयानक तरीका है तंखवा के इसाब से जिंदगी जीना भी कोई जीना है यह सोचना कि कोई नोपरी आपको सुरक्षा या एसास दे सकती है कुछ से जुट बोलना है यह निर्मम्ता है और यही वहजाल है जिससे मैं तुमें बचाना चाता हूँ मैंने देखा है कि पैसा किस तरह लोगों की जिंदगियों को चलाता है इसा अपने साथ मत होने दो बगवान के लिए पैसे को अपने जिंदगी मत चलाने दो हमारी मेज के नीचे साफट बाला आ गई अमीर डैडी ने उसे उठाया और वापस खिलाडियों के पास फेंग दिया तो अग्यान का लालत और डर से क्या तलूप है मैंने पूछा यह पैसे का अग्यान ही है जिसकी वज़े से इतना लालत सोर इतना डर पैदा होता है अमीर डैडी ने कहा मैं तुम्हे कुछ हुदान देता हूँ एक डोक्टर जो अपने परिवार को ज़्यादा खुशी देना चाता है अपने फीस बढ़ा देता है उसके फीस बढ़ने की वज़े से स्वास्ते सुज़दाई हर एक के लिए महेंगी हो जाती है अब इससे गरीब लोगों को सबसे ज़्यादा नुक्सान भूँचता है इसलिए गरीब लोगों का स्वास्ते अमिर लोगों से ज़्यादा बुरा होता है अब चुंकि डॉक्टर ने अपनी फीस बढ़ा दिये इसलिए वकील भी अपनी फीस बढ़ा देता है चुंकि वकीलों ने अपनी फीस बढ़ा दिये इसलिए स्कूल के टीचर भी अपनी तनकवा बढ़ाना चाते है जिसके कारण हमारा टेक्स बढ़ता है और यह सिलसला अनंत काल तक यूँ ही चलता रहता है जल्द ही अमीर और गरीब लोगों के बीच इतना वेहनक अंतर हो जाता है कि प्रले आ जाएगा और एक दिन महान सब्वेता दराशाई हो जाएगी महान सब्वेता इन तभी दराशाई हुई है जब अमीरों और गरीबों के बीच का फासला बहुत ज़्यादा हो गया है अमेरिका भी उसी रास्ते पर चल रहा है और इससे यह साबित होता है कि इतियास अपने आपको दोराता है क्योंकि हम इतियास से कुछ नहीं सीखते हम के उले इतियासिक तारिखें और नाम रखते है उनके सबक को बूल जाते है क्या क्यमते नहीं बढ़नी चाहिए मैंने पूछा अच्छी तरह से चल रही सरकार और एक सिक्षित समाज में तो नहीं क्यमते दरसल कम होने चाहिए जाहिर है कि ऐसा अक्यवल से दांद में ही हो सकता है कीमते अग्यान से पैदा हुई लालत और के कारण बढ़ती है अगर सकूल में दन के बारे में सिखाया जाता तो लोगों के पास ज़्यादा पैसा होता और बाजार की कीमते भी कम होती परंतो सकूलों में सिर्फ पैसे के लिए काम करना चिकाया जाता है पैसे की ताकत का इस्तेमाल नहीं चिकाया जाता परंतो हमारे यहां बिजनस सकूल भी है माइक ने पूछा क्या आप मुझे अपनी मास्टर डिगरी के लिए बिजनस स्कूल जाने के लिए प्रेट नहीं कर रहे हैं हाँ हम यह टेरी ने कहा परन्त वो अक्सर ऐसा होता है कि बिजनस स्कूले से करमचारियों को परशिक्षित करते हैं जो परिश्क्रत बीन काउंटर्स होते हैं इस वरी मालिक है जब कोई बीन काउंटर्स बिजनस संबाल लें वे सिर्फ संख्या को देखते हैं लोगों को निकालते हैं और बिजनस का गला गोन देते हैं मैं जानता हूँ क्योंकि मैं बीन काउंटर्स से काम लेता हूँ वे सिर्फ इतना ही सोचते हैं कि लागत कैसे कम की जाए और किमत कैसे बढ़ाई जाए इससे बहुत से समझे पैदा हो जाती है बीन काउंटर्स भी मैतोगून है मैं सोचता हूँ कि ज्यादा लोगों को इस बारे में जानना चाहिए परन तो यह भी पूरी तस्विर नहीं बताती हमें डेड़ी काम करने के लिए तैयार हो गई थे तो तुमने अपने बाउनाओं को काबू में रखना सीख लिया था तब ही मैं समझ गया था कि तुम से उम्मिद की जा सकती है जब मैंने तुमें ज़्यादा तनक्वा खलालस दिया तब तुमने एक बार फिर बाउनाओं के बात नहीं माने तुम ताक्तवर बाउनाओं के बाउजूद सोचना सीख रही हो यह पहला कदम है यह कदम इतना मैत्वपूर्ण क्यों है मैंने पुछा यह तुम अपने आप जान पाओगे अगर तुम सीखना ही जाते हो तो मैं तुम लόगों को ब्राइन पैच में ले जांगा यह वह जगह है जिससे लोग बचते हैं मैं तुम्हे उस जगह पर ले जाओँगा जहाने से ज़्यादा तर लोगों को डर लगता है अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो तुम्हारे मन से पैसे के लिए काम करने का विचार निकल जाएगा इसके बजाए तुम यह ऐसी कोगे कि पैसे से कैसे काम लिया जाता है और अगर हम आपके साथ जाते हैं तो हमें क्या मिलेगा अगर हम आपसे सीखने के लिए तैयार होते हैं तो हमें क्या मिलेगा मैंने पूछा वही जो ब्राइर रैबिट को मिला था अमीर डेड़ी ने कहा टार बेबी से आजा दी क्या ऐसा कोई ब्राइर पैच होता है मैंने पूछा हाँ अमीर डेड़ी ने कहा और बाहर निकलने का रास्ता हमारे दिमाग से ओकर गुजरता है यही विचारों को चुनने से माइक ने अस्षरे से कितो कर पूछा हाँ इस विचार को चुन कर कि हम क्या सोचेंगे बजाए इसके कि हम अपने बहुनाओं को में बैहकर लगातार परतिकिरिया करते रहें सुबह उठने और काम पर जाने से यहाप की समस्षें नहीं सुलच जाते क्योंकि बिल चुकाने के लिए प्रियाप्त पैसा नहे होने के डर आपको सताता रहेगा सोचने से आपको एक खुद से सवाल पूसने का समय मिलता है इस तरह का सवाल क्या इस समस्या का सबसे बड़ी असमादान इस पर और ज़्यादा मेनत करना है ज़्यादातर लोग इतनी बूरी तरह गवराई होते हैं कि वे खुद अपने आपको असली बात नहीं बताते हैं कि डर हावी हो रहा है और नतिजा यह निकलता है कि वे सोच ही नहीं पाते और इसकी बजाए दर्वाजे से बाहर दोड़ लगा देते हैं टारवे भी हावी हो जाती है अपने विचार चुनने से मेरा यही मतलब था पर हम ऐसा किस तरह करें हैं माईक ने पूछा यही तो मैं तुम्हें सिखाना चाहता हूँ मैं तुम्हें यह सिखाओ तुम हरे पास चुनने के लिए विचारों के विकल्प होने चाहिए ताकि तुम हर बड़ी में काम करने से बच सको जैसे अपनी सुबह की काफी पीकर दर्वाजे से बाहर दोड लगाने की आदत से मैंने तुमसे पहले कहा था उसे याद रखो नोकरी दिर्ग कालिन समश्य कालिन समादान है ज्यादातर लोगों के दिमाग में सिर्फ एक समश्य होती है और यह थोड़े समय की होती है यह समश्य होती है महीने के आखिर में चुकाई जाने वाले बिल यानि टार बेवी अब पैसा उनकी जिंदगी चलाता है या मैं यह कहूँ कि पैसे को लेकर उनका डर और अग्यान उनकी जिंदगी चलाते हैं तो वे वही करते हैं जो उनके माता-पिता ने किया था। सुबह उठो और पैसे के लिए काम करो। वे इतना समय भी नहीं निकाल पाते कि यह सोच सकें क्या कोई दूसरा तरीका है। इस वक्त वे दिल से सोचते हैं, धिमाग से नहीं। दिल से सोचने और दिमाग से सोचने में क्या फरक होता है। माइक ने पूछा, अमीर डैडी ने जवाब दिया, मैं इस तरह के जूंगले अक्सर सुनता हूँ, हर आदमी को काम करना पड़ता है। या अमीर लोग सोचक होते हैं, या मैं दूसरी नोगरी डूंड लूँगा, मेरी तनक्वा बढ़नी चाहिए, आप इस तरह मेरा सोचन नहीं कर सकते, या मैं इस नोगरी को इसलिए पसंद करता हूँ, क्योंकि यह सुरक्षित है, इसके बजाए हमें यह कहना चाहिए, क्य मुझे मानना ही पड़ेगा, कि मेरे लिए यह सबक एक महान सबक साबित हुआ, यह जानना कि कब कोई आदमी दिल से बोल रहा है, और कब दिमाग से, किस के सब्दों में भावना ही चुपी हुई है, और किस के सब्दों में विचार, यह एक ऐसा सबक था, जो जिन्दगी मेरे काम आया, खास तोर पर तब जब मैं अपने दिल से यानि अपनी भावनों से बोल रहा था, नैकि अपने विचारों या दिमाग से, जब हम स्टोर की तरफ मुड़े, तो अमीर डेड़े ने यह कहा, कि अमीर लोग हकिकत में पैसा बनाते हैं, वे इसके लिए काम नही करते हैं, उन्होंने यह भी बताया, कि पांस सेंट के सी से के सिके डालते समय जब माईक और मैं यह सोच रहे थे, कि हम पैसा बना रहे थे, तो हमारे विचार उसी रास्ते पर चल रहे थे, जिस पर अमीर लोग चलते हैं, दिक्कत सिर्फ इतनी थी, कि हमारे लिए इसा करन कानूनी था, परंतो हमारे लिए नहीं था, उन्होंने यह भी बताया, कि पैसा कानूनी और गैर कानूनी दोनों इस तरीके से कमाया जा सकता है, अमीर डेडनी बाद में हमें यह समझाया, कि अमीर लोग जानते हैं, कि धन एक ब्रहम है, जो हकीकत में गड़े के सामने लट जनता के अज्यान और वरोसे के ब्रहम की वज़े से तास के पत्तों का यह महल खड़ा रह पाता है, सच कहा जाए तो, गडे की गाजर धन से ज़्यादा किमती है, उन्होंने कहा, उन्होंने अमेरिका के गोल्ड स्टंडर्ड के बारे में भी बात की, और यह बताया, कि हर डालर का नोट असल में चांदी का परमान पत्र है, उन्हें इस अभवा से चिंता हो रही थी, कि किसी दिन हम लोग गोल्ड स्टंडर्ड को छोड़ देंगे, और हमारे डालर चांदी के परमान पत्र नहीं रहेंगे, जब ऐसा होगा बच्चों, तो कया मता जाएगी, गरी की बातें उस दिन हमारी समझ में नहीं आ रही थी, परम तु सालों बात जाकर मुझे यह समझ में आया, कि यह बड़े पते की बात थी, जब वे अपने पिक अप ट्रक में चड़े, तो उन्होंने कहा, काम चालू रखो बच्चों, पर जितनी जल्दी तुम तनक्वा की ज ज़्यादा पैसा कमा लोगे, तुम ऐसी चीज़ें देख पाऊगे, जो दूसरे लोग कभी नहीं देख पाते, मौके उनकी नाक के नीचे होते हैं, फिर भी ज़्यादा तर लोग इन मौकों को कभी नहीं देख पाते, इसका कारणी यह है, कि वे पैसे और सुरक्षा भू आप सकते हो, जिस वक्त तुम ऐसा कर लोगे, मैं तुम लोगों को कुछ और बातें सिखाऊंगा, इस बात को ध्यान से समझ लो, ताकि तुम जिन्गी के सबसे वड़े जाल से बच सको, वह है टार बेभी तुमें कभी, कभी नहीं चुपाएगी, बाइक और मैंने स्टोर से अपनी चीजियों उठाई और मिसेज मार्टिन से गुड़वाई कहा, हम वापस पार्क गए, उसी पिकनिक बेंच पर बैठे और वहाँ गंटों तक सोचते रहे और बातें करते रहे, हमने अगला हफता स्कूल में सोचते वे और इसी बारे में बातें करते वे बिताया, दो सब्ता तक हम लोग सोचते रहे, बातें करते रहे और मुफ्त में काम करते रहे, दूसरे सनिवार के आखिर में मैं मिसेज मार्टिन से दुबरा गुड़वाई कर रहा था, और कामिक बुक स्टंडर्ड को ललचाई नजर से देख रहा था, हर सनिवार, 30 से और 9 मिलने स सबसे दुखत बात यह थी कि मेरे पास कामिक्स पढ़ने, कामिक्स रिदने के लिए बिल्कुल पैसे नहीं रहते थे, अचानक जब मिसेज मार्टिन मुझे और माई को गुड़वाई कह रही थी, मैंने उन्हें एक ऐसा काम करते वे देखा, जो इससे पहले कभी नहीं दे बाता और उसे संबाल कर अपने पास रख लिया, भाकी की पुष्टकों उन्होंने एक बड़े से बुरे कार्डबोर्ड के बाक्स में डाल दिया, जब मैंने उनसे पूछा कि वे इस कामिक्स का क्या करती है, तो उन्होंने कहा, मैं उन्हें फैंक देती हूँ, जब वे डिस्टिबूटर वहां आया, और मैंने उससे पूछा, कि क्या हमें कॉमिक्स मिल सकती है, इस पर उसने जवाब दिया, आपको मिल सकती है, अगर आप इस स्टोर में काम करते हैं, और अगर आप यह वादा करें, कि आप उसे दुबारा नहीं बेचेंगे, हमारी पार्टनर कामिक्स जमा कर ली, जल्दी हमारी कामिक्स लाइबरेरी जनता के लिए खूल दी गई, बाइक की छोटी बैन को पढ़ने का बहुत शोंग था, इसलिए हमने उसे अपना लाइबरेरियन बना लिया, लाइबरेरी में आने और कामिक्स पढ़ने के लिए, हम हर बच्चे से 10 सेंट लेते थे स्कूल खतम होने के बाद हर दोपैर डाही से साड़े चार तक लाइवरेरी खुलती थी पड़ोस के बहुत से बच्चे इसके गरहाग बन गई थे और वे जितने कामिक्स पढ़ना चाते थे दो गंटे में पढ़ सकते थे यहें उनके लिए बहुत बड़ी असोदा था क्योंकि एक कामिक्स की गिमत दस सेंट होती थी और दो गंटे में वे पांच या च्छे कामिक्स पढ़ लेते थे माईक की बहन लोटेज में बच्चों की तलासी लेती थी और यहें देख लेती थी कि वे अपने कपड़ों में कामिक्स चुपा कर तो नहीं ले जा रही है वहें इस बात का रिकार्ड भी रखती थी कि हर रोज कितने बच्चे आए उनका नाम क्या था और उनके सुझाओ क्या थे माईक और मुझे तीन महीने तक हर अपते साड़े नो डालर का ओसत लाब हुआ हमने उसके बहन को हर अपते एक डालर का बूधान किया और उसे मुफ्त में कामिक्स पढ़ने का फायदा भी दिया हालंकि वह कामिक्स कभी कभारी पढ़ती थी माईक और मैं समझोते के मुताबिक हर शनिवार स्टोर में काम करते रहे साथ ही हम अलग लग दुकानों के से कामिक्स ही किठी करते रहे हमने वादे के मुताबिक कामिक्स नहीं बेचे जब कोई कामिक्स फढ़ जाती थी तो हम उसे जला देते थे हमने इसके एक साखा पोलने के भी कोशिस की परन्तु हमें माईक की बहन की तरह में इन्दी और ब्रोसे मन लाइबरेरियन नहीं मिला बहुत कम उमर में ही हमने यह जान लिया था कि अच्छे स्टाफ को खोजना कितना मुश्किल होता है लाइबरेरी खुलने के तीन महीने बाद हमरे लाइबरेर में एक समश्या आ गई दूसरे मुले के कुछ गुंडे अंदर गुसाई और उन्होंने जगरना शुरू कर दिया माईक के डेड़ी ने सुझाओ दिया कि हम अपना यह कारुबार बंद कर दें तो इस तरह हमारा कामिक्स का दंदा बंद हो गया और हमने कन्वेनियन स्टोर पर हर से निवर काम करना भी बंद कर दिया फिर भी अमीर डेड़ी रोमान चित थी क्योंकि उनके पास ऐसी बहुत सी नई बातें थी जो भी हमें सिखाना चाते थी वह हैं खुश थे क्योंकि हमने उनकी पहले सबक को इतनी अच्छी तरह से सीख लिया था हमने यह हैं भी सीख लिया था कि पैसे से अपने लिए काम कैसे करवाया जाए स्टोर में नोकरी के बदले में पैसा नहीं मिलता था इसलिए हमें मजबूरन अपने कलपना शक्ति पर जोड डालना पड़ा ताकि हम पैसा कमाने का कोई दूसरा तरीका ढूंड सके कामिक्स लाइबरेरी हमारा अपना वेवसाई था हमारा धना हमारे काभू में था और हम किसी मालिक के मौताज नहीं थे इसमें सबसे अच्छे बात यह थी कि हमारे वेवसाई से हमें तब भी पैसा मिलता था जब हम वास्वें मुझूद नहीं होते थे उस समय हम पैसे के लिए काम नहीं करते थे बलकि हमारा पैसा हमारे लिए काम करता ज्यादा तनक्वा देने की बज़ाए अमीर डैड़े ने हमें इतने बढ़िया नसियत दे दी थी धन्यवाद अध्याए तीन जो है पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए रिच डैड पूर डैड अध्याए तीन पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए 1990 में मेरे सबसे अच्छे दोस्त माईक ने अपने डैडी का लंबा चोड़ा कारोबार संबाल लिया है और उसे अपने डैडी से ज़्यादा काम्याभी मिल रही है हम एक दूसरे से साल में एक दो बार गोल्प कोर्स पर मिलते हैं वह है और उसकी पतनी इतने ज़्यादा अमीर है कि आप इसकी कलपना भी नहीं कर सकते अमीर डैडी का सामरज्य बहुत सुरक्षितातों में है और अब माईक अपने बेटे को उसी तरह सिखा रहा है जिस तरह से उसके डैडी ने हमें सिखाया था 1994 में मैं 47 साल की उमर में रिटाइर हो गया और मेरी पतनी किम उस वक्त 37 साल की थी रिटाइर्मेंट का यह मतलब नहीं है कि हम काम नहीं करते या आगे काम नहीं करेंगे इसका मतलब यह है कि जब तक कोई चमतकार ही नय हो जाई तब तक हम काम करने या न poking करने के लिए आजाद हैं इसका कारण यह है कि हमारी दोलत अपने आप बढ़ती रहती है मुद्रस पिती की तर से कहीं ज़्यादा थेज रुपतार से मुझे लगता है कि आजादी इसी को कहते हैं हमारे दोलत इतनी ज़्यादा है कि यह आपने आप बढ़ सकती है यह पेड लगाने की तरह है आप सालों तक इसे पानी देते हैं और एक दिन इसे आपकी जुरूर नहीं रह जाती है इसकी जड़े जमीन में काफी गैराई तक पहुंच जाती है इसके बाद पेड़ा आपके सुक के लिए छाया और फल दिता है माइक ने सामराज्य चलाने का विकलब चुना और मैंने रिटाइर होने का जब भी मैं लोगों से बात करता हूँ तो वे अक्सर मुझ से सला मांगते हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए शुरुवात कहां और कैसे की जाई आपकी नजर में कौन सी फुस्तक बढ़िया रहेगी हम अपने बच्चों को यह सब कैसे सिखाई कामयभी का रहशे क्या है मैं किस तरह करोडों रुफे कमा सकता हूँ एसे वक्त मुझे हमेशा एक लेक की याद आती है जो यहां दिया जा रहा है सबसे अमीर बिजनस्में 1923 में हमारे सबसे महान नेता और सबसे अमीर बिजनस्में शिकागो में एसवाटर बीच पर इकटे हुए ये लोग बहुत मशूर थे चार्ल स्वाब सबसे बड़ी स्टील कंपनी के मुख्या थे सैमूल इंचोल दुनिया की सबसे बड़ी यूटिलिटी के अध्यक्स हावर्ल हाप्चन सबसे बड़ी गैस कंपनी के मुख्या आईवर क्रूजर दुनिया की सबसे बड़ी कंपनीوں में से एक international match कंपनी के अध्यक्स लियान फ्रेजियर बैंकोप इंटरनेशलान सेटलमेंट के अध्यक्स थे रिचर्ड वाइटनी न्यूयार्क स्टोक एक्सचेंज के मुख्या आर्थर काटन और जेसी लीवर मोर सबसे बड़े दो स्टाक्स के स्पेकुलेटर्स थे और अलबर्ट फॉल प्रेजिडेंट हार्डिंग के केबिनेट के मंतरी थे 25 साल बाद इन में से 9 लोगों का अंत इस्तरह हुआ स्वाब 5 साल तक करजे में डूबे रहने के बाद गरीबी में मरे इन्सुल की मोत विदेश में दिवालियपन की हालत में हुई क्रूजर और काटन भी गरीबी में मरे हापसन पागल हो गए वाइटनी और अलबर्ट फॉल उस समय जेल से रिया हुए थे फ्रीजियर और लिवर मौर आतमत्या कर चुके थे शायद कोई भी ठीक से यह नहीं बता सकता कि इन लोगों के साथ ऐसा क्यों हुआ परिवर्तन ज्यादा तेजी से हो रहे हैं और पूरी दुनिया में हो रहे हैं मुझे लगता है कि आने वाले 25 सालों में बहुत से एसे उतार चड़ावा आएंगे जो इन लोगों द्वारा जेले गए उतार चड़ावां की तरह ही होंगे मुझे यह चिंता है कि बहुत से लोग सिर्फ पैसे पर अपना ध्यान लगाई बैठे हैं और अपनी सबसे बड़ी दोलत पर ध्यान नहीं दे रहे हैं जिसका नाम है सिक्षा अगर लोग लचेले होने, दिमाग पुला रखने और सीखने के लिए तयार रही तो इन परिवर्तनों के बावजूद वे बहुत अमीर बन सकते हैं अगर लोग यह सोचेंगे कि पैसा ही उनकी समझ्याओं को सुलजा सकता है तो एसे लोगों के लिए आगे आने वाला समय बहुत परेशानी बरहा होगा बुद्धी से समझ्याओं सुलजती है और पैसा आता है अगर आपके पास पैसे की समझ्याओं नहीं है तो पैसा चाहिए आ भी जाए पर ज्यादा देर तक नहीं दिखता ज्यादातर लोग जिन्दगी बर यह नहीं समझभाते कि असल बात यह नहीं है कि आप कितना पैसा कमा पाते हैं बलकि यह है कि आप कितना पैसा रख पाते हैं हमने लाटरी जीतने वाले उन गरीब लोगों की काहनिया सुनी है जो अचानक अमीर बन जाते हैं पर कुछ समय बाद वे फिर से गरीब हो जाते हैं ये लोग लाकों करोडों जीतते हैं फिर भी वे लोटकर वहीं आ जाते हैं जहां से उन्होंने शुरू किया था आपने उन्हें व्यवसाइक एथलेटों की काहनिया भी पड़ी होंगी जो 24 साल की उमर में हर साल करोणों डालर कमाते हैं और 34 साल की उमर में उन्हें पुल के नीचे सोना पड़ता है आज ही के एखवार में एक युवा बास्केट वाल खिलाडी की खबर चपी है जो एक साल पहले करोणों का मालिक था आज वह यह सिकायद करता फिर रहा है कि उसके दोस्तों, वकीलों और अकाउंटेंड ने उसके पैसे हडप लिये और इसी वज़े से आज उसे बहुत कम मजदूरी पर कार्द होने का काम करना पड़ रहा है वह सिर्फ 29 साल का है, उसे कार्द होने के काम से भी निकाल दिया गया है इसके वज़े यह थी कि उसने कार साप करते समय अपनी चैंपियंशिप रिंग उतारने से मना कर दिया और इसलिए उसकी खबर अखबार में छप गई वह अपने निकाले जाने का विरोध कर रहा था और कहता है कि यह बेहदवाव है अंगुठी ही तो उसकी महान जिन्दकी की क्लोती निशनी है उसका कहना है कि अगर आप उसके अंगुठी उतार लेने तो उसके पास जिन्दा रहने का कोई सहरा ही नहीं बचेगा और वहम मर जाएगा 1997 में मैं यह से बहुत से लोगों को जानता हूँ जो नए ने करोड़ पती बन रहे हैं एक बार फिर यह 1920 के उचाल वाली दसकी याद दिलाता है हालांकि मैं खुश हूँ कि इतने ज़्यादा लोग अमीर बनते जा रही है परन्तु मैं उन्हें चेतावनी देना चाहता हूँ लंबे समय में यह मैत्वण नहीं है कि आपने कितना पैसा कमाया बलकि मैत्वण यह है कि आपने कितना पैसा रखा और आपने कितने पीडियों तक उस पैसे को सहे जा तो जब लोग मुझे से पूछते हैं हम किस तरह शुरू करी या मुझे बताईए कि जल्दी से अमीर कैसे बना जा सकता है तो वे मेरे जवाब से बहुत निराश होते हैं मैं उनसे सिर्फ यही कहता हूँ जो मेरे अमीर डैडी ने मुझे से बच्पन में कहा था अगर तुम अमीर बनना चाते हो तो तुम्हारे पास पैसे की समझ होना चाहिए जब भी मैं अमीर डैडी से मिलता था यह विचार मेरे दिमाग में हर बाठ ठोका जाता था जैसा मैंने कहा मेरे पड़ेल के डैडी हमेचा किताबे पढ़ने के फायदे बताते रहते थे दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी वित्य साक्षता या पैसे की समझ विक्षित करने पर जोर देते थे अगर आप एंपायर स्टेट बिल्डिंग बनाने जा रही है तो सबसे पहले आपको एक गहरा खटा कोदना पड़ेगा और एक मजबूत नीव डालने पड़ेगी अगर आप किसी उपनगर में एक घर बनाने जा रही है तो आपको सिर्फ 6 इंस का कंक्रीट का स्लेब डालना होगा ज़्यादतर लोग अमिर बनने के चकर में 6 इंस के स्लेब पर एंपायर स्टेट बिल्डिंग खड़ी करना चाते है हमारा स्कूल सिस्टम उजबाने का है जब खेतिक इसानी ही अर्थ व्यवस्ता का आदार थी आज भी यह बिना नीम के गरों में बरोसा करता है दूल की फर्स आज भी लोग प्रिया है इसलिए स्कूल से निकलने वाले बच्चों की कोई आर्थिक नीम ही नहीं है एक दिन जब उन्हें नीम नहीं आती और वे करज में डूब जाते हैं तो वे अमेरिकी सपनों को देखते हैं और यह फैसला करते हैं कि पैसे की जो समश्या उनके सामने खड़ी है उसे अमीर होकरी सुलजाया जा सकता है इमारत बनना शुरू हो जाती है यह तेजी से उपर उठती है और जल्दी एंपाइर स्टेट बिल्डिंग के बज़ाए हमारे पास सबर्बिया का लिनिंग टाउर होता है हमारी रातों की नींदे एक बार फिर उड़ जाती है माईक और मेरे लिए माईक और मेरे लिए दोनों ही विकल्ब संबव थे क्योंकि हमारी आर्थी गिनिव मजबूत थी और पैसे की समझ हमें बच्पन से सिखाई गई थी देखा जाए तो अकाउंटिंग शायब दुनिया का सबसे बोरिंग विशे है यह बहुत उलजन बरा विशे भी है परन्तु अगर आप लंबे समय तक अमीर बने रहना चाते हैं तो यह सबसे मैत्पूर्ण विशे भी है सवाल यह है कि आप इस बोरिंग और उलजन बरे विशे को अपने बच्चों को किस तरह सिखा सकते हैं इस सवाल का जवाब है इसे आसान बना कर पहले से तस्वीरों के जरिये सिखाईए अमीर डैडी ने माईक और मेरे लिए एक मजबूत आर्थिक नियूम डाली थी चुकि हम लोग छोटे बच्चे थे इसलिए उन्होंने हमें सिखाने का एक आसान तरीका इजाद किया था सालों तक वेके उल्चितर बनाते रहे और उनके साथ सब्दों का इस्तेमाल करके हमें समझाते रहे जब माईक और मैंने उन आसान डाइगराम्स की मदद से आर्थिक सब्दावली और पैसे के खेल को समझ लिया तो इसके कई सालों बाद अमीर डैडी ने अंकों को जोड़ना चालू किया जब माईक और मैंने उन आसान डाइगराम्स की मदद से आर्थिक सब्दावली और पैसे के खेल को समझ लिया आज माईक को जितने अकाउंटिंग विसलेशन की ज़रूरत है वह उससे भी कहीं सुक्षम और जटिल विसलेशन कर सकता है उसके पास दस अरब डालर का सामराज्य है मैं इतना ज़्यादा जटिल विसलेशन नहीं करता क्योंकि मेरा सामराज्य छोटा है परन्तु हम दोनों की ही नीव आसान नीव थी आगे आने वाले प्रस्टों में मैं आपके सामने वही आसान से चित्र खिंचुगा जो माइक के डैडी ने हमारे लिए खीचे थे हालांकि वे आसान है परन्तु इन चित्रों के सारे उन्होंने दो छोटे बच्चों को ठोस और गैरे नीव पर दोलत का महल बनाना शिकhाया था नियम एक आपको समपत्ति और दाइत्यों का अंतरपता होना चाहिए और अमेशा संपत्ति ही खरीदना चाहिए अगर आप अमिर बनना चाते है तो आपको बस इतना ही जनने की जरूरत है यह पहला नीव है यहिए इकलोता नियम है, यह बहुत आसान लगता है, परंतु जादा लोगों को यह पता ही नहीं है, कि यह नियम कितना मेतवपूर्ण है, जादातर लोग ऐसे की समझ्याओं में सिर्फ इसलिए उलजे रहते हैं, क्योंकि उन्हें यह पता ही नहीं होता, कि संपत्ति और दाइतों म क्या फर्क होता है अमीर लोग संपत्ती कठी करते हैं गरीब और मद्य उमर गे लोग दाइक तो भी कठी करते हैं और मज़े की बात यह है कि उन लोगों को यह लगता है कि वे संपत्ती कठी कर रहे हैं जब अमीर डैडी ने माई को और मुझे यह बताया तो हमने सोचा की वे मजाक कर रही है हम दो बच्चे अमीर बनने का रहसे जानने के लिए इतने हैरान परेशान थे जब कि उसका जवाब इतना आसान था यह इतना ज़्यादा आसान था कि हमें इस बात पर सोचने के लिए बहुत देर तक ठैरना पड़ा संपत्ति क्या है माइक ने पूछा अभी उस बारे में चिंता मत करो अमीर डैडी ने कहा अभी सिर्फ इस विचार को अपने दिमाग में घुश जाने दो अगर तुम इसे आसाने से समझ सकते हो तो तुम्हारे जिंदगी के की योजना होगी और तुम्हें जिंदगी पर पैसे की कभी दिक्कत नहीं आएगी यह आसान है इसलिए इसे अंदेखा कर दिया जाता है आपका मतलब है कि हमें बस इतना ही जानने की जुरूरत है कि संपत्ति क्या है यह जानने के बाद हम उसे आसिल कर लें और अमीर बन जाए मैंने पूछा अमीर डैडी ने हामी बरी हाँ यह इतना ही आसान है अगर यह इतना आसान है तो फिर हर आदमी अमीर क्यों नहीं बन जाता मैंने पूछा अमीर डैडी मुस्कुराई क्योंकि लोग संपत्थी और दैतों में फरक नहीं कर पाते मुझे याद है मैंने पूँचा था व्यसक लोग इतने मुर्ग कैसे हो सकते हैं अगर यह इतना असान है और इतना मैतोपूर्ण है तो हर कोई इसे जानना या खोजना क्यों नहीं चाता संपत्ति और दाईतों क्या होते हैं यह समझाने में अभी डेडी को बस कुछ ही मिनिट लगी बड़े लोगों को यह नियम समझाने में बहुत कटनाई होती है क्योंकि बड़े लोग ज़्यादा स्मार्ट होते हैं मैंने एकसर देखा है कि ज़्यादातर लोग आसान विचारों को नहीं समझ पाते इसका कारण यह है कि उनकी सिक्षा अलग तरह से हुई है उन्हें दूसरे प्रोफेशनल्स ने पढ़ाया है जैसे बेंकर्स, अकाउंटेंट्स, रियल इस्टेट एजेंट्स, फैनेंसियल प्लान ना दित्या दि ज़्यादातर बड़े लोगों के सामने मुझ के लिए है होती है कि उन्हें बहुत कुछ बूलना पड़ता है और एक बार फिर से बच्चा बनना पड़ता है एक समझदार व्यासक को अक्सर एसा लगता है कि आसान परिवासों पर ध्यान देना मुरकता है अमीर डैडी के आई एस एस सिधानत में यकीन करते थी कीप इट सिंपल, स्टूपिड, मुरक इसे आसान ही रहने दो इसलिए वे हम दो छोटे बच्चों के सबग को आसान बनाते थे और इस तरह उन्होंने हमारी पैसे के नियूं को ज़्यादा मजबूत बना दिया तो दिक्कत या उलजन किस बात से आती है या इतनी आसान चीज किस तरह कठिन बन जाती है कोई ऐसी संपत्ति क्यों खरिटा है जो असल में दाइतो होती है इसका जभाब हमें अपनी बुनियादी सिक्ष्या में मिलता है हम साक्षर्टा सबत पर ध्यान देते हैं और पैसे की साक्षर्टा को अंदेखा कर देते हैं कोई वस्तु संपती है या दाइतो यह कैसे पता चलेगा अगर आप सचमुच संकट में फसना चाहें तो इन सब्दों को डिक्सेंटरी में देख लें मैं जानता हूँ कि वहाँ दी होई परिवास हैं किसी अकाउंटेंट को अच्छी लगती होंगी परंतु दिक्कत यह है कि याम आदमी उन्हें पूरी तरह से समझ नहीं पाता फिर भी हम व्यसक लोग यह मानने में अपनी तोहिन समझते हैं कि कोई चीज हमें समझ में नहीं आ रही है चोटे बच्चों को समझाते समय अमीर डैडी ने एक बार कहा था समझती को सब्द से नहीं अंकों से पढ़ा जाता है और अगर आप अंकों को नहीं पढ़ सकते तो आपको समझती और जमीन में खुदे गड़े में कोई फर्क मैसूस नहीं होगा अकाउंटिंग में अंक मैतुकून नहीं है मैतुकून तो वह बात है जो अंक आपको बता रहे है यह शब्दों की ही तरह है शब्द मैतुकून नहीं होते मैतुकून वह बात होती है जो शब्दों के जरी बताई जाती है कई लोग पढ़ते हैं परन्तु ज़्यादा समझ नहीं पाते यह रीडिंग कॉम्प्रियेंशन या पढ़े हुए को समझने की काबलियत होती है और इस क्षेतर में हम सब की अलग-लग काबलियत होती है उधारन के लिए मैंने हाली में एक नए अबीसियार खरीदा इसके साथ निर्देश पुस्तिका भी थी जिसमें समझाया गया था कि अपने बीसियार को किस तरह प्रोग्राम किया जाता है मैं शुकरवार की शाम को आने वाले अपने फेवरेट शो को रिकार्ड करना चाता था पर उस निर्देश पुस्तिका को पढ़ते भटते मैं पागल हो गया मुझे दुनिया में कोई भी काम इतना मुश्किल नहीं लग रहा था जितना की अपना बीसियार प्रोग्राम करना मैं शब्दों को पढ़ सकता था परन्तु इसके बावजुद मुझे समझ में कुछ नहीं आ रहा था मुझे सब्दों को पैचानने में A मिल रहा था परन्तु उन्हें समझने में मुझे F मिल रहा था और यही ज़्यदातर लोगों के साथ पैसे के मामले में होता है अगर आप अमीर बनना चाते हैं तो आपको अंकों को पढ़ना और उन्हें समझना आना चाहिए मैंने अपने अमीर डेड़ी से यह बात हजारों बार सुनी है और मैंने यह भी सुना है अमीर लोग संपत्ती कठी करते हैं जबकि गरीब और मद्यमबर गिये लोग दाइतों भी कठी करते हैं यहाँ पर यह बताया जा रहा है संपत्ति और दाइतों में क्या फरक होता है ज्यादातर अकाउंटेंट और फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स परिवासाओं पर आपस में सैमक नहीं होते परन्तु यह आसान चित्र या रेखा चित्र दो छोटे बच्चों के लिए मजबूत वितिय नेयु डालने में काम आए बहुत छोटे बच्चों को सिखाने के इसाब से अमीर डेली ने हर चीज को बहुत आसान बनाई रखा और जहां तक बन पड़ा उन्होंने चित्र या रेखा चित्र का प्रियोग जाना किया यह आमदनी और खर्च बताता है आने वाला पैसा और जाने वाला पैसा नीचे का चित्र बैलेंस सीट है इसे इसलिए यह कहा जाता है क्योंकि इसमें संपत्ति और दाईत्वों को एक साथ मिला कर देखा जाता है यानि उन्हें बैलेंस किया जाता है कुछ लोग जिनमें पैसे की समझ नहीं होती इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट के बीच के संबंद को नहीं जानते यह समझ जानना बहुत बहुत चुरूरी है पैसे की तंगी की असली वज़ाई यह होती है कि लोग संपत्य और दाइतों के बीच के अंतर को ठीक से नहीं समझ पाते हैं अक्सर उन दोनों सब्दों की परिवासाइं भी समझ्चाएं खड़ी कर देती है अगर आपको दूविदा में पढ़ना अच्छा लगता है तो आप सब्द कोश उठा कर उसमें संपत्य और दाइतों सब्दों का मतलब देख ले अब इन परिवासाओं का मतलब अकाउंटेंट को तो अच्छी तरह समझ में आ सकता है परन्तु आम आदमी के लिए यह वैसी ही बात हो गई जैसी परिवासा का मतलब मेंडेरिन जैसी किसी बिदेशी बासा में लिखती आ गया हो आप परिवासा के लिखेवे शब्दों को पढ़तो सकते हैं परन्तु उन्हें अच्छी तरह समझना कठिन है इसलिए जैसा मैंने पहले कहा था मेरे अमीर डैडी ने हमेशा दोनों छोटे बच्चों को यह आसान परिवासाइं सिखाई संपत्ती वह होती है जो आपकी जेब में पैसा डालती है अच्छी आसान और उप्योग में आने वाली परिवासा यह एक दाइत्तों का कैस्पलो पैटर्न है अब चुंकि संपत्ती और दाइत्तों को चित्रों से समझा दिया गया है इसलिए सब्दों में दी गई परिवासाओं को समझना ज्यादा आसान होगा संपत्ती वह है चीज है जो आपकी जेब में पैसा डालती है दाइत्तव वह चीज है जो आपकी जेव से पैसा निकालती है वास्तव में आपको इतना ही जानने की जरूरत है अगर आप अमीर बनना चाते हैं तो आप जिंदगी वर संपक्ति खरीदते रहिए अगर आप गरीब या मद्यम वरगी आदमी बनना चाते हैं तो आप गाइत्तों खरीटते रहिए इनके बीच के फर्क को नए जानने से ज़्यादातर लोग जीवन भर पैसे की तंगी से परिशान रहते हैं पैसों के लिए आदमी इसलिए परिशान होता है क्योंकि वह हैं नए तो शब्दों को समझ पाता है नहीं अंकों को जिन लोगों के सामने पैसे की मुश्कले आ रही है उन्हें यह समझ लेना चाहिए कि शब्दों या अंकों में इसा कुछ है जिसे वह पड़ नहीं पा रही है कोई चीज ठीक से उनके समझ में नहीं आ रही है अमीर लोग इसलिए अमीर होते है क्योंकि इस मामले में वे पैसे की तंगी से परिशान लोगों से ज़्यादा समझ दार होते है तो अगर आप अमीर बनना चाहते हैं और अपनी दोलत को बनाई रखना चाहते हैं तो पैसे की साक्षरता और समझदारी मेतव पूर्ण है, सब्दों में भी और अंकों में भी। चित्रों में जो तीर लगे हैं वे पैसे के बहाव यानि कैश्व लोग को बताते हैं। ध्यान रखिए। सिर्व अंकों से पूरी बात समझ में नहीं आती है। और सिर्फ सब्दों से भी पूरी बात समझ में नहीं आती है, मैतव तो पूरी कहानी का होता है, किसी वित्य रिपोर्ट में अंकों को पढ़ना प्लाट या कहानी ढूनने की तरह ही है, पैसा कहां जा रहा है, इस बात की कहानी, असी फिजदी परिवारों की पैसे की कहानी, यह होती है, कि वे अमीर बनने के लिए कड़ी मेनत करते जाते हैं, इसका कारण यह नहीं है, कि वे पैसा नहीं कमाते, असली कारण यह है, कि वे जिंदगी भर संपत्ति की जगए, उधारन के तोर पर, यह एक गरीव आदमी या घर पर रहने वाले नोजवान का कैस्फ फ्लो पैटर्न है, यह है मद्यम वरगी आदमी का कैस्फ फ्लो पैटर्न है, यह है एक अमीर आदमी का कैस्फ फ्लो पैटर्न है, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह सभी चित्र बहुत ज़्यादा सरल बना दिये गई हैं, हम में से हर एक को जिन्दा रहने के लिए खर्च करना पड़ता है हम सभी को रोटी कपड़ा और मकान की जरूरत होती है चित्र यह बताते हैं कि गरीब मद्यम वर्गिये और अमीर आदमियों की जिन्दगियों में पैसा किस तरह आता जाता है कैस्पलो पूरी कहाने बता देता है इस कह क्या करता है मैंने अपनी कहानी अमेरिका के सबसे अमीर वेक्तियों से इसलिए शुरू की ताकि मैं यह बता सकूं कि इतने सारे लोगों की सोच में कहां गल्ती होती है गल्ती यह होती है कि वे यह मानते हैं कि पैसे से सारी समझें सुलच जाती है इसलिए जब लोग मुझ कहां से शुरू करना चाहिए, मैं एकसर सुनता हूं, मैं कर्ज में हूं, इसलिए मुझे और ज़्यादा पैसा कमाना चाहिए. परणतु यह देखने में आया है, कि ज़्यादा पैसे समझ्चाएं नहीं सोलजती हैं. सच कहा जाए तो, इससे समझ्चाएं और अधिक बढ़ स इसलिए अगर किसी आदमी को अचानक बहुत सी दोलत मिल जाए जैसे पैत्रक संपत्ति, तनक्वा में भारी बढ़ोतरी या उसके लाटरी लग जाई तो पैसा मिलने के कुछ समय बाद ही वह अपने पूराने हाल में पहुंच जाता है और कई बार तो उससे भी बुरे हाल मे पैसा आपके दिमाग में चल रहे कैस पलो पैटरन को उजागर करता है अगर यह पैटरन ऐसा है कि अपनी पूरी कमाई खर्च करना है तो इस बात की बहुत संभावना है कि आपकी आमदनी बढ़ेगी तो आपका खर्च अपने आप बढ़ जाएगा इसलिए यह कावत सही है मूरक और उसके पैसे से शानदार दावते होती है मैंने यह कई बार कहा है कि हम स्कूल इसलियए जाते हैं ताकि हम सैक्षनिक और व्यवसाइक कावलियत हासिल कर सकें निश्चित रूप से ये दोनों ही मैत्रपूर्ण है हमारी व्यवसाई काविलियत के कारण ही हम पैसा बनाना सीखते हैं 1960 के दसक में जब मैं हाई स्कूल में था यह माना जाता था कि अगर कोई पढ़ने लिखने में अच्छा है तो वह होना और विद्यार्थी आगे जाकर डॉक्टर बनेगा अक्सर उस बच्चे से यह नहीं पूछा जाता था कि क्या वह डॉक्टर बनना चाहेगा यह मान लिया जाता था इसका कारण यह है था कि इस दंते में सबसे ज़्यदा पैसा नज़राता था आज डॉक्टरों के सामने पैसे के बहुत बड़ी संकट है जो बगवान नए करे किसी और के सामने हो बीमा कंपनिया इस व्यवसाय पर काबू किये है सरकार भी दखल दे रही है और अदालतों में मुआउजे के केस दाईर हो रही है इत्यादी आज बच्चे बास्केट वाल स्टार बनना चाते हैं टाइगर बूर्स की तरह गोलफर बनना चाते हैं कम्प्यूटर विशेजर के बनना चाते हैं मूवी स्टार, रोक स्टार, ब्यूटी क्वीन या वाल स्ट्रीट पर ट्रेडर बनना चाते हैं इसलिए क्योंकि अब दोलत शोरत और इज़त इन्हीं जगव में हैं, इस कारण स्कूल में बच्चों को अच्छा पढ़ने के लिए प्रेरित करना मुश्किल हो गया हैं, वे जानते हैं कि वेल्साइक सफलता का सेक्षने की सफलता के साथ कोई सीधा समझ नहीं है, जैसा कभ में वे पैसे की तंगी से जूझते रहते हैं, वे और जदा मेंनत करते हैं, परन्तो अपने समझ्याओं से जीत नहीं पाते हैं, उनकी सिक्षा में कमी यह नहीं है कि उन्हें पैसा कमाना नहीं सिखाया गया है, बलकि यह है कि उन्हें पैसा खर्च करने का तरीका नहीं पैसा बनाने के बाद उसका किस तरह इस्तेमाल किया जाए और उसे किस तरह संबाला जाए इसे पैसे की समझ कहते हैं पैसा एक बार कमाने के बाद उसका क्या किया जाए इसे अपने पास कितने लंबे समय तक रोका जाए और अपने पैसे से कड़ी मेहनत कैसे करवाई जाए जादातर लोग यविलाहीं बता पाते कि ऐनकी पैसे की तंगी का कारण क्या है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उन में केशफलों की समज़ नहीं होती कोई आदमी बहुत बड्रालिका हो सकता हैiquéने कारोबार में हो सकताए है परंतु हो सकता है कि उसमें पैसे की बिल्कुल भी समझने हूँ, एसे लोग अक्सर जरूरत से ज़्यादा कड़ी मेहनत करते हैं, क्योंकि उन्होंने कड़ी मेहनत करना तो सिखा है, परंतु पैसे से अपने लिए कड़ी मेहनत करवाना नहीं सिखा. यह कहानी बताती है कि पैसे का सुख बरा सपना किस तरह दुख बरे सपने में बदल जाता है कड़ी मेनत करने वाले लोगों की फिल्मी कहानी एक गिसे पिटे धर्रे पर चलती है हाली में शादी शुदा, खुश, बहुत पड़े लिके पती बदनी साथ-साथ किराई के मकान में रहने लगते हैं जल्दी उन्हें यह लगने लगता है कि वे पैसा बचा रहे हैं क्योंकि दो लोगों के साथ-साथ रहने का खर्च भी लगवग उतना ही होता है जितना की अकेले आत्मी का समझ्षा यह है कि जिस अपार्टमेंट में वे रहते हैं वे हैं छोटा है वे अपने सपनों का खर करीदने के लिए पैसा बचाने लगते हैं ताकि वे बच्चे पैदा कर सके अब उनके पास दो तनक्वाई होती है और वे अपने करियर पर ज्यादा द्यान देने लगते हैं उनकी आमदनी बढ़ने लगती है जैसे जैसे उनकी आमदनी बढ़ने लगती है उनके खर्च भी वैसे ही बढ़ने लगते है ज्यादातर लोगों के लिए पहले नंबर का खर्च होता है टेक्स कई लोग सोचते हैं Income Tax परन्तु ज्यादातर लोगों के लिए सबसे बड़ा Tax होता है Social Security Tax करमचारी को एक सा लगता है कि Social Security Tax, Medicare Tax को मिलाकर कुल Tax लगवक साड़े साथ फिस्दी के करीब होता है परन्तु हकीकत में यह 15 फिस्दी होता है क्योंकि आपके बोस को भी Social Security की उतनी रकम मिलानी पड़ती है मुद्दे की बात यह है कि यह वह पैसा है जो आपका बोस आपको नहीं दे सकता इससे भी बड़ी बात यह है कि आपको अपने वेतन में से कटे Social Security Tax की रकम पर Income Tax भी देना होता है और यह है एसी आमदनी होती है जो आपके हाथ में नहीं आई है बलकि सीदही Social Security में चली गई फिर दाइतों बढ़ने लगते हैं इसे समझाने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि हम वापस युवा पती पतने की कहानी के तरफ चलें उनकी आमदनी बढ़ने के कारण वे फैसला करते हैं कि अब वे किराय के मकान में नहीं रहेंगे बलकि अपने सपनों का घर खरीदेंगे जब वे अपने घर में पहुंच जाते हैं तो उन पर एक नई टेक्स का बोज आ जाता है जिसे Property Tax कहते हैं फिर वो लोग नई कार करीदेंगे नया फरनीचर और नया सामान करीदेंगे ताकि उनका घर आलिशान लगे अचानक वे अपने सपने से जाटते हैं और देखते हैं कि उनके दाइतों का कालम बढ़ गया है वे करजे में हैं और उन्हें बहुत से मार्केज गरिण और क्रेडिट कारिण चुकाने हैं। अब वे चुहा दोड़ में फस चुके हैं, एक बच्चा भी पैदा हो जाता है। वे और कड़ी मेहनत करते हैं, पर किरिया फिर दो रही जाती है, ज्यादा पैसा आता है। उस पर ज्यादा टेक्स लगता है, जिसे ब्रेकेट क्रेड़ भी कहा जाता है। तबी उनके पास डाक में एक और क्रेडिट कार्ड आ जाता है, वे इसका इस्तेमाल करते हैं, वे एक खतम हो जाता है, तबी एक लोन कंपनी का आदमी आकर उने बताता है, कि उनकी सबसे बड़ी संपत्ती उनके घर की कीमत बढ़ गई है, कंपनी उने एक बिल कंसालिडेशन लोन देने का आफर देती है, क्योंकि उनकी क्रेडिट बहुत अच्छी है, कंपनी उने यह भी बताती है, कि समझदारी इसे में होगी, कि वे अपने उन्ची ब्याजदर पर लिए गए, कंजूमर लोन को उनके क्रेडिट कार्ड से चुका दें, और इसके अलावा, उनके घर पर लगने वाले ब्याजद से उन्हें टेक्स में चूट भी मिलेगी, वे ऐसा ही करते हैं, और ज्यादा ब्याजदर वाले क्रेडिट कार्ड का बुक्तान कर देते हैं, इसके बाद वे राहत की सांस लेते हैं, उन्होंने क्रेडिट कार्ड का हिसाप साप कर दिया है, अब उन्होंने अपने उब बुक्तारेन को होम मौटकेज में बदल दिया है। उनका बुक्तान भी कम हो जाता है क्योंकि उन्हें अपने करज को 30 साल की आसान किस्तों में चुकाना होता है। समझ्चा से निपनने का यही स्मार्ट तरीका है। उनके पड़ोसी आते हैं और उन्हें शोपिंग पर चलने का नियुता देते हैं। मेमोरियल डे की सेल लगी हुई है। यही तो मौका है कुछ पैसे बचाने का वे आपस में बात करते हैं। वे अपने आपसे कहते हैं, मैं कुछ नहीं खरीदूँगा, मैं तो सिर्फ देखने जा रहा हूँ। परन्तु अगर कोई चीज जम जाई है, तो उसे खरीदने की उमीद में भी अपने क्रेडिट कार्ड को ले जाना नहीं बूलते हैं। मैं एक युवा दमपती से हर समय ठकराता हूँ, उनके नाम बदलते रहते हैं, परन्तु उनके पैसे की तंगी एक सी ही रहती है, वे मेरी चर्चाओं में यह सुनने के लिए आते हैं, कि मैं इस बारे में क्या कहता हूँ, वे मुझ से पूछते हैं, क्या आप हमें बता सकत हैं, कि और ज़्यादा पैसा कैसे कमाया जाता है, उनकी खर्चे लिए आत्तों ने उनने और ज़्यादा कमाने के लिए मजबूर कर दिया है, पे इतना भी नहीं जानते कि दरसल समच्चा पैसा कमाने की नहीं, पैसा सही तरीके से खर्च करने की है, और यही पैसे की तंग मेरा मानना है कि ज्यादा पैसे से शायद ही कभी किसी की पैसे की समझे सूझती हूँ समझे समझदारी से सूझती हैं मेरा एक दोस्त बार बार करज में फसे लोगों को यही सला देता है अगर आपको लगता है कि आपने अपने आपको किसी कड़े में फसा लिया है तो गड़ा कोदना बंद कर दो मेरे डेड़ी बच्पन में हमें बताया करते थे कि जापानी तीन ताक्तों को मानते हैं तलवार की ताकत, रतनों की ताकत और दरपन की ताकत तलवार हत्यारों की ताकट का परतीक थी, अमेरिका ने हत्यारों पर कर खरभों डॉलर करदिये और इसी करण वहे आज विस्व में सबसे ताकतवर्देश है, रतन पैसे की ताकत का परतीक है, इस कावत में कुछ तो सचाई है, यह स्वर्ण नियम याद रखो, जिसके पास स्वर्ण है वही नियम बनाता है दरपण आतम ज्यान का प्रतीक है जापानी दंत कता के अनस्वार यह आतम ज्यान इन तिनों में से सबसे कीमती वस्तु थी गरीब और मद्यम वरगिया लोग अक्सर धन की ताकत से नियंत्रित होते हैं वे सुबह सुबह उठकर कड़ी मेनत करने यानि नोकरी करने चले जाते हैं और कुछ से यह तक नहीं पूछते कि क्या एसा करना समझदरी है पैसे की समझने होने के कारण ज्यादातर लोग पैसे की डगावनी ताकत का यह इजाज़त देते हैं कि वह उन्हें काबू में कर ले पैसे की ताकत उनके विरोध में इस्तिमाल होती है अगर वे धर्पन की ताकत का इस्तिमाल करते तो वे खुछ से यह सवाल पूछते क्या इसमें समझदरी है बहुत बार अपनी अंदरुनी समझदरी पर बरोसा करने के बज़ाए लोग भीड के साथ साथ चलने लगते हैं वे कोई काम इसलिए करते हैं क्योंकि सभी लोग ऐसा करते हैं वे सवाल पूछने के बज़ाए नकल करने लगते हैं अक्सर वे ना समझी के कारण वही दो राते हैं जो उन्हें सिखाया गया है इस तरह के विचार कि आपका घर आपकी सबसे बड़ी पूझी है आपका घर आपका सबसे बड़ा निवेस है अगर आप ज़्यादा करज लेते हैं तो आपको टेक्स में ज़्यादा छूट मिलेगी सुरक्षित नोकरी खोजो गलतियां मत करो, खत्रे मत उठाओ एसा कहा जाता है कि ज़्यादातर लोगों के लिए मोच से भी डरावनी चीज होती है बीड के सामने बोलने का डर मनोव एक्यानिक कहते हैं कि ज़्यादातर लोग सारवजनिक मंस पर बोलने से इसलिए खत्राते हैं क्योंकि उन्हें यह डर होता है कि उनकी बुराई हो भी, लोग वाग उनकी हासी उड़ाएंगे, वे अकेले रह जाएंगे, सबसे कट जाएंगे और विरादरी से अलग थलग कर दिये जाएंगे सबसे अलग होने का डर या अकेले रह जाने का डर ही, वह सबसे बड़ा कारण है जिस वज़े से ज्यादातर लोग अपनी समश्या हल करने के लिए नए तरीके नहीं ढूलते इसलिए मेरे पड़ेल के डैडी कहा करते थे कि जापानी लोग दरपण की ताकत को सबसे ज़्यादा मेहतो देते थे क्योंकि जब इंसान दरपण में खुद को देखता है तब ही उसे सचाई का पता चलता है और ज्यादातर लोग खत्रे मत उठाओ इसलिए कहते हैं क्योंकि वे खुद डरे वे होते हैं यह किसी भी चीज के बारे में कहा जा सकता है जैसे खेल में संबंदों में करियर में या धन में इसी समाज से कड़ जाने के डर के कारण लोग लिक पर चलते हैं और समाज की स्विकृत मानेताओं या लोग प्रिय प्रवर्तियों के खिलाप नहीं जाते आपका घर एक संपर्ति है बिल कंसोलिडेशन लोन लो और कर्द से बाहर निकल जाओं कड़ी में इनत करूं प्रोमोशन का सवाल है एक दिन में वाइस प्रेजिनेट बन जाओंगा पैसे बचाओ जब मेरी तनख्वा बढ़ेगी तो मैं एक बड़ा घर खरीद लूँगा म्यूचुल पंड सुरक्षित है टिकल में एलमो डोल्स अभी स्टोक में नहीं है परन्तु मेरे पास एक डोल रखी है जो दूसरा गराक अब तक लेने नहीं आया है भीड के साथ चलने और पडोशियों के एशो और आम की नकल करने के कारण पैसे की बहुत सी समशें पैद तो हमें स्कूल में समश्या है आने लगी थी हम बुरे बच्चे नहीं थे हम केवल अपने आपको भीड से अलग कर रही थे स्कूल के बाद और शनिवार रविवार को हम माईक के डैड़ी के लिए काम करते थे माईक और मैं एक्सर गंटों तक हूं इसके डैड़ी के पास बैठे रहते थे जब वे अपने बेंकर्स, वकीलों, अकाउंटेंड, ब्रोकर्स, निवेश को मैनेजर और करमचारियों के साथ चर्चा करते थे माईक के डैड़ी ने तेरह साल की उमर में स्कूल छोड़ दिया था अवे पडेली के लोगों को रास्ता दिखा रहे थे उन मैंने खुद की दम पर सोचा और फैसला लिया, उन्हें इन सब्दों से चिड़ोती थी, हमें इसे इस तरह से इसलिए करना पड़ेगा, क्योंकि सभी लोग इसे इस तरह करते हैं, वे नहीं हो सकता, से भी बहुत चिड़ते थे, अगर आप उन से कोई काम करवाना चाते थ तो आपको बस इतना ही कहना था, मुझे लगता है कि आप इसे नहीं कर सकते, माईक और मैंने उनके साथ रहकर जितना सीखा, उतना आमने स्कूल में बिताए सालों में कभी नहीं सीखा, कालेज में भी नहीं, माईक के डैडी के पास स्कूल की सिक्षा तो नहीं थी, पर दख सकता है इसलिए माईक और मुझे समझधार लोगों की बातें सुनने और उनसे सिखने का लाब मिला परन्तु इसके कारण माईक और मैं दोनों ही उन समझी मानिताओं के साथ नहीं चल पाई जो हमारे सिक्षक हमें बताते थे और इस वज़े से कई समझें पैदा हो ग गिसे पेटे ड़े पर चलने को कहा जाता था और नियमों का अकषर से पालन करना चीखाया जाता था तो हमें यह लगता था कि स्कूली शिक्षा दरसल रचनात मक्ता का गला गूड देती हैं हम अमेर डड़ी की यह बात समझने लगे थे कि स्कूलों को इसलिए बनाए गया है ताकि वहां अच्छे करमचारी तयार हो ने की अच्छे मालिक कभी कबार माई की आमें टीजर से पूस्ते थे कि हम जो पढ़ रहे हैं उनकी असली जिन्गे में क्या उप्यू बिता है या यह है कि हमें पैसे के बारे में क्यों नहीं पढ़ाया जाता दूसरे सवाल का अक्सर हमें यह जवाब बिलता था कि पैसा मैं तबूर नहीं है और अगर हम अच्छे पढ़ाई लिखा ही करेंगी तो पैसा अपने आप मिलने लगएगा हम पैसे की ताकत के बारे में जितना ज़्यादा जानते थे अपने सिक्षकों और सैपाटियों से उतना ही दूर होते जाते थे मेरे पढ़ेल के डैड़ी ने कभी मुझे पर अच्छे नमबरों के लिए दवाव नहीं डाला मुझे इस बात पर हैरानी होती है कि उन्होंने इसा क्यों नहीं किया परंतो हम लोगों में पैसे को लेकर अक्सर वाद विवाद होने लगे थे जब मैं 16 साल का हुआ तो मेरी पैसे की बुनियाद मेरे ममी डैड़ी से अच्छी हो चुकी थी मैं हिसाब किताब रख सकता था मैं टैक्स अकाउंटेंड्स, कर्पॉरेट्ट साटार्नी, बेंकर्स, रिएल इस्टेड ब्रोकर्स निवेश को इतियादी कि बाते सुनता था मेरे डैड़ी सिख्शिकों की बातें करते थे एक दिन मेरे डड़ी मुझे बता रहे थे कि हमारा गर हमारे लिए सबसे बड़ा निवेस क्यों है इस बात को लेकर हम दोनों में बहश हो गई जब मैंने उन्हें यह बताया कि गर हमारे लिए अच्छा निवेस क्यों नहीं है आगे आने वाले चित्र से यह साप हो जाता है कि अपने अपने गरों को लेकर मेरे अमीर डैडी और मेरे गरीव डैडी के विचारों में कितना अंतर था एक डैडी के इसाब से उनका गर एक संपत्ती थी जबकि दूसरे डैडी के इसाब से यह एक दाइटो था मुझे याद है मैंने नीचे वाला चित्र खींच कर अपने डेड़ी को कैश फलो की दिशा समझाने की कोशिस की थी मैंने उन्हें यह भी बताया था कि घर के साथ साथ उनसे जुड़ी कुछ दिगार खर्च भी बढ़ जाते हैं एक ज़्यादा बड़े घर का मतलब था और ज़्यादा खर्च और इसका मतलब यह था कि कैश फलो खर्च के कालम से उपर गुजरता रहता था आज ही लोग बाग मुझे इस बात पर बहस करते हैं कि उनका घर संपतिक क्यों नहीं होता मैं जानता हूँ कि बहुत से लोगों के लिए खुद का घर उनका सबसे बड़ा सपना होता है और इसलिए वे इसे अपना सबसे बड़ा निवेस मानते हैं अपने घर के मालिक होने से ज़्यादा अच्छा कुछ भी नहीं है मैं इस लोग प्रियमानता को देखने का एक और नजरिया सुझाना चाहता हूँ अगर मैं और मेरी पतनी एक ज़्यादा बड़ा और आलिशान मकान खरीदने की बात सोचते हैं तो हम जानते हैं कि यह एक संपत्ती नहीं होगी बलकि एक दाइत्त होगा क्योंकि इस से हमारी जेब से पैसा निकल जाएगा तो यह है रहा मेरा तरक हालांकि ज़्यादातर लोग मुझसे सहमत नहीं होगी क्योंकि घर एक भावनात्मक चीज होती है और जब पैसे का सवाल आता है तो भावनाई पैसे की समझ को हरा देती है मुझे व्यक्तिकत अनुवा उसे पता है कि पैसा हर फैसले को भावनात्मक बना देता है नमबर एक जब घर की बात आती है तो मैं यह है बताना चाहता हूँ कि ज़्यादातर लोग उस घर की किमत चुकाने के लिए जिन्दगी भर काम करते हैं जिसके वे कभी पूरी तरह मालिक नहीं होते दूसरे शब्दों में ज़्यादातर लोग एक घर करीदने से कुछ सालों बार दूसरा घर करीदते हैं और हर बार अपने पहले मकान के लिए जो कर्ज बे लेते हैं उस पर उनके पास हर बार सिर्फ फिर से तीन साल का नया खर्ज होता है नमबर दू हालांकि लोगों को माटगेज पेमेंट पर ब्याज के लिए टेक्स में छूट मिलती है पर उन्तूबे अपने दिगर खर्चों के लिए टेक्स के साथ मिलने वाले डालरों का उप्यो करते हैं अपनी माटगेज को पूरी तरह चुकाने के बाद भी नमबर तीन प्रोपर्टी टेक्स मेरी पतनी के में में डेडी को धक्का लगा जब उनके घर का प्रोपर्टी टेक्स एक अजार डॉलर परती महा तक पहुंच गया यह तब हुआ जब हुए रिटायर हो चुके थे और इस बड़ोतरी से उनका रिटायरमेंट के बाद का बजट गड़ बढ़ा गया और उन्हें मजबूरन मकान बदलना पड़ा नमबर चार घर की कीमत हमेशा नहीं बढ़ती मेरे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने अपने घर के लिए करज लिया था उन्हें तस लाग डालर से भी ज़्यादा का करद चुकाना है पर आज उस घर की कीमत साथ लाग डालर से ज़्यादा नहीं है नमबर पांस सबसे बड़े नुकसान अवसर गमाने की बज़ेसे होते हैं अगर आपका सारा पैसा मकाने में फसा रहता है तो आपको ज़्यादा कड़ी मेनत करनी पड़ती है ताकि आपका खर्ट चलता रहे है इस दोरान आपके संपत्ती वाले कोलम में कोई बड़ोतरी नहीं होती है अगर एक युवा पती पतने शुरुआत में यह बना पैसा संपत्ती वाले कोलम में लगाई तो उनके आगे के साल आराम से गुजरेंगे खास कर उस समय जब भी अपने बच्चों को कॉलेज में भेजेंगे इस दोरान उनकी संपत्ती भी बढ़ जाएगी और उनके खर्चें भी आराम से निकलते लएगे अक्सर ऐसा होता है कि आपका घर आपके बढ़ते हुए खर्च के बुगदान के लिए होम एक्विटी लोन का साधन बन जाता है संक्षेप में अपना घर खरीदने का फैसला बहुत खर्चिला पड़ता है इसके बज़ाई बहतर यह होगा कि जल्दी ही इन्वेस्टमेंट प्रटफोलियो पना लिया जाए किसी आदमी पर इसका आसर कम से कम तीन तरह से पड़ता है समय की बरबादी क्योंकि इस दोरान दूसरी संपतियों का मुल्य बढ़ गया होता है अतिरिक पूंजी की बरबादी जिसे दुबारा निवेस किया जा सकता था जबकि घर खरीदने के बाद आपको घर से सीधे जुड़े बहुत से खर्चे पुठाने पड़ते हैं अक्सर ऐसा होता है कि लोग यह मानते हैं कि उनकी संपति वले कोलम में उनका घर बचत और रिटायर्मेंट प्लान आते हैं चुकि उनके पास निवेस करने के लिए पैसा नहीं होता इसलिए वे बिल्कुल भी निवेस नहीं करते हैं इस कारण उने निवेस का अनुबह कभी नहीं मिल पाता ज़्यादातर लोग कभी एक समझदार निवेसक नहीं बन पाते हैं और सबसे बड़ी अनिवेस सामान्य तोर पर सबसे पहले समझदार निवेसकों को बेचे जाते हैं जो बाद में उन्हें सुरक्षित खेलने वाले लोगों को बेचते हैं मेरे पड़ेली के डैडी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट चुहादोड में फसे व्यक्ति का सबसे अच्छा उधारन हैं उनके खर्चा मेंसा उनकी आमदनी से ज़्यादा होते थे इसलिए उन्हें संपत्ती में निवेश करने का मोका ही नहीं मिलता था इसका नतीजा यह होता था कि उनके दाइतव जैसे मार्केज और क्रेडिट कार्ड की कर्ज उनकी संपत्ती से कहीं ज़्यादा होते हैं यह है चित्र एक अजार सब्दों की तरह एक कहानी बताता है पढ़े लिके डैडि का फाइनेसियल स्टेटमेंट दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडि का फाइनेसियल स्टेटमेंट यह है दिखाता है कि वे जी जान लगाकर निवेश कर रही थे और उन्होंने अपने दाइत्वों को कम से कम रखा था अमीर डेडी का financial statement मेरे अमीर डेडी के financial statement से यह है भी पता चलता है कि अमीर लोग और ज़ादा अमीर क्यों बनते हैं संपत्ति वाले कोलम से इतने ज़्यादा आमदनी होती है कि खर्च आराम से चल जाता है और कुछ पैसा बच भी जाता है इस बचे हुए पैसे को एक बार फिर से संपत्ति वाले कालम में दुबारा निवेश कर दिया जाता है संपत्ति वाला कालम बढ़ता जाता है और इससे होने वाली अमदनी भी बढ़ती रहती है नतीजा यह होता है अमीर लोग और ज़्यादा अमीर होते चले जाते हैं अमीर लोगों और ज़्यादा अमीर क्यों होते हैं यह रहा financial statement मद्यवर्ग के लोग हमेशा पैसे की तंगी से जूचते रहते हैं उनकी मूल आमदनी तनक्वा से होती है और जैसे जैसे उनकी तनक्वा बढ़ती है उनके टेक्स भी बढ़ते जाते हैं इसके साथ ही आमदनी बढ़ने पर उनके खर्च भी बढ़ जाते हैं इसलिए इसे चुहा दोड कहा जाता है ये लोग मानते हैं कि उनका घर उनकी मूल स संपर्थी है और इसलिए वे आमदनी दिलाने वाली संपर्थी में निवेस नहीं करते हैं मद्यां वर्ग को पैसे की तंगी क्यों होती है यह रहा आज की कर्जदार सोसाइटी दो बाते मानती हैं पहली यह है कि खुद का गर एक निवेस होता है और दूसरी यह है कि तंखवा बढ़ने पर खर्च भी बढ़ना चाहिए या एक ज्यादा बढ़ा घर खरीद लेना चाहिए बढ़ते वे खर्च के कारण परिवार ज्यादा कर आज में फस जाते हैं और उन्हें पैसे की और ज्यादा तंगी का सामना करना पड़ता है हालांकि वे अपनी नोक्रियों में लगातार तरक्की कर रही है और उनकी तंखवा लगातार बढ़ती जा रही है इसे हाई रिस्क लिविंग या बहुत जोखिंबरी जीवन से लिक कहा जाता है और इसका कारण यह है कि एसे लोगों में पैसे की समझ नहीं होती 1990 के दसक में नोक्रियों में बारी कटोती जी यह बात पता चली कि मद्यम वर्ग पैसे के मामले में कितना एसुरक्षित है अचानक कंपनी पेंशन प्लान की जगह पर 41 के प्लान आगे है शोश हो गया है आज एक अच्छी बात यह है कि ज्यादातर लोग यह बाते समझते हैं और इसलिए उन्होंने म्यूचल पंड करीदा शुरू कर दिया है निवेस में हुई बड़ोत्री के कारण ही हमने स्टोक मार्केट में इदनी तेजी देखी है आज मद्यम वर्किम बढ़ती इदने वाले आदमी नोकरी में टेक्स और मार्केट चुकाने में अपने बच्चों की सिक्षा की फीज के लिए पैसे बचाने में और अपने क्रेडिट कार्ड का इसाप साप करने में बहुत ज्यादा व्यस्त हैं उनके पास इतना समय नहीं है कि वे निवेस करने की कला सी क्योंकि यह टुकडों में बंड गया है यह डाइवर्सिफाइड हो गया है पड़ेल के मद्यमवर्ग का यह समूख मूचल फंड ब्रोकर्स और फैनेंशिल प्लानर के डाइवर्सिफाइड को सही मानता है सुरक्षित रहो जोकिन से बचो असली तराजदी यह है कि पैसे की समझने होने के कारण वोसत मद्दमर्गे लोग खत्रों का सामना करते हैं उनके सुरक्षित खिलने का असल कारण यह होता है कि उनके पास पैसे की तंगी होती है उनकी बैलेंस सीट में बैलेंस नहीं होता उनका संपत्ति वाला कॉलम तो खाली रहता है जहां से आमदनी आती है जबकि उनके दाइतों वाला कॉलम पूरा भरा रहता है समान्य तोर पर उनकी आमदनी का इकलोता साधन उनका वेतन होता है उनका जीवन वे आपन पूरी तरह से उनके बोस पर निर्वर करता है इसलिए वे सुरक्षित खेल खेलते हैं, सबसे ज़्यादा टेक्स चुकाते हैं और कर्ज के बोच से दवे रहते हैं। जैसा मैंने इस खंड में शुरू में कहा था, सबसे महत्वपून नियम यह है कि संपत्ति और दाइतों के बीच के अंतर को पैचाना जाए। एक बार आप इसमें फर्क समझ लें, इसके बाद आप आमदने देने वाली संपत्ति खरिदने की लगातार कोशिस करते रहें। जाएगा कि आप और ज्यादा जोखिम वाले निवेश कर सकेंगे। एसे निवेश जिनमें 100 फिजदी से अनंत तक फाइदा हो सकता है। एसे निवेश जिनमें 5000 डॉलर की रकम जल्दी ही 10 लाख डॉलर या इससे जादा हो जाती है। एसे निवेश जिनमें वर्ग बहुत जोखिम वरा मानता है। निवेश जोखिम वरा नहीं है। यह उस व्यक्ति की पैसे की ना समझी है। वित्तिय निरक शर्ता है जो उसे बहुत जोखिम वरा बना देती है। अगर आप वही करते हैं जो सभी लोग करते हैं तो आपको यह चित्र मिलेगा। एक करमचारी होने के नाति जो घर का मालिक भी है आपकी नोकरी का पैटरन सामनेत हैं यह होता है। नमबर एक आप किसी के लिए काम करते हैं तनकुआ पर काम करने वाले ज़्यादा तर लोग मालिक को या शेर होलर्डर्स को ज़्यादा अमेर बना रहे हैं। आपकी कोशिशों मेहनत और सफलता से दर असल आपका मालिक सफल होता है और उसके रेटाइरमेंट में मदद मिलती है। नमबर दू आप सरकार के लिए काम करते हैं आप इसे देख पाएंगे इसके पहले कि सरकार आपकी तनकुआ मेंसे अपना हिसा ले ले लेती हैं। आप बैंक के लिए काम करते हैं टेक्स चुकाने के बाद आपका सबसे बड़ा खर्च आम तोर पर आपका मोर्केज क्रेडिट कार्ट कार्च चुकाना होता है। अगर आप सिर्फ ज्यादा कड़ी मेहनद से काम करते जाएं तो समझ चाहिए यह है कि तिनों ही मामलों में आपकी ज्यादा मेहनद से किसी और ज्यादा फाइदा होता है। आपको यह सीखना चाहिए कि आपकी ज़्यादा मेनत से किस तरह आपको और आपके परिवार को सीधा फाइदा मिल सकता है। अगर आप यह फैसला कर भी लें कि आप अपने काम से काम रखेंगे तो फिर आपको यह नहीं पता दोता कि आपके लक्षों को किस तरह से निर्दारित किया जाई। संपत्य और दाइतों की मेरी अपनी परिवासाओं की ही तरह दोलत के बारे में भी मेरी अपनी परिवासा है। दरसल मैंने इसे बक्मिन्स्टर फुलर नामक व्यक्ति से सिखा है। कुछ लोग उसे नीम हकिम कहते हैं और कई लोग उसे एक जीता जागता जीनियस कहते हैं। सालों पहले सभी वास्तो भी इसलिए हैरान हो गए थे क्योंकि 1961 में उसने जीयोडेसिक डॉम के पेटेंट के लिए आवेदन किया था। और उस आवेदन में फुलर ने दोलत के बारे में भी कुछ कहा था। पहले तो उसका ठेक ठेक मतलब समझ में नहीं आया था। परंतु यानि अगर मैं आज काम करना बंद कर दूँ तो मैं कितने दिनों तक जिन्दा रह सकता हूँ। यह नेटवर्थ की तरह नहीं है जो आपकी संपत्य और दाइतों के बीच का अंतर है। हर व्यक्ति को लगता है कि उसके पास जो सामान है वह बहुत किमती है। परंतो इस प रखी कर लिए है। अलंकि नेट वर्थ में ऐसी चीजें भी आ जाती है जिन से पैसा नहीं आता। जैसे वह वस्तू जो आपके गैरेज में खड़ी है। दोलत का सिधा सा इसाव यह है कि आपका पैसा कितना पैसा बना रहा है। और इसलिए आप आर्थी ग्रूप से कितन दिनों तक जिन्दा रह सकते हैं। दोलत दरसल संपत्ति की कोलम के कैश फलो का दाइटो वाले कोलम के साथ तुलना है। एक उधारन ले। यह कहें कि मेरे पास हर महीने में संपत्ति वाले कोलम से 1000 डालर का कैश फलो है। और मेरा खर्च हर महीने 2000 डालर है। मेरे पास कित मैं कितने दिनों तक जिंदा रहे सकता हूँ, अगर हम एक महीने में 30 दिन माल ले, तो इस परिवासा के इसाब से मैं 15 दिन तक जिंदा रहे सकता हूँ, जब मैं अपनी संपत्ती से हर महीने 2000 डालर का कैश्पलो वासिल करने लग जाओंगा, तो मैं दोलतमन्द हो जाओंगा हालां कि मैं अमीर नहीं हूँ, परंतु मैं दोलतमन्द जरूर हूँ, हर महीने मेरी संपत्ती से मुझे जो आमदनी मिलती है, वह है मेरे महीने बर के खर्च के लिए काफी होती है, अगर मैं अपने खर्च को बढ़ाना चाता हूँ, तो मुझे इसके पहले अपनी संपत्त वाले कालम को परने में जी तोड़ कोशिस की थी और मैं इसमें सफल भी हुआ था जिसके कारण आज मैं आर्थिक रूप से आजाद हो गया हूँ अगर मैं आज अपने नोगरी छोड़ भी दूँ तो भी मेरी संपत्यों से इतना कैश्पलो आता रहेगा कि मेरा खर्च आसाने से चलता रहेगा मेरा आगला लक्षय यह होगा कि मेरी संपतियों से आने वाले अतिरित कैस्फ लोगो फिर से संपतियों वाले कालम में निवेस कर दिया जाएगा मेरी संपतियों वाले कालम में जितना ज़्यादा पैसा जाता है मेरा संपत्ती वाला कालम उतना ही बढ़ता रहता है मेरा संपत्ती वाला कालम जीतना ज़्यादा बढ़ता है वहां से उतना ही ज़्यादा कैस्फलो आता है और जब तक मैं अपने खर्च को आने वाले कैस्फलों से कम रखता हूँ तब तक मैं और ज़्यादा अमिर बनता रहूंगा और ध्यान देने वाली बात यह है कि मेरी आमदनी शारिरिक मेनद से नहीं बलकि दूसरे जर्यों से आ रही है जब तक पुनर निवेश की यह परक्रिया चलती रहती है मैं अमीर बनने की रहा पर तेजी से चलता रहूंगा अमीर की असली परिवासा देखने वाले की निगा में होती है आप कभी अत्यदी का मीर नहीं हो सकते इस आसान सबक को याद रखें अमीर संपत्ती खरीदते हैं गरीब केवल खर्च करते हैं मद्यमवर्ग दाईतों खरीदता है परन्तु यह सोचता है कि वह संपत्ती खरीद रहा है तो किस तरह मैंने अपने काम से काम रखा इस सवाल का जवाब क्या है मैक टोनाल्स के मालिक की बाते सुने धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई च्यार की तरफ जो है अपने काम से काम रखो आपका दिन शुभ हो रिच डैड, पूर डैड अध्याई च्यार अपने काम से काम रखो 1974 में मैक टोनाल्स के मालिक रे क्रोक से अग्रे किया गया कि वे आस्टिन में टेकसास युनिवेस्टी में MBA की कक्षिया में व्याख्यान दे मेरा एक करीबी दोस्त कीथ कनिंगम वहाँ MBA कर रहा था बहुत अच्छी और प्रेणा डाइक चर्चा के बाद कक्षा खतम हो गई और विद्यार्थियों ने रे से पूछा कि क्या वे बीयर के लिए उनकी फेवरेट बार में चलेंगे रे तयार हो गई जब सब लोगों के हाथ में बीयर आ गई तब रे ने पूछा मेरा असली बिजनेस क्या है हर कोई हंस पड़ा ज़्यादा तर एम बीयर विद्यार्थियों को यसा लगा जैसे रे मजाक कर रहे थे किसे ने जवाब नहीं दिया इसलिए रे ने दुबारा यही सवाल पूछा आप लोगों की नजर में मेरा बिजनस क्या है विद्यार्थिद्वरा हंस दिए और आखिर कार एक बहदुर विद्यार्थियों ने जौर से कहा रे दुन्या में सा कौन है जो यह है नहीं जानता कि अप हैंबर्ग बिजनस में है रे हंस दिए मुझे मालूम था कि आप लोग यही कहेंगे वे एक पल के लिए रुके और इसके बाद उन्होंने कहा लेडीज एंड जेंटलमेंट मैं हैंबर्ग बिजनस में नहीं हूँ मेरा असली बिजनस है रियल इस्टेट कीथ ने कहा कि रे ने अपने नजरियों को समझाने के लिए काफी समय लिया अपने बिजनस प्लान में रे जानते थे कि बिजनस का मूल लक्षे हैंबर्ग फरंचाईजी वेचना था परन्तु वे कभी भी हर फरंचाईजी की लोकेशन को नहीं भूले वे जानते थे कि रियल इस्टेट और इसकी लोकेशन हर फ्रंचाईजी की सबलता में सबसे मेत्वपून तक तो है मुलते वह है आदमी जो फ्रंचाईजी खरीद रहा था और रेकराक के संग्टन की फ्रंचाईजी चेन का सदश्य बनता था वह है भी उस जमीन के लिए पैसे दे रहा था और उसे खरीद रहा था आज मेकडोनाल्ड दुनिया में रियल इस्टेट का सबसे बड़ा केला मालिक है जिसके पास कैथोलिक चर्च से भी बड़ा ज़्यादा रियल इस्टेट है आज मेकडोनल्ड के पास अमेरिका और दुनिया के दूसरे देसों में सबसे किमती चुराई और नुकड़ है कीथ ने कहा कि यह उनके जिन्दगी का बहुत बड़ा सा बक्ता अजगीत के बास कार दूने का बिजनस है परंतों, उसका असली बिजनस है कार दोने के घरेज के नीचे का रियले श्टेट फिछले अध्याई के अंद में हमने यह बताया था कि जएदातार लोग दूसरों के लिए काम करते हैं बस अपने लिए काम नहीं करते वे पहले तो कंपनी के मालिकों के लिए काम करते हैं फिर टेक्स के कारण सरकार के लिए काम करते हैं और आखिर कार बैंक के लिए काम करते हैं जो उनके मार्क गेज का मालिक होता है जब हम छोटे थे तो हमारे आसपास मैकडोनाल्ड का कोई फ्रंचाइज याउटलेट नहीं था परन्तु मेरे अमीरी डेड़ी ने माईक और मुझे वही सबक सिखा दिया जो टेकसास यूनिवेस्टि में रेक राकने सिखाया था यह अमीरों का रहशे नमबर तीन है रहशे है अपने काम से काम रखो लोगों के जिंदगी में पैसे की तंगी इसलिए आती है क्योंकि वे अपनी सारी जिंदगी दूसरों के लिए काम करते रहते हैं कई लोगों के पास तो जिंदगी भर काम करने के बाद भी अपने लिए कुछ नहीं बच पाता एक बार फिर एक चित्र एक हजार सब्दों के बराबर है यहां एक इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट का चित्र दिया गया है जो रेक राक की सला का सबसे अच्छा उधारन है हमारी वर्तमान शिक्षा पद्दती आज के युवाओं में अकादमी कुछलताएं विक्षित करों ने अच्छे नोकरियां दिलाने के लिए तैयार करती है उनकी जिंदगी उनकी तनक्वाओं के चारों तरफ गोंती है या जैसा पहले बताया जा चुका है उनकी आदमधनी वाले कालम के चारों तरफ और जारा अकादमी कुछलताओं को विक्षित करने के बाद वे अपनी व्यवसाईक युगताओं को बढ़ाने के लिए और उनसे शिक्षा हासिल करते हैं वे इंजिनियर, वे ग्यानिक, रसोईए, पुलिस अबसर, कलाकार, लेखकी ज्याती बनने के लिए पढ़ाई करते हैं उनकी व्यवसाईक युगताओं उन्हें काम करने और पैसा कमाने का मुका देती हैं परंतु ध्यान रहे, वे पैसे के लिए काम करते हैं आपके प्रोवेशन और आपके बिजनस में बहुत बढ़ा अंतर है मैं एक सर लोगों से पूस्ता हूँ आपका बिजनस क्या है? और वे कहते हैं मैं एक बैंकर हूँ फिर मैं उनसे पूस्ता हूँ कि क्या वे बैंकर मलिक हैं? और समानेता उनका जवाब होता है नहीं मैं वहाँ काम करता हूँ इस तरह उन्होंने अपने profession और अपने business को एक ही समझ लिया है उनका profession एक banker का हो सकता है परन्तु उनका अपना business कुछ भी नहीं है रेक राक अपने प्रोफेशन और अपने बिजनस के बीच की अंतर को बहुत अच्छी तरह जानते थे उनका प्रोफेशन हमेशा वही था वे एक सेल्जमेन थे एक समय वे मिल्क शेक के लिए मिक्सर बेचते थे और कुछ ही समय बाद वे हैंबर्ग फरंचाईजी बेचने लगे आलांकि उनका प्रोफेशन हैंबर्ग फरंचाईजी बेचना था परंतु उनका बिजनस आई दिलाने वाले रियल इस्टेट को इकठा करना था स्कूल के साथ एक समय से यह है कि आप जो विशेफ पढ़ते हैं आप वही बन जाते हैं उधारण के लिए अगर आप कुकिंग का अध्यान करते हैं तो आप शेफ बन जाते हैं अगर आप कानून का अध्यान करते हैं तो आप वकील बन जाते हैं और अगर आप आटो मेकेनिक का द्यान करते हैं तो आप मेकेनिक बन जाते हैं जो पढ़ा जाई वही बन जाने में गलती यहां होती है कि लोग अपने काम से काम रखना भूल जाते हैं वे अपना सारा जीवन दूसरों के काम पर ध्यान देने में लगा देते हैं और इस तरह अमीर बनाते हैं आर्थे ग्रूप से शुरुक्षित बनने के लिए किसी आदमी को अपने काम से काम रखने की जरूरत है आपका बिजनस आपकी संपत्ति वाले कालम के चारों तरफ गुमता है जो आपकी आमदनी वाले कालम के प्रिपरीत होता है जैसा पहले बताया जा चु है जबकि बाकी सभी लोग बाकी सभी लोग अपने इंकम स्टेटमेंट पर ध्यान देते हैं इसलिए हमें यह बहुत सुनने में आता है मुझे ज्यादा तनक्वा की जरूरत है कास कि मुझे प्रमेशन मिल जाए मैं एक बार फिर स्कूल जाकर कुछ और प्रशिक्षन लेन जिसमें तनक्वा जा रहा है कई समुओं में यह समझदारी के विचार हैं परंतु अगर आप रेक राक की बात समझ लेते हैं तो एसा करके आप अपने काम से काम नहीं रख रहे हैं यह सभी विचार अपना पूरा ध्यान अमधनी वाले कालम पर केंद्रित किये हुए हैं और अगर अतिरिक धन का उप्योग आमधनी बढ़ाने वाली संपतियों को खरीबने में किया जाता है तभी वह आदमी आर्थी गरूप से सुरक्षित हो सकता हैं गरीब और मद्यमवर्ग के ज्यादातर लोग पुरातन पंती होते हैं यानि मैं जोखिम नहीं उठा सकता य पाकों करोडों लोगों को पता चला कि जिसे वे अपनी सबसे बड़ी संपति मानते थे यानि कि उनका घर वह उन्हें जिन्दा मार रहा हैं उनकी घर नमक संपति हर माँ उनकी जेव से पैसे निकलवा रही हैं उनकी कार उनकी दूसरी संपति उन्हें जिन्दा मार रही थ ती गेरेज में रखे एकजार डालर में खरीदे गई उनकी गूल्फ कलब अब एकजार डालर के नहीं रह गई थी नोकरी की चुर्क्षा नय होने के कारण अब उनके पास जीवन या पन का कोई यादार नहीं बचा था उनके विचार में जो संपतियां थी पैसे के संकट के स विदन फार्म भरा है, नेट वर्थ, खंड पर नज़र डालना हमेशा रोचक रहता है, यह है रोचक इसलिए होता है, क्योंकि इससे हम जान पाते हैं कि बेंकर और अकाउंटिंग में, बेंकिंग और अकाउंटिंग में किन चीजों को संपतिया माना जाता है, एक दिन करज लेने के लिए मेरी माली आलत बहुत अच्छी नहीं लग रही थी, इसलिए मैंने अपने नईव गोल्फ किलप, मेरे आर्ट कलेक्शन, पुस्तगें, स्टीरियो, टेलिवजन, अर्मानी सूट्स, कलाई गडियान, जूते और दिगर चीजों को संपति वाले कालम में दिख कर दिया गया, क्योंकि मेरा बहुत जादा निवेस रियल इस्टेट में था, लोन कमेटी को यह पसंद नहीं आया, कि मैं अपार्टमेंट हाउसे से इतने ज्यादा पैसे कमा रहा था, वे यह जानना चाहते थे, मेरे पास एक सामान या नोगरी क्यों नहीं है, जिसमें बे मैं हर बार चौक जाता हूँ, जब मैं किसी को यह कहते हुए सुनता हूँ, कि उनकी नेट वर्थ दस लाग डालर है, या एक लाग डालर है, या एसा ही, कोई और आंकड़ा, नेट वर्थ के सटीग नहीं होने का एक खास कारण यह है, कि जिस पल आप अपने संप्रतियों क को बेचना शुरू करते हैं, आपकी प्राप्तियों पर टेक्स चुकाना पड़ता है, इतने सारे लोग अपने आपको पैसे के इस गहरे संकट में डाल लेते हैं, जब उनकी आमदनी कम हो जाती है, पैसा जुटाने के लिए वे अपनी संपतिया बेचते हैं, पहले तो उन होता है, तो उस पर टेक्स लगा दिया जाता है, तो एक बार सरकार फाइदे में से अपना हिस्सा ले लती है, और इस तरह करद से ओबरने के लिए जुटाई जाने वाली रकम को कम कर देती है, अपने काम से काम रखना शुरू कर दें दिन में नोकरी को करते रहें परंतु अपने संपतियों को खरीदना भी चालू कर दें एसे दाइतों या वेक्तिगत चीजों से बचें जिनकी कीमत एक बार घर लाने पर कम हो जाई आप जिस क्षण एक नई कार को शुरूम से बाहर निकाल कर ले आते हैं उसकी कीमत 25 फिजदी कम हो जाती है यह सची संपति नहीं है हालांकि आपके बैंकर भी इसे संपति मानते हैं मेरा 400 डालर का नया टाइटेनियम ड्राइवर खरीदे के कुछी मिन्टों बाद 1500 डालर मुल्यका हो गया था व्यसकों के लिए यही सही है कि वे अपने खर्च कम कर लें अपने दाइतों को गटा लें और मेनत से ठोज संपतियों का आधार बना ले उन यूवा लोगों को जिनोंने अभी घर नहीं छोड़ा है यह ऐसी खाया जाना चाहिए कि संपति और दाइतों के बीच क्या फार्क होता है घर चोड़ने से पहले यूने संपति वाले कालम को बनाने की प्रेणा दी जानी चाहिए इसके पहले की वे घर चोड़ें, शादी करें, घर खरीदें, बच्चे पैदा करें, खतरना कार्थिक स्थिति में फसें नोकरी को कसकर पकड़े रहें और हर चीज को उधार खरीदें मैं बहुत सारे यूग अदमपतियों को देखता हूँ, जो शादी कर लेते हैं और अपने आपको एक ऐसे जाल में फसा लेते हैं, जिससे वे अपनी नोकरी के बहुत सालों तक कर्द से बाहर नहीं निकल पाते हैं जब आखरी बच्चा घर चोड़ कर चला जाता है, तब ज्यादा तर लोगों को यह है एसास होता है कि उन्होंने रिटायर्मेंट की पर्याप तैयारी नहीं की है, और वे थोड़ा पैसा अलग रखना शुरू कर देते हैं मैं तो आपको या आपके बच्चों को किस तरह की संपतियों के संग रहन की प्रेणा दे रहा हूँ मेरी दुनिया में असली संपतिया कई तरह की होती है नमबर एक, एसी बिजनस जिसमें मेरे होने की जरूरत नहीं हो, मैं उनका मालिक जरूर हूँ परंतु उन्हें दूसरे लोग चलाते हैं, अगर मुझे वहाँ काम करना पड़े तो यह बिजनस नहीं होगा, यह मेरी नोपरी होगी नमबर दो, स्टोप, नमबर तीन, बांड, नमबर चार, म्यूचल पंड, नमबर पांस, आमदनी देने वाला रियल एस्टेट, नमबर च्छे, लोट्स, आई-ओ-ई-ू, नमबर साथ, बोधिक संपता, जैसे संगीत, पढ़कता, पेटेंटी दियाती से, मिलने वाली रोय जब मैं चोटा था, तब मेरे पड़ेली के डैडी ने मुझे एक सुरक्षित नमबरी डोनने की सला दी, दूसरी तरफ, मेरे अमीर डैडी ने मुझे इसी संपतियों को इकठा करने की सला दी, जिने मैं पसंद करता था, अगर तुम उन्हें पसंद नहीं करते होगी, तो मैं सारा दिन उन्हें निहार सकता हूँ, जब समश्याएं होती है, तो वे उतनी बुरी नहीं होती कि उनके कारण, रियल इस्टेट के लिए मेरा प्यार कम हो जाई, एसे लोग जो रियल इस्टेट से नपरत करते हैं, उन्हें इसे नहीं खरीदना चाहिए, मुझे चोटी सालों में मैं बड़े संग्ठनों में काम कर चुका हूँ, जैसे कैलिफोर्निया के स्टंडर्ड में, यूस मारीन कार्प्स और जेराक्स कार्परेशन में, मैंने इन संग्ठनों में बिताई समय का मजा लिया, और मेरे पास कई सुकह दिया दे हैं, परन्तु बीतर से मैं कम करने वाला आउट भी नहीं हूँ, मुझे कमपनी चालू करना अच्छा लगता है, परन्तु उन्हें चलाना मुझे उतना अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं जो शेर खरीदता हूँ, वह भी सामाने तेर छोटी कमपनियों के होते हैं, और कई वारतों मैं कमपनी चालू क करता हूँ, और उसे सारुजनिक बना देता हूँ, नए स्टोक के सेर में कीमत चमक सकती है, और मुझे यह खेल पसंद है, कई लोग कम पुंजी वाली कमपनियों से टरते हैं, और उन्हें खतरनाक कहते हैं, और वे खतरनाक हैं भी, परन्तु खतरा हमेशा कम हो जाता है, अ जाएं, दूसरी तरब में इस्तिती रियल एस्टेट की रननिती होती ही, छोटी प्रोपर्टी से शुरू करने की होती है, फिर मैं उस छोटी प्रोपर्टी को बेच कर उसे थोड़ी बड़ी प्रोपर्टी ले लेता हूँ, और इस तरहां पने 5 दे पर टेक्स चुकाने से बस्ताग रहता हूँ इससे प्रोपर्टे की वैल्यू में नाट की अब डोतरी होती है मैं सामान्य तोर पर रियल एस्टेट को साथ साल से कम समय अपने पास रखता हूँ वरसों तक जब मैं मेरिन कार्प्स और जिरेक्स में था तब भी मैंने वही किया जो मेरे अमीर डैडी देड़ी ने मुझे सिखाया था मैं अपनी दिन की नोबरी करता फरंतु मैं अपने काम से काम भी रखता था मैं अपनी संपति वाले कालम में कुछ ने कुछ करता रहता था मैं रियल एस्टेट और छोटे स्टोक्स की खरीद प्रोप भी करता था अमीर डैडी ने हमेशा पैसे की समझ के मैंतों पर जोड दिया। जितनी अच्छी तरह मैं अकाउंटिंग और कैश मेनेजमेंट को समझ सकता था। उतनी ही अच्छी तरह मैं निवेसों का विशलेशन कर सकता था। और आखिरकार खुद की कमपनी शुरू कर सकता था और उसे सफल बना सकता था। जब तक कि कोई पहले से यह सहने सोच रहा हो। मैं किसी को भी अपनी कमपनी बनाने के लिए प्रोटसाइट नहीं करता। मैं जानता हूं कि कमपनी चलाने में कितना जंजट होता है। कि अउसर बहुत कम हैं। दस में से नो कमपनीा पांच सालों में लूड़ जाती है। अगर आपकी अपनी कमपनी शुरू करने की इच्छा हो, तब ही मैं इसकी सलाह दूँगा। अन्यता अपने दिन की नोक्री करते रहें और अपना काम से काम रखें। जब मैं कहता हूँ कि अपने काम से काम रखे तो मेरा में यह मतलब है कि आप अपनी संपती वाले कालम को जादा मजबूत बनाते रहे एक बार इसमें एक डालर जाए तो वह कभी बाहर नहीं निकल पाई इसे इस तरह सोचें कि जब एक डालर आपकी संपती वाले कालम में जाता है तो वह आपका करमचारी बन जाता है ऐसे के बारे में सबसी अच्छी चीज़ यह है कि यह हर दिन 24 गंटे काम करता है और इसा पीडियों तक कर सकता है अपनी दिन की नोकरी को चालू रखे एक अच्छे मेहनती करमचारी की तरह काम करें परंतो अपनी संपती वाले कालम को बढ़ाते रहें जब आपका कैश्फलो बढ़ता है तब आप कुछ विलासिता की चीज़ें खरीच सकते हैं इस बारे में एक मेहत्वण तक्या यह है यह अमीर लोग विलासिता की चीज़ें सबसे बाद में खरीचते हैं जबकि गरीब और मद्यांगर गिये लोग विलासिता की चीज़ें सबसे पहले खरीचते हैं गरीब और मद्यांगर गिये लोग अक्सर बड़े घर, हीरे, फर, जोलरी जैसी विलासिता की चीज़ें इसलिए खरीद लेते हैं ताकि वे अमीर दिख सकें वे अमीर दिखते हैं परंत वसल में वे उधार के दलदल में गहरे दस्ते से ले जाते हैं वे लोग जिनके पास बीडियों से फैसा है जो लंबे समय से अमीर हैं वे अपने संपत्ती वाले कालम को सबसे पहले बनाते हैं, फिर संपत्ती वाले कालम से होने वाले आम्दनी उनके लिए विलासिता की चीजें खरीद लेती हैं, गरीब और मद्य उमर गे लोग अपनी खून पसेने की कमाई और बच्चों की विरासत की कीमत पर विलासिता की खरीदते हैं सच्चे विलासिता असली संपत्ति में निवेश करने और उसे विक्षित करने का प्रोच साहन है उधारन के लिए जब मेरी पत्नी और मेरे पास आमारे अपार्टमेंट हाउसे से अतिरिक पैसा आने लगा तो वह बजार गई और अपने लिए मर्सिडेज दलाई इसमें जरा सी भी मेनत या जोखिंद नहीं था क्योंकि अपार्टमेंट हाउस के कारण उसने कार खरीदी थी परंतु उसे इसके लिए चार सालों तक इंतजार करना पड़ा था जब रियल एस्टेट पोर्टपोलियो बढ़ रहा था और आखिरगार उसने इतना अ पत्ति वाले कालम को सही तरह से बढ़ाना जानती है अब उसके लिए उस कार की किमत समान्य रूप से खरीदी गई कार से कहीं ज्यादा है ज्यादातर लोग अक्सर इच्छा जागने पर बिना सोचे समझे जाते हैं और कर्ज पर कार या विलासिता की कोई चीज खरीद ले आदमी उस चीज से चिडने लगता है क्योंकि उसके कारण जो कर्ज लिया है वह एक बाहर बन गया एक बार आपने अपने बिजनस को बनाने उसमें निवेश करने का समय निकाल लेते हैं तो पिर आप उसमें जादू की चड़ी खुआ सकते हैं जो अमीरों का सबसे बड़ का रहश्य है यह है रहश्य अमीरों को भीड में सबसे आगी रखता है अपने काम से काम रखने का इनाम जो आपको उस रहा पर चलने के लिए मिलता है जिस पर अमीर लोग चलते हैं धन्यवार आईए चलते हैं अध्याइप 5 की तरफ जो है टेक्स का इतिहास और कोर्परे कोर्परेशन्स की ताकत आपका दिन शुब हूए रिच डैड पूर डैड अध्याइप 5 टेक्स का इतियास और कोर्परेशन्स की ताकत मुझे याद है हमें स्कूल में राबिन हूट सो और उसके सुखी गिरों की कहानी बताई गई थी मेरे स्कूल के टीचर का मानना था यह केविन कोसनर की तरह के एक रोमांटिक हीरो की अदबुत कहानी है जो अमीरों को लुटता था और गरिबों में बांट देता था मेरे अमीर रेडी की नजर में राबिन हूट हीरो नहीं था वे उसे बदमास मानते थे राबिन हूट को गुजरे वे तो लंबा समय गुजर चुका है परंतु उसके अनुनाई आज भी जिंदा है कितनी बार मैंने लोगों को यह कहते सुना है इसके लिए अमीर लोग पैसे क्यों नहीं देते या अमीरों को और ज़्यादा टेक्स देना चाहिए और उन्हें गरीबों में बांट देना चाहिए राविन होड का यह है विचार कि अमीरों से लेकर गरीबों में बाढ़ दिया जाए गरीब और मद्यम वर्ग के लोगों के लिए सरवादी कष्ट का कारण है इसी रोविन होड आदर्स के कारण मद्यम वर्ग पर टेक्स का इतना भारी बोज लगा हुआ है सचाही तो यह है कि अमीरों पर टेक्स लगता ही नहीं है गरीबों की वलाई के लिए जो पैसा लगता है वह है मद्यम वर्ग से आता है खास कर शिक्षित और उंची आमदनी वाले वर्ग से टेक्स के बारे में पूरी तरह से समझने के लिए हमें इसकी इतियासिक प्रस्ट लूमी को समझने की जरूरत है हमें टेक्स के इतियास को जानने की जरूरत है हलांकि मेरे पडेल के डैडी सिक्षा के इतियास कमाल का ग्यान रखते थे परन्तु मेरे अमीर डैडी टेक्स के इतियास पर विशे सक्गे थे अमीर डेडी ने माईक और मुझे यह समझाया कि इंगलेंड और अमेरिका में सबसे पहले कोई टेक्स नहीं लगते थे कभी कबार युद का खर जुटाने के लिए कुछ समय के लिए टेक्स जरूर लगा करते थे राजा या राश्टवती मुखे से कह भर देता है और हर आदमी उसकी कही बात मान कर अपना से योग देता है ब्रिटेन में 1799 से 1816 के बीच नेपॉलियन से युद के समय टेक्स लगाया गया था और अमेरिका में 1861 से 1865 के बीच वे सिविल वार के खर्च को जुटाने के लिए टेक्स लगाया गया था 1864 में इंग्लेंड ने इंकम टेक्स को अपने नागरिकों पर स्थाई रूप से लगू कर दिया 1913 में समीदान के 69 सरसोधन के साथ अमेरिका में भी आईकर स्थाई रूप से लगू किया गया एक समय था जब अमेरिकी लोग टेक्स विरोधी हुआ करते थे चाई पर बहुत ज़्यादा टेक्स लगने के कारण ही बोस्टन हार्वर पर पर प्रसीद टी पार्टी की गटना हुई थी जिससे करांतिकारी यूद को ताकत मिली इंग्लैंड और अमेरिका दोनों को इन नियमित इंकम टेक्स के विचार को जन्ता के गले उतारने में लगवग 50 साल का समय लगा इन एतियासिक दिथियों से हमें यह पता नहीं चल पाता कि दोनों इमामलों में टेक्स शुरू में केवल अमेरों पर लगाए गए थे अमीर डेड़ी चाहते थे कि माई को और मैं इस बात को कभी नहीं मूले उन्होंने सबस्ट किया कि टेक्स का विचार लोग पर यह बना और उसे ज़्यादतर लोगों ने सिर्फ इसलिए माना क्योंकि उन्हें यह बताया गया कि टेक्स अमेरों को सजा देने का और मद्यम पर असलिया है उन्हीं लोगों को दंड देता है जिन्होंने इसका समर्थन किया था यानि गरीब और मद्यम वरक एक बार सरकार ने पैसे का स्वाद चक लिया तो उसकी भूक बढ़ती गई अमीर डेड़ी ने कहा तुम्हारे डेड़ी और मैं पूरी तरह विरोद करते है वे एक सरकारी बिरोक्रेट हैं और मैं एक पूंजी पती हूँ हमें विपरित व्यावार के कारण पैसे मिलते हैं और हमारी सफलता अलग अलग माब दंडों पर तोली जाती है उन्हें पैसा खर्च करने और लोगों को काम देने के लिए पैसे दिये जाते हैं वे जितना ज़्यादा खर्च करते हैं और जितने ज़्यादा लोगों को काम परक रखते हैं उनका संगठन उतना ही बड़ा होता जाता है सरकार में जितना बड़ा उनका संगठन होता है उतना ही ज़्यादा सम्मान उन्हें दिया जाता है दूसरी तरफ, मेरे संगठन में, मैं जितने कम लोगों को रखूँ और जितना कम पैसा खर्च करूँ, मेरे इतनी वेसक मेरा उतना ही ज़्यादा सम्मान करते हैं इसलिए मैं सरकारी आद्मियों को पसंद नहीं करता हूँ उनके लक्षे बिजनस के जYAदातर लोगों से अट करोते हैं जैसे जैसे सरकार के करमशारी बढ़ते हैं, उन्हें तनकवा देने के लिए उतने ही जयादा टेक्स की जरूरत होती है मेरे पढ़ेले के डेड़ी इस बात में बरोसा करते थे कि सरकार को लोगों की मदद करनी चाहिए वे जान अप केनेडी से प्रेम करते थे और खासकर पीस कार्प्स के विचार से वे इस विचार को इतना ज़्यादा पसंद करते थे कि वे और मेरी माँ दोनों ही पीस कार्प्स में के लिए काम करते थे और मलेसिया, थाइलेंड और फिलिपिंस जाने वाले सिम्चे वोगों पर सिक्षित करते थे वे हमेसा आतरिक तनुदानों और बजट में बड़ोतरी की कोसिस करते थे ताकि वे ज़्यादा लोगों को बड़ती कर सके एसा वेसिक्षित वाकि अपनी नोकरी में भी करते थे और पीस कार्प्स में भी, यह हैं उनका काम था जब मैं दस साल का था, तब से मैं अबने अमीर डेड़ी से यह सुनता आया हूं की सरकारी करमजारी आल सी चोरों का गिरो है और मेरे गरीब डेड़ी से मैं यह सुनते आया हूं कि अमीर लोग लाल्ची और बदमास होते हैं जिन से सरकार को ज़्यादा टेक्स लेना चाहिए दोनों ही वीचारों के पक्स में तरक दिये जा सकते हैं मेरे लिए यह बहुत मुश्किल था क्योंकि एक तरफ तो मैं शेहर के सबसे बड़े फुंजी पतियों में से एक के लिए काम करता था और दूसरी तरफ जब मैं घर आता था तो वहां मेरे डेड़ी होते थे जो एक नामी सरकारी नेता थे यह थे करना असान नहीं था कि कौन सही बोल रहा है और किस की बात पर मुझे बरोसा करना चाहिए परन्तों जब आप टेक्स के इतियास काद्यन करते हैं तो एक दिल्चस पहलो सामने आता है जैसा मैंने कहा कि टेक्सों का लागू होना सिर्फ इसलिए संभव हो सका क्योंकि जन्ता राभी नूट के अर्थ सास्त्रे से दांत में बरोसा करती थी जिसमें अमीरों से लेकर बाकी सब में बाट दिया जाता है समझ्या यह थी कि सकार की पैसे की भूक इतनी बढ़ गई कि जल्दी मद्यम वर्ग पर भी टेक्स लगाने की नोग बता दी और वहां से धीरे धीरे टेक्स का बोज नीचे की तरफ आता गया दूसरी तरफ अमीरों नीचे एक मोके की तरह देखा वे उन्हें नियमों से नहीं खेलते हैं जिन से जंता खेलती हैं जैसा मैंने बताया है अमीर पहले ही कार्पोरेशन के बारे में जानते थे जो पानी के जहाजों के जमाने में लोग प्रिय हुई थे अमीरों ने हर समुंदरी यात्रा की संपर्थी के जोखिम को सीमित करने के लिए कार्पोरेशन का उप्योग किया अमीर लोग हर समुंदरी यात्रा के लिए पैसा जुटाने के लिए कार्पोरेशन में अपना पैसा डालते थे फिर यह कार्पोरेशन न्यू वर्ल्ड के घजाने की फोज के लिए नाविकों की बर्ती करता था अगर जहाज डूब जाता तो नाविकों की जान जाती ही परन्तु अमीर लोगों को सिर्फ इतना ही नुक्सान होता था कि उनका वह पैसा डूब जाता था जो उन्होंने उस समूंदरी यात्रा के लिए दिया था आगे आने वाला चितर दर्साता है कि किस तरह कार्पोरेशन स्ट्रेक्चर आपके इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंस के बाहर बैठता है अमीर लोग किस तरह खेल को खेलते हैं कार्पोरेशन के कानूनी डांचे की ताकत का ग्यान ही अमीरों को गरीबों और मद्य उमर की तुलना में बहुत ज़्यादा देता है मुझे दो डेडियों ने सिक्षा दी थी जिसमेंचे एक समाजवादी थे और दूसरे पूंजी पती मुझे जल्दी यह मैसूस हुआ कि पूंजी पती में पैसे की ज़्यादा समझ है मुझे इसा लगा कि पैसे की ना समझी के खारण समाजवादी आखिरकार खुद को ही सजा देते है मुझे इसा लगा कि पैसे की ना समझी के खारण समाजवादी जितना जोड लगा ले अमीर लोग उनसे जीतने का रास्ता हमेशा डूंड निकलते है इसी कारण टेक्सा किरकार मद्य उमर्ग पर लगे अमीरों ने बुद्धी जीवियों को अपनी बुद्धी से हरा दिया सिर्फ इस कारण क्योंकि वे पैसे की ताकत को जानते थे और यह विशे स्कूलों में नहीं पड़ाया जाता अमीर लोगों ने बुद्धी जीवियों को किस तरह हराया एक बार अमीरों से वसोलों का कानून पारिद हुआ तो सरकार की तीजोरी में पैसा आने लगा पहले तो लोग इस बात से खुश हुए यह पैसा सरकारी करमचारियों और अमीरों को दिया जाने लगा सरकारी करमचारियों के पास यह पैसा नोकरियों और पैंशनों के रूप में गया अमीरों के पास यह पैसा उनकी फैक्टरियों के जड़िये मिले सरकारी कॉंट्रेक्ट से आया सरकार के पास धेर सारे पैसे थे पर उस पैसे के मैनेजमेंट की समश्या थी उसमें कोई री सरकूलेशन नहीं था दूसरे सब्दों में सरकारी नेती में अगर आप एक सरकारी बिरोक्रेट है तो आप पैसा बचाना पसंद नहीं करते अगर आप अपने लिए आमंटित फंड को खर्च नहीं कर सकते तो आपको अगले बजट में उतनी राशिन नहीं मिलेगी और निश्चित रूप से आपको योग्या तो माना ही नहीं जाएगा दूसरी तरफ बिजनस में पैसे बसाने के लिए इनाम मिलता है और ऐसा करने पर आपको काबिल बना जाता है जब बढ़ते हुए सरकारी खर्चों का यह चकर चलता है तो पैसे की मांग बढ़ी और अमीरों से टेक्स वसूलों के विचार में अब कम अमीर लोगों को भी शामिल कर लिया गया और इस तरह सरकार इतनी नीचे आ गई कि वे गरीब और मद्यमर गया लोग भी टेक्स के दाइरे में आ गई जिन्होंनों इसके लिए वोट दिया थे सच्चे पुझी पतियों ने बचने का तरीका खोजने के लिए अपनी ऐसे की समझ का प्रियोग किया वे कार्परेशनों की सुरुक्षा में चले गई कार्परेशन अमीर लोगों को सुरुक्षा देता है परंतु कई लोग जिन्होंने कभी कार्परेशन नहीं बनाया यह नहीं जानते की कार्परेशन जैसी कोई चीज नहीं होती कार्पुरेशन केवल एक फाइल का फॉल्डर होता है जिसमें कुछ कानूनी दस्ताविज लगे होती है और जो रज्य सरकार की एजेंसी में दर्ज होकर किसी वकील के आफिस में रखा जाता है यह कोई बड़ी फिल्डिंग नहीं होती जिसके बाहर कार्पुरेशन का नाम लिखा होता है यह कोई फेक्टिय या लोगों को समुवे भी नहीं होता कार्पुरेशन केवल एक कानूनी दस्ताविज है जो एक ऐसी कानूनी देव बना देता है जिसके कोई आत्मा नहीं होती अमीरों की संपति एक बार फिर सुरूख्षित हो गही एक बार फिर competition का प्रियोग लोप्रियाँ हो गया यह स्थाई income tax कानूनों के पारित होने के बाद हुआ क्योंकि corporation के लिए income tax की दर व्यक्तिकत income tax की दर से कम है इसके अलावा जैसा पहले बताया जा चुका है कॉर्परेशन दोबारा कुछ खर्च टेक्स चुकाने से पहले किये जा सकते है अमीरों और करीबों के बेजी यह लड़ाई सदियों से चली आ रही है अमीरों से वसू लोग अमीरों की खमेसा खिलाब रही है यह लड़ाई तब छिटती है जब कानून बनते है और यह लड़ाई यानंत काल तक चलती रहती है समझ्या यह है कि जो लोग हारते हैं उन में समझ की कमी है हारने वाले लोग वे हैं जो हर सुबह उटकर तयार होते हैं और अपनी नोखरी में कड़ी मेहनत करते हैं और उस पर टेक्स देते हैं अगर वे यह समझ पाते कि अमीर लोग किस तरह से पैसे का खेल खेलते हैं तो वे भी इस बीड़ को उसी तरह से खेल सकते हैं फिर वे भी पैसे से आजाद हो सकते हैं और अमीर बन सकते हैं इसलिए मैं हर बार शेयर जाता हूँ जब भी मैं किसी को अपने बच्चे को यह हैसा ला देते हुए सुनता हूँ कि स्कूल जाओ ताकि सुरुच्षित नोकरी मिल सके जिस करमचारी में पैसे की समझ नहीं है वह बच्च नहीं सकता चाहे उसकी नोकरी कितने भी सुरुच्षित क्यों नहीं हो वोसत अमेरिकी व्यक्ति आज सरकार के लिए 5 से 6 मैने तक गाम करता है ताकि वह टेक्स चुकाने के लिए पैसा जमा कर सकी मेरे विचार में यह समय बहुत जादा है आप जितनी ज़़ा मेहनत करते हैं आपको सरकार को उतना ही ज़़ा टेक्स देना होता है इसलिए मेरा मानना है कि अमीरों से वसुलों का नारा अन्हीं लोगों पर बाही पड़ गया जिन्हों ने इसके लिए वोट किया था हर बार लोग अमीरों को सज़ा देने की कोचिस करते हैं अमीर लोग सच्मुच उसका पालन नहीं करते बलकि वे पलट कर वार करते हैं उनके पास पैसा, ताकत और इरादा होता है जिनके दम पर वे चीज़ें को बदल सकते हैं वे सचमुच बैठ कर स्वेच सासे ज़्यादा टेक्स नहीं चुकाते वे इसे तरीके खुशते हैं जिन से उन पर टेक्स का कम से कम बोज पड़े इसके लिए वे चतूर और स्मार्ट वकीलों तता काउंटेंट्स की सेवाई लेते हैं और राजनिताओं को मनाते हैं कि वे कानून बदले या कानूनी बचाओ के रास्ते बनाई जिनके पास परिवर्तन करवाने के लिए जरूरी संसादन होते हैं अमेरिका का टेक्स कानून भी टेक्स बचाने के कई रास्ते प्रदान करता है इसमें से ज्यादातर रास्ते हर एक के लिए खुले हैं परंतुर इनका फाइड़ा सामान्य तोर पर अमीर लोग ही उठाते हैं क्योंकि वे इनकी खोज करते हैं और इसा इसलिए होता है क्योंकि वे अपने काम से काम रखते हैं उधारन के तोर पर लोगप्रिय सब 1031 इंटरनेशनल रेवेन्यू कोड के अनुछेद 1037 का संक्षिप्त रूप है जिससे रियल एस्टेट बेशने वाले को टेक्स चुपाने में देरी करने का मोका मिलता है अगर वे ज्यादा महेंगे रियल एस्टेट को खरिकता है और सोदेवाजी में फाइदा नहीं लेता रियल एस्टेट है एक एसा पुझे निवेस है जो बहुत ज़्यादा टेक्स लाब देता है जब तक आप कम कीमत की प्रोपर्टी बेचकर उंची कीमत की प्रोपर्डी प्रोपर्टी खरिदते रहते हैं तो आपको तब तक टेक्स नहीं देना पड़ता जब तक कि आप उसे नगद ही ने रखना चाहें जो लोग कानून द्वारा दी गई इन टेक्स की छुटों का लाब नहीं उटाते वे अपनी संपती वाले कालम को बनाने का एक बहुत बड़ा मौका खो देते हैं गरीबों और मध्यम वर्ग के पास इतने संसादन नहीं होते वे चुप चुप बैटे रहते हैं और सरकार की सुजियों को अपनी बहाँ पर लगने देते हैं और बलड डोनेशन की इजाज़त दे देते हैं आज मैं ज़्यादा टेक्स चुकाने वाले या कम छूट लेने वाले लोगों की संख्या से लगातार स्थब्द होता रहता हूँ और वे एसा सिर्वेस लिए करते हैं क्योंकि वे सरकार से डुटते हैं और मैं जानता हूँगी सरकार टेक्स एजेंट कितना डराऊना होता है मेरे कुछ दोस्त हैं जिनके बिजनस बंद हो वे और इसके लिए सरकार दोसी थी मुझे यह सब पता है मुझे यह सब पता है परंतु जनुरी से लेकर मई के पहले पकवाड़े तक सरकार के लिए काम करना एक बहुत बड़ी कीमत है जो हम टेक्स के डर के कान चुकाते हैं मेरे गरीब डैरी ने कभी पलटू कर वार नहीं किया मेरे अमीर डैरी ने भी इसा नहीं किया उन्होंने केवल खेल को चतुराईज़े खेला और उन्होंने इसा कोर्परेशन के बादेंसे किया जो अमेरों का सबसे बड़ा रहश्य है अमीर डैरी से मेरा पहला सिखा गया सबक आपको याद होगा मैं नो साल का बच्चा था और मुझे उसे बात करने के लिए बहुत समय तक इंतजार करना पड़ता था मैं एक्सर उनके आफिस में बैठकर उनका इंतजार करता था वे जान बूज कर मुझे नजर अंदास करते रहते थे वे चाहते थे कि मैं उनकी ताकत को पहचानू और एक दिन खुद भी उतना ही ताकत वर बनता जाओं जितने भी समय तक मैंने उनके मार्क दर्सन में पढ़ा और सीखा उन्होंने मुझे हमेशा याद दिलाया कि ग्यान ही ताकत है और पैसे के साथ तो बड़ी ताकत वाती है उसे बनाई रखने के लिए और उसे कई गुना आगे करने के लिए सही ग्यान की जरूरत होती है उस ग्यान के बिना संसार आपको इदर उदर धक्ये मारता रहता है अमेरिटेडी हमेशा माईक और मुझे यह याद दिलाते कि सबसे जदा डरावना वेक्ति बोस या सुपरवाजर नहीं होता बलकि टेक्समेन होता है अगर आप उसे मुका देते हैं तो टेक्समेन हमेशा आप से जदा से जदा वसूद कर सकता है पैसा मेरे लिए काम करें मैं पैसे के लिए काम नहीं हूँ मेरा यह पहला सबक दरसल ताकत के बारे में है अगर आप पैसे के लिए काम करते हैं तो आप ताकत को अपने बोस के हाथ में देते हैं अगर आपका पैसा आपके लिए काम करता है तो आप ताकत को अपने पास रखते हैं और उसे काबू में रखते हैं एक बार हमें हमारे लिए काम करने वाले पैसे की ताकत का अग्यान हो जाए फिर हमें पैसे के लिए आसे स्मार्ट हो जाना चाहिए और हमें डराने वाले लोगों से निपटने का रास्ता ढूनना चाहिए इसके लिए आपके बास कानून की समझ होनी चाहिए और इस बात के भी कि सिस्टम कैसे काम करता है अगर आप अग्यानी है तो आपको आसानी से डराया जा सकता है अगर आप जानते हैं कि आप क्या बात कर रहे हैं तो आपके पास बजने का मुखा है हाँ इसलिए मेरी डैडी स्मार्ट टेक्स का काउंटेंट्स और वकीलों को इतना ज़्यादा वेतन देते थे वकीलों को वेतन देना सरकार को टेक्स देने से सस्ता था मेरे लिए उनका सरवसरे सबक था स्मार्ट बनो ताकि तुम्हें इदर उदर धक्या ने दिये जा सकी और मैंने जिन्दी की वरी से अपनाया है वे कानून जानते थे क्योंकि वे कानून का आदर करते थे वे कानून जानते थे मेरे पढ़ेलिके डैडी मुझे हमेशा प्रोचसाइट करते थे कि मैं किसी बड़े अच्छे कॉर्परेशन में बड़ी असी नोपरिट ढूंड लूँ वे मुझे हमेशा उन अच्छाईयों के बारे में बताते थे जो कॉर्परेट सीडी पर चड़ने से आसिल की जा सकती थी वे यह नहीं समझ पाते थे कि कॉर्परेट नियुक्ता से मिलने वाले वेतन के चेक पर पूरी तरह निर्बर रहने उसे मैं एक एसी दुधारूगाई बन जा था जिसे दुभा जा सकता था जब मैंने अपने अमीर डैडी को अपने डैडी की सलाव बताई तो बेकेवल हंसे उन्होंने सिर्फ यही कहा सीडी के मालिक ही क्योंने बना जाई बच्पन में मुझे यह समझ में नहीं आया था कि अपने कॉर्कॉरेशन के मालिक होने से अमीर डैडी का क्या मतलब था यह एक ऐसा विचार था जो असंबव और डरावना लग रहा था हलांकि मैं इस विचार से रोमान्चिप था परंतो मेरी कम उमर में इस अमवना पर विचार ही नहीं कर पा रहा था कि एवे ऐसक लोग किसी दिन मेरी कंपनी में काम करने लगें मुद्दे की बात यह है कि अगर अमीर डैडी नहीं होते तो मैं अपने पड़ेलिके डैडी के सलाखा पालन कर रहा हुता अमीर डैडी ने बार बार याद दिलाने के कारण ही मेरे अपने कोर्परेशन का विचार जीवित रहा और यह मुझे एक तरह पर चलाता रहा जब मैं पंद्रह या सोला साल का था तो मैं जानता था कि मैं उज़रा पर नहीं चलने वाला जो मेरे पढ़े लिके टैडी ने बताई है मैं नहीं जानता था कि मैं इसा किस तरह करूँगा परन्तु मैंने दरड निश्चे कर लिया था कि मैं भीट के साथ नहीं चलूँगा और उस दिसा में नहीं जाँगा जिस तरफ मेरे सैपरटी जा रही है इस फैसले ने मेरी जिन्दगी बदल दी जब तक मैं 25 साल का हुआ तब तक अमीर डेड़ी की सला मुझे पूरी तरह समझ में नहीं आई थी मैंने हाल ही में मेरिन काप शोड़ी थी और जेराक्स के लिए काम कर चुरा था मुझे बहुत पैसा मिल रहा था परन्तु हर बार जब भी मैं अपनी तंकवा के चेक को देखता था तो मुझे हमेशा निरासा होती थी कोटोती बहुत ज़्यादा थी और जितना ज़्यादा मैं काम करता था कोटोतीयां उतनी ही ज़्यादा होती थी जब मैं ज़्यादा सपल होने लगा तो मेरे वरिष्ट बोस मेरे प्रमोशन और तंकवा बढ़ाने की बातें करने लगे यह सुनने में तो अच्छा लगता था परन्तु मैं अपने कानों में अपने अमीर डेडिक की आवाज भी सुन सकता था तुम किसे लिए काम कर रहे हो तुम किसे अमीर बना रहे हो 1994 में जराक्स के करमचारी के रूप में ही मैंने अपना पहला कॉर्परेशन बनाया और अपने काम से काम रखना शुरू कर दिया पहले से ही मेरे संपती वाले कालम में खुछ संपतिया मौशूद थी परंतु अब मैंने ठान लिया था कि उन्हें ज़्यादा बढ़ाया जाए कटोतियों वाले थनको अब उदेग देखकर मुझे अमीर डेड़ी की सला में समझदारी दिखने लगी थी अगर मैं अबने पड़ेली की डेड़ी की सलावर चलता तो मुझे अपना वविश्या साफ नजर आ रहा था कई नियुक्ता यह नुबव करते हैं कि अगर करमचारी अपने आकाम से काम रखे तो यह उनके बिजनस के लिए बुरा होता है मुझे विश्वास है कि यहसा कुछ लोगों के साथ हो सकता है परन्तु मेरे साथ ऐसा नहीं था एक बार मैंने अपने काम से काम रखने के ठान ली और अपने संपतियां बढ़ाना चालू कर दिया तो मैं एक बेतर करमचारी बन गया मेरे पास अब एक लक्षा था मैं सुगए जल्दी आ जाता था और मेहनत से काम करता और इस तरह ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाता था ताकि मैं उसे रियल स्टेट में निवेस कर सबूँ हवाई में उसक मैं कीमते तेजी से बढ़ रही थी और वहां किसमत चमकाई जा सकती थी जितना ही ज़्यादा मुझे यह लगा कि वहाँ निवेस की सम्भावनाई है उतनी ज़्यादा जेराक्स मेशीने मैंने बेची मैंने जितनी ज़्यादा मेशीने बेची मुझे उतना ही ज़्यादा पैसा मिला और हाँ मेरी तनक्वागे चेक से उतनी ही ज़्यादा क्टोटिया हुई यह परेना दाइक था मैं करमचारी होने के जाल से बाहर निकलना चाहता था और इसलिए मैं कम मेहनत करने के बज़ाई जादा कड़ी मेहनत करता था 1978 तक मैं सेल्ज में चोटे के पांच लोगों में से एक था प्राइड नमबर वन मैं चुहा दोड़ से बहुत जल्दी बाहर निकलने के लिए भीताब था तीन साल से भी कम समय में मैं जेरक्स की तुलना में अपने छोटे से कर्परेशन से कहीं ज़्यादा कमा रहा था जबकि मेरा कर्परेशन रियल इस्टेट में निवेश करने वाली कमपनी थी और वह है पैसा जो मैं अपने कर्परेशन से अपने संपती वाले कालम में बना रहा था वह है पैसा मेरे लिए काम कर रहा था मुझे कोपियर बेशने के लिए दरवाजे खटटाने के जरूरत नहीं थी अमीर डेड़ी की सला में मुझे ज़्यादा समझधरी दिख रही थी यानि कि मेरे प्रोपर्टी से आने वाला कैस्पलो इतना ज़्यादा हो गया कि मेरी कमपनी ने मेरे लिए पहली कार खरीद थी जराज के लोगों को लगा कि मैं अपने कमिशन बेज रहा हूँ डॉलर एक बड़ी अकरमचारी था जिसकी कड़ी मेनत के कारण और जादा करमचारी तयार होते थे और वे सब मिलकर अपने बोश को एक नई कार तोपे के रूप में दे रहते थे और वह भी टेक्स चुकाने के पहले मैंने जराज के लिए जारा कड़ी मेनत करना चालू कर दिया मेरी योजना सही तरह से चल रही थी और मेरी कार इसका जीता जागता सबूत थी अपने अमीर डेडी से सीके गए सबक के खारण उस चुहाद और मिथक से बाहर निकलने में सफल हो जगा था और कम उमर में ये एक नियुकता बन गया ये है पैसे की समझ से ही कुछ संबग हुआ था इस वीतिय ग्यान के बिना जिसे मैं फाइननसियल आईक्यू को हूँगा आर्थिक सब्तंता के मेरी रहा में बहुत ज़्या मुस्किलें आई होती अब मैं फाइननसियल सेमिनारों में दूसरों को इस आसा के साथ सिखाता हूँ ताकि मैं उनके साथ अपना गयान बाढ़ सकूँ जब भी मैं लेक्चर देता हूँ तो मैं लोगों को यह याद दिलाता हूँ कि फाइनसियल आईक्यू इसे सगेता के चार बड़े शक्षेत्रों से आने वाले ग्यान से बनता है नमबर एक है अकाउंटी जिसे मैं फाइनसियल साक्षरता कहता हूँ अगर आप सामराज्य बनाना चाते हैं तो यह बहुत मैं तो पुन्दक्षता है आप जितने ज़्यादा धन के लिए जिम्मेदार होंगी उतनी ही ज़्यादा सुक्षमता की ज़रूरत होगी नहीं तो आपका सामराज्य प्तास के पत्तों के महल की तरह डह जाएगा यह बाई मस्तिस्क का पहलू है जिसमें बनन या सुक्षमता जरूरी है फाइनसियल साक्षरता वही हो गयता है जिसके सारे फाइनसियल स्टेटमेट्स को पढ़ा और समझा जा सकता है इस योगता से आप किसी भी विवसाई की कमजोरी और मजबूतियों को पैचान सकते है नमबर दो है निवेस जिसे मैं पैसे से पैसे बनाने का विग्यान कहता हूँ इसमें तकनिकों, रन नीतियों और फार्मूलों की जरूरत होती है यह मस्तिस का दायां पैलू है यानि रचनात्मक पैलू नमबर तीन है बाजार की समझ मांग और पूर्ति का विग्यान बाजार के तकनिकी पैलू को जानने की जरूरत है जो कि बहुनाओं द्वारसंसालित होता है 1996 में क्रिसमस के दोरान टिकल मी एलमो डोल का परकरन भी तकनिकी या बाउनाओं द्वारसंसालित बाजार का उधरन है बाजार का दूसरा था तो निवेस की मूल भूत या आर्थिक समझ है क्या किसी निवेस में समझदारी है या वर्तमान बाजार की परिष्टितियों के इसा करना ना समझी है कई लोग यह सोचते हैं कि बाजार को समझना या निवेस की अवदार राएं बच्चों को समझ में नहीं आएगी क्योंकि वे जटिल होती है वे यह नहीं देख पाते कि बच्चे इन विशों को अनुपूती से समझ लेते हैं जो लोग इल्म और डोल से परिचित नहीं होंगे उनके लिए है एक सीसस चीट करेक्टर थी जिसे क्रिस्मस से पहले बच्चों में खूप परशारिप किया गया था लगवग सभी बच्चे इसे क्रिदना चाते थे और अपनी क्रिस्मस की सुची में उन्होंने इसे सबसे उपर रखा था परंतु क्रिस्मस के लिए इसका विग्यापन करने के बाद जब यह बाजार से गाइब हो गई तो कई लोग यह सोचने लगे कि कहीं कमपनी ने चानबूज़ कर तो इसे बाजार से कायब नहीं कर दिया है इसके मांग बहुत ज़ादा थी और पूर्ती बहुत कम इसलिए बाजार में बगदर और हर्बडी का माहो सख बन गया स्टोर्स में जब खरीदने के लिए कोई डोल नहीं बची तो दुकानदारों और दूसरे खिलोने वालों में इसमें मुनाफ़ा कमाने का मुका देखा जिने डोल नहीं मिल पाई थी वे दुरवाग्या साली ममी डेडी क्रिसमस के लिए कोई दूसरा के लोड़ा करीजने के लिए मजबूर हो गई टिकल मी एलमों डोल की एव इस वसने लोग पर रता मेरे इसमें नहीं आई परन्तु यह मांग और पूर्ती के अतसास्तर का बड़िया उधारन है यही बात स्टोक, मौन, रियल इस्टेट और वेसवाल कार्ड बाजारों पर लगू होती है नमबर चार है कानून उधारन के तोर पर अकाउंटिंग, निवेस और बाजारों की तक्निकी दक्स तागे सारे कार्परेशन का परियोग इस पोटक वरदी परदान कर सकता है कोई भी आदमी जिसे कोर्परेशन दवारा दिये जाने वाले टेक्स फाइदों और सुरक्षागा ग्यान हो वह बहुत ज़्यादा तेजी से तरक्की कर सकता है और अमीर बनता है जो किसी करमचारी या चोटे बिजनस के मालिक के लिए संभव नहीं है उसमें उतना ही अंतर है जितना पैदल चलने वाले और उड़ने वाले में होता है यह अंतर बहुत जादा हो जाता है जब हम इसे दिर्क कालिन संपर्ति के संदर्व में देखते हैं नमबर एक है टेक्स लाव एक कॉर्परेशन कई ऐसी चीजें कर सकता है जो एक आदमी नहीं कर सकता जैसे कि यह टेक्स देने से पहले खर्च कर सकता है यह विशे सग्याता का एक एस अक्षेत्र है जो बहुत रोमान्चक है परंतो इसमें अंदर घुसना तब तक जुरूरी नहीं जब तक कि आपका बिजनेस या संपति बहुत बड़ी नहीं हो करमचारी कमाते हैं और टेक्स लुकाते हैं और फिर वो बचाता है और फिर वो बचता है उससे अबना खर्च चलाते है एक कार्परेशन कमाता है जितना खर्च कर सकता है करता है और फिर बची हुई रकम पर टेक्स चुकाता है यह है अमीरों द्वारा इस्तेमाल किये जाने वाला सबसे बड़ा कानूनी बचाओ का रास्ता है उन्हें बनाना आसान है और बहुत ज़्यादा मेंगा नहीं है बसरते कि आपके पास अपने खुद के निवेस हो जो अच्छा कैस्वलो दे रहे हो उधारण के तोर पर अपने कॉर्परेशन का फाइदा यह है गूमने जाने का करेकरम हवाई में बोर्ड मीटिंग बन जाता है कार का बुटान बीमा रिपेरी तैडी कंपनी खर्च में डाल दिये जाते हैं हेल्थ कलब की सबस्यता भी कंपनी खर्च है ज्यादा तर रेस्टूरेंट डीनर भी अंसिक भी हैं और भी यह से बहुत से खर्च हैं जो टेक्स चुपाने के पहले किये जाते हैं हम एक कानूनी समाज में रहे रहे हैं हर आदमी आपसे फाइदा चाता है अमीर लोग अपने क्रेडिटर से अपनी ज्यादातर संपत्ती को चुपाने के लिए कोर्पोरेसंस और ट्रस्ट का सारा लेते हैं जब भी कोई किसी अमीर आदमी पर दावा ठोकता है तो उसे यह पता चलता है कि यह कानूनी कवज से गिरा हुआ है और दरसल उस अमीर आदमी के पास कोई समपती है ही नहीं वे हर चीज़ पर नियंतरन रखते हैं परन्तु वे किसी चीज़ के मालिक नहीं होते गरीब और मद्य उमर ये लोग हर चीज के मालिक बनने की कोशिस करते हैं और इसलिए जब उन वर दावाट होगा जाता है तो वे सरकार या अपने साथी नागरिकों के हाथों अपनी संपत्ति खो बैठते हैं उन्होंने राविनूर की कानिजे यह सिखा है कि आमीरों से वसुलो गरिबों में बांडो इस पुस्तक का लक्षा यह नहीं है कि कार्परेशन बनाने का तरीका बताया जाए परंतु मैं कहूंगा कि अगर आपके पास किसी तरह की वैद संपतियों हो तो आप जितनी जल्दी होजगे कार्परेशन द्वारा दिये जाने वाले फाइदों सुरक्षा के बारे में ज़्यादा जान ले इस विशह पर कई पुस्तके लेखी गई है जो इन फाइदों के बारे में पिस्ताफ से बताती है और कॉर्परेशन बनाने के लिए जरूरी सीडियों को भी समझाती है एक पुस्तक खास तोर पर बहुत अच्छी है जिसका सिर्सक है इंक एंड ग्रोरिच यह पुस्तक कॉर्परेशन की ताकत का बखुबी बनने करती है फानेंसियल आईक्यू दरसल कई कुसलताओं और गुनों का मेल है मैं तो यही कहूंगा कि यह उपर बताए गई चार तकनिकी दक्स्ताओं का समय वेस है जो मुलभूत फानेंसियल ग्यान का अधार है अगर आप बहुत ज़्यदा पैसा कमाना चाहते हैं तो इन दक्स्ताओं के समय में ऐसे आपका फानेंसियल ग्यान बहुत ज़्यदा बढ़ जाएगा आपकी महत्वपूर्ण फानेंसियल रणने इते के लिए हम आपकी संपतियों के चारों तरफ कोर्परेशन का कवच लपेटने की बहुत ज़्यदा सला देते हैं धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याइच्छे की तरफ जो है अमीर लोग पैसे का विष्कार करते हैं आपका दिन शुब हूँ रिच डैड पूर डैड अध्याइच्छे अमीर लोग पैसे का विष्कार करते हैं पिछली रात मैंने लिखना बंद किया और अलेकजनर अग्राहम बेल के जीवन पर आधारित एक टीवी कारिगरम देखा बेल ने टेलिफोन का पेटेंट करवाया था और उनकी नई खोज की बहुत मांग थी चुकि उन्हें एक बड़ी कमपणी की जुरूरत थी इसलिए वे उस समय की नामी कमपणी वेस्टर्न यूनियन के पास ले और उनसे कहा कि वे उनका पेटेंट और उनकी छोटी सी कमपणी को खरीद ले वे पूरे पैकेज के एक लाग डालर साते थे वेस्टर्न यूनियन के अज्जेक्स ने यह सुनते ही तियोरियन से डाली और परस्ताव को यह कह कर ठोगरा दिया कि मांगी जाने वाली कीमत बहुत ज़्यादा है बाकी इतियास है अर्बो डालर के उध्योग का जनम हुआ और एटी एंटी का जनम हुआ अलेकजंडर ग्राहम बेल की कहानी खत्म होने के बाद शाम के समाचार आ रहे थे समाचारों में एक स्थानिय कमपनी के स्टोग में कटोती के बारे में एक ख़बर थी बच्चों के साथ खड़ा था और सुरक्षा गाड़ों से अंदर जाने की इजाज़त मांग रहा था ताकि वे मालिकों से यह बिंती कर सके कि उन्हें नोपरी से ने निकाला जाए उसने हाली में एक मकान खरीदा था और उसे डब था कि उसे मकान बेचना पड़ेगा कैमरा उसके अनुने वी ने पर नजरें गड़ाए था और पूरी दुनिया देख रही थी यह कहने की जरूरत नहीं कि इसने मेरा ध्यान खेंच लिया मैं 1984 बेवसाइग रूप से पढ़ा रहा हूँ यह है एक बहुत अच्छा नुओ और पूरुसकार रहा है यह है एक विचलित करने वाला काम भी है क्योंकि मैंने हजारों बच्चों को पढ़ाया है और मैंने सभी में एक बात देखी है जिसमें मैं भी शामिलू हमें बहुत ज़्यादा संभावना ही होती है और हमें परकर्तिन ने बहुत से उपार दिये होते हैं परंतु जो चीज हम सभी को पीछे दकेलती है वह है कुद के बारे में शंका तकनिकी जानकारी की कमी के कारण हम पीछे नहीं रहते बल्कि याताव इस्वास की कमी के कारण पीछे रहते हैं कई लोगों पर इसका अज़र ज़्यादा होता है एक वारम स्कूल छोड़ देते हैं कालेज डिग्री के होने या अच्छे नमर आने का कोई खास मैतव नहीं होता सेक्षन एक माहूल के बाहर असली जिन्दगी में अच्छे नमरों से ज़्यादा मैत्वपून चीज़ की जरूरत होती है इसे गड्स बहादुरी चाला की साहस परतिबा जोखिम लेने की इक्षमता इत्यादी के नाम से पुकारा जाता है यह तत्त्त साहे इसे किसी भी नाम से पुकारा जाए कुल मिलाकर हमारे वेविश्य पर स्कूल के नमरों से ज़्यादा असर डालता है हम सभी के बीतर एक बहादुर प्रतिबा साली और जोखिम लेने वाला चरितर मौजूद होता है परन्तु हम सभी के बीतर चरितर का एक दूसरा फैलू भी होता है जो अपने गुटने टेकर जरूर पढ़ने पर भीग भी मान सकता है मेरे इन काप्स के पाइलेट के रूप में वेटनाम में एक साल रहने के बाद मुझे अपने वीतर चुपए इन दोनों चरितरों के बारे में अंतरंग जानकारी मिली दोनों में से किसी को भी बुरा नहीं कहा जा सकता परंतु एक अध्यापक के रूप में मैंने यह जाना की वेक्ति की प्रतिबा के सबसे बड़े यह दुश्मन है बहुत ज़्यादा डर और खुद की इक्षमताओं के बारे में शंका यह देखकर मुझे दुख होता था कि कई विद्यारती जवाब जानते थे परंतु ने जवाब देने की हिम्मत नहीं थी असली जिन्दगी में स्मार्ट लोग आगे नहीं बढ़ पाते बहादूर लोग आगे बढ़ जाते हैं मेरे अपने अनुभव में आपके फाइनन्सियल जीनियस के लिए तकने की ग्यान में जरूरी है और सास भी अगर आपको बहुत ज़्यादा डर लगता है तो आपकी पृतिबा का दमन होता है मेरी कक्षाओं में में विद्यार्थियों को बहुत प्रेरित करता हूँ कि वे खत्रे लेना सीखें बहादूर बने और अपने पृतिबा के द्वार अपने डर को ताकत और चतुराई में बदल ले उस लोगों के लिए ऐसे दांत काम करता है जबकि कईयों को यह डराम ना लगता है मैंने यह भी जाना है कि ज़्यादा कर लो पैसे के बारे में बहुत सुरक्षित के लिखेलना पसंद करते है मैंने ऐसे सवाल भी चुने है जोखिम क्यों लिए जाए अपने फाइनन्सियल आईक्यों को विक्सित करने की जंजट क्यों उठाए जाए मैं पैसे की समझ क्यों विक्सित करूँ और मैं जवाब जानता हूँ केवल इसलिए तकि आपके पास जाना भी कल्प हो हमारे आगे बहुत से परिवर्टन खड़े है जिस तरह मैंने इस अध्याए के शुरू में युवाविस अलेकजेंडर ग्राहम बेल की कहानी बताई थी आगे आने वाले सालों में उनकी तरह के कई और लोग होंगे बिल गेट्स की तरह के सेंकड़ों लोग होंगे और दुनिया भर में हर साल माइक्रोसोफ जैसे बहुत सी अत्य दिकसाफल कंपनियां बनेंगी और दिवालिया पन कंपनी बंध होने स्टाफ निकालने की बहुत सी घटनाई होगी तो आपको फाइनन्सियल आईक्यू विक्सित करने की जंजट में क्यों पढ़ना चाहिए इसका जवाब कोई और नहीं दे सकता आप खुद दे सकते हैं पर उन्तु मैं आपको बता दूँ कि मैं इसा क्यों करता हूँ मैं इसलिए इसा करता हूँ क्योंकि आज का यूट सबसे ज़्यदा रोमांस काड़ी जूग है मैं चाहता हूँ कि मैं परियोरतन से डलने के बजाए उसका स्वागत करूँ मैं चाहता हूँ कि मैं लाकों करोणों बनाने के बारे में रोमांचित रहूँ ने की सिर्फ अपनी तनखा बढ़ाने के बारे में आज का यूट सरवादिक रोमांस कारी समय है जो दुनिया के इतियास में अबुत पुरू है कई फीडियों के बाद लोग इस यूप याद करते हुए यह कहेंगे कि यह कितना ज्यादा रोमांच करी रहा होगा इसे पुराने की मौत नए का जनम का यूप कहा जाएगा इस यूप में बहुत उतल उतल थी और रोमांच भी था तो अपने फाइनन्सियल आईक्यू को विक्सित करने की जंजट क्यों उठाई जाए क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आप ज़्यादा अमीर हो जाएने और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आगे आने वाला समय आप चलिए डरावना होगा उस समय में आप बहुतुरी से आगे बढ़ने वाले लोगों को सफल होते देखीने और पुरानी सिदा Zeंतों से ज़गडे रहने वाले लोगों को ऐस सफल होते देखीने 300 साल पहले जमीन ही संपत्ती थी इसलिए जिस आदमे के पास जमीन थी उसके पास संपत्ती थी फिर फैक्टरियां आई उत पादन शुरू हुआ और अमेरिका में अपना दबदबा बना लिया उत दोगपती के पास संपत्ती आ गई आज सूचना का यूब है इसलिए जिस आदमे के पास जितनी ज़्यादा और जल्दी सूचना आ जाती है वह है अमीर हो जाता है समच्या यह है कि सूचना दुनिया भर में परकास की गती से ओड़ रही है इस नई संपत्ती को सीमा और दाइरु में नहीं बना जा सकता जिस तरह जमीन और फेक्ट्रियों को बना जा सकता था परिवरतन ज्यदा तेज और ज्यदा नटकिये होंगे नई करोड़ कुतीयोंगी शिक्वा में नटकिया बड़ोत रही होगी एसे भी लोग होंगे जो पीछे छूट जाई है आज मैं इतने सारे लोगों को संगर्स करते देखता हूँ और ज्यादा प्राए ज्यादा कड़ी मेंनत करते देखता हूँ तो एसा सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि वे पुराने विचारों को कसकर पकड़े रहते हैं वे चाते हैं कि चीजें उनके हिसाब से हो वे परिवर्तन का विरोध करते हैं मैं ये से लोगों को जानता हूँ जिनकी नोकरित सूट गई है गर बिग गया है और वे इसके लिए टेक्नोलजी आर्थ वे उस्ता या अपने बोस को दोस्त लेते हैं दुरभागय से उन्हें ये मैसूस ही नहीं होता कि वे भी समश्या का कारण हो सकते हैं पुराने विचार उनके सबसे बड़े विरोधी बन जाते हैं और इसा इसलिए होता है क्योंकि वे यह नहीं जान पाते की जो विचार पुराने जमाने में संपत्ती था वह आज इसलिए नहीं है क्योंकि जमाना आगे बढ़ चुका है एक दोबेर मैं अपने दोबारा इजाज किये के बोर्ड गेम कैश्फलो से सिख्षा दे रहा था मेरा एक दोस्त किसी को अपने साथ लेकर आया ताकि वह भी सीख सकी दोस्त की के दोस्त का हाली में तलाक हुआ था तलाक के मुगदूएं में उसके हाथ बुरी तरह जल गए थे और वह यहाब कुछ जवाब ढून रही थी उसके मित्र को लगा कि शायद इस खेल से उसे कुछ चिखने को मिलेगा इस खेल को इस तरह से बनाया गया है ताकि लोग यह सीख सकें कि पैसा किस तरह काम करता है खेलने के दोरान वे इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट के आपसी संबन के बारे में सीखते हैं वे सीखते हैं कि किस तरह दोनों के भी इस कैस का फ्लो होता है और किस तरह पैसे की रहा में आपको अपनी संपत्ति वाले कालूम से निकलने वाले मासिक कैस्व लोगों बढ़ाना होता है ताकि यह आपके मासिक खर्च से ज़्यादा हो जाए एक बार आप इसे आसिल कर लेते हैं तो आप सुआदोर से बाहर निकल जाते हैं और तेज रहा पर चल पड़ते हैं जैसा मैंने कहा है कुछ लोगी स्खेल से नफरत करते हैं कुछ इससे प्रेम करते हैं और कुछ इसका मतलब भी नहीं समझ पाते एक महिला ने कुछ शीखने का बहुमली अफसर खो दिया शुरुवती राउंड में उसने एक डूडेड कार्ड खींचा जिस पर एक नाव बनी होई थी पहले तो वह खुश हुई अरे मेरे पास तो एक नाव है फिर जब उसके मित्तर ने यह बताया कि किस तरह आंकडे उसके इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंस सीट पर काम करते हैं तो वह एक उन्ठी तो हो गई क्योंकि उसे खनिप जरावी पसंद नहीं था बाकी के खिलाडियों ने शान्ति पुरूप इंतिजार किया जब उनका दोस्ति इंकम स्टेट्मेंट बैलेंस सीट और मासी कैस फ्लो के बारे में उसे समझाता है अजानक जब उसने यह जान लिया यह आंकडे किस तरह काम करते हैं तो उसे यह जानकर जटका लगा कि उसकी नाओ उसे जिन्दा खा रही है बाद में वह डाउन साइज हो गई और उसे एक बच्चा भी हो गया यह उनके लिए एक बयानक खेल साबित हुआ कक्षा के बाद उसका दोस्त आया और उसने मुझे बताया कि वह बहुत विचलित है वह कक्षा में निवेस के बारे में सीखने के लिए आई थी और उसे यह बहुत मुर्गता पूम लगा था कि इतने बेकार खेल को खेलने में इतना ज़्यादा समय बरबाद किया जाई उसके मित्तर ने उसे यह समझाने की कोशिस की कि वह बने बित्तर जांक कर देके क्या यह खेल उसके किसी अंदरों निपहलू को उजागर कर रहा है इस सुजाओ पर उस महिला ने अपना पैसा वापिस मांग लिया उसने कहा कि यह विचार मुर्गता पूर्ण है कि कोई खेल किसी के अंदरों निपहलू कुजागर करता है उसका पैसा ततकाल वापिस कर दिया जाई और वह वापिस चली गई 1984 से मैं करोडों कमा रहा हूँ और सिर्फ इसलिए कमा रहा हूँ क्योंकि स्कूल सिस्टम वह नहीं सिखा था जो मैं सिखा रहा हूँ स्कूल में ज़्यादा तर्शिक्षक वासन देते हैं अपने चातर जीवन में मुझे वासनों से चिड़ थी मुझे बहुत चल्दी बोरियत हो जाती थी और मेरा दिमाग इधर उधर बठकने लगता है 1984 में मैंने खेल-खेल में सिख्षा देना चालू किया मैंने व्यासक विद्यार्थियों को प्रोटसाइद किया कि वे इन खेलों को ज्यान बढ़ाने के इस प्रेलू से देखें कि वे क्या जानते हैं और उन्हें क्या सीखना चाहिए सबसे मैतुपोन बात यह है सबसे मैतुपोन बात यह है कि इस खेल में आदमी के विवार पर भी प्रकास पड़ता है यह एक तद्काल फीड़बेक सिस्टम भी है टीचर लेक्चर दे इसके बजाए खेल एक वेक्टिगत लेक्चर बन जाता है जो आप के लिए बनाया गया है उस मेला के मित्र ने बाद में मुझे पूरी बात बताने के लिए फोन किया उसने कहा कि उसकी मित्र अफशानत है फशानत होने के बाद उसने खेल और अपने जीवन के वीच में कुछाप से सम्मंद की मैसुश किया है हलाँकि उसके और उसके पती के पास नाव नहीं थी परण तो उसके पास बाकी सब चीजे थी वहे अपने तलाग के बाद बहुत नाराज थी उसका पती एक कम उमर की मेला के साथ बाग गया था और 20 साल के वे भाई जीवन के बाद उसके पास दोलत के नाम पर बहुत कम सामान था उसके बीच बांटने के लिए लगवग कुछ भी नहीं था 20 साल के उनकी शादी सुधा जिन्दगी में मज़ा बहुत आया था पर उन्होंने केवल डेडूड ही कर्थे किये थे उसने यह मैसूस किया कि आंकडों पर उसका गुस्सा इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट पर इसलिए था क्योंकि वह उन्हें समझ नहीं पा रही थी उसका यह मानना था कि पैसे देलिगा इसाब किताब रखना पूर उसका काम है वह घर संबालती थी और उसका पती पैसों को संबालता था उसे अव यह पक्का बरोसा हो चुगा था कि उनकी शादी के आखरी पांच सालों में उसके पती में उससे पैसे चुपाई थे वह इस बात पर खुझ से नाराज थी कि उसे यह पता ही नहीं चला था कि पैसा कहा गया है और यह भी पता नहीं चला था कि उसका किसी दूसरी औरत के साथ संबंद बन चुका है बोर्ड गेम की ही तरह दुनिया भी पतकाल फीड़ बैक देती है अगर हम ज़्यादा ध्यान दें तो हम ज़्यादा सीख सकते हैं उच समय पहले की बात है मैंने अपनी पत्नी से कहा कि दोबी ने मेरी पेंट को सिकोड दिया मेरी पत्नी देमे से मुस्कुराई और उसने मेरे पेट में उंगली कड़ाते हुए मुझे बताया कि पेंट नहीं सिर्कुरी है बलकि कोई और चीज फैल गई है कैस्पलो नामगिया है खेल हर कि लाड़ी को व्यक्तिकत फीड़बेक देने के इसाब से तैयार किया गया है इसका लक्षे आपको विकल्प परदान करना है अगर आप नाव वाला कार्ड निकालते हैं और यह आपको करज में डाल देता है तो सवाल यह उठता है अब आप क्या कर सकते हैं आपके पास कितने फैनाशियल विकल्प मौझूद है यही खेल का लक्षे है कि लाड़ीों को सोचना सिखाना ताकि वे नए और भूट से फैनाशियल विकल्प बना सकें मैंने एक अजार से ज़्यादा लोगों को यह खेल खेलते देखा है वे लोग जो इस खेल की चुहा दोड़के सबसे जल्दी निकल जाते हैं उन्हें अंकों की समझ होती है और उनके पास रचनात्मक फैनाशियल दिबाग होता है वे बहुत से फैनाशियल विकल्पों को देख सकते हैं जिन लोगों को सबसे ज़्यादा समय लगता है वे ऐसे लोग होते हैं जिने अंकों की समझ नहीं होती और जिने प्राई निवेस की ताकत का एसास नहीं होता अमेर लोग प्राई रचनात्मक होते हैं और सोच समझ कर खत्रे उठाते हैं, कैस्वलों खेलने वाले कई ऐसे भी लोग होते हैं, जो इस खेल में बहुत सा पैसा तो कमा लेते हैं, परंतु उन्हें यह नहीं पता होता कि वे इस पैसे का क्या करें, उनसे ज्यादातर असले जिन्दगी में भी आर्थी ग्रूप से होता हैं, और फिर भी वे आर्थी ग्रूप से आगे नहीं बढ़ पड़ते हैं, अपने विकल्पों को सिमित कर लेना पुराने विचारों से चिपके रहने की ही तरह है, हाई स्कूल के समयगा मेरा एक दोस्त अभी तीन नोपरियां कर रहा है, बिस साल पहले वह मेरे सभी स प्राटियों में सबसे अमीर हुआ करता था, जब स्थानिय शुगर प्लांटेशन बंद हुआ, तो वह जिस कंपने के लिए काम करता था, वह भी बंद हो गी, उसके दिमाग में केवले एक विकल्प था, और वह पुराना विकल्प था, कड़ी में इनत करो, समश्या यह थ थी, कि उसे कुछ बराबरी की नोकरी नहीं मिल पाई, जो पुरानी कंपने में उसकी वरिष्टा को मने, इसका परेणाम यह हुआ, कि वह अभी जो काम कर रहा है, उसकी योगता के बहुत नीचे के काम है, और इसलिए उसकी तनख़़ा कम है, उसे जिन्दा रहने के लिए जितना पैसा चाहिए, उतना कमाने के लिए उसे तीन नोकरियां करनी पड़ रही है, मैंने कैश प्रो खेलने वाले लोगों को यह है, शिकायद करते सुना है, कि सही मौका देने वाले कार्ड उनके पास नहीं आ रही है, इसलिए वे जहां के तहां बैठे रहते हैं, मैं इ उनके पास परियापत पैसा नहीं होता, फिर वे यह ऐसी कायद करते हैं कि अगर उनके पास ज़्यादा पैसा होता, तो वे चुहा दोड़ के बाहर निकल सकते थे, इसलिए वे वही बैठे रहते हैं, मैं असले जिन्दगी में भी ऐसे लोगों को जानता हूँ, जो यही कर होते हैं, और उन्हें यह पता ही नहीं होता कि यह एक महान अउसर है, उनके पास पैसा भी होता है, समय भी होता है, कार्ड भी होता है, पर अंतों वे अउसर को नहीं देख पाते हैं, वे यह देखने में ऐसा भल हो जाते हैं, कि चुहा दोड़ से बच निकलने के लिए यह किस तरह उनके financial योजना में fit होता है और मेरी राए में इस तरह के लोग दूसरे सभी तरह के लोगों से ज़्यादा शंका में होते हैं ज़्यादा तर लोगों के जिन्निके में एक बार मिलने वाला सुने रावसर उनके सामने पड़ा हुआ मिलता है पर उनके उसे नहीं धिक पाते एक साल बाद उन्हें इसका पता चलता है जब बाकी सभी लोग अमीर वन जाते हैं financial बुद्धी का मतलब है ज़्यादा भी कल्ब होना अगर आउसर आपके सामने नहीं आ रही है तो आप अपनी आर्थिक्स्टित इस उदारने के लिए क्या कर सकते है अगर कोई उसर आपके गोद में आ रहा है और आपके पास पैसा नहीं है और बैंक वाले आपको उदार नहीं दे रही है तो आप उस उसर से कैसे लाव उठा सकते है अगर आपका अनमान गलत है और अगर आप इसके उमीद करते हैं कि वह नहीं होता है तो आप किस तरह एक निम्बू को लाकों में बदल सकते हैं यह फाइनांसियल गुद्धी है क्या होता है इससे हमारा ज्यादा सा रुकार नहीं है बलकि आप एक निम्बू को लाकों में बदलने के लिए कितने अलग अलग तरह के आर्थिक समादान खोच सकते हैं इसका मतलब है कि आप अपनी पैसे की समश्या को अच्छू जाने में कितने रचनात्मक है ज्यादातर लोग के वले एक समादान जानते हैं कड़ी मेनत करो बचत करो और उधार लो तो आपको अपनी फाइनेंसिल फुदी क्यों पढ़ानी चाहिए क्योंकि आप उस तरह के इन्सान होना चाहते हैं जो अपनी किसमत खुद बनाता हो आप जो होता है उसे होने देते हैं और उसे बेहतर में बदलने की क्शमता रखते हैं बहुत कम लोग यह समझ बाते हैं कि किसमत भी हमी बनाते हैं जिस तरह की पैसा बनाया चाता है अगर आप ज़्यादा किसमत वाले होना चाहते हैं और ज़्यादा पैसा बनाना चाहते हैं तो कड़ी मेनत करने के अलावा आपकी फाइनेंसियल गुद्धी में तो पूर्ण है अगर आप उस तरह के आदमी है जो सगी चीज होने का इंतजार करता है तो शायद आपको बहुत लंबे समय तक इंतजार करना पड़ेगा यह है तो उसी तरह की बात हो गई कि आप गैरेज से गाड़े निकलने से पहले यह है पक्ता करना चाहें कि अगले पांच मिल तक भी सभी स्ट्रिट लाइटें हरी हो जब हम छोटे थे तो अमेर डेड़ी माईक और मुझे लगाता यह हैं बताते थे पैसा असली नहीं है अमीर डेड़ी हमें बार बार यह याद दिलाया करते थे कि जब हमने पलास्टर आप पिर इसके सिक्खे डाले थे तो हम पैसे के रहसे के करीब सबसे करीब आ गई थे चुवकि हम पैसा बना रही थे गरीब और मद्यमर्ग पैसे के लिए काम करते हैं उनका कहना है अमीर लोग पैसे बनाते हैं आप धन को जितना असली समझेंगे आप उसके लिए उतनी ही ज़्यादा मेहनद से काम करेंगे अगर आप इस विचार को मन में उतार लें कि पैसा असली चीज़ नहीं है तो आप ज़्यादा ते जिसे अमीर बन सकते है अगर पैसा असली चीज़ नहीं है तो फिर क्या है माई कोर में उनसे यह सवाल पूछते थे पैसा वह है जिसके बारे में हम सहे मत हो जाएं अमेर डेड़ी इतना ही जबाब देते थे हमारे पास जो इकलोती सबसे शक्तिशाली पूंजी है वह है हमारा दिमार अगर इसे अच्छी तरह प्रसिक्षित कर दिया जाई तो यह एक पल में धेर सारी दोलत बना सकता है इतनी दोलत कि 300 साल पहले के राजाओं और रानियों ने सपने में भी नहीं देखी होगी एक एप प्रसिक्षित व्यक्ति बहुत ज़्यादा गरीबी भी बना सकता है जो पीडी दर पीडी चलने के कारण कई पीडियों तक बनी रह सकती है सुचना के ECU में पैसा मिनिटों में बन जाता है कुछ लोग तो जीरो से शुरू करके एविश्वसनिया रूप से अमीर हो जाते हैं और इसके लिए वेकेवल कुछ विचारों और अन्बंदों का सारा लेते हैं आपको यह बात वे लोग आसानी से बता सकते हैं जो स्टोक मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं या दूसरे निवेस करते हैं क्योंकि वहाँ क्योंकि वहाँ अक्सर इसा होता रहता है कुछ नहीं से तदकाल करोड़ों मनाई जा सकते हैं और कुछ नहीं से मेरा मतलब है बिना पैसे के लिन देन की यह अनुमंद के द्वारा किया जाता है ट्रेडिंग पीट में हाथ के एक संक्येट से टोरंटो के ग्रहाक के आदेश पर लिस्बन के ट्रेडर्स की स्क्रीन पर बत्ती जलती है और शेर पलवर में टोरंटो पहुंच जाते हैं एक मिनट बाद शेर बेचने का आदेश दिया जाता है और वे पलवर में बिख जाते हैं इस पूरे मामले में धन का लेंदेन नहीं हुआ अनुमंदो का हुआ था तो अपनी फाइनशियल परतिवा क्यों विक्सित करें इसका जवाब के वला आप ही दे सकते हैं यह सीखने के दिल्चस्क पर किरिया है मैं अपना फाइनस से लाइकियो इसलिए विक्सित करता हूँ तो कि मैं दुनिया के सबसे तेज़ और सबसे बड़े खेल में भाग लेना जाता हूँ और अपने छोटे तरीके से मैं मानवता के अबूत्पुरु विकास का हिस्सा होना चाहता हूँ एक एसे यूप का जहां इनसान विशुद रूप से केवल अबने दिमाग से काम करते हैं सरीर से नहीं इसके अलावा यहां ज़्यादा रोमांस है यहां पैसा है यहां डर है यहां आनंद है इसलिए मैं अपनी फाइनेंसियल गुद्धी में निवेश करता हूँ और अपनी सबसे शक्ति साली संपत्ती को विक्सित करता हूँ मैं बहादुरी से आगे बढ़ने वाले लोगों के साथ होना चाहता हूँ मैं पीछे रह जाने वाले लोगों के साथ नहीं होना चाहता हूँ मैं पैसे बनाने वाला एक्स आसान उगान देना चाहता हूँ 1990 के दसक की सुरुवात में फिनिक्स की यार्थ्वेवस्ता बहुत बुरी थी मैं गुड मॉर्णिंग अमेरिका टीवी सीरियल देख रहा था जब एक फाइनेंसियल प्लानर आया और उसने निरासवादी बविशयवानी करना शुरू कर दिया उसकी सला थी पैसे बचाओ हर मेने सो डालर बचाओ और चालिस सालों में आप भी करोण भी बन सकते हैं खैर हर मेने निश्ची तरकम बचाना भी एक अच्छा विचार है यह एक विकल्ब है एक एसा विकल्ब जिसे बहुत से लोग मान लेंगे समश्या यह है कि एसा करने से आदमी यह नहीं जान पाता कि उसके आस-पास क्या हो रहा है फिर अपने पैसे में ज़्यादा मैत्रपॉन बडोदरी के बड़े मुकों का फाइदा नहीं उठा पाते दुनिया उनके पास से प्रूजरकत आगे बढ़ जाती है जैसा मैंने कहा अर्थवे उस्ता उसमें बहुत बुरे आल में थी निवेस कोंगे लिए एक आदर्स बादार्स दिती थी मेरा काफी पैसा उसमें स्टोप मार्केट और अपार्टमेंट आउसेज में पसा हुआ था मेरे पास नगत पैसा नहीं था सुकि हर कोई बेच रहा था इसलिए मैं खरीद रहा था मैं पैसे बचा नहीं रहा था मैं निवेस कर रहा था मेरी पत्नी और मेरे पास 10 लाग डालर से ज़्यदा नगत थे जो तेजी से बढ़ते वे बाजार में काम कर रही थे निवेस करने के लिए यह सब से बढ़ी अमोका था अर्थवियस्ता वयानक थी, मैं बहुत छोटे छोटे निविसों को तो बढ़न नहीं कर सकता, परंतु कई बड़ी बातें जरूर बताना चाहूंगा, वे घर जिनकी कीमत कभी एक लाग डालर होती थी, अब पिछे 300 डालर के रहे गए थी, परंतु स्थानिया रियल इस्टे से भी कम में खरीदा जा सकता था, मैंने अपने मित्र से 2000 डालर का लोन लिया, 90 दिनों में एक लोन पर ब्यास 200 डालर था, मैंने वकील को कैशियर का चेक दे दिया, जब अनुमंद की कारवाई चल रही थी, तब मैंने अगबार में भी क्लपन दिया, कि पीछे 3000 डालर का ग कानुनी रूप से मेरे नाम हो गया, तो सभी संभावित खरीदारों को कर देखने की इजाज़त दी गई, अत्यांत रुतमांसकारी गटना करम के बीच, घर कुछी मिंटों में बिग गया, मैंने 2500 डालर की परसेसिंग फीस मांगी, जो मुझे खुशी-खुशी दे दी और मैं भी कुछ था, मैंने 20,000 डालर में करीदे गए, गर को 60,000 डालर में बेज दिया, मेरे पास करीदार का सपद बतर था, जिसने मेरे संपती वाले कालिम में 40,000 डालर जमा कर दिये थे, इस पूरी कारवई में मुझे 5 गंटे लगे थे, तो अब जबकि आप में पैसे क किसे मज़ा चुकी है, और आप अंक पड़ सकते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा कि यह किस तरह पैसे काविस्कार करने का उधारन है, मंदी के बाजार में, अपने खाली समय में मैंने और मेरी पत्नी ने इस तरह के 600 दे निटाई, जबकि हमारा ज्यादातर पैसा बड़ी प अनुमानित आई, 1,90,000 डालर हो गई, इस तरह हर साल के अनुमानित आई, 19,000 डालर हो गई थी, और इसका ज्यादातर भाग हमारे प्राइवेट कोर्परेशन दवारा सुर्कशित था, इस 19,000 डालर परतिवर्स का बड़ा हिस्सा हमारी कंपनी की कारों, पेट्रोल, ट्रि पुर्दी के इस्तिमाल से पैसा किस तरह हो जा सकता है, बनाया जा सकता है, और सुरक्शित किया जा सकता है, यह इसका एक आसान उदारन है, खुद से पूछें, 1,90,000 डालर बचाने के लिए आपको कितना समय लेगा, क्या बैंक आपके पैसे बर 10 फिस के ब्यास देगा, और सकत बतर 30 सालों तक बैद था, मुझे आसा है, कि वे मुझे कभी 1,90,000 डालर नहीं देगी, मुझे टेक्स देना पड़ेगा, और वे मुझे मूल दन देते हैं, और इसके अलावा, 30 साल के समय में, 1,90,000 डालर दिये जाने से, पुलाम दनी 5,00,000 डालर से ज्यादा होग 1994 से 97 में तक फिनिक्स रियल इस्टेट बाजार देश में सबसे ज़्यादा गरम बाजार सावित हुआ, उस 60,000 डालर के घर को दुबारा 70,000 डालर ने बेचा जा सकता है, और एक बार फिर से 200 डालर परसेसिंग फीस के रूप में वसूल किये जा सकते हैं, नए खरीदार के लिए भी यह मुफ्त का सोदा होगा और यह परकरियत चलती रहे सकती है, जब मैंने पहली बार घर बेचा था, तो मैंने केवल 2000 डालर खर्च किये थी, तकनिकी द्रिस्टे से इस सोदे में मेरा एक भी पैसा खर्च नहीं हुआ था, निवेस पर मेरी वसूली अनंत थी, य यह एक उधारन है, कि पैसा पास में नहीं होने पर भी बहुत सा पैसा किस तरह कमाया जा सकता है, दूसरे सोदे में दुबारा बेचे जाने पर मैं 2000 डालर अपनी जेब में डालता हूँ, और लोन को 30 सालों तक फिर से बढ़ा रेता हूँ, निवेस पर मेरी वापसी क्या ह कम है, क्योंकि 40 सालों तक इस पर पांस पिजदी का टेक्स लग चुका है, और एक बार फिर आई पर पांस पिजदी टेक्स लगता है, यह करना बहुत बुद्धिवाने की बात नहीं है, यह सुरक्षित हो सकता है, परंतु यह स्मार्ट नहीं है, आज 1990 में में जब मैं यह पुस्तक लिख रहा हूँ, तो बाजार की स्थितियां पांस साल पहले की स्थिति से भी पूरी तरह अलग है, फिनिक्स का रियल इस्टेट बाजार पूरे अमेरिका की इरश्या का केंदर बना हुआ है, जो गरूस समय मने 60,000 डॉलर में बेचे थे, आज उनकी किमत एक ला बहुत कम समझदारी वेरे मौके मौशूद है, बाजार बदल चुका है, यह आगे बढ़ने का समय है, और संपत्री वाले कालम में दूसरे मौके डूमने का समय है, आप यहाँ इसार नहीं कर सकते, यह कानून के खिलाफ है, आप जोट बोल रहे हैं, मैं इस तरह की परतिक इस तरह की जुरूरत नहीं है, मैं ज़्यादा इसलिए नहीं लिखता, क्योंकि एस्क्रो कमपनी कानूनी सोदों को संबालती है, और बुगतान की सेवा को भी, मुझे चट ठीक करवाने या टाइलेक ठीक करवाने में जंजट भी नहीं उटानी पड़ती, क्योंकि यह काम इसलिए एक बार फिर से बेज़ती जाती है, पोर्ट सिस्टम ही ऐसा संबाल लेता है, और हो सकता है, यह आपके इलाके में काम नहीं करें, बाजार के स्थितिया अलग हो सकती है, पर तो यह उदारन दरसाता है, कि किस तरह एक आसान वित्या प्रक्रिया कुछ ही समय में ल इसके पास भी हाई स्कूल तक की सिक्षा है, वह इसा कर सकता है, परंतु ज़्यादातर लोग इसा नहीं करते, ज़्यादातर लोग मेहनत करो और पैसे बनाओ की पुरानी सला सुनते हैं, लगवग 30 गंटे की मेहनत के बाद, एक लाग 90 जार डालर संपत्ती वेले कॉलों म आगे, और इसके लिए टेक्स भी नहीं देना पड़ा, इन में से कौन से सला आपको ज़्यादा कठिन लगती है, नमबर एक, कड़ी मेनत करो, 50 विजदी की दर से टेक्स चुको और फिर जो रकम बसती है, उसमें से बचत करो, आपकी बचत पर आपको 5 विजदी व्याज चाकत का इस्तेमाल करें, इसमें वह समय भी जोड लें, जो आपको विखल्प नमबर एक के परियोग द्वारा एक लाख नबे जार डालर बचाने में लगता है, क्योंकि समय आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है, अब आप समझ सकते हैं, कि मैं क्यों चुप चाबा बना सी र प्यापत है, मैं जानता हूँ, कि उप्यूप निवेस टकनीक एक छोटी टकनीक है, इसे यह बताने के लिए लिखा गया है, कि किस तरह एक छोटी सी रकम बड़ी रकम में बदल सकती है, एक बार फिर, मेरी सफलता यह बताती है, कि मजबूत वितिया निम, कि इतनी महत्व होती है, जो मजबूत वितिया सिक्षा से शुरू होती है, मैंने इसे पहले कहा है, और यह एक दम महत्वूण है, और यह इतना महत्वूण है, कि मैं इसे एक बार फिर दो रहना चावगा, वितिया बुति चार मुक्स्या तकनीकी तक्ष्टाउं से मिलकर बनती है, नमब ग्राहम बेल ने बाजार को वह दिया, जो इसे चाहिए था, यही बिल गेट्स ने भी दिया, यह मोका भी बाजार ने दिया था, 20,000 डालर ने कोई मकान खरीद कर उसे 60,000 डालर में बेच दिया जाए, जबकि उसके असली किमत पीछे 30,000 डालर थी, कोई खरीद रहा था, हैं अकाउंटिंग, कार्पोरेट, स्टेट और नेशनल कानूनों और नीतियों के बारे में जाग डुपता, मैं नियमों के बीतर रहकर खुल, मैं नियमों के बीतर रहकर, खेलने की सला देता हूँ, अगर आप पैसे काविशकार करना चाते हैं, तो आप में यह मूल गूत कार्द खरीद करें या इसी किसम का कोई दूसरा काम करें 1996 तक डियल एस्टेट मार्केट सुर्ख्यों में था और हर कोई इसमें जा रहा था स्टोक मार्केट में भी बूम हो रहा था और हर कोई इसमें जा रहा था अमेरिका के अर्थे उस्ताव ने पैरों पर खड़ी हो रही थी, मैंने 1996 में बेशना सालों कर दिया, और अब मैं पेरू, नार्वे, मलेशिया और फिलिपिन्स की यात्रा कर रहा था, निवेस बढ़ गए थे, जहां तक खरिदारी का सवाल था, अब हम रियल इस्टेट अब मैं अपनी संपत्ती वाले कालम के बीतर आकड़ों को बढ़ते देखता हूँ, और शायद इस साल के आकरे में बेशना शुरू करता हूँ, यह कांग्रेज द्वारा पारित की ये जाने वाले कानूनी परिवर्तनों पर निर्वर करता है, मैं आसा करता हूँ कि 6 छोट गरों के सोदे को बेश दूँगा और 40,000 डॉलर के नोट को धन में बदल लूँगा, मुझे अपने अकाउंटेंट को बुला कर उसे कहना पड़ता है, कि वह इतनी रकम के लिए तैयार हो जाए और इसे टेक्स से बचाने के लिए तरीकिक हो जाए, मैं आपको सिर्फ इतन उठे अउसर देती रहती है, आपकी जिन्दगी के हर दिन परंतुपराए हम उन्हें देख नहीं पते हैं, परंतुबे वहाँ होते हैं, और टेक्नोलजी चितनी ज़्यादा बदलती है, आपके और आपके परिवार के लिए स्थाई आर्थिक सुरुक्षा के लिए उतने ह ज़्यादा मोके होते हैं, तो अपनी फैनेंसियल बुद्धी को विक्षित करने की जंजट क्यों उठाई जाई? एक बार फिर मैं यही कहूंगा, कि आप ये इसका जवाब दे सकते हैं, मैं जानता हूं कि मैं क्यों इसे सिखता हूं और विक्षित करता हूं, मैं इसा इसल कि मार्केट में जवार आएगा और मार्केट में बाटे भी आएंगे, मैं लगातार अपनी फैनेंसियल बुद्धी को विक्षित करना चाहता हूं, क्योंकि मार्केट में हर परिवतन पर कुछ लोग अपने नोकलियों के लिए अपने गुपने टेक कर भीख मागेंगे, इ यही फाइनेशिल बुद्धी है, मुझसे अक्सर पूछा जाता है कि मैंने निम्बूओं को किस तरह करोडों में बदला, व्यक्तिकत रूप से मैं व्यक्तिकत निवेसों के कई और उधान देने से जिजगता हूं, मैं इसलिए जिजगता हूं क्योंकि मुझे डर है कि मु पाया जा सके, मैं उधारन इसलिए देता हूं, ताकि आपको यह बता सकूं कि यह आसान है, यह जड़ा आसान है, अगर आप फाइनेशिल बुद्धी के चार स्थम्बों के जानकार हैं, व्यक्तिकत रूप से फाइनेशिल बुद्धी के लिए दो मुखे सादनों का इस्त जाता है, सोटी कुद्धी के स्टोक्स को तेज बडोतरी के लिए इस्तिमाल किया जाता है, मैं अपने द्वारा की गई हर चीज की अनुसंसा नहीं करता है, अगर आफसर बहुत जटिल है और मैं निवेस को नहीं समझ पाता हूं, तो मैं निवेस नहीं करता हूं, पैसे के इस बारे में निरने लेने में हमें एक attend समयारन गनित और common sense की जुरूरत होती है उदारनों का प्रियोग 5 कारणों से किया जाता है नम्र 1 लोगों को जाला सीखने के लिए प्रियाइद करने के लिए नम्बर दो लोगों को यह बताने के लिए कि अगर नहीं मजबूत है तो पैसे का महल बनाना असान है नम्बर तीन यह बताने के लिए कि कोई धेर सारा पैसा बना सकता है नम्बर चार यह दिखाने के लिए कि आपके लक्षों को हासिल करने के करोड़ों तरीकी है नमबर पांच यह बताने के लिए कि यह कोई गाखेट विक्यान नहीं है 1989 में मैं ओरेगन के पोर्ट लेंड में एक खूब सूरु जगह पर जोगिंग किया करता था यह एक उपनगर था जहां छोटे छोटे गर बने हुए थे वे छोटे और सुन्दर थे हर कई मुझे विकाओ है के बोर्ट दिखते थे इंबर मार्केट का बुरा हाल था स्टोक मार्केट में क्रेश हुआ था और अर्थ व्योस्ता में मंदी थी एक सरक पर मैंने विकाओ है का बोर्ट देखा काफी लंबे समय से महां लगा हुआ था वैं पुराना दिख रहा था एक दिन इसके पास से जोगिंग करते समय मेरी मुलाकात इसके मालिक से हो गई जो परेशान दिख रहा था मैंने पूछा आपने अपने घर की क्या किमत लगाई है मालिक गुमा और फिकी मुस्कुराट साथ कहा आप कीमत लगा ले यह एक साल से ज़्यादा समय से भिका हुए है और अब तक कोई इसे देखने तक नहीं आया मैंने कहा और आदे गंटे बाद मैंने इसे 20,000 डालर में खरीब लिया जो उसके द्वारा मांगी गी कीमत से कम थी यह दो बेटरूम का चोटा सा सुन्दर गर था जिसकी खिडकी ओबर जिंजर ब्रेंड टिम था यह 1930 में बना था और इसका रंग हलका निला था अंदर एक सुन्दर चटानी अंगी थी और चोटे चोटे दो बेटरूम थे यह किराई पर देने के लिए एक आदर्स गर था मैंने मालिक को 45,000 डालर के घर के लिए 5,000 डालर नगत दिये जिसकी असल एकिमत 65,000 डालर होगी पर अंदिकत सिर्फ इतनी थी कि इसे कोई खरीदना नहीं चाहता था मालिक ने एक अपते मेजे खाली कर दिया और वह है इससे पीछा चुड़ा कर खुश हुआ मेरा पहला किराई दायर वहां आ गया जो एक स्थानिय कालेज में प्रोपेसर था मार्टगेज, खर्थ और मैनेजमेंट फीच चुपाने के बाद हर महीने के आकिर में मेजीजे में सालिस डालर आते थे जो बहुत बड़ी रकम नहीं थी एक साल बाद औरेगन का रियल इस्टेट बाजार मंदी से उबर गया और बढ़ने लगा कैलिफोर्निया के निवेसकों के बाद अपने रियल इस्टेट मार्केट की तेजी का बहुत सा फैसा थ और अवे उत्तर दिशा में आकर ओरेगन और वासी गिटन में खरीदारी कर रही थे मैंने उस छोटे घर को कैलिफोर्निया से आये कि युवा दमपती को 95,000 डालर में बेश दिया जिने यह बहुत सस्ता सोदा लग रहा था इस सोदे में मुझे लगबग 40,000 डालर का कैपिटल गेन हुआ जो मैंने 1031 के टेक्स विहिन एक्चेंज में रख दिया और मैं अपने पैसे को लेकर कोई बड़ी प्रोपर्टी करीद ने चल दिया एक महिने में मुझे बीवर्टन ओरेगन में इंटेल प्लांट के पास 12 यूनिट का एक अपार्टमेंट मिल गया उसके मालिक जर्मनी में रहते थे और उन्हें इसके कीमत का अंदाजा ही नहीं था और यह एक बार फिर वे इसका पीछा चुड़ाना चाहते थे मैंने साड़े चार लाग डॉलर के इमार्ट के लिए दो लाग पीछे तर अजार डॉलर का परस्ताव दिया वे तीन लाग डॉलर पर मान गई मैंने इसे खरीद लिया और इसे दो साल तक हमने पास रखा फिर उसी 1031 एक्सचेंज पर खिरिया का फाइदा उठाते हुए मैंने उसी मारत को 4,95,000 डालर में बेश दिया और एरिजोना फिनिक्स में 31 यूनिट का अपार्टमेंट खरीग लिया तब तक हम फिनिक्स चले गए थे हमें वैसे भी इसे बेशना था पहले जो हाल ओरेगन के बाजार का था वही मंदी का माहूल फिनिक्स के रियल इस्टेट मार्केट में देखने कुछ मिला फिनिक्स में 30 यूनिट की अपार्टमेंट बिलिंग की किमत 8,55,000 डालर थी इस में से 2,25,000 डाउन पेमेंट की 30 यूनिट से आने वाला पांस अजार डालर परती महां से कूछ जादा था एरिजोना का बाजार भी बढ़ने लगा और 1996 में एक कोलोरेडो के निवेशक ने हमें उस प्रोपर्टि के लिए 12,00 डालर देने का परस्ताव रखा मेरी पतनी और मैं बेचने पर विचार कर रहे थे परन्तु हमने यह देखने का इंतजार किया कि क्या कांग्रेस कैपिटल गेन कानूनों में परिवर्तन करेगी अगर वह परिवर्तन करती है तो प्रोपर्टि की किमत 15 से 20% तक बढ़ जाएगी इसके अलावा हर मैंने 5,000 डालर मिलते रहना अच्छा लगता था इस उदारन में मुद्दे की बात यह है कि किस तरह एक छोटी रकम एक बड़ी रकम में बदली जा सकती है एक बार फिर मैं यह कहना चाहता हूँ कि इसके लिए फैनेंशिल स्टेटमेंट निवेस की रननेती बाजार की समख और कानून की जानकारी होनी चाहिए साथ समख्या यह है कि वे अक्सर बहुत कम मुनाफ़ा देते हैं उन्हें इतना सुरक्षित बना दिया जाता है कि उनसे मिलने वाला मुनाफ़ा कम हो जाता है जादातर बड़े ब्रोकरेज आउसेज जो किम बड़े सोदों से बसते हैं ताकि वे खुद की और अपने ग्राकों की सुरक्षा कर सके और यह है निती समझदारी की भी है असली गर्म सोदे नोसिख्यों को नहीं दिये जाते प्राइस सरवसरे सोदे उन लोगों के लिए सुरक्षित रखे जाते हैं जो भी इस खेल को अच्छी तरह समझते हैं और यह सोदे अमीरों को और भी अमीर बना देते हैं वैसे भी इस तरह के जो किम बरे सोदे नोसिख्यों के सामने रखना तकने की रूप से गैर कानूनी माना जाता है परंदो यह सा कभी कबार होता भी है जितना ज़्यादा प्रिस्करत होता जाता हूँ उतने ही अवसर मुझे मिलते जाते हैं जिन्दगी में फाइनशल बुद्धी विक्षित करने का एक और फाइदा यह होता है कि इस से हमारे सामने ज़्यादा तरह उसर आते हैं और आपकी financial बुद्धी जितनी ज़्यादा बढ़ती है आपके लिए यह वताना असान होता है कि कोई सोधा अच्छा है या बुरा आपकी बुद्धी ततकाल एक बुरे सोधे को पैचान सकती है या एक बुरे सोधे को अच्छे सोधे में बदल सकती है मैं जितना ज़्यादा सीखता हूँ और सीखने के लिए भी बहुत कुछ बाकी है मैं उतना ही ज़्यादा पैसा सिर्फ इसलिए कमाता हूँ क्योगी समय के साथ-साथ मेरा अनुबव और बुद्धी बढ़ती जाती है मेरे कुछ दोस अब भी सुरक्षित खेल खेल रही है औ अपने संपत्ति वाले कौलों में 20 होना यह मेरा फार्मूला है मैं चोटे भेमाने पर शुरू करता हूँ और 20 होता हूँ कुछ 20 ऊग जाते हैं और कुछ नहीं ऊगते हमारे रियल इस्टेट कोर्परेशन में हमारे पास करोडों डालर की प्रोपर्टी है यह हमारा अपना R.E.I.T. याने रियल इस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है अब मैं आपको यह पते की बात बताना चाहता हूँ कि इन करोडों में से कई प्रोपर्टी तो पांजार डालर से दस अजार डालर के निवे से शुरू हुई थी नगत पैसे से खरीदी गई यह योई है जिसे मैं और मेरी पत्नी हमारा परसनल म्यूचिल फंड कहते हैं हमारे कुछ दोस्त हमारे जैसे निवेस्टों के साथ ही बिजनस करते हैं जिनके पास हर महिने निवेस्ट करने के लिए कुछ अतिरी धन होता है हम ज्यादा जोखिमवाली प्राइविट कंपनियों के शेर करीदती हैं जो अमेरिका या कैनेडा में स्टोक एक्सचेंज पर सारुजनिकोने जा रही है कितनी तेजी से धन बढ़ता है इसका उदारने इस तरह देखें हमने कंपनी के सारुजनिकोने से पहले 25 सेंट परती शेर की दर पर एक लाग शेर करीदे 6 महीने बाद ज शेरिया इससे भी जादा होगा ऐसे भी कई वर्स रही हैं जब हमारे 25,000 डालर एक लाग से भी कम समय में 10,000 डालर बन गई हैं यह जुआ नहीं है अगर आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं यह जुआ है अगर आप सोदे में अपना पैसा फेंक रहे हैं और बगवान से सबल होने के दूआ कर रहे हैं आपको अपनी तक में किरियान, बुद्धी और खेल के प्रति प्रेम की जरूरत होगी ताकि जोखिम कम से कम रहे वैसे जोखिम तो होता ही है यह फेनांशिल बुद्धी होती है जिससे आपकी सबलता के अवसर बढ़ जाते हैं इसी कारण ज जैए एक आदमी के लिए जोखिम बरी होती है वह दूसरे आदमी के लिए उतनी ही जोखिम बरी नहीं होती है यह वह मूल कारण है जिसके बज़ाएसे मैं लोगों को लगतार परिडित करता हूँ कि वे स्टोक रियल इस्टेट या दूसरे बाजारों में निवेस करने के बजाई financial बुद्धी में निवेश करें आप जितने ज़्यादा स्मार्ट होंगे आपके सफल होने के अफसर उतने ही ज़्यादा होंगे मैं व्यक्तिकत रूप से जिन स्टोक्स में निवेश करता हूँ उनमें बहुत ज़्यादा जोखिम होता है और इसलिए मैं उनके अंसंसा नहीं करता मैं इस खेल को निशूनियासी से केल गाँ और मैंने इसमें काफी अनुववासिल किया है परन्तो अगर आप दुबारा पढ़ेंगे कि इस तरह के निवेश ज़्यादातर लोगों भी लिए जोखिम बरे क्यों होते हैं तो आप अपने जिन्दिगी को अलग तरह से निधरित कर सकेंगे जिसमें 25,000 डालर से एक साल में 10,000,000 डालर बनाना आपके लिए कम जोखिम बरा होगा जैसा पहले ही कहा जा चुका है मैंने जो लिखा है मैं आपको वैसा करने की सलाह नहीं देता हूँ मैं सिर्फ आपको यह समझाना चाहता हूँ कि यह आसान है और संभव है बात इतनी सी है कि वोसत आदमी के लिए एक लाग डालर से ज़्यादा की परतिवर्साई अच्छी होती है और इसे असिल करने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगते बाजाग कैसा है और आपकी इतनी स्मार्ट है इस बात पर निर्वर करता है कि आप पांच से दस सालों में ऐसा कर सकते हैं अगर आप अपने खर्च को कम रख सकते हैं तो एक लाग डालर की अतरीक ताई आपको सुखद लगेगी चाहे आप काम कर रहे हूं या नहीं आप चाहें तो काम कर सकते हैं या चाहें तो काम छोड़ सकते हैं और सरकारी टेक्स सिस्टम को अपने विरोध के बजाई अपने समर्थन में भी परियुक्त कर सकते हैं मेरा व्यक्ति गतादार रियल एस्टेट है मैं रियल एस्टेट से प्रेम करता हूँ क्योंकि यह स्थाई और धिमी गती से चलने वाली होती है मैं ठोस आदार को पसंद करता हूँ कैश पलोवी आम तोर पर स्थाई ही होता है और अगर इसे अच्छी तरह मैनेज किया जाए तो इसकी कीमत बढ़ने की भी समावना होती है रियल एस्टेट की ठोस आदार सिला होने के कारण मैं जोखिम मेरे स्टोक्स करीदने का खत्रा मोल ले सकता हूँ अगर मुझे स्टोक मार्केट में खासा अनुनापा होता है तो मैं मुनापे पर कैपिटल गेंस टेक्स देता हूँ और बची होई रकम को रियल एस्टेट में लगा देता हूँ ताकि मेरी संपत्ती की नीव और ज़्यादा मजबूत हो जाए रियल एस्टेट पर एक और बात है मैं दुनिया वर में घुमा हूँ और मैंने हर जगे निवेस करना शिखाया है हर सेर में मुझे यह सुनने में आया है कि रियल एस्टेट को सस्ते में नहीं खरीदा जा सकता यह मेरा अनुव नहीं है निव यार्क या टोकियो में या सेर से थोड़ी सी दूर इसे शांदार मोके हैं जिने ज़्यादातर लोग नजर अंदास कर देते हैं तो मैं उन्हें यह यार दिलाता हूँ कि शायए आपको यह कहना चाहिए मैं नहीं जानता कि यहां इसा कैसे किया जा सकता है महान अवस्रों को आपकी आंकें नहीं देख सकती उन्हें आपके दिमाग से देखा जा सकता है ज्यादातर लोग सिर्फ इसलिए अमीर नहीं बन पाते क्योंकि उन्हें यह जानने के लिए financial perception ही नहीं मिला होता है कि वे अपने सामने पड़े वे उसरों को देख सकें और उन्हें पैचान सकें मुझसे अक्सर पूछा जाता है मैं शुरुआत कैसे करूँ पिछले अध्याई में मैंने आर्थिक सुतंतरता की रहा पर चलने हुए वाले दस कदमों का उल्ले किया है परंतु यह हमेसा याद रखें कि आपको मज़ा आना चाहिए यह के वले खेल है कई बार आप जीट जाते हैं और कई बार आप कौन वो मिलता है बात होती है और गल्तियां करने के लिए हमें सजा दी जाती है परंतु अगर हम इंसानों को सीखने के पर करिया पर नज़र डाले तो हम पाएंगे कि इंसान गल्तियां करके ही सीखते हैं हम गिर गिर कर ही चलना सीख पाते हैं अगर हम कभी नहीं गिरे तो हम कभी चल भी नहीं पादेंगे यही मोटर साइकल चलाने के बारे में भी सही है मेरे गुटने पर आप भी चोटके निसान है परंतु आज मैं बिना सोचे मोटर साइकल चला सकता हूँ यही अमीर बनने के बारे में भी सही है दुर्बाग्य से ज्यादातर लोगों के अमीर नय बन पाने का मुख्य कारण यह है कि वे हारने से ड़ते हैं जीतने वाले हारने से नहीं ड़ते परंतु हारने वाले ड़ते हैं सफलता की प्रक्रिया का एक वाग ऐसे बलता भी है जो लोग ऐसे बलता से डरते हैं सफलता हूं से बचती है मैं पैसे कमाने को टेनिस के खेल की तरह मानता हूं मैं मेहनत से खेलता हूं गलतियां करता हूं गलतियां सुधारता हूं और ज़्यादा गंतिया करता हूँ, सुधारता हूँ और इस तरह से मेरा खेल सुधारता जाता है अगर मैं खेल में हार जाता हूँ तो मैं नेट के पास जाकर अपने विरोधी से हाथ मिलाता हूँ मुस्कुराता हूँ और कहता हूँ अगले शनिवार को मिलेंगे निवेसक दो तरह के होते हैं पहले और सबसे आम तरह के निवेसक वे लोग होते हैं जो एक package में निवेस करते हैं वे retail outlet में phone करते हैं जैसे एक real estate company या stock broker या financial planner को और फिर वे कुछ खरीदते हैं यह है एक mutual fund, stock या bond हो सकता है यह निवेस का एक अच्छा, साब सुत्रा और आसान तरीका है यह है उसी तरह की खरीदारी हो गई जैसे कोई रहा कंप्यूटर स्टोर में जाकर चेल पर रखे कंप्यूटर को खरीद ले दूसरी तरह के निवेसक वे होते हैं जो निवेसों को बनाते हैं इस तरह के निवेसक आम तोर पर सोदों को असेंबल करते हैं जिस तरह कंप्यूटर इंजिनियर कंप्यूटर के पुर्जों को असेंबल करते हैं मैं यह तो नहीं जानता कि कम्प्यूटर के पूर्जों को किस तरह असेंबल किया जाता है, परंतु मैं यह जानता हूँ कि आर्थिक अवसरों के पूर्जों को किस तरह असेंबल किया जा सकता है, या मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो इसा करते हैं, दूसरी किसम का निव सक बनने के लिए प्रोच साइट किया यह सीखना मेटकूर्ण है कि फुर्जों को किस तरह आसे बिल किया जाए क्योंकि यहीं पर भारी जीत का मुखा होता है और अगर किसमत आपके साथ ने हो तो यहीं पर भारी नुकसान का खत्रा होता है अगर आप दूसरी किसम के निवे पर आप अपने दिमाग से उस मोके को देख सकते हैं उधारण के लिए मेरे एक دोस ने एक पुराना गर खरीदा यह दिखने में बुरा सा था हर एक को हैरत थी कि उसने इसे क्यों खरीदा परंट तू दूसरे जो देख नहीं पाय थे और जो इसने देख लिया था वह है य उसने यह कंपनी जाकर पता कर लिया था, घर खरीदने के बाद उसने उसे तोड़ दिया और उन पांसो पलाटों को बिल्टर को बेश दिया, इस सारे सोधे में उसे अपने मूल निवेश से तीन गुना रकम मिली, उसने दो मैने के काम में पिछे तरहजार डालर का माली में, यह बहुत ज़्यादा रकम तो नहीं है, परंतो यह जन्यूनतम वेतन से तो ज़्यादा ही है, और यह तकनी की रूप से कठिन भी नहीं है, नमबर दो, पैसा किस तरह जुटाया जाए, और बिना बैंक जाए, कि बिना बैंक की मदद लिए घर कैसे खरीदा जा सकते हैं, पैसा करना मुल्यवान कला है, अक्सर मैं लोगों को यह कहते सुनता हूँ, बैंक मुझे कर्ज नहीं दे रही है, या मेरे पास इसे खरीदने के लिए पैसे नहीं है, अगर आप दूसरी किसम के निवेसिक बनना चाहते हैं, तो आपको यह सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि इसी कारण ज्यादातर लोग की युजनाई ठप हो जाती है, दूसरे सब्दों में ज्यादातर लोग सिरुपीस लिए सुदे नहीं कर पाते, क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता, अगर आप इस बादा को पार कर सकते हैं, तो आप ऐसे लोगों से मिलो आगे होंगे, जिन लाग में खरीदा, मैंने इसके लिए एक अनुमंद किया, जो खरीदार और बेचने वाले के बीच में लिखित अनुमंद था, फिर मैंने एक लाग डालर का डिपोजिटी कठा किया, जिस से मुझे बाकी पैसे के जुटाने के लिए 90 दिन की मौलत मिल गई, मैंने ऐसा क्य किया, क्योंकि मैं जानता था कि इसके असली किमत 20 लाग डालर थी, मैंने इस पैसे को कभी नहीं जुटाया, इसके बजाए जिस आदमी ने मुझे 1 लाग डालर दिये थे, उसने मुझे 50 अजार डालर दिये, ताकि यह मेरी जगह पर आ जाए, और इस तरह वह मेरी जगह प मैटपून यह है, कि आप कितना जानते हैं, निवेश करना खरीबना नहीं है, यह एक ग्यान है, नमबर 3, कि इस तरह समार्ट लोगों को संगिठित किया जाए, ऐसे लोग समझदार होते हैं, जो या तो अपने से ज़्यादा समझदार लोगों को इसाथ काम करते हैं, या तो इसके पुरुषकार भी बहुत किमती हो सकते हैं, अगर आप इन दक्षताओं को नहीं सीखना चाते हैं, तो आपको पहली किस्म का निवेशक बनने की सला दी जाती है, आप जो जहनते हैं, वही आपका सबसे बड़ा जोखिम है, जोखिम तो हमेशा रहता है, इसलिए इसे बचने के बजाई इसे मैनेज करना सिखें, धन्यवाद, आईए चलते हैं अध्याई साथ की तरफ, जो है, सीखने के लिए काम करें, पैसे के लिए काम ने करें, रिच डैड, पूर डैड, अध्याई साथ, सीखने के लिए काम करें, पैसे के लिए काम ने करें, 1995 में मैंने सिंगापूर के एक अख़वार में एक इंट्रिव दिया, यूवा महिला रिपोर्टर समय पर आगी, और इंट्रिव ततकाल सुरू हो गया, हम एक अलिशान होटल की लोबी में काफी की चुश्कियां ले रहे थे, और मेरी सिंगापूर यात्रा के उदेशे पर चर्चा कर रहे थे, मैं प्लेट फार्म पर जिग जिगलर के साथ पैठने वाला था, वे प्रेना पर चर्चा करने वाले थे, और मैं अमीरों के रहे शे पर बोलने वाला था, एक दिन मैं भी आपकी तरह बेस्ट सेलिंग लेखक बनना चाहती हूँ, उस मैंला ने कहा, मैंने उसके कई लेख पड़े थे, और मैं उससे प्रवावित भी हुआ था, उसकी लेखन शेली दमदार और सपस्ट थी, उसके लेखों में पाठकों की रूची जगाने की क्षमता थी, आपकी शेली बहुत बढ़ी है, मैंने जवाब दिया, कौन सी ची उन्हों को हकीकत में बदलने से रोक रही है, मेरा काम कहीं का कहीं जाता है, उसने शान्ती पूरवक कहा, हर आदमी कहता है कि मेरा उपन्यास बहुत बढ़ी आए, पर अंतु कुछ नहीं होता, इसलिए मैं अकबार के लिए काम कर रही हूँ, कम से कम इस से मेरा खर्श तो क्या आप इस बारे में कोई सुजाओ देना चाहेंगे? हाँ, बिल्कुल, मैंने उत्सा से कहा, सिंगापूर में मेरा दोस्त है, वह एक स्कूल चलाता है, जहां लोगों को बेजने का परशिक्षन दिया जाता है, वह सिंगापूर में कई चोटी के कोर्परेशन के लिए से आमिल होने के से आपका करियर बहुत ज़्यदा विक्सित हो जाएगा, उसका सरीर सक्त हो गया, आप यह कहना चाहते हैं कि बेजना सीखने के लिए मैंजे स्कूल जाना पड़ेगा, मैंने सहमती में सीरे लाया, आप सचमूच जैसा कह रहे हैं, या मजा कर रहे हैं, एक बा रहा था कि कितना अच्छा होता अगर मैंने उसे कोई भी सुजावन नहीं दिया होता, उसकी मदद करने की कोशिस में अब मैं खुद के सुजाव की रक्षा करता नजर आ रहा था, मेरे पास अंग्रेजी साइटे में मास्टर डिग्री है, मैं सेल्जमेन बनना सीखने के ल यह होता है, तो आप मुझे बताएं कि मैं सेल्स गाते हैं क्यों करूँ, अब वह अपना ब्रीफ के स्ताकत से बंद कर रही थी, इंट्रिव्यू खतम हो गया था, कोफी टेवल पर मेरी एक बेस चेलिंग पुस्तक रखी हुई थी, मैंने इसे उठाया और उसके द्वारा लिखे गए नोट्स को भी अपने दूसरे हाथ में रखा, क्या आप इसे देख सकती हैं, मैंने उसके नोट्स की तरफ इसारा किया, उसने अपने नोट्स पर नजर डाली, क्या उसने उलजन में कहा, एक बार फिर मैंने उसके नोट्स की तरफ जान बूज कर इशारा किया, उसके पैड पर उसने लिखा था रावट कियोसा की बेस्ट सेलिंग लेखक यहाँ पर बेस्ट सेलिंग लेखक लिखा हुआ है नए की बेस्ट राइटिंग लेखक उसकी आंखे तत्काल फैल गई मैं बहुत पुरा लेखक हूँ आप बहुत बड़िया लेखक है मैं सेल्स स्कूल गया हूँ आपके पास मास्टर डिग्री है दोनों को इकठा कर ले और आप एक बेस्ट सेलिंग लेखक और एक बेस्ट राइटिंग लेखक बन सकती है उसकी आंखों में गुसा था मैं कभी इतनी नीचे नहीं गिरूँगी कि बेचना सीखने के लिए परशिक्षन लो आप जैसे लोगों को तो लिखना ही नहीं चाहिए मैं एक प्रोफेशनल लेखक हूँ और आप एक सेल्जमेन है यह सही नहीं है उसने अपने बाकी के नोट्स भी समेट लिये और वैसिंगापूर की उस नम सुबह में तेजी से बाहर निकल गई कम से कम उसने अगले दिन मुझे एक अच्छा कवरेश दिया दुनिया स्मार्ट, गुणी, सिक्षित और प्रतिवा संबल लोगों से भरी हुई है इंजन की आवाज सुनकर यह उसे समझ में आ गया था कि गड़बड कहां थी, मैं हैरान, देखता रहा दुखत सस्तो यह है कि परतिवाई प्रयाप्त नहीं होती मुझे लगातार यह देख देखकर जटका लगता है कि परतिवा संबल लोग कितना कम-कमाजबाते है मैंने अभी हाल ही सुना है कि 5-20 देज़े भी कम अमेरिकी एक साल में एक लाग डालर से ज़्यादा कमापते है मैं इसे परतिवा साली और उत्षिक्षित लोगों से मिला हूँ जो एक साल में 20,000 डालर से भी कम-कमाते है मेडिकल वेवसाई में विशे सग्यता रखने वाला एक वेवसाईक सलाकार कि कितने डोक्टर, दंद चिकित सक और दूसरे लोग पैसे की समस्या से जूज रही है और मेरी सोच यह थी कि एक बार डाक्टर बनने के बाद तो पैसा उनके घर परसने लगता है इस वेवसाईक सलाकार ने मुझे एक बड़ी अवाक्य दिया तो वे भारी दोलत से सिर्फ एक दक्सता दूर है इस वाक्य का यह मतलब है कि ज़्यातर लोगों केवल एक और दक्सता सीखने की जरूरत होती है और इसके बाद उनके अब्दनी अपने आप बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी मैं यह पहले ही बता चुका हूँ कि फाइनांसियल बुद्धी, अकाउंटिंग, निवेस, मार्केटिंग और कनून का समनुए है इन चार तक्निकी दक्सताओं को मिला दें और पैसे से पैसा बनाना ज़्यादा असान हो जाएगा जब पैसे की बात आती है तो ज़्यादातर लोगों में केवल ज़्यादा कड़ी मेहनत करने की दक्सता होती है दक्सताओं के समनुए है का एक अच्छा उदारन अकबार की उस रिपोर्टर का है अगर वैं सेल्ज और मार्केटिंग के क्षेतर में दक्सता हासिल कर ले तो उसकी आमदनी हवा से बातें कर सकती है अगर मैं उसकी जगह होता तो मैं एड़टाइजिंग, कॉपी राइटिंग और सेल्ज के पॉर्स में शामिल हो जाता फिर अख़बार में काम करने के बजाए मैंने किसी एड़टाइजिंग एजेंसी में नोपरी कोजी होती चाहे इस काम में वेतन कम ही मिलता पर अंतुई से वह यह सीख जाती कि सफल एड़टाइजिंग में परियुक्त होने वाले शोटकट का परियुक किस तरह किया जाई उसे अपना कुछ समय जन संपर्ग में भी देना होता जो एक मैत्वों दक्षता है वह यह भी सीखती कि मुख्त परचार के लिए किस तरह लाकों कमाई जाए फिर रातों में और सब्तान्तों में वह अपना महान उपन्यास पूरा करती जब वह पूरा हो जाता तो वह अपनी पुस्तक को बेशने के लिए ज़्यादा अच्छी स्थिति में होती फिर कुछ ही समय में वह एक बेस्ट सेलिंग लेखी का हो सकती थी जब मैंने अपनी पहली पुस्तक इफ यू वांट टू बी रीच एंड हैपी डॉंट गो टू स्कूल छपवाई तो एक परकासक ने मुझे यह सुजाओ दिया कि मैं सिर्शक को बदल कर दा इकोनोमिक सोफ एजुकेशन कर दो मैंने परकासक से साफ कह दिया इस तरह के सिर्शक से उस तक कि कुल दो परतियां भी खेनी एक तो मेरा परिवार करी देगा और दूसरा मेरा सबसे अच्छा दोस्त दिक्कत यह है कि वे दोनों ही से मुफ्त में पाने की आसा करेंगे इफ यू वान्ट टू बी रिच एंड हैपी डॉंट गो टू स्कूल सिर्शक को जान बुज़ कर चुटिला बनाया गया था क्योंकि मैं जनता था कि ऐसा करने से इसे हजारों टर्न परचार मिलेगा मैं सिक्षा का समर्थक हूँ और सिक्षा के सुधार में विश्वास करता हूँ अन्य था मैं अपने पुरातन पंति सिक्षा तंतर को बदलने की बार बार मांग क्यों करता इसलिए मैंने एक ऐसा टाइटल सुना जो टीवी और रेडियो शोव पर ज्यादा परचारित हो सकता था सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं विवादास पद होने से नहीं ड़ता कई लोगों का विचार था कि मैं कोई फूट केट था परन्तु पुस्तक बिकी और बहुत बिकी जब मैं यूएस मर्चेंट मरीन अकेडमी से 1979 में ग्रेजुट हुआ तो मेरे पड़े लिखे डेडि बहुत खुश हुए स्टेंडर आईल आउड कैलिफोर्निया ने मुझे अपने आईल टेंकर फ्लीट में काम दे दिया मैं थर्ड मेट था और हलानकी मेरी तनकुआ मेरे साहबाटियों की तुलना में कम थी परन्तु कालिस के बाद पहले काम के इसाब से ठीक थी मेरी शुरुवाती तनकुआ 42,000 डालर परती वर्स थी जिसमें और टाइम भी शामिल था और मुझे केवल साथ महीने काम करना पड़ता था बाकी के पांस महीने मेरी चुट्टी थी अगर मैं चाहता तो मैं एक सायक शिपिंग कंबनी के साथ वियतनाब जा सकता था और अपनी पांस महीनों की चुट्टियों के बदले अपनी तनकुआ दुगनी कर लेता मेरे सामने एक बहुत बढ़िया करियर था परंदो मैंने च्छे महीने बाद ही इस्तिपा दे दिया और मरीन कार्स तुम्हें बर्ती हो गया ताकि मैं हवाई जास उड़ाना सीख सकूँ मेरे पढ़े लेके डैडी का दिल तूर गया अमेरे डैडी ने मुझे पताईया दे स्कूल और नोपरी में विशशघ्यता का विचार एक लोफ्षय विचार है यानि कि जादा धन कमाने के लिए या प्रमोशन आसिल करने के लिए आपको विशघ्यता असिल करने की जरूरत है इसलिए मेडिकल डॉक्टर्स, तत्काल, बाल रोग विशख्यत या अस्ति रोग विशे सग्या जैसी विशे सग्यता आसिल करने में जुट जाते हैं यही अकाउंटेंट्स, आर्किटेक्ट्स, वकीलों, पाइलेटों और बाकी लोगों के बारे में सही है मेरे पडेले के डेड़ी इसी विचारदारा में विश्वाद रखते थे इसलिए वे डॉक्ट्रेट मिलने के बाद रुमान्चित हो गए थे वे अक्सर यहे मानते थे कि स्कूल में ऐसे लोगों का सम्मान किया जाता है जो कम से कम चीज़ों के बारे में ज़्यादा है ज़्यादा पड़ते हैं अमीर डेड़ी मुझसे इसके अठीक उल्टा करने के लिए प्रोचसाइब करते थे आपको हर चीज़ के बारे में थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए यह हैं उनका सुझाओ था इसलिए मैंने उनकी कमपनियों में कई विवागों में सालों तक काम किया उच समय के लिए मैंने उनके अकाउंटिंग डिपार्टमेंट में काम किया हालांकि मैं कभी अकाउंटेंड नहीं बन सकता था परन्तु भे चाहते थे कि मैं उस विवाग में रहकर उसके बारे में मोटी मोटी बातें समझ लूँ अमीर डेड़ी जानते थे कि मैं वहाँ की सब्दावली को पकड़ लूँगा और यह भी समझ लूँगा कि क्या मैं तो कून था और क्या नहीं मैं एक बस बॉय और कंस्ट्रक्शन वर्कर के रूप में भी काम कर चुका हूँ और सेल्ज, रिजर्वेशन और मार्केटिंग मेंड़ी वे मुझे और माईक को पीडी दर पीडी सिखा रही थे इसलिए वे चाते थे कि हम लोग उनके बेंकर्स, वकिलों, अकाउंटेंट्स और ब्रोकर्स के साथ बैठकों में बाग लें वे चाते थे कि हम लोग उनके सामराज्य के हर पैलू के बारे में थोड़ी बहुत जानकरी रखे है जब मैंने स्टंडर्ड आयल की अच्छी तनकवा वाली नोकरी छोड़ी तो मेरे पढ़ेली के टेडी ने मुझे दिल खोल कर बाते ही उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था वे मेरे निर्ने के पिछे के कारण को नहीं समझ पा रही थे क्योंकि जिस नोकरी से मैंने इस्थिपा दिया था उसमें तनकवा अच्छी थी फाइदे बहुत थे खाली समय भी बहुत मिलता था और उसमें तनकवा और प्रमोशन के अच्छे अवसर थे जब एक शाम को उन्होंने मुझ से पूछा तुमने नोकरी क्यों चोड़ दी तो मैं लाग कोशिस करने के बाद भी उन्हें इसका कारण नहीं समझा सका मेरे तर्क उनके तर्क के दायरे में फिट नहीं हो पा रहे थे समझा यह थी कि मेरा तर्क मेरे अमीर डैडी का तर्क था मेरे पडेल के डैडी के लिए नोकरी की सुरुक्षा ही सब कुस थी मेरे अमीर डैडी के लिए सीखना ही सब कुस था मेरे पडेल के डेडी का विचार था कि मैं शिप का अफसर बनने के लिए सिख्षा ग्रेंड करने स्कूल गया था अमीर डेडी जानते थे कि मैं अंतरास्टे व्यापार के अध्यन के लिए स्कूल गया था तो एक विद्यार्थी की तरह मैं पूरु और साउथ पैसिफिक जाने वाले जाजों पर बड़े फ्रेट्स पर आयल टैंकरों पर और यात्री जाजों पर काम करता रहा अमीर डेडी इस बात पर जोर देते थे कि वे यूरोप की तरफ जाने वाले जाजों के बज़ाए परसांत महासागर पर अपना ध्यान के अंदिलित करूँ क्योंकि बविश्य के देश एसिया में है, यूरोप में नहीं जब कि मेरे ज्यादातर साहबाटी जिसमें माईक भी शामिल था अपने गरों पर पार्टी और मोजबस्ती करते थे तब मैं जापान, ताइवान, थाइलेंड, सिंगापूर, होंग कोंग, वियतनाम, कोरिया, ताहिती, समोवा और फिलिपिन्स में व्यवसाई, लोगों, बिजनस की सेलियों और संसक्र्टियों का अध्यन करता था मैं भी पार्टी कर रहा होता, परन्तु अपने गर पर नहीं, मेरा ज्यान बहुत तेजी से बढ़ रहा था पड़े लिके डैडी कभी नहीं समझ सके, मैंने यह नोगर क्यों छोड़ी और इसके बाद मरीन कार्प्स में क्यों सामिल हुआ मैंने उन्हें बताया कि मैं जहाज उड़ाना सीखना चाहता हूँ परन्तु वास्तों में मैं ठूप का नेता बनना सीखना चाहता था अमीर डैडी ने मुझे बतला रखा था कि कंपनी चलाने का सबसे कठीन काम था लोगों से काम लेना उन्होंने तीन साल तक से नामे काम किया था मेरे पड़ेलिके डैडी ने कभी इसा नहीं किया था अमीर डैडी ने मुझे बताया कि खतरनाक परिस्थितियों में किस तरह लोगों का नेतरतों किया जाई तुम्हें जो अगली चीज़ सीखनी चाहिए वह है नित्रत हो उन्होंने कहा अगर आप एक अच्छे नेता नहीं है तो आप पर पीछे से गोलियंस लाई जा सकती है जैसा बिजनस में किया जाता है वियतनाम से उन्हें सुत्येटर में लोटने बद मैंने कमिशन से इस्तिपा दे दिया हलांकि मैं हवाई जाज उड़ाना पसंद करता था मैं जेराक्स कंपनी में काम करने लगा मैंने इसमें एक वज़े से नोकरी की थी और नोकरी के फाइड़े वह वज़े नहीं थी मैं एक शर्मिल आदमी था ओर बेजने का विचार मुझे दुनिया का सबसे डरावना विशह लगता था जेराक्स अमेरिका में सेल्स ट्रेनिंग प्रोग्राम में बहुत बड़ी आ कमपनी मने जाती थी अमें डेड़ी को मुझपर गरव था मेरे पडेली के डेड़ी को मुझे पर शर्म आती थी एक बुद्धी जीवी होने के नाते वे सोचते थे कि सेल्ज में उनके निचले स्तरके होते हैं मैंने जेरक्स में चार साल तक काम किया जब तक कि मुझे दर्वाजे खटखटाने और ऐस विकार कर दिया जाने के दर्से मुक्ति नहीं मिल गई एक बार मैं विक्रे में चोटी के पांस लोगों में लगा तार आने लगा तो मैंने एक बार फिर इस्तिवा दे दिया और आगे बढ़ गया एक बार फिर मैंने एक अच्छी खासी कमपनी के साथ अपना बड़िया करियर छोड़ दिया था 1977 में मैंने अपनी पहली कमपनी खुली अमीर डेड़ ने मुझे और माईक को कमपनीया चलाने का प्रशिक्शन दे रखा था तो अब मुझे उन्हें स्तापित करना ही सीखना था मेरा पहला उत्वाद था नाइलोन और वेलक्रो का वैलेट जो फार एस्ट में बनता था और समुदरी जहाद से न्यू यार्क में एक बेर आउस्तक्ता आता था मेरी उप्चारिक सिक्षा पूरी हो चुकी थी आपके पास संबलने का मोका होता है उनकी सला थी मेरे तीसमें जनुदीन की शाम को मेरा पहला सिप्मेंट कोरिया से न्यू यार्क के लिए रवना हुआ आज मैं अंतराश्टी अस्तर पर बिजनस करता हूँ और जैसा मेरी अमीर डेड़ी मुझे प्रोचसाइट किया करते थे मैं विकास सेल देशों पर ध्यान के निरित करता हूँ आज मैं निवेश कंपनी दक्षिन अमेरिका, एसिया, नार्वे और रूस में निवेश करती है एक कहावत है, जोब एक संक्सित रूप है, जस्ट ओवर ब्रोग का और दुरवागय से यह करोडों लोगों के लिए सही सावित होता है चुकि स्कूल यह है नहीं समझता कि फाइनेंशियल बुद्धी भी बुद्धी का एक रूप है इसलिए ज्याधातर करमचारिया मजदूर अपने साधनों के बीतर रह रह रही है वे मेनत करते हैं और अपने बिल चुकाते हैं एक और डॉरावनी मैनेजमेंट tesोरी है काम करने वाले इसलिए कड़ी मेनत करते हैं ताकि उन्हें नोकरी से नहां निकाल लगे और मालिक उन्हें केवल इतना देते हैं ताकि काम करने वाले छोड़ करने चले गए और अगर आप ज्यादातर कमपनियों की तनकुएं देखें तो आप आएंगे कि इस बात में थोड़ी बहुत सचाई तो है इसका कुल परिणाम यह होता है कि ज्यादातर करमचारी आगे नहीं बढ़पाते वे वही करते हैं जो उन्हें सिखाया जाता है सुरक्षित नोकरी खोजलो ज्यादातर काम करने वाले कम समय के पुरुषकारों से से वेतन और दूसरे फाइदों के लिए काम करते हैं परन्तु दिर्ग का लिंद्रिष्टी से यह हैं उनके लिए गाटे का सोदा सावित होता है इसके बजाए में युवा लोगों को यही सला दूँगा कि नोकरी खोजते समय वे इस बात का द्यान दे कि वे कितना कमा रही हैं और इस बात पर भी ज़्यादा द्यान दे कि वे कितना सीख रहे हैं रास्ते पर आगे की तरफ देखते रहे हैं कि किसी खास प्रोपेशन को चुनने के पहले और चुहा दोड़ में पसने इसे पहले वे कितनी दक्ष्टाओं में परंगत होना चाहते हैं एक बात लोग बिल चुकाने के आजीवन पर किरिया में फस जाते हैं तो वे चोटे हैंस्टर्स की तरह दातु के चोटे पईयों के चारों तरफ गुंते रहते हैं उनके चोटे पैर तेजी से गुंते हैं पईये की तेजी से गुंते हैं परन्तु आने वाले कल में भीवे उसी पिंजरे में रहेंगे नोकरी जैरी मैगवाइर नाम की फिल्म में टाम क्रूज का बहुत बढ़िया रोल था और इस फिल्म में कई बहुत जोरदार समवार थे शायद सबसे यादगार लाइन थी मुझे पैसा दिखाओ परन्तु एक और लाइन थी जो मेरे इसाव से ज़्यादा सची थी यह उस द्रेश्य में थी जहां टोम क्रूज फरम छोड़कर जा रहा है उसे नोकरी से निकाल दिया गया है और वह पूरी कमपनी से पूछता है मेरे साथ कौन आना चाहता है और सब लोग मोन और स्थब्ध है केवल एक औरत बोलती है मैं आना तो चाहती हूँ परन्तो मेरा तीन महिने में प्रमोशन होने वाला है यह है वाक्या शायद पूरी फिल्म का सबसे सचा वाक्या है यह है उस तरह का वेक्टव गया है जो बिल चुकाने के लिए मेनद करने वाले लोग हमेशा इस्तेमाल करते है मैं जानता हूँ कि मेरे पड़े लिखे डैड़ी हर साल तनक्वा बढ़ने की आशा लगाई रखते हैं और हर साल उन्हें निरासा होती थी इसलिए वे फिर से स्कूल जाकर और जादा योकेता हैं हासिल करते थे ताकि उन्हें एक और वेतन वरदी मिल सके परन्तु एक बार फिर उन्हें निरासा ही हाथ लगती थी मैं एकसर लोगों को यह सवाल पूसता हूँ रोजमर्रा की यह गतिविली आपको कहां ले जा रही है सोटे हेंस्टर की तरह लोगों को यह देखना चाहिए कि उनकी कड़ी मेनत का नतीजा क्या निकल रहा है उनका भविश्य कैसा होगा सीरिल बिट फिर्ड दे अमेरिकन एसोसेशन आप रिटायर्ड प्यूपिल्स के भूत्पुर्व एक्जिगूटिव डारेक्टर का कहना है कि प्राइवेट पेंशन की हालत बहुत खराब है पहली बात तो यह है कि आज काम करने वालों में से 50 फिजदी को कोई पेंशन नहीं मिलेगी इसी बात से चिंता होना चाहिए और बाकी बचे 50 फिजदी में से पिछे 30 से 80 फिजदी लोगों को नामातर की पेंशन मिलेगी जो 55 डालर या 500 डालर या 300 डालर परतिमा होगी अपनी कुस्तक दे रिटायर्मेंट मित में क्रैक एस कारपिल लिखते हैं मैं एक बड़ी राष्टिय पेंशन से लाकार फर्म के मुखेले में गया और मैनेजिंग डारेक्टर से पूछा जिसकी विशे सगे था बड़ी रिटायर्मेंट योजनाई तयार करने में थी जब मैंने उनसे पूछा कि छोटे आफिसों में काम करने वाले लोगों को पेंशन से कितनी आमदनी की उमीद करनी चाहिए तो उसने विश्वास वरी मुस्पुराट के साथ कहा सिल्वर बुलेट सिल्वर बुलेट का क्या मतलब होता है मैंने पूछा उसने वने कंदे उचकाई अगर बुजर्गों को लगता है कि गुड़ापे में उनके पास जिन्दा रहने के लिए प्रियाप्त दन नहीं है तो वे अपने आपको गोली मार सकते हैं कारपेल इसके बाद पुराने रिटाइर्मेंट प्लान को ज़्यादा खतरनाक नए 401G प्लान के अंतर को स्वस्ट करते हैं ज्यादातर काम करने वालों के लिए यह कोई सुखत तस्वीर नहीं है और यह है तो हुई रिटाइर्मेंट की बाद जब इस तस्वीर में मेडिकल फीज और दिर काली नर्सिंग होम सुईदा को जोड़ा जाता है तो तस्वीर डरावनी हो जाती है उनके 1995 की पुस्तग में वे बताते हैं कि नर्सिंग होम की फीज 30,000 डालर परती साल से 1,25,000 डालर परती वर्स है वे अपने इलाके के साब सुत्री परंतु सादार नर्सिंग होम में गई और उन्होंने 1995 में चीमत को 88,000 डालर पाया आज भी समाजबादी चीकित्सा वाले देश्टों के कई अस्पतालों में कई कड़े फैसले लेने होते हैं जैसे कौन जीएगा और कौन मरेगा वे यह फैसले विशोद रूप से इस आदार पर लेते हैं कि उनके पास कितना पैसा है और मरीज कितने व्रद है अगर मरीज व्रद है तो वे एकसर मेडिकल केर अप्लिक शाकरत युवा आदमी को दे देते हैं बुड़ा गरीब मरीज लाइन में सबसे पीछे खड़ा रहता है तो जिस तरह अमीर लोग बेतर शिक्षा हासिल कर सकते हैं उसी तरह अमीर लोग अपने आपको जिन्दा भी रख सकते हैं जबकि जिन के पास दोलत नहीं है वे मर जाएंगे तो मैं हैरान हो जाता हूँ कि क्या करमचारी बविशे में देख पा रहे हैं या उनकी बविशे की द्रिस्टी केवल उनकी अगली तनकवा तक ही जाती है और वे अपने आप से कभी दूरगामी बविशे के बारे में सवाल ही नहीं करते जब मैं ज्यादा पैसा कमाने की इच्छा रखने वाले बैसकों के सामने बोलता हूँ तो मैं हमेशा एक ही चीज की सला देता हूँ मैं यह सुझाओ देता हूँ कि वे अपने जीवन के बारे में एक लंबा द्रिस्टिकों रखें केवल पैसे और सुरक्षा के लिए काम करने की बजाए जो हालां कि मैं तोकूर्ण है मैं सुझाओ देता हूँ कि वे एक और काम करने लगे जो उन्हें एक और दक्स्ता सिखा दे अगर वे सेल्स टक्निक सिखना चाते हैं तो अक्सर मैं उनसे किसी नेटवर्क मार्कटिंग में शामिल हो जाने के लिए कहता हूँ जिसे मल्टि लेवल मार्किटिंग भी कहा जाता है इन में से कुछ कंपनियों के पर सिक्षन कारेगम बहुत बढ़िया होते हैं जो लोगों के मन से जिजग और ऐस अफलता का डर निकाल देते हैं जो लोगों के ऐस अफल होने का मुख्या कारण होते हैं लंबे समय में शिक्षा धन्स से ज़्यादा मुल्यवान है जब मैं यह सुझाओ देता हूँ तो अक्सर लोगों की परतिकिरिया होती है पर इसमें बहुत जंजट है या मैं केवल वही करना चाहता हूँ जिसमें मेरी दूची है इसमें बहुत जंजट है के जवाब मैं पूस्ता हूँ तो आप जिन्दगी वर सिर्फ इसलिए काम करते रहेंगे ताकि आपकी आई में से 50 पिज़दी आप सरकार को दे देंगे दूसरे रगत तब्ये मैं केवल वही करना चाहता हूँ जिसमें मेरी दूची है के जवाब में कहता हूँ मैं जिम जाने में बिल्कुल रूची नहीं रखता परंदू मैं वहाँ इसलिए जाता हूँ ताकि मैं ज़्यादा फिटोस कूँ और ज़्यादा समय तक जिन्दा रह सकूँ दुर्बागे से उस पुरानी कावत में कुछ सचाई है आप एक बुड़े कुटे को नई चालवाजी नहीं सिखा सकते जब तक कोई आदमीं बदलने के लिए तैयार नहीं हो बदलना बहुत कठीन होता है परंदून लोगों के लिए जो कुछ नया सीखने के विचार से प्रेरित हो जाते है और दोराए पर खड़े है आसान हो जाता है ये से कई दिन आई जब मैं जिम जाने के नाम से काम जाता हूँ परंदू एक बार मैं वहाँ पून जाता हूँ तो काम शुरू कर देता हूँ और मुझे इसमें मजा आने लगता है जब मैं वहाँ से निकलता हूँ तो मुझे हमेसा खुशी होती है कि मैं वहां गया था अगर आप कुछ नया सीखने के प्रती अनिच्छुक हो और इसके बजाए आप अपने क्षेतर में बहुत विसे सग्यता हासिल करने पर जोर देते हो तो यह सुनी सिथ कर लेंगे जिस कंपने के लिए आप काम करते हैं वहां यूनियन हो लेवर यूनियने विसे सग्यों की रक्षा के लिए बनाई जाती है मेरे पडेले के डैडी जब गवर्नर की करपा द्रस्टी से तूर हो गई तो वे हवाई में टीचर्स यूनियन के अध्यक्स हो गई उन्होंने मुझे बताया कि यह उनके द्वरा किया गया सबसे कथिन काम था मेरे अमीर डैडी ने दूसरी और जिंदगी बरिया एकोसिस की कि उनकी कंपनियों में यूनियन ने बनस पाई बेसभल हुए हालंकि यूनियन काफी करीब आ गई थी पर तूसरी अमीर डैडी हमेशा उन्हें दूर रखने में कामियाब हो जाते थी व्यक्तिकत रूप से मैं किसी का पक्ष नहीं लेता क्योंकि मुझे दोनों इन बातों में फाइदे दिखते हैं और उनकी जुरूरत दिखती है अगर आप स्कूल द्वारा सुजाई रास्ते पर चलते हैं उच में से सग्यता हसिल करते हैं तो फिर आप यूनियन की सुरुक्षा में चले जाएं उधारन के लिए अगर मैं अपने हवाई जाज उड़ाने के करियर में गया होता तो मैंने इसी कंपनी पसंद की होती जिसकी पाइलेट यूनियन बहुत तगड़ी होती क्यों? क्योंकि मेरी जिन्दगी केवल एक दक्स्ता को सीखने के लिए समर्पित होती जिसका मुल्यकेवल एक उध्योग में ही हो सकता था अगर मुझे उस उध्योग से निकाल दिया गया होता तो मेरे जिवन की दक्स्ताई किसी दूसरे उध्योग में उतनी मुल्यवान नहीं होती अगर किसी वरिस्ट पाइलेट को निकाल दिया जाई जिसके पास हवाई उडान का एक लाग गंटे कानुगा हो और जो हर साल डेड़ लाग डालर कमा रहा हो तो उसे स्कूल टीचिक में इतनी ज़्यादा कमाई वाला बराबरी का काम ढूनने में बहुत दिक्कत आएगी दक्स्ताएं एक उड्योग से दूसरे उड्योग में ट्रांसफर नहीं होती क्योंकि एरलाइन उड्योग में जिन दक्स्ताओं की जरूरत होती है और जिसके लिए पाइलेटों को ज़्यादा वेतन दिया जाता है वे स्कूल सिस्टम में उतनी मेटोपोन नहीं होती आज डोक्टरों के लिए भी यही सही है चिकित सागेख छेतर में इतने परिवर्थन हो रहे है कई मेडिकल विशे सगय मेडिकल संग्टनों जैसे MHO से जुड़ना पसंद करते है स्कूल के सिक्षकों को यूनियन का सबस्या होना पड़ता है आज अमेरिका में टीचर्स की यूनियन सबसे बड़ी और अमीर लेवर यूनियन है ENA यानि National Education Association के पास बहुत ज़्यादा राजनितिक परभाव है सिक्षकों को अपनी यूनियन की सुरक्षा की बहुत ज़रूरत होती है क्योंकि सिक्षा के बाहर उनकी दक्षताओं का मुल्य एक शक्रत काफी कम होता है तो नियम यह है है उतज़े जगता हसल करो और यूनियन बना लो स्मार्ट लोग ये ही करते है जब मैं अपनी कक्षा में पूशता हूँ आप मेंसे कितने मैक डोनाल्ड से अच्छा हैंबर्ग बना लेते हैं तो लगबग सभी भी द्यारतिय अपने हाथ खड़े कर देते हैं मैं फिर पूशता हूँ अगर आप मेंसे ज़्यादा तर बेतर हैंबर्ग बना लेते हैं तो ऐसा क्यों होता है कि मैक डोनाल्ड आपसे ज़्यादा पैसा बना लेते हैं जवाब साफ है मैक डोनाल्ड बिजनस सिस्टम में आपसे अच्छा है ज्यादातर पत्तिवासाली लोग शिर्फ इसलिए गरीब होते हैं क्योंकि वे अपना सारा ध्यान बेतर हैंबर्ग बनाने में लगाते हैं और बिजनस सिस्टम के बारे में कुछ नहीं जानते हुआई में मेरा एक दोस्त है जो एक महान कलागार है वह काफी पैसा कमा लेता है एक दिन उसकी मा के वकील ने उसे बताया कि उसकी उसने अपने पुत्तर के नाम पर 35,000 डालर छोड़े हैं यहे रकम सरकार और वकीलों दोरा अपना हिस्सा लेने के बात बची थी ततकाल उसने इस पैसे जे विग्यापन करके अपने व्यवसाई को बढ़ाने की सोची दो महीने बाद उसका पहला पूरे पेज का विग्यापन चार रंगों में एक महेंगी पत्रिका में प्रकासित हुआ जिसके पाठक बहुत अमीर लोग थे यह विग्यापन तीन महीने तक चला उसे विग्यापन के परती उत्तर में कोई जवाब नहीं मिला और उसकी सारी पूझी इस विग्यापन में खर्प हो गई अब वह पत्रिका पर दावा ठोगना चाहता था यह एक ऐसे आदमी का सामाने उदारन है जो एक बेतरीन हैंबर्ग बना सकता है परन्तु बिजनस की बिल्कुल समझ नहीं रखता है जब मैंने उससे पूछा कि उसने क्या सिख तो उसका जवाब केवल यही था कि विग्यापन करने वाले लोग दोखेबाज होते हैं मैंने फिर उससे पूछा कि क्या यह सेल्ज में या डारेक्ट मार्केटिम में कोई कोर्स करना जाता है तो उसका जवाब था मेरे पास समय नहीं है और मैं अपना पैसा पर बादन नहीं करना जाता दुनिया परतिवा संपन गरीब लोगों से बहरी पड़िये अक्सर वे या तो गरीब हैं या फिर पैसे की समझे से जूज रही है या अपनी दख्षताओं से कम पैसा वकमा रही है और इसका बेदरी नुदारन और इसका जिम्मेदार उनके ग्यान का विशह नहीं है बलकि उनका ग्यान है वे एक बेतर हैंबर्ग बनाने की दख्षता को पैना करने में ही लगी रहती हैं और हैंबर्ग को बेचने और उसे घर तक पहुंचाने की दख्षता पर बिल्कुल विध्यान नहीं देते शायद मैक्टोडाल सबसे अच्छे हैंबर्ग नहीं बनाते थे पर अच्छे हैंबर्ग को बेचने और उसे घर तक पहुंचाने में सर्वस रेस्ट हैं गरीब डेड़ी चाते थे कि मैं विसे सगेता हासिल करूँ उनका विचार था कि अगर मैं यह सा करूँगा तो मुझे ज़्यादा वेतन मिलेगा हलांकि उन्हें हवाई के गवर्नर्ट ने साफ कह दिया था कि वेराज्य सरकार के लिए अब काम नहीं कर सकते फिर भी मेरे पडेली के डेड़ी मुझे विसे सगेता हासिल करने के लिए प्रोटसाइट किया करते थे पडेली के डेड़ी ने टीचर्स यूनियन का काम संभाल लिया था और वे उच सिक्षित और निपून प्रोफेशनल्स के लिए और ज़्यादा सुरुक्षा और फाइड़ों के लिए वियान छेड़ रहे थे हमें इस बात पर काफी बहस हुई पर अंतु मैं जानता हूँ कि वे इस बात पर कभी सहमत नहीं हुए कि ज़्यादा विशे सगेता के खरणी क्यूनियन के सरेंक्षन की जरूरत होती है वे यहे कभी नहीं समझ बाय कि आप जीतनی ज़ादा विशे सग गेता आसिल कर लेते हैं उतने ही ज़ादा जाल में फस जाटे हैं और आप अपने विशे सग गेता पर निर्वर हो जाते हैं अमीर डड़े की सलाई यह थी कि माईक और मैं खुद विकास करें कई कार्पोरेशन्स यही करते हैं वे बिजनस स्कूल के किसी युवा प्रतिवाशाली विद्यार्थी को चुन लेते हैं और फिर उस आदमी को इस तरह विक्षित करते हैं ताकि एक दिन वह कंपनी की जिम्मेदारी समाल सके और ये परतिवासाली युवा करमचारी किसी एक डिपार्टमेंट में विशेश सग गयते नहीं होते वे बिजनस सिस्टम के सभी पैलगों की जानकरी लेने के लिए इस डिपार्टमेंट से उस डिपार्टमेंट तक काम करना सीखते हैं अमेर लोग अक्सर अपने बच्चों या दूसरों के बच्चों को इसी तरह विक्षित करते हैं। एज़ा करने से उनके बच्चों को बिजनेस की पूरी प्रकिरिया अच्छी तरह समझ में आ जाती है। और वे यह हैवी समझ जाते हैं कि किस तरह भी विन डिपार्टमेंट में तालमेल होता है। दूसरे विश्यू यूद की पीडी में एक कमपनी से दूसरी कमपनी में जाना बुरा समझा जाता था। आज इसे स्मार्ट समझा जाता है। चूंकि लोग ज़्यादा विश्य सगेता आसिल करने के बज़ाई इस कमपनी को बदलकर दूसरी कमपनी म कम हो परंतु लंबे समय में इससे आपको बहुत फाइदा हुआ। सफलता के लिए जिन मुख्य मनेजमेंट दक्स्ताओं की जुरूरत होती हैं वे हैं नमबर एक कैश फलो का मनेजमेंट नमबर दो सिस्टम का मनेजमेंट आपको और आपके परिवार के साथ समय को मिलाकर नमबर तीन लोगों का मनेजमेंट सबसे मेटोपोन विसे सगिये दक्स्ताओं सेल्ज और मार्केटिंग की समझ हैं बेचने की योबेता ही प्यक्तिगत सबलता की अदारबूत कुशलता है इसलिए आपको दूसरे आदमी के साथ संप्रेशन में कुशल होना चाहिए साहिव है कोई गराहक हो, करमचारी हो, बोस हो, पतनी हो या बच्चे हो कमिनकेशन स्किल जैसे लिखना, बोलना और सोदेवाजी करना सफल जीवन के लिए बहुत जरूरी है यह एक एसी कला है, जिस पर मैं लगातार मेंनत करता हूँ और अपने ग्यान को बढ़ाने के लिए पाठे करमों में भाग लेता हूँ या सेक्शन के टेप खरीद था रहता हूँ जैसा कि मैंने बताया, मेरे पड़े लिखे टेड़ी ने जितनी ज़्यादा मेंनत की, वे उतने ही ज़्यादा काबिल बने उन्होंने जितनी ज़्यादा विशे सक्गेता हजिल की वे उतने ज़्यादा फस्ति चले गए हलांकि उनकी थन्कुआ बड़ी परअंद उनके विकल्प कम होते चले गए जब उन्हें सरकारी नोगरी से अटा दिया गया तब ही उन्हें पता चला कि वेवसाई की दरस्टी से कितने जोखिम में थे यह तो उसी तरह का मामला हो गया जैसे प्रोफेशनल एथलीट को अचानक चोट लग जाई या वैखेलने के लिए ज़्यादा बुड़ा हो जाई उनकी उंची तनक्वा वाली स्थिति चली जाती है और वे अपने सीमी तक्स्ताओं के सारे जीवने आपन करते हैं मैं सोसता हूँ कि इसलिए मेरे पड़ेली के डैड़ी बाद में यूनियनों के इतने समर्थक बन गई थे उन्होंने यह महसूस कर लिया था कि यूनियन ने उन्हें कितना ज़्यादा दिलाया होता अमीर डैड़ी माईक और मुझे सभी चीज़ों के बारे में एक टीम के रूप में काम करवाएं आज इसे जो साइक विसे सग्यता हूँ का समन में कहा जाएगा आज मैं बूत्वरू स्कूल टीचर से मिलता हूँ जो हर साल लाख उन डालर कमा रही है वे इतना ज़्यादा इसलिए कमा रही हैं क्योंकि उनके पास अपने क्षेतर की विसे सग्यता दक्स्ताओं के अलवा भी दक्स्ताओं है वे शिखा भी सकते हैं और बेच भी सकते हैं और मार्केटिंग भी कर सकते हैं बेचने और मार्केटिंग की दक्षताइं ज्यादातर लोगों को इसलिए कठिन लगती है क्योंकि उनमें नकारे जाने या ऐस विकार किये जाने का डर होता है आप संप्रेशन, सोदेवाजी और अपने नकारे जाने के तरका सामना करने में जितने बेतर होंगी आपके लिए जिन्दगी उतनी ही आसान होगी जिस तरह मैंने अख़वार की लेखिका को सला दी थी जो बेस्ट सेलिंग लेखिका बनना चाहती थी मैं किसी को भी वही सला देना चाहूंगा तकनिकी रूप से विशे से गता हासिल करने के कुछ मजबूत पहलू होते हैं और कुछ कमजोर पहलू होते हैं मेरे कुछ दोस्तें जो जीनियस हैं परंतो वे दूसरे लोगों के साथ प्रवावी डंग से बात नहीं कर पाते और परिणाम सोरूप उनके आमजनी बहुत कम है मैं उन्हें सला देता हूँ कि वे एक साल तक बेचने की कला सिखें चाहे वे कुछ भी ने कमाएं परंतो उनकी कमिनकेशन स्किल्ट सुदर जाईगी और यह अनमौल है अच्छे सीखने वाले बेचने वाले और मार्केटिंग करने वाले वेक्ति होने के अलावा हमें अच्छे सीखशक और अच्छे विद्यात्य होने के भी ज़रूरत है दरसल अमीर होने के लिए आप में लेने के साथ ही देने की काबलियत भी होनी चाहिए आर्थिक या प्रोफेशनल संगर्स के मामलों में देने और लेने में बहुदा कमी देखी गई है मैं एसे कई लोगों को जानता हूँ जो सिर्फ इसलिए गरीब है क्योंकि वे नय तो अच्छे विद्यात थी हैं नहीं अच्छे सिक्षण मेरे दोनों डेड़ी उदार थे दोनों ने पहले देने के सी दांत का पालन किया था सिक्षा देना उनके लिए देने का एक परकार था जितना ज़्यादा उन्होंने दिया उतना ही उन्हें मिला पैसे देने के मामले में जरूर उन दोनों में अंतर था मेरे अमीर डेड़ी ने बहुत सा पैसा दां दिया उन्होंने अपनी चर्च को दां दिया समाच सेवी संस्ताओं को दां दिया और अपने फाउंडेशन को दान दिया वे जानते थे कि पैसा आसिल करने के लिए पैसा देना होता है पैसा देना ज्यादातर अमीर परिवारों का रहशे है इसलिए राकफेलर फाउंडेशन और फोर्ड फाउंडेशन जैसे संग्टन काम कर रही है यह संग्रण उनकी संपत्री को लेते हैं उसे बढ़ाते हैं और लगातार देते रहते हैं मेरे पड़ेल के डैड़ी हमेशा कहते थे जब मेरे पास अतिरिक्त पैसा होगा मैं उसे दान कर दूँगा समझ यह थी कि उनके पास कभी अत्रिक पैसा नहीं आया इसलिए वे ज़्यादा पैसा कमाने के लिए ज़्यादा मेहनत करते रहे और पैसे के सबसे मैतबों नियम को खुल गए दो और आपको मिल जाएगा इसके बज़ाए वे यह यकीन करते रहे लो और फिर दो निसकर्स में मैं यही कहना चाहता हूँ कि मुझ पर दोनों ही डेडियों की छाफ है मेरा एक इस्सा कटर पूंजी पती का है जो पैसे से पैसा कमाने के खेल से प्रेम करता है मेरा दूसरा इस्सा एक सावाजी ग्रूप से जिम्मेदार सिक्षक का है जो खरीबों और अमीरों के पीश बढ़ती आर्थिक खाई से बहुत ज़्यदा चिंतित है मैं इस बढ़ती ओई खाई के लिए मूल रूप से दक्यान उसी सिक्षय तंत्र को जिम्मेदार मानता हूँ धन्यवाद आईए अब चलते हैं दय आठ की तरफ जो है बादाओं को पार करना आपका दिन शुब हो रिच डेड पूर डेड अध्याई आठ बादाओं को पार करना एक बार लोग अध्यन कर लें और उनमें पैसे की समझ भी आ जाई तो भी आर्थी का जादी हासिल करने के लिए उन्हें कई बादाओं और अवरोदों का सामना करना पड़ सकता है यसे पांच कारण है जिनके कारण पैसे की समझ रखने वाले लोग अपने संपत्ति वाले कोलम को ज्यादा नहीं बढ़ा पाते समपत्ति वाला कोलम जिसमें बहुत सारा कैश्प लोग आता है समपत्ति वाला कोलम जो उन्हें अपने सपने के जिन्दगी जीने का मुका देता है और अपने बिल चुकाने के लिए हर काम करने की जंजट से मुक्ति दे सकता है ये पांच कारण है नमबर एक डर नमबर दो सनकीपन नमबर तिन आलश्य नमबर चार बुरी आदतें और नमबर पांच है जिद पैसा कोने के डर से पार पाना मैं कभी किसी एसे वेक्ती से नहीं मिला जिसे पैसे का नुकसान अच्छा लगता हो और मेरी जिन्दगी में मैं कभी किसी अमीर आदमी से नहीं मिला जिसे पैसे का नुकसान नहीं हुआ हूँ परंतु मैं ऐसे बहुत से गरीब लोगों से जरूर मिला हूँ जिनोंने एक दमड़ी भी नहीं खोई है निवेस में पैसे के नुकसान का डर असली है यह हर व्यक्ति को होता है अमीरों को भी परंतु समझ्षा डर नहीं है समझ्षा यह है कि आप इस डर का सामना किस तरह से करते हैं पैसा खोने के बाद स्थिति से किस तरह नहीं पड़ते हैं आप ऐस वलता को किस तरह से लेते हैं यह आपके जीवन में बहुत मैतोपूर्ण है। यह जिंदगी में केवल पैसे के बारे में ही नहीं बलकि हर चीज के बारे में सही है। एक अमीर व्यक्ति और एक गरीब व्यक्ति में मूलबूत अंतर यह होता है कि वे इस पैसे से किस तरह मुकाबला करते हैं। डरने में कोई बुराई नहीं है। पैसे के मामले में डर पोक होना भी कोई बुरी बात नहीं है। आप अब भी अमीर हो सकते हैं। हम सबी कुछ मोकों पर बादूर होते हैं और कुछ मोकों पर डर पोक। मेरे दोस्त की पतनी एक अमेरजेंसी प्रूम की नर्स है, जब भी वहे खुन देखती है, वहे ततपरता से काम में जुड़ जाती है, जब भी मैं निवेस का जिक्र करता हूँ, वहे भाग जाती है, जब मैं खुन देखता हूँ, तो मैं नहीं भागता, मैं बेहोस हो जाता हूँ, मेरे अमीर डैडी, पैसे के उनका सुजाव यह चोटी पंक्ती थी। अगर आप जोखिम से गवराते हैं और चिंता करते हैं तो जल्दी शुरू कर दें। इसलिए बैंके तभी बचत की आदर डालना चाहती है जब आप चोटे होते हैं। अगर आप कम उमर में शुरू करते हैं तो आपके लिए अमीर ह होना ज्यादा आसान होता है। मैं इस बारे में ज्यादा विस्तार से कुछ नहीं कहूंगा परंतु 20 साल की उमर में बचत शुरू करने वाले और 30 साल की उमर में बचत शुरू करने वाले लोगों में बहुत बड़ा फर्क होता है। बहुत ही बड़ा फर्क। कहा जाता है की विश्व के अजूबों में से एक है चक्रवर्दी ब्याज की ताकत मैनहटन आइलेंड की खरीद दुनिया के महांतम शोदों में से एक मानी जाती है नियुयार्क को 24 डॉलर में खरीदा गया था परंतो अगर उस 24 डॉलर को 8 फिजदी साला ने ब्याज पर निवेस कर दिय जाता तो वही 24 डॉलर 1995 के अंत तक 28 ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा हो गई होती मैनटन को 1995 की रियल एस्टेट की कीमतों पर दुबारा खरीदा जा सकता था और इसके बाद भी इतना पैसा बच जाता कि लास एंजलेस का ज्यादातर हिसा खरीदा जा सकता था मेरा पड़ को छोड़ देगा और उसके 401 जी रिटायर्मेंट प्लान में 40 लाख डालर जमा होंगे यह मुख्य रूप से अच्छी गती से विक्सित हो रहे मिचुर पंड में निवेस किये गए हैं जो बाद में बॉंड और गर्रमेंट सिक्रिटीज में बदल लिये जाएंगे नोकरी छोड़ते से में उसकी उमर केवल 55 साल होगी और उसके पास 3 लाख डालर से ज़्यादा की निश्क्रिया आये होगी जो कि उसके वेतन से ज़्यादा होगी अगर आप हारने से डरते हैं या जोखिम लेने से डरते हैं तो भी यह किया जा सकता है परन्तो आपको जल्द ही इसकी शुरुवात करनी होगी और एक retirement plan तो बनाना ही होगा और आपको निवेश करने से पहले एक बरोसे मन financial planner की सेवाई लेनी होगी परन्तो अगर आपके पास समय नहीं है या आप जल्दी retire होना चाते हैं तो आप किस तरह पैसे खोने के डर का सामना करते हैं मेरे गरीब डैडी ने कुछ नहीं किया वे केवल इस विशे को टालते रहे और इस बारे में चर्चा करने के लिए तयार नहीं हुए दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी का सुझाओ था कि मैं टेकसास के लोगों की तरह ही मान सिकता रखूँ मैं टेकसास और वहां के लोगों को पसंद करता हूँ उनका कहना था टेकसास में हर चीज बड़े वेमाने पर होती है जब टेकसास के लोग जीतते हैं तो वे बड़ी जीत होती है और जब वे हारते हैं तो वे हार भी अदबुत होती है वे हारना भी पसंद करते हैं मैंने पूछा मेरे कहने का यह मतलब नहीं है कोई वी हारना पसंद नहीं करता मुझे एक खुश आरा हूँ अव्यक्ति दिखा दो और मैं तुम्हें बता दूँगा कि हार ऐसी होती है अमीर डैडी ने कहा मैं जोखिम, पुरुषकार और ऐस वालता के बारे में टेक्सास के लोगों के नजरिये के बारे में बात कर रहा हूं वे जिन्दगी के बारे में इसी तरह से सोचते हैं वे बड़े पैमाने पर जीते हैं वे यहां के ज़्यादातर लोगों की तरह नहीं जीते हैं जो पैसे के मामले में बिल्कुल काक्रोच की तरह होते हैं जब कोई उन पर रोशनी डालता है तो कोक्रोच गभरा जाते हैं जब किराने वाला उनकी चिलर में से चवणनी कम कर देता है तो वे शोर मचाने लगते हैं। अमीर डेडी समझाते रही, मुझे टेकसास का नजरिया सबसे ज़्यादा पसंद है। जब वे जीतते हैं तो उन्हें खुद पर गरव होता है और जब वे हारते हैं तो वे शेखी बगारते हैं। टेकसास में एक कहावत है, अगर आपको दिवालिया होना है तो बड़े पैवने पर हुआ जाए। आप डुपलेक्स के लिए दिवालिया हो जाएं, इसकी सेखी नहीं बगारी जा सकती। यहाँ पर ज़्यादातर लोग हारने से इतना डरते हैं कि उनके लिए दिवालिया होने के लिए डुपलेक्स भी नहीं होता। वे माई को और मुझे यह लगातार बताया करते थे कि आर्थिक एसफलता का सबसे बड़ा कारण यह होता है कि लोग खेल को बहुत ज़्यादा शुरुकशात्मक तरीके से खेलते हैं। लोग हारने से इतना ज़्यादा डरते हैं कि वे हार जाते हैं यह उनके शब्ग थे फ्रेंट आरकेंटर ने जो एक वक्त का महान एनेफल क्वाटर बेंक था इसी बात को दूसरी तरह से कहा है जीतने का मतलब है हारने से ने डरना मेरी अपनी जिन्दगी में मैंने यह पाया है कि जीत हमेसा हार के ठीक बाद आती है जब मैंने आखिर कार मोटर साइकल चलाना सीखा तो इससे पहले मैं कई बार गिरा मैं आज तक किसी गोलफर से नहीं मिला हूँ जिसने कोई गोलफ बाल ने गुम की हो मैं आज तक एसे प्रेमियों से भी नहीं मिला हूँ जिसका दिल ने तूटा हो और मैं आज तक कभी एसे अमीर विक्ति से भी नहीं मिला हूँ जिसने कभी पैसा नहीं खोया हो तो ज़्यादातर लोग आर्थी ग्रूप से इसलिए नहीं जीत पाते क्योंकि उन्हें अमीर होने की खुशी से पैसाख होने का दर्द कहीं ज़्यादा होता है टेकसास में एक और कहवत है हर व्यक्ति स्वर्ग जाना चाता है परंतु कोई मरना नहीं चाता ज्यादातर लोग अमीर होने का सपना देखते हैं परंतु पैसाख होने के विचार से कांप जाते हैं इसलिए वे कभी स्वर्ग नहीं पहुंच पाते अमीर डैडी माइक और मुझे टेकसास में अपनी यात्राओं के बारे में कहानिया सुनाया करते थे अगर आप वास्तों में याय सीखना चाते हैं कि जोखिम को हार और ऐस सफलता को किस तरह से संभाला जाए तो सैन एंटेनियों जाकर अलेमों को देखो अलेमों उन बादूर लोगों की महान कथा है जिन के पास सफलता की कोई उमीद नहीं थी फिर भी यह जानते हुए कि उन्होंने लड़ने का विकल्प चुना उन्होंने समर्पन करने के बज़ाए मरने का विकल्प चुना यह पढ़ने का विल प्रेरक कता है वैसे यह एक दुखत सेन्य हार है वे आखिरकार ऐस सफलुए वे हार गए तो टेकसास के लोग किस तरह ऐस वलता का सामना करते हैं वे अब भी चिलाते हैं अलेमों को याद रखो माईक और मैंने यह कहानी कई बार सुनी जब भी हमेर डैडी किसी बड़े सोदे को करने वाले होते थे और वे नर्वस होते थे तब वे हमें यह कहानी सुनाया करते थे जब भी वे परियाप्त मेंनत कर चुके होते और या तो मामला सही हो जाता या बिगड़ जाता तब वे हमें यह कहानी सुनाया करते थे हर बार जब वे गलती करने या पैसा गवाने से डरते थे तब वे हमें यह कानी सुनाया करते थे इससे उन्हें ताकत मिलती थी क्योंकि यह कानी उन्हें याद दिलाती थी कि किस तरह पैसे के नुकसान को अर्थिक विजय में बदला जा सकता है अमीर डेड़ी जानते थे कि ऐस बलता उन्हें ज्यादा मजबूत और ज्यादा स्मार्ट बनाएगी ऐसा नहीं था कि उन्हें हारना पसंद था या वे हारना चाते थे वे केवल इतना जानते थे कि वे कौन थे और वे किस तरह हार का सामना करेंगी वे नुकसान उठा लेंगे और फिर उसे जीत में बदल लेंगे यही उन्हें एक विजेता बनाता था और दूसरों को पराजित इसे उन्हें जोकिम उठाने के लिए सीमा लांदने का साहस मिलता था जबकि बाकी लोग उस सीमा के पार नहीं जा पाते थे इसलिए मैं टेकसास के लोगों को इतना पसंद करता हूँ उन्होंने एक बड़ी ऐसा फलता को लिया और उसे परेटन स्थल के रूप में बदल लिया जिससे करोडों की आमदनी हो रही है परंतु उनके सबसे अर्थपूर्ण सब्द शायद ये है टेकसास के लोग अपनी ऐस फलताओं को दखनाते नहीं है वे उनसे परेड़ना लेते हैं वे अपनी ऐस फलताओं को लेकर उने नारों में बतल देते हैं ऐस फलता टेकसास के लोगों को जीतने के लिए परेड़ित करती है परन्तु यह फार्मूला के वल टेकसास के लोगों का इफार्मूला नहीं है यह सभी जीतने वलों का फार्मूला है जैसा मैंने अभी कहा मोटर साइकल से बार बार गिरना गाड़ी चलाना सीखने की परक्रिया का हिस्सा है मुझे याद है कि कि गिरने के बाद मुझे में गाडी चलाना सीखने के लिए ज़्या दरण निष्चे आ गिया था मेरा दरण निष्चे गिरने से कम नहीं हुआ था मैंने यहे भी कहा कि मैं कभी किसी ऐसे Gohlfer से नहीं मिला जिसकी बाल कभी गुब नहो किसी चोटी के प्रोफेशनल गोलफर के लिए बाल खोना या टूर्नामेट हारना उसे ज़्यादा बेतर बनने, कड़ी मेनत करने और ज़्यादा अध्यन करने के लिए प्रेहरित करता है इससे वे ज़्यादा बेतर बनते हैं जीतने वालों के लिए हार प्रेणादाएक बन जाती है, हारने वालों को हार बरबाद कर देती है। जोन डी रेक्फेलर के शब्दों में मैं हमेशा हर संकट को आउसर में बदलने की कोशिश करता था। और जापानी अमेरिकी होने के नाते मैं भी यही कह सकता हूँ। अपने अधिनस्तों से कहता है, मुझे डर है कि हमने एक सोते वे राक्षस को जगा दिया है। जीतने वालों को बर्बार कर देती है। यह जीतने वालों का सबसे बड़ा रहशे और सुत्र है। यह वह रहशे है जिसे हारने वाले नहीं जानते। जीतने वालों का महानतम रहशे यह है कि ऐस वलता जीतने की प्रेरिणा देती है इसलिए उन्हें हार से डर नहीं लगता। मैं फ्रेंक टारकेंटन के शब्दों को एक बार फिर से दोराना चाता हूं। जीतने का मतलब है हार से नहीं डरना। फ्रेंक टार केंटन जैसे लोग हारने से इसलिए नहीं डरते क्योंकि वे जानते हैं कि वे कौन हैं। वे हारने से नफरत करते हैं इसलिए वे जानते हैं कि हार के वोलों ने बेतर बनाने के लिए प्रेरित कर सकती है। हारने से डरने और हारने से नफरत करने में बहुत बढ़ा अंतर होता है। ज्यादातर लोग पैसा गवाने से इतना डरते हैं कि वे हार जाते हैं, वे डुपलेक्स के कार्ण ही दिवालिया हो जाते हैं। आर्थिक रूप से वे जीवन में बहुत ज़्यादा सुरक्षात्मक खेल खेलते हैं और बहुत छोटे पैमाने पर खेलते हैं वे बड़े घर और बड़ी कारें तो खरीद लेते हैं परन्तु वे बड़े निवेस नहीं करते वे है प्रमुक कारण जिसके कारण 90 फिजदी अमेरिकी जनता पैसे के लिए संगर्स करती है यह है कि वे हार से बचने के लिए खेलते हैं वे जीतने के लिए नहीं खेलते वे अपने फाइनेंसियर प्लानर या अकाउंटेंट्स या स्टोक प्रोकर्स के पास जाते हैं और एक संतुलित पॉर्टफोलियो करीत लेते हैं ज्यादातर के पास सीडी, कम आमदनी वाले बॉन्ड, मिचल फंड और बहुत कम स्टोक में बहुत सा नगत जमा होता है यह एक सुरक्षित और समझदारी पूरण पॉर्टफोलियो होता है, परन्तु यह जीतने वाला पॉर्टफोलियो नहीं होता है यह उस व्यक्ति का पॉर्टफोलियो होता है, जो हार से बचने के लिए खेल रहा है मुझे गलत मत समझीए, शायद यह 70 फिजदी जनस्ग्या से बेतर पॉर्टफोलियो होता है और यह बयानक है क्योंकि पॉर्टफोलियो न euh होने से बेतर है, सुरक्षित पॉर्टफोलियो होना यह किसी ऐसे वेक्ती के लिए बहुत बड़िया पोर्टफोलियो होता है जो सुरक्षा को पसंद करता है परंतो सुरक्षित खेल खेलने और संतुलित निवेस पोर्टफोलियो वह बेतर तरीका नहीं है जिससे सफल निवेसक अपना खेल खेलते हैं अगर आपके पास कम पूंजी है और आप अमीर होना चाते हैं तो पहले तो केंद्रित हो जाएं संतुलित नहीं अगर आप किसी सफल व्यक्ति को देखेंगे तो शुरुवात में वे संतुलित नहीं होते संतुलित लोग कहीं नहीं जा पाते वे एक ही जगे पर बने रहते हैं प्रगति करने के लिए आपको पहले ऐ संतुलित होना पड़ता है इसे देखने के लिए आप अपने चलने की प्रगति को देखें थामस एडिसन संतुलित नहीं थे वे केंदरित थे बिल गेट्स संतुलित नहीं थे वे केंदरित थे डोनाल्ड टरम्प केंदरित थे जार्ज सोरोस केंदरित थे जार्ज पैटन ने अपने टैंकों को फैलाया नहीं उन्होंने उन्हें केंदरित किया और जर्मन पंक्ती के कमजोर ठीकानों को उड़ा डाला फ्रांसिसियों ने मेजनोट लाइन में अपने सैन नेवल को फैलाया था और आप जानते हैं कि उनके साथ क्या हाथसा हुआ था अगर आप में अमीर होने की इच्छा है तो आप केंदरित कर लें अपने बहुत से अंडों को केवल कुछ बास्केट्स में रख लें वह नयकरें जो अमीर और मद्यमर गया लोग करते हैं वे बहुत कम अंडों को बहुत सी बास्केट्स में रखते हैं अगर आप हार से नफरत करते हैं तो सुरक्षित खेलें अगर हारने से आप कमजोर हो जाते हैं तो सुरक्षित खेलें संतुलित निवेस का रास्ता चुने अगर आपकी उम्र 25 साल से ज़्यादा है और आप जोकिम उठाने से डरते हैं तो बदले नहीं सुरक्षित खेलें परन्तो इसकी शुरुवात जल्द करें अपने अगले अंडे को जल्दी इकठा करना शुरू कर दें क्योंकि इसमें लगेगा परन्तो अगर आपके पास आजादी के सपने हैं चुहा दोड़ से बाहर निकलने का इरादा है तो आपको खुद से यह सवाल पूछना चाहिए अगर आपको जीतने की प्रेड़ना मिलती है तो शायद आपको कोशिस करना चाहिए परन्तो के उल्द शायद अगर आपको कमजोर बना देती है या आप पर मान्सिक तनाव डालती है उस बिगडे नवाब की तरह जो हर बार कोई चीज गलत होने पर मुधमा दायर करने के लिए वकील को ढूंडता है तो सुरक्षित ही खेलें अपने दिन की नोकरी को बनाई रखें बोंड या म्यूचल फंट खरीदें परन्तो याद रखें कि इन में भी खत्रा होता है हलांकि तुलनात्मक रूप से वे ज़्यादा सुरक्षित होते हैं मैं यह सब इसलिए कह रहा हूँ और टेकसास तता फ्रेंक टारकेंटन का जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि संपत्य वाले कालम को बढ़ाना आसान है यह एक कम बुद्धी का खेल है इसमें बहुत ज़्यादा शिक्षा के जरूरत नहीं है पांचमें कक्षा का गणित का विद्यार्थी भी यह कर सकता है परन्तो संपत्य वाले कोलम को तेजी से बढ़ाना बहुत ज़्यादा बुद्धी का खेल है इसमें हिम्मत धीरज और ऐस बलता जेलने की ताकत की जरूरत है हारने वाले ऐस बलता से बस्ते हैं जबकि ऐस बलता हार को जीत में भी बदल सकती है अलेमों को याद रखिए कारण नमबर तो संकी पन से पारपाना आसमान गिर रहा है आसमान गिर रहा है हम में से ज़्यादातर लोग उस छोटे मुर्गे की कहनी जानते है जो आसमान गिरने के चेतावनी देता हुआ अपने दड़बे में दोड़ रहा था हम इस तरह के बहुत से लोगों को जानते है परंतु हम सब के वितर भी एक एसा ही छोटा मुर्गा होता है और मैंने जैसे पहले ही कहा है सनकी व्यक्ति दरसल छोटे मुर्गे की तरह नहीं है हम सभी में एक छोटा मुर्गा होता है जो तब उबर कर सामने आता है जब हमारे विचारों पर डर और शंका हावी हो जाती है हम सभी के मन में संकाई होती है मैं स्मार्ट नहीं हूँ मैं प्रियापत अच्छा नहीं हूँ अमुक व्यक्ति मुझसे बेतर है हमारी संकाई अक्सर हमें निस्करिय कर देती है हम क्या होगा वाला खेल खेलते हैं क्या होगा अगर मेरे निवेस के बाद अर्थवेवस्ता धरासा ही हो जाई या क्या होगा अगर मेरा नियंतरन खो जाई और मैं पैसा वापस ने चुका सुकूं क्या होगा अगर गटनाई मेरी योजना के इसाब से ने हो या हमारे कईये से दोस्त या फ्रेजन भी हो सकते हैं जो हमें अपनी कमजोरियों को याद दिला दे चाहे हमने उनकी सला मांगी या ना मांगी हो वे अक्सर कहते हैं तुम्हें इसा क्यों लगता है कि तुम यह कर सकते हो या अगर यह इतना ही बढ़िया होता तो हर कोई इसा क्यों नहीं कर रहा है या यह कभी सफल हो यह नहीं सकता तुम्हें पता ही नहीं है कि तुम किस बारे में बात कर रहे हो शंका के यह तीर कई बार इतने तीखे होते हैं कि हम काम करना चालू ही नहीं कर पाते हमारे दिल में डर बैठ जाता है कई बार हम सो भी नहीं पाते हम आगे बढ़ने में ऐसवल होते हैं तो हम सुरक्षित चीजों के साथ ही बने रहते हैं और आउसर अमारे पास से ओकर गुजर जाता है हम जिन्दगी को अपने पास से गुजरते हुए देखते रहते हैं और हम अपने सरीर में जकडन के कारण बिना हिले डूले बैठे रहते हैं हमने इसे अपने जिन्दगियों में कभी ने कभी इस तरह से महसूस किया होगा और कई लोगों के साथ यह बहुत बार हुआ होगा फाइडलिटी मेगलिन मुचल फंड के पीटर लिंच आसमान गिरने के चेतावनियों को शोर कहकर पुकारते हैं और हम सभी इसे सुनते हैं शोर या तो हमारे दिमाग में सुनाई देता है या फिर या बहार से आता है प्राइड दोस्तों से, परिवारों से, सहे कर्मियों से और मेडिया से लिंच 1950 के दसक के दोरान का एक अनुबह पताते हैं जब पर्माने युद का खत्रा समाचार पत्रों में इतना ज़्यादा परचारित किया गया था कि लोगों ने फाल आउट सेल्टर बना लिये थे और अनाज पानी कठा करना चालू कर दिया था अगर उन्होंने फाल आउट सेल्टर बनाने के बज़ाई इस पैसे को समझदारी पूरोग बाजार में निवेस कर दिया होता तो शायद आज वे आर्थिक रूप से आजाद होते जब कुछ साल पहले लास एंजलेस में दंगे बढ़के तो सारे देश में बंदूकों की बिक्री बढ़ गई वासिंगिटन राजय में एक वेक्ती हेंबर्ग के मास के कारण मर जाता है और एरिजोना हेल्थ डिपार्टमेंट सभी रेस्तराओं को आदेश देता है कि बीव को अच्छी तरह से पकाया जाई एक दवाई की कंपनी राश्ट्रिय टीवी विक्यापन में लोगों को सर्दी होते हुए दिखाती है विक्यापन फरवरी में दिखाया जाता है सर्दी से ग्रस्त होने बालों की संक्या बढ़ जाती है और उस दवा की बिक्री भी ज्यादातर लोग गरीब होते हैं क्योंकि जब निवेस की बात आती है तो संसार में ऐसे छोटे मुर्गों की संक्या बहुत है जो यह चिलाते हुए गूम रही है आसमान गिर रहा है आसमान गिर रहा है और चोटे मुर्गे इसलिए प्रवावी होते हैं क्योंकि हम सभी के अंदर एक चोटा मुर्गा होता है विनास की अफवाँ और बुरे समय की कल्पना से आपके मन में शंका और डर पैदा नहीं हो इसमें बहुत ज़्यादा बादुरी की जरूरत होती है 1922 में मेरा रिचर्ड नाम का दोस्त मुझसे मिलने फिनिक्स आया वह स्टोक और रियल इस्टेट में हमारे द्वारा की ये काम किसे बहुत परवावित था फिनिक्स में रियल इस्टेट की कीमतों में मंदी चल रही थी हमने उसके साथ दो दिन गुजरे और उसे बताया कि कैस पलो और पूंजी बढ़ाने के बहुत बढ़ी अमोके है मेरी पतनी और मैं रियल इस्टेट में एजेंट नहीं है हम विशुद निवे सके हैं एक रिजार्ट कम्यूनिटी में एक यूनिट तै करने के बाद हमने एक एजेंट से बात की जिसने उस दो पैर को उस यूनिट को बेज दिया दो बेडरूम के लिए उस गर की कीमत केवल 42,000 डालर थी इसी तरह के यूनिट उस समय पैंसट अजार में बिक रहे थे उसे यह बहुत फाइदे का सोदा लगा रोमान्ची तो होकर उसने इसे खरीद लिया और बोस्टन लोट गया दो सब्ताबाद एजेंट ने हमें फोन किया कि हमारा दोस्त पीछे हड़ गया है मैंने ततकाल उसे फोन करके इसका कारण पता किया उसने इतना ही कहा उसने इस विशे पर अपने पडोसी से चर्चा की थी और उसके पडोसी ने उससे कहा था कि यह एक बुरा सोदा था क्योंकि वह ज्यादा महेंगे में खरीद रहा था मैंने रिचर्ड से पूछा कि क्या उसका पडोसी निवेचिक है रिचर्ड ने कहा नहीं फिर मैंने उससे पूछा कि उसने उसकी सला क्यों मनी तो रिचर्ड सुरक्षात मक हो गया और उसने बस यही कहा कि वह बढ़िया चांज परताल करता रहता है फिनिक्स में रियल एस्टेट बाजार के दिन पल्टे और 1994 में उस छोटे से यूनिट के एक अजार डालर परतिमा किराया मिल रहा था जाड़े के पीक सीजन में डाही अजार डालर परतिमा हा 1995 में यूनिट की कीमत बढ़कर 95,000 डालर हो गई थी रिचर्ड को इतना ही करना था कि वे शुरुआत में पांसजार डालर चुका दे और चुहादोड से बाहर निकलने की परक्रिया शुरू हो जाती आज तक वे कुछ नहीं कर पाया और फिनिक्स के सोदे जैसे मौके अब भी मुझूद है बस आपको उन्हें कुछ ज़्यादा गोर से देखना पड़ेगा रिचर्ड के पीछे हटने से मुझे ताजूब नहीं हुआ था इसे खरिद्दार का पस्तावा कहा जाता है और यह हम सब को प्रवावित करता है यही संकाई हमें ले डूपती है छोटा मुरगा जीच जाता है और हम आजादी कामों का गवा देते हैं दूसरे उदार्ण में मैं सीडी के बज़ाए टेक्स लियेन सर्टिफिकेशन में अपनी संपती का कुछ हिसा रखता हूँ मैं अपने पैसे पर 16 फिजदी प्रतीक वर्ष कमाता हूँ जो बैंकों दोवारा दिये जाने वाले 5 फिजदी से निश्चित रूप से काफी ज़दा है ये परमान पतर रियल एस्टेट दोवारा सरक्षित होते हैं और राज्य के कानून दोवारा सरक्षित होते हैं जो निश्चित रूप से ज्यादातर बैंकों से ज्यादा बेतर होते हैं। जिस आदार पर उन्हें खरीदा जाता है वह भी काफी सुरक्षित फार्मूला है। उन्में सिर्फ एक दिक्कत यह होती है कि उन्हें बुनाया नहीं जा सकता। तो मैं उन्हें दो से साथ साल की सीड़ी माल लेता हूँ। हर बार जब भी मैं किसी को बताता हूँ, खास कर उसे जिसके पास पैसा सीड़ी में रखा हुआ है, कि मैं अपने पैसे को इस तरह रखता हूँ, तो वे मुझे बताते हैं कि यह खतरनाक है, वे मुझे बताते हैं क कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था मैं उन से पूशता हूँ कि उन्हें यह ग्यान कहां से मिला तो वे कहते हैं कि उनके ढोस्त या निवेस की पत्रिका से उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया और वे दूसरी वेक्ति को जो ऐसा कर रहे हैं यहें बता रहे हैं कि उसे इसा क्यों नहीं करना चाहिए मैं जिस सबसे कम आमदनी की उम्मीद करता हूँ वहे 16 फिजदी होती है परन्तु जिन लोगों के मन में शंका होती है वे केवल 5 फिजदी से ही संतूस्ट हो जाते हैं शंका बहुत महेंगी साबित होती है मेरा मानना है कि यही संदे और संकीपन ज्यादातर लोगों को गरीब बनाई रखता है और उनसे सुरक्षित खेल खिलवाता है असली दुनिया इंतजार कर रही है कि आप अमीर बने केवल आपके संदे ही आपको गरीब बनाई हुए है जैसा मैंने कहा चुहा दोड से बाहर निकलना तकनिकी रूप से आसान है इसमें ज्यादा शिक्षा के जुरूरत नहीं होती परन्तो इन सोदों के कारण ज्यादातर लोग इससे बाहर नहीं निकल पाते शंकालो लोग कभी नहीं जीत पाते अमीर डैडी का कहना था शंका और डर के कारण व्यक्ति संदेवादी बन जाता है शंकालो व्यक्ति आलोचना करते हैं जबकि जीतने वाले लोग विष्लेशन करते हैं यह उनकी एक और पसिंदिधा कावत्ती अमीर डेड़े ने यह इसपस्ट किया कि आलोचना से दिमाग बंद जाता है जबकि विशलेशन से आंके खुल जाती है विशलेशन से जीतने वाले यह देख सकते हैं कि आलोचक अंदे हैं और वे उन मौकों को भी देख सकते हैं जो और किसी को नहीं दिख रही हैं और दूसरे लोग जिन मोकों को नहीं देख पते हैं उन्हें देखने की किशमता किसी भी तरह की सफलता की कुंजी है जो लोग पैसे की आजादी ढूंड रही हैं उनके लिए रियल एस्टेट निवेस का एक दमदार तरीका है यह निवेस का एक अदवू तरीका है परन्तु जब भी मैं रियल एस्टेट का जिक्र करता हूँ तो मुझे यह सुनने को मिलता है मैं टाइलेट नहीं सुतारना चाता इसी को पीटर लिंच शोर कहते हैं इसी को मेरे अमीर डैडी संकालो लोगों के बहाने कहते हैं एसे लोग जो केवल आलोचना करते हैं विशलेशन नहीं करते एसे लोग जिनके दिमाग पर उनकी शंकाओं और डरों का परदा पड़ाव रहता है वे अपनी आँखें नहीं खोलते तो जब कोई कहता है मैं टाइलेट नहीं सुधारना चाहता तो मैं जवाब देता हूँ आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं यह करना चाहता हूँ वे यह कह रही हैं कि जो उन्हें चाहिए टाइलेट उससे ज़्यादा मैत्वपूर्ण है मैं चुहा दोड से बाहर निकलने के आजादी के बारे में बात करता हूँ और उनका पूरा ध्यान टाइलेट पर लगा रहता है इसी तरह के विचार ज़्यादा तर लोगों को करीब बनाई रखते हैं वे विसलेशन करने के बज़ाए अलोचना करते हैं मैं नहीं करना चाता आपकी सबलता की कुझी को अपने अंदर समाई रहते हैं अमीर डेडी का कहना था चुंकि मैं भी टाइलेट ठीक करने में ज़्यादा रूची नहीं रखता इसलिए मैं एक प्रोपर्टी मैनेजर की तलास कर लेता हूँ जो टाइलेट ठीक करने का ध्याद रखता है गरों या अपार्टमेंट को चलाने के लिए एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर को ढूंडने के बाद मेरा कैस्ट लोग बढ़ जाता है परंतो इससे भी ज़्यादा मैतुपूर्ण यह है कि एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर मुझे और ज्यादा रियल इस्टेट खरीदने का मोका देता है क्योंकि मुझे टाइलेट का ध्यान नहीं रखना पड़ता एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर रियल इस्टेट में सफलता की कुंजी है मेरे लिए रियल एस्टेट से भी ज़्यादा मेत्वपूर्ण है एक अच्छा मैनेजर खोजना प्राई किसी बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर को अच्छे सोदे के बारे में पहले से पता चल जाता है जबकि रियल एस्टेट एजेंट को बाद में पता चलता है जिसके कारण बे और भी ज़्यादा मुल्यवान हो जाते हैं मैं नहीं करना चाता को सफलता की कुणजी कहने के पीछे अमीर डेडी का यही मतलब था चुँकि मैं भी टाइलेट ठीक नहीं करना चाता इसलिए मैंने यह विचार किया कि किस तरह ज़्यादा रियल एस्टेट खरी दी जाई और चुहा दोड़ से बाहर निकलने की प्रकिरियत तेज की जाई जो लोग यह कहना चारी रखते हैं मैं टोईलेट नहीं सुदारना चाता वे अक्सर इससक्त निवेस मादेम से खुद को बंचित रखते हैं उनके लिए टोईलेट उनकी आजादी से जड़ा मैतुपूर्ण होता है स्टोक मार्केट में मैं अक्सर लोगों को यह कहते हुए सुनता हूँ मैं अपने पैसे नहीं गवाना चाता उन्हें इसा क्यों लगता है कि मैं या कोई वेक्ती पैसे गवाना पसंद करते हैं वे सिर्फ इसलिए पैसा नहीं بنا पाते क्योंकि वे पैसा गवाने के लिए तयार नहीं होते विसलेशन करने के बज़ाई वे एक और ससक्त निवेस के माद्यम यानि स्टोक मार्केट की तरफ से अपने दिमाग को बंद कर लेते हैं दिसंबर 1996 में मैं अपने एक दोस्त के साथ नजदी की गैस स्टेशन के पास से गुजर रहा था उसने देखा और अनुमान लगाया कि तेल की किमते बढ़ जाएंगी मेरा दोस्त बहुत चिंता करता रहता है या चोटा मुर्गा है उसके इसाब से आसमान हमेशा गिरने वाला होता है और अक्सर आसमान उसी के सिर पर गिरता है जब हम घर पहुंचे तो उसने मुझे वे तमाम आंगड़े बताए जो अगले कुछ सालों में तेल की किमते क्यों बढ़ेंगी ये आंगड़े मुझे पहले पता नहीं थे हालंकि मैंने वरतमान आईल कंपनी में बहुत से शेयर खरीदे थे उस सुचना के अदार पर मैंने ततकाल एक नई आईल कंपनी की खोज़ शुरू कर दी जिसे उसके वास्तिक मुल्य से कम आंका गया हो मुझे ऐसी आईल कंपनी मिल गई जो तेल के कुछ बंडारों को खोजने वाली थी मेरा ब्रोकर इस नई कंपनी को लेकर खासा रोमान चित हो गया और मैंने 65 सेंट परती शेयर की दर्से 15,000 शेयर खरीद लिए फरवरी 1997 में मैं उसी दोस्त के साथ उसी गैस स्टेशन के पास से गुजर रहा था और कीमत परती गैलन पंदरा फिस दी बढ़ चुकी थी एक बार फिर छोटा मुर्गा चिंता करने लगा और शिकायत करने लगा मैं मुसकराया क्योंकि जनवरी 1997 में में उस छोटी आईल कंपनी ने तेल खोज लिया था और वह 15,000 शेयर अब बढ़कर 3 डालर परती शेयर हो गए थे और मेरे दोस्त के अनुसार गैस की किमते लगातार बढ़ती रही विशलेशन करने के बजाई ये छोटे मुर्गे अपने दिवाग को बंद कर लेते हैं अगर ज़्यादातर लोग यह समझ लें कि स्टोक मार्केट निवेस में स्टोप किस तरह काम करते हैं तो ज़्यादातर लोग हार से बचने के बारे में अपना ध्यान नहीं लगाएंगे और जीतने के लिए निवेस करेंगे स्टोप एक कम्प्यूटर निवेस है जो भाव गिरने पर आपके शेर को अपने आप बेश देता है ताकि आपका कम से कम नुक्सान हो और आपको ज़्यादा ज़्यादा फाइदा मिल सके जो लोग हारने से गबराते हैं उनके लिए यह एक बहुत अच्छा तरीका है तो जब भी मैं लोगों को मैं नहीं चाहता पर ध्यान के अंदरित करते हुए देखता हूँ और वे क्या चाहते हैं इस पर ध्यान के अंदरित करते हुए नहीं देखता हूँ तो मैं समझ लेता हूँ कि उनके दिमाग में शोर की आवाज बहुत तेज होगी छोटा मुर्गा उनके दिमाग पर हावी होगा तभी वे चीख रही हैं आसमान गिर रहा है और टाइलाइट टूट रहे हैं इसलिए वे अपनी अंचाई चीजों से बचते हैं परंतु वे इसकी भारी कीमत चुकाते हैं वे जिन्दगी से जो चाते हैं वे शायद उन्हें कभी ने मिल पाई अमीर डेड़ी ने मुझे छोटे मुर्गे को देखने का एक तरीका सुझाया वही करो जो करनल सेंडर्स ने किया था 66 साल की उमर में उनका वे अफसाइट चोपट हो गया था और वे अपनी सोशल सिक्योरिटी के चेक पर गुजर बसर कर रहे थे इतना ही नहीं वे फ्राइड चिकन की अपनी रेशिपी के साथ पूरे देश में इसे बेचने की कोशिस कर रहे थे किसी के हां कहने से पहले इस रेशिपी के लिए एक अजार नो बार नहीं का गया और वे उस उमर में करोड़पती बने जिस उमर में लोग काम छोड़ कर आराम करना चाते हैं वे एक बाधूर और जिद्धी व्यक्ती थी अमीर डेडी हारले सेंडर्स के बारे में कहा करते थे जब भी आप शंका में हो और थोड़े डरे हुए हो तो वही करें जो करनल सेंडर्स ने अपने छोटे मुर्गे के साथ किया उसे फ्राई कर लें कारण नमबर तीन आलस्य व्यस्त लोग अक्सर बहुत आलसी होते हैं हम सभी ने उस व्यवसाई की कानी पड़ी है जो पैजे कमाने के लिए कड़ी मेहनत करता है वहे अपनी पत्नी और बच्चों की सुक सुविदा के लिए काफी मेहनत करता है वहे आफिस में बहुत देर तक काम करता है और सब्तांद में भी आफिस में काम को घर ले आता है एक दिन जब वह घर लोड़ता है तो उसे घर सुना मिलता है उसकी पत्नी अपने बच्चों के साथ घर छोड़ कर चली जाती है उसे पता था कि उसके और उसकी पत्नी के बीच में मतबेद हैं परंतो उस रिष्टे को ज़्यादा मजबूत बनाने के बजाए वह काम में ही विस्त रहता था निरास होकर वह पने काम के परतिला परवा हो जाता है और उसके काम पर इतना ज़्यादा असर पड़ता है कि उसकी नोकरी चली जाती है मैं बहुदा एसे लोगों से मिलता हूँ जो इतने व्यस्त हैं कि उन्हें अपनी संपत्ति की परवा करने के भी फिक्र नहीं है दोनों का कारण एक ही है वे व्यस्त हैं और वे व्यस्त बने रहना चाते हैं क्योंकि वे किसी चीज का सामना नहीं करना चाते हैं उन्हें यह बताने की जुरूरत नहीं है, अंदर से वे खुद जानते हैं, वास्त में अगर आप उन्हें याद दिलाएं, तो वे गुसा हो जाते हैं और चिड़ जाते हैं, अगर वे नोकरी में या बच्चों के साथ व्यस्त नहीं है, तो वे टीवी देखने, मचली पकरने गुल्प खेलने या शोपिंग करने में व्यस्त उते हैं? परंतो अंदर से वे जानते हैं कि वे किसी मैत्वपूर्ण चीज़ का सामना करने से कट्रा रहे हैं, यह आलच्ची का असबसे आम रूप है, यहां आलच्ची का मतलब है व्यस्त बने रहना, तो आलच्ची का इल लाल्ची लोग बुरे लोग होते हैं, परन्तु हम में से हर कोई अच्छी चीजें, नई चीजें, रोमान्चक चीजें आसिल करना चाहते हैं। तो उस इच्छा की बावना को काबू में रखने के लिए प्राइम मावाब इच्छा को अबराद बोच से जोड़ देते हैं। मुझ पर शब्दों का तो इतना आसर नहीं पड़ा, परन्तु उन शब्दों में गुशा और अपराद बोच का जो समिशन था, उसका मुझ पर बहुत ज़ाद आसर पड़ा। या इसका विपरित अपराद बोच का जाल यह था, मैं तुम्हारे लिए यह खरीद कर अपने जीवन का बलिदान दे रहा हूं। मैं तुम्हारे लिए यह इसलिए खरीद रहा हूं, क्योंकि जब मैं छोटा था, तो मेरे माबाब ने मुझे खरीद कर नहीं दिया था। मेरा एक पडोसी है, जो पूरी तरह दिवालिया है, परंतु वह अपनी कार को अपने गैरेज में पार्क नहीं कर सकता, गैरेज में उनके बच्चों के खिलोने बढ़े पड़े हैं, उन बिगडे वे बच्चों को मुँ मांगी चीज मिल जाती है, उस पडोसी के सब्द है मैं नहीं चाहता कि उन्हें किसी चीज की कमी हो, उसने उनके कालेज के लिए या अपने रिटायर्मेंट के लिए कुछ भी अलग से बचा कर नहीं रखा है, परंतो उसके बच्चों को हर खिलोना मिल जाता है, उसे डाक में एक नया क्रेडिट कार्ड मिला और वह अपने ब दिमाग के एकसर सुनने को मिल जाता था, इसके बजाए अमीर डेडी चाहते थे कि उनके बच्चे यह कहें, मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ, उनका तरक था कि मैं इसे नहीं खरीच सकता, इस वाक्य से आप अपने दिमाग का दरवाजा बंद कर लेते हैं, इसे अब औ संतु सबसे मैतुकुन बात तो यह है, कि मैं इसे नहीं खरीच सकता, यह वाक्य जूटा होता है, और इंसान की आत्मा यह बात जानती है, इंसान की आत्मा बहुत बहुत तक्तवर होती है, उनका कहना था, यह जानती है, कि यह कुछ भी कर सकती है, जब एक आल सी दिमाग क चलो भी हम जिम चल कर कसरत करते हैं और आल सी दिमाग कहता है परंतु मैं थका हुआ हूँ आज मैंने सच मुछ बहुत काम किया है या इनसान की आत्मा कहती है मैं गरीबी से थक गई हूँ चलो इस दलदल से निकलते हैं और अमीर बनते हैं इस पर आल सी दिमाग कहता है अमीर पास पहले से ही बहुत काम है देखो आज रात कोई मुझे कितना काम करना पड़ेगा मेरा बास कह रहा है कि यह काम सुबह तक पूरा हो जाना चाहिए मैं इसे नहीं खरीच सकता यह वाक्या दुख से बरा है इससे लाचारी की बहुना आती है जिससे निरसा और इसके बाद अवसाद पैदा हो जाता है इसके लिए एक और शब्द है उदा सिंता मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ वाक्या से संबावनाओं रोमांच और सपनों की दुनिया खुल जाती है इसलिए मेरे अमेर डेड़ी इस बात से ज़्यादा चिंतित नहीं होते थे कि आप क्या ख शायद ही कभी कुछ दिया हो इसके बजाए वे हमसे कहते थे तुम इसे किस तरह खरीच सकते हो और यह हमारे कालेज के बारे में भी सही था जिसे हमने अपने खर्चे से पूरा किया है वह हमें लक्षा को आसिल करना नहीं सिखा रही थे वे तो हमें लक्षा को आसिल करने क कि प्रक्रिया का ग्यानने दे रही थे मेरी समझ में आज समझ्या यह है कि करोडों लोग अपने लालच को लेकर अपराद बोट से ग्रस्त है यह उनके बच्पन से बुड़ापे तक चलता है वे जिन्दगी में मिलने वाली अच्छी अच्छी चीजें चाते है ज्यादातर लोगों के आउचेतन में यह विचार मौजूद रहता है आपको यह नहीं मिल सकती या आप इसे कभी नहीं खरीद पाएंगे जब मैंने चुआ दोड़ से बाहर निकलने का फैसला किया तो मेरे दिमाग में एक सवाल आया मैं किस तरह इस दोड़ से बाहर निकल सकता हूँ ताकि मुझे दोबारा कामने करना पड़े और मेरे दिमाग में जवाब और सुजाव सामने आ गई सबसे मुश्किल चीज थी मेरे असली माताबिता की चीख कि हम इसे नहीं खरीच सकते या केवल अपने बारे में ही मत सोचें या तुम दूसरों के बारे में क्यों नहीं सोचते और इसी तरह के शब्द जो मेरे लालच को दबाने के लिए मुझे अपरादबोद बढ़ते थे तो आप किस तरह अपने आलच चेक से जिट सकते हैं इसका जवाब है थोड़े से लालच से यह डवलू आई आई एफम रेडियो स्टेशन है जिसका पूरा अर्थ है इसमें मेरे लिए क्या है व्यक्ति को बैठ कर पूछना चाहिए अगर मैं स्वस्ट, सेक्सी और आकर सक हूँ तो इसमें मेरे लिए क्या है या मेरे जिन्दगी कैसी होगी अगर मुझे फिर कभी काम नहीं करना पड़े या मैं क्या करूँगा अगर मुझे मन्चाप ऐसा मिल जाए इस थोड़े से लालच के बिना कुछ बेतर आसिल करने की इच्छा के बिना प्रगतिन नहीं हो सकती हमारे दुनिया इसलिए तरक्की करती जा रही है क्योंकि हम सभी एक बेतर जिन्दगी जीना चाते हैं हम कुछ बेतर चाते हैं इसलिए नए आविश्कार होते हैं हम स्कूल जाते हैं और मेनत से पढ़ते हैं क्योंकि हम कुछ बेतर चाते हैं इसलिए जब भी आप किसी ऐसी चीज़ से कत्रा रहे हैं जो आपके इसाब से आपको करना चाहिए तो आपको खुद से केवल यही पूछना चाहिए कि इसमें मेरे लिए क्या है थोड़े लालची बने यह आलस्या का सबसे बड़िया इलाज है परन्तु बहुत ज़्यदा लालच भी अच्छा नहीं होता क्योंकि हर चीज़ की अतिब बुरी होती है परन्तु वह याद रखो जो वाल स्ट्रीट फिलम में माइकल डगसल ने कहा था लालच अच्छा होता है हमी डड़ी से अलग तरह से कहते है अपराद बोद लालच से ज़्यादा बुरा होता है क्योंकि अपराद बोद के कारण सरीर में से आत्मा निकल जाती है और मेरे लिए एलिनोर रुजवेल्ट की काउच सबसे अच्छी है वही करो जो तुमें दिल से अच्छा लगता है क्योंकि तुमारी हर बात में आलोसना होगी अगर तुम कोई काम करोगी तो भी तुमारी आलोसना होगी और तुम कोई काम नहीं करोगे तो भी तुमारी आलोसना तो होगी ही कारण नम्मर च्यार आदते हमारे जिंदगी पर हमारे सिक्षा से ज़्यादा असर हमारी आदतों का पढ़ता है अर्नौल्ड स्वार्जनेगर की फिल्म कानन देखने के बाद मेरे एक दोस्त ने कहा मैं चाहता हूँ कि मेरा शरीर स्वार्जनेगर जैसा हो ज्यादातर साथियों ने सेम्ती में सी रहला दिया मैंने तो यह सुना है कि एक समय वह वास्तों में दूबला और कमजोर सा था दूसरे मित्र ने जोड़ा हाँ मैंने भी सुना है एक और दोस्त ने कहा मैंने सुना है कि वह हर रोज जिम जाता है और उसने वहां कसरत करने की आदत डाल ली हाँ मुझे भी लगता है वह इसा करता होगा समू के संकालू व्यक्ति ने कहा मुझे तो लगता है कि वह इसी तरह पैदा हुआ होगा इसके अलावा हम अरनोल्ड की बातें क्यों कर रहे हैं चलो बियर पीएं यह एक उधारण है कि किस तरह से आदतें व्यवार को नियंतरित करती है मुझे याद है कि मैंने एक बार अपने अमीर डैडी से अमीर लोगों की आदतों के बारे में पूछा था सिधे जवाब देने के बज़ाए वे चाते थे कि इसे मैं उधारण से सीखूँ अमीर डैडी ने पूछा तुम्हारे डैडी अपने बिलकप चुकाते हैं मैंने कहा हर महीने के पहली तारिक हो क्या उनके पास कुछ बाकी बचता है उन्होंने पूछा थोड़ा बहुत मैंने कहा यही वह खास कारण है जिसके कारण उन्हें संगर्स करना पड़ता है और अमीर डैडी ने कहा उनकी आदतें बुरी हैं तुम्हारे डैडी सबको पहले पैसे देते हैं वह खुद को सबसे आखिर में पैसे देते हैं और एसा भी तभी करते हैं जब उनके पास कुछ बचा होता है सामान्य तोर पर उनके पास कुछ नहीं बचता मैंने कहा परंतु उन्हें अपने बिल का बुगदान तो करना ही होगा नहीं क्या? आप यह तो नहीं कहना चाहते कि उन्हें अपने बिल्स का बुगतान नहीं करना चाहिए? बिल्कुल नहीं अमीर डड़ी ने कहा मैं समय पर अपने बिल चुकाने में पूरी 23 विश्वास करता हूँ मैं केवल खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ सरकार को पैसे देने से पहले परन्तु तब क्या होगा जब आपके पास परियाप्त पैसा नहीं हो मैंने पूछा एस स्थिति में आप क्या करते हैं मैं यही करता हूँ अमीर डड़ी ने कहा मैं खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ साहे मेरे पास कम पैसा हो मेरे लिए सरकार से ज़्यादा मैत्वकूर्ण है मेरा संपत्ति वाला कोलम परंतु क्या सरकार के लोग आपके पीछे नहीं पढ़ते मैंने कहा हाँ अगर मैं उन्हें बुगतान ने करूँ तो अमीर डड़ी ने कहा देखो मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि सरकार को पैसा ने दिया जाए मैं केवल यह कह रहा हूँ कि खुद को सबसे पहले बुगतान किया जाए चाहे मेरे पास पैसा कम ही हो परंतु आप ऐसा कैसे कर सकते हैं मैंने जवाब दिया सवाल कैसे का नहीं है सवाल क्यों का है अमीर डड़ी ने कहा अच्छा आप ऐसा क्यों करते हैं प्रेरणा अमीर डड़ी ने कहा अगर मैं उनका बुगतान नहीं करूँ तो कौन ज़्यादा जोर से सिकाइट करेगा मैं या मेरे लेंदार आपकी बजाए आपके लेंदार ज़्यादा जोर से चिलाएंगे मैंने सपस्ट भी खल्ब को चुनते हुए कहा अगर आप खुद को पैसे नहीं देंगे तो आप कुछ भी नहीं कहेंगे तो अब तुम देख सकते हो कि खुद को पैसे देने के बाद मेरे पास टेक्स चुकाने और दूसरे लेंदारों को पैसे देने का इतना ज़्यादा दबाव होता है कि मुझे आमदनी के दूसरे रास्ते खोजने ही पड़ते है पैसे चुकाने का दबाव मेरी प्रेड़ना बन जाता है मैंने अतिरिक्त काम किया है दूसरी कंपनिया शुरू की है स्टोक मार्केट में शेयर खरीदे और बेचे हैं हर तरह के काम सिर्फ इसलिए किये हैं ताकि ये लोग मुझे पर नहीं चिलाई इस दबाव के कारण मैंने ज़्यादा कड़ी मेहनत की है और मैं ज़्यादा सोचने पर मजबूर हूँ कुल मिलाकर इसने मुझे पैसे के मामले में ज़्यादा स्मार्ट और फूर्तिला बना दिया है अगर मैं खुद को सबसे आखिर में पैसे देता तो मुझे पर कोई दवाव नहीं पड़ता परन्तु मेरे पास कभी पैसा भी नहीं होता तो सरकार या दूसरे लोगों को पैसे चुकाने का दवाव आपकी प्रेड़ना बन जाता है बिल्कुल ठीक अमीर टेड़ी ने कहा देखो सरकारी पैसा वसूलने वाले लोग बहुत डरावने होते हैं वैसे समान्य तोर पर पैसा वसूलने वाले लोग डरावने ही होते हैं ज्यादातर लोग इन से डर जाते हैं वे इन लोगों को पैसा दे देते हैं और खुद को कभी पैसा नहीं देते तुमने उस च्छानमे पाउंड के अकमजोर वेक्ति की कानी तो सुनी ही होगी जिसके चेरे पर लोग बालू उसालते हैं मैंने सिरह लाया मैंने कामिक्स में वेट लिफ्टिंग और बाडी बिल्दिंग के बारे में दिया गया यह विग्यापन देखा है तो ज़्यादातर लोग इन डरावने पैसे वसूलने वालों को अपने चेरे पर बालू उसालने देते हैं मैंने डरावने लेंदारों के डर को खुद को ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए इस्तिमाल किया है बाकी लोग ज़्यादा कमजोर हो जाते हैं खुद को यह सोचने के लिए मजबूर करना कि अतिरिक्त धन कहां से आएगा जिम जाने की तरह है और वहाँ बजन उठाने की तरह है मैं अपने दिमाग की मास्पेशियों से जितना काम करता हूँ मैं उतना ही ज़्यादा मजबूत होता जाता हूँ अब मैं इंडरावने लेंदारों से जरा भी नहीं डरता हूँ मुझे अमीर डेड़ी की बाते पसंद आ रही थी तो अगर मैं पहले खुद को पैसे देता हूँ तो मैं आर्थिक और मानसिक द्रिस्टी से ज़्यादा मजबूत हो सकता हूँ अमीर डेड़ी ने सैमती में सी रिलाया और अगर मैं खुद को सबसे आखिर में पैसे देता हूँ या बिल्कुल भी पैसे नहीं देता हूँ तो मैं कमजोर हो जाता हूँ इसलिए बास, मैनेजर, टेक्स वसूलने वाले, बिल चुपाने वाले और मकान मालिक जैसे लोग मुझे जिन्दी की बर इदर उदर ठोकर मारते रहेंगे सिर्फ इसलिए क्योंकि पैसे के बारे में मेरी याद्टे अच्छी नहीं है अमीर डैडी ने सीरे लाया 96 पाउंड के कमजोर विक्ति कीते रहे कारण नमर पांस, जिद जिद या हट दर्मिता एहंकार और अग्यान का पिला चुला रूप है जो मैं जानता हूँ उससे पैसा आता है जो मैं नहीं जानता उसके कारण में पैसा खोता हूँ हर बार जब मैंने जिद की है, मैंने पैसा गवाया है वहे इसलिए क्योंकि जब मैं जिद करता हूँ तो मैं दरसल यह बरोसा करता हूँ कि जो मैं नहीं जानता वह मैतोबूर्ण नहीं है अमीर डेडी मुझे अक्सर पताया करते थे मैंने पाया है कि कई लोग जिद का प्रियोग अपना अग्यान चुपाने के लिए भी करते हैं जब मैं फाइनेंसियल स्टेटमेंट पर लेखा पालो या निवेश कों से चर्चा करता हूँ तो इस अक्सर होता है वे चर्चा में अपनी जिद के एक आधार पर जीतना चाते हैं मैं समझ जाता हूँ कि जिस मुद्धे पर बात हो रही है उसके बारे में उन्हें परियावद ग्यान नहीं है वे जुट नहीं बोल रहे होते हैं परंतु वे सच भी नहीं बोल रहे होते हैं धन, फाइनांस और निवेस की दुनिया में ऐसे कई लोग हैं जिनें यह पता ही नहीं होता कि वे किस बारे में बात कर रही हैं। पैसे के उद्ध्योग में ज्यादातर लोग सेकंड हेंड कार के सेल्जमेन की तरह वेवार करते हैं। जब आप जानते हों कि आप किसी विशे सग्य को ढूंड कर या उस विशे पर कोई अच्छी पूस्तक पढ़कर अपना ज्यान बढ़ाना शुरू कर दें। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याइन नो की तरफ जो है शुरू करना। आपका दिन शुब हो। रिच डेट, पूर डेट, अध्याइन नो शुरू करना। कास ऐसा होता कि मैं कह सकता कि दोलती कठी करना मेरे लिए आसान रहा है। पर अध्याइन नहीं था। तो इस सवाल के जवाब में मैंने किस तरह शुरू किया। मैं दिन प्रतिजिन के इसाब से अपने विचार प्रगिरिया को बताना चाहता हूँ। बड़े सोदों को खोजना सचमुच असान है। मैं आपसे यह वादा कर सकता हूँ। यह मोटर साइकल बेचने की तरह है। थोड़ी से अभ्यास के बाद आपको इसका पता ही नहीं चलता। जब पैसे की बात आती है तो आप अगर संकल्ब कर लें तो थोड़ी देर डगमगाने के बाद आप संबल जाते हैं। जिन्दगी में एक बार आने वाले करोडों डालर के सोदों को खोजने के लिए हम में financial परतिबा होना जरूरी है। मुझे वरौसा है की हम सभी के भीतर एक financial genius होता है। अगर यह है की हमारी financial genius सोया होता है और उसे जगाने के जरूरत होती है। यह सोया रहता है क्योंकि हमारी संसक्रती ने हमारे बीतरी एसंस का डाल रखे हैं कि पैसे कामो सभी बुराईयों की जड़ है इस संसक्रती ने हमें प्रोफेशन सीखने के लिए तो प्रोथसाइद किया है ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें परंतु हमें यह नहीं सिखाया कि पैसे से किस तरह अपने लिए काम करवाया जाई इसने हमें अपनी financial ऐस भलता के बारे में चिंता नहीं करना सिखाया है जब हमारे काम के दिन खत्म होंगे तो सरकार या हमारी कंपनी हमारी जिम्मेदारी संभाल लेगी परंतु इसके लिए हमारे बच्चों को पैसा चुका ना होगा जो उसी स्कूल सिस्टम से सिख्षित होते हैं संदेश यह है कि कड़ी मेनत करो पैसा कमाओ और इसे खर्च कर दो और अगर हमारे पास पैसा कम हो तो हम हमेशा कर्च तो लई सकते हैं दुर्भगय से पास्चात्य समाज के 90 फिस्दी से ज़्यदा लोग इस सिदांत का पालन करते हैं और इसा केवल इसलिए होता है क्योंकि नोकरी ढूनना और पैसे के लिए काम करना ज़्यदा आसान होता है अगर आप इस बीड में से एक नहीं है तो मैं आपके फाइनिसियल जीनियस को जगाने के लिए नीचे लिए के 10 कदम दे सकता हूँ मैं आपको केवल वही कदम बता रहा हूँ जिस पर मैं चला हूँ अगर आप इस में से कुछ पर चलना चाते हैं तो बहुत अच्छा अगर आप इन पर नहीं चलना चाते तो आप खुद के कदम बना ले आपका financial genius इतना smart होता है कि आप अपनी खुद की सुची बना सकते हैं जब मैं पेरू में था तो 45 वर्स के सोने की खुदाई करने वाले से मैंने पूछा कि उसे इतना बरुसा क्यों है कि उसे सोने की ख़दान मिल जाएगी उसने जवाब दिया सोना तो हर जगए है ज़्यादातर लोगों की आँखें से देख नहीं जवाती और मैं कहुँगा कि यह सच है रियल स्टेट में मैं बाहर जा सकता हूँ और चार या पांच संबावना बरे सोदिक कर सकता हूँ जबकि ओसत व्यक्ति बाहर जाकर खाली हाथ लोट सकता है जबकि हम दोनों एक ही इलाके में जाते हैं इसका कारण यह है कि उन्होंने अपने फाइनेंसियल जीनियस को विक्सित करने के लिए समय नहीं दिया है मैं आपको नीचे दस कदम बता रहा हूँ जो इस वर द्वारा दीगी ताक्तों को विक्सित करने की परकिरिया है यह ऐसी ताक्ते हैं जिनका नियंतरन केवल आप कर सकते हैं नम्बर एक मुझे हकीकत से ज़्यादा बड़ा करण चाहिए आत्मा की शक्ति अगर आप ज़्यादातर लोगों से पूछेंगे कि क्या वे अमीर या हर्थी ग्रूप से सुतंतर होना चाहेंगे तो वे हाँ कहेंगे परन्तु फिर हकीकत हावी हो जाती है यह सडक बहुत लंबी नज़र आती है और इस पर बहुत सी टेकरियां भी दिखती है जिनें पार करना होगा इसकी तुलना में यह ज़्यादा आसान लगता है कि आप पैसे के लिए काम करें और बचे वे पैसे अपने ब्रोकर को दे दें मैं एक बार एक युवा महिला से मिला जिसने अमेरिका की उलमपिक टीम में तैरने के सपने देखी थे हकीकत यह थी कि उसे हर रोज सुबह चार बजे उठना पड़ता था ताकि स्कूल जाने से पहले वह तीन गंटे तक तैर सकी शेनिवार की रात को वह अपने दोस्तों के साथ पार्टी में भी नहीं जाती थी उसे हर एक की तरह पढ़ा ही करके अपने परिक्षा परिणाम पर भी ध्यान देना होता था जब मैंने उससे पूछा कि उसकी अती मानुए मैतव कांख्षा और बलिदान के पीछे क्या कारण है तो उसने यही कहा मैं इसे अपने लिए करती हूँ और उन लोगों के लिए जिन से मैं प्रेम करती हूँ प्रेम ही मुझे सभी बादाओं और बलीदानों के लिए तैयार करता है हम क्या चाहते हैं और हम क्यों नहीं चाहते इनका तालमेल भी एक कारण या लक्षय हो सकता है जब लोग मुझे से पूछते हैं कि अमीर होने की इच्छा के पीछे मेरा कारण क्या था तो यह गहरी बावनात्मक इच्छाओं और अनिच्छाओं का संयोग है मैं कुछ की सुची बताऊंगा पहले तो अपनी अनिच्छाओं की क्योंकि उनी के करण इच्छाओं पैदा होती है मैं सारी जिन्दगी नोकरी नहीं करना चाहता था मैं वहें नहीं चाहता था जो मेरे माता पिता चाहते थे यानि नोकरी की सुर्गशाओं और उपनगर में एक घर मैं एक करमचारी नहीं बने रहना चाहता था मुझे इस बात से बहुत नफरत होती थी कि मेरे डैडी अपने करियर में इतने वेस्त रहते थे कि वे मेरे फुटबाल मैज देखने भी नहीं आपाते थे मेरे डैडी सारी जिन्दगी कड़ी मेनत करते रहे और सरकार ने उनकी मौत पर उनकी कमाई का ज़्यादातर हिसा ले लिया मुझे इस बात से भी नफरत होती थी अपनी मौत के बाद वे अपनी मेनत की कमाई को अपने वारिसों के लिए नहीं छोड़ पाई अमीर लोग ऐसा नहीं करते वे कड़ी मेनत करते हैं और अपने बच्चों के लिए धेर सारा पैसा छोड़ जाती है अब इच्छाओं की बात मैं दुनिया गुमना चाहता हूँ और जिन्दगी को मंचाई तरीके से जीना चाहता हूँ मैं ऐसा अपने जवानी में ही कर लेना चाहता हूँ मैं केवल आजाद होना और अपने समय और अपने जिन्दगी पर नियंतरन करना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि पैसा मेरे लिए काम करें ये मेरे गहरे भावनात्मक कारण है आपके पास क्या कारण है अगर वे परियाप ताकतवर नहीं है तो रास्ते में आगे आने वाली हकीकत आपके कारणों पर हावी हो जाएगी मैंने कई बार पैसा गवाया है और कई बार फिर से शुरू किया है परन्तों कि मेरे पास गहरे भावनात्मक कारण थे इसलिए मैं हर बार उठ खड़ा हुआ और आगे बढ़ चला मैं 40 साल की उमर तक आजाद होना चाहता था परन्तों इसमें मुझे 7 साल ज़्यादा लग गई और मैं आखिर कर 47 साल की उमर में आजाद हो सका और बीच में मुझे कई सीखने वाले अनुबव मिले जैसा मैंने कहा है काश मैं कह सकता कि यह असान था यह बिलकुल असान नहीं था परन्तों यह कठिन भी नहीं था परन्तों बिना दमदार कारण या लक्षे के जिंदगी में हर चीज गठिन होती है अगर आपके पास कोई दमदार कारण नहीं है तो आगे पढ़ने में कोई समझदारी नहीं है इसमें बहुत ज़्यादा मेनत लगेगी नमबर दो मैं हर दिन विकल्प चुनता हूँ विकल्प चुनने की ताकत यह मुख्या कारण होता है कि लोग एक आजाद देश में रहना चाहते हैं हमें चुनने का अधिकार चाहिए आर्थी ग्रूप से जब हमारे हाथ में एक भी डालर आता है तो यह हमारे हाथ में होता है कि हम भवीशे में अमीर गरीब या मद्य ओमरगिया बनने का विकल्प चुने हमारे खर्च करने की आदतें बताती है कि हम कौन है गरीब लोगों की खर्च करने की आदतें गरीबी की होती है बच्पन में मुझे यह फाइदा मिला कि मुझे लगातार मोनोपली खेलना बहुत पसंद था किसी ने मुझे यह नहीं बताया था कि मोनोपली केवल बच्चों के लिए है इसलिए बड़े होने के बाद भी मैं इसे खेलता रहा मेरे पास एक अमीर डेडी भी थे जो मुझे संपत्ती और दाइतव में फर्क को समझाते रहे तो बहुत समय पहले अपने बच्चमन में ही मैंने अमीर बनने का विकल्ब चुना और मैं जानता था कि मुझे केवल इतना ही करना था असलिए संपत्तियों को इकठा करना था मेरे सबसे अच्छे दोस्त माइक को संपत्ती वाला कॉलम विरासत में मिला था परंतों से इसे बनाई रखना सीखना था कई अमीर परिवार अपनी संपत्तियों को अगली पीड़ी में सिर्फ इसलिए खो देते हैं क्योंकि उन संपत्यों की देख रेक करने के लिए किसी को पर्शिक्षन नहीं दिया जाता। ज्यादातर लोग अमीर नहीं बनने का भी खलब चुनते हैं। 90 फिजदी लोगों के लिए अमीर बनना बहुत जंजट का काम है। तो वे इस तरह की काहोतें इजाद कर लेते हैं। पैसे में मेरी कोई रूची नहीं है। या मैं कभी अमीर नहीं बनूँगा। या मुझे चिंता करने के जुरूर नहीं है। अभी तो मैं जवान हूँ। या मेरे पती या मेरी पतनी फाइनेंसियल पैलोगों संभालते हैं या संभालती हैं। इन वक्तवियों के साथ समश्या ये है है कि ये बोलने वाले से दो चीज़ें लूट लेते हैं। एक तो है समय जो आपकी सरवादी केमती संपती है और दूसरी सिक्षा। सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है आप यह वाहना नहीं बना सकते कि आप इस कारण नहीं सीख पाई। परंतो यहे विकल्प हम हर रोग चुनते हैं। यहे विकल्प कि हम अपने समय, अपने पैसे और अपनी सिक्षा के साथ हर दिन क्या करते हैं यही विकल्ब चुनने की ताकत है हम सभी के पास विकल्ब होते हैं मैं अमीर बनने का विकल्ब चुनता हूँ और मैं यहे विकल्ब हर रोज चुनता हूँ पहले सिक्षा में निवेश करें वास्ताव में आपके पास जो इकलोती असली संपती है वह है आपका दिमाग जो आपका सबसे सक्तिशाली अंतर है जैसा मैंने विकल्ब की ताकत के बारे में कहा है कि हम अपने दिमाग में क्या रखते हैं आप सारा दिन M.T.V. देख सकते हैं या गोल्फ मैगजिन पढ़ सकते हैं या सीरे मेक की कलास में जा सकते हैं या फाइनेंशियल प्लानिंग की कलास में जा सकते हैं विकल्ब आप चुनते हैं ज्यादातर लोग बस निवेस खरिचते हैं परन्तो इससे पहले निवेस के बारे में ग्यान हासिल करने के लिए जरा भी पैसा खर्च नहीं करते हैं मेरी एक मित्र है जो एक अमीर मैला है अभी हाली में उसके गर पर चोरी हो गई चोर उसके गर से टीवी और वी सियार ले गई और उसके किताबें जैसी कितैसी छोड़ गई और हम सभी के पास इसी तरह के विकल्प मौजूद होते हैं एक बार फिर दो रादू नबबे फिजदी लोग टीवी सेट खरीगते हैं और केवल दूपिस्दी लोग बिजनस पर पुस्त के या निवेस पर टिप खरीगते हैं और मैं क्या करता हूँ मैं सेमिनार में जाता हूँ मैं एसे सेमिनारों को पसंद करता हूँ जो कम से कम दो दिन लंबे हूँ क्योंकि मैं वीशे में पूरी तरह डूब जाना चाहता हूँ 1903 में मैं टीवी देख रहा था और एक विक्ती मेरे घर आया वहे तीन दिन से सेमिनार का विग्यापन कर रहा था कि किस तरह पैसे ने होते हुए भी रियल इस्टेट खरीदी जा सकती है मैंने 385 डालर खर्च किये और उस सेमिनार के सिक्षा मेरे इतने काम आई कि मैंने उसे कम से कम 20 लाख डालर कम आये होंगे परंतो इस से भी ज़्यादा मैं तो कुण यह है कि इस से मुझे नया जिवन मिला मुझे जिन्दगी वर काम नहीं करना पड़ेगा और इसका कारण होगा वह है एक सेमिनार मैं हर साल कम से कम दो ऐसे सेमिनारों में जाता हूँ मैं ओडियो टेप का भी प्रेमी हूँ कारण मैं उन्हें ततकाल पीछे कर सकता हूँ मैं पीटर दे लिंज के टेप को सुन रहा था और उन्होंने इसा कुछ कहा जिससे मैं पूरी तरह ऐसा मत था हटी और आलोजनात पक्म होने के कारण मैंने रिवाइंड बटन दबा दिया और उस पांस मिनिट के टुकड़े को कम से कम बीस बार सुना शायर इस से भी ज़्यादा बार परंतो अचानक मेरे दिमाग को खुला रखने से मैं समझ गया कि उन्होंनों ये वह बात क्यों कही थी यह जादू की तरह था मुझे इसा लगा कि मैंने हमारे समय के सबसे बड़े निवेसक के दिमाग की एक खिर्की कोल ली थी उसके ग्यान और अनुवों के विराट संसादनों में मुझे बहुत ज़्यादा गहराई और अंतरद्रस्टी मिली इसका परिणाम यह हुआ कि मैं अब भी अपने पुराने तरीके से सोच सकता हूँ और मेरे पास उसी समझ्चा या स्तिति को देखने का पीटर का तरीका भी मुझूद होता है मेरे पास एक विचार होने के बजाए दो विचार होते हैं किसी भी समझ्चा या परवर्ती के विसलेशन का एक और तरीका जिसे जानना बहु मुल्य है आज मैं एक्सर कहता हूँ पीटर लिंच इसे किस तरह करेगा या डोनाल्ड ट्रम्प या वारेन बफे या जार्थ सोरोस मेरे पास उनकी व्रहद मानसिक ताकत तक पहुंचने का रास्ता यही है कि मैं उनकी कही हुई बातों को सुनू या उनकी लिखी हुई बातों को पढ़ू जिद्धी या आलोचनात्मक लोग प्राइक कम आत्म सम्मान करने वाले होते हैं जो खत्रे उठाने से डरते हैं अगर आप कुछ नया सीखते हैं तो अपने सीखे वे ग्यान को पूरी तरह से समझने के लिए आपको कुछ गलतियां भी करने पड़ती है अगर आपने यहां तक पढ़ लिया है तो एक बात तो तैह है कि आप जिद्धी नहीं है जिद्धी लोग बुस्त के कम ही पढ़ते हैं या टेप कम ही खरीदते हैं उन्हें इसकी क्या ज़रूरत है वे ब्रमान के केंदर बिंदू है एसे बहुत से बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं जिनके सामने कोई नया विचार आने पर वे वाद भी वाद करने लगते हैं अगर वह नया विचार उनके सोचने के तरीके से अलग होता है इस परकरण में उनकी तथा कतित बुद्धी उनकी हट दर्मिता के साथ मिलकर अग्यान बन जाती है हम सभी ऐसे लोगों को जानते हैं जो उच्छिक्षित हैं या जो मानते हैं कि वे बहुत स्मार्ट हैं परंतों की बैलेंस सीट एक अलगी तस्विर दिखाती है जो व्यक्ति वास्तों में बुद्धी मान होता है वह नए विचारों का स्वागत करता है क्योंकि नए विचार पहले के विचारों के साथ मिलकर अद्बुत संयोग कर सकते हैं बोलने से ज़दा आप सुनना में तो कुर्ण है अगर यह सहीं नहीं होता तो भगवान ने हमें दो कान और एक मूँ नहीं दिये होते बहुत से लोग अपने मूँ से सोचते हैं और सुनते समय नए विचारों तो था संभावनाओं को समझने की कोसिस ही नहीं करते सवाल पूसने के बज़ाए वे बहस करने लगते है मैं अपनी दोलत के बारे में दिर्क कालिंदरिस्टी रखता हूँ मैं फटा फट अमीर बनने की मानशिक्ता में बरोसा नहीं करता जो ज़्यादातर लाटरी खेलने वालों या कैसे नों के जुआरियों के पास पाई जाती है मैं शेर खरीच सकता हूँ शेर बेच सकता हूँ परन्तु मैं सिक्षा के मामले में दूर कमी विचार रखता हूँ अगर आप एक हावाई जाज उड़ाना चाते हैं तो मैं आपको पहले से सीखने की सला देना चाहूँगा मैं एसे लोगों को देखकर हमेसा स्तब्द रह जाता हूँ जो स्टॉक या रियल एस्टेट खरीते हैं परन्तु अपनी सबसे बड़ी दौलत में बिलकुल निवेस नहीं करते हैं जो उनका दिमाग है केवल एक या दो गर खरीद लेने से आपर रियल एस्टेट के ख्षेतर में विशे सग्या नहीं बन जाते हैं साथ रहने की ताकत सबसे पहले तो मैं यह बता दूँ कि मैं अपने दोस्तों को उनकी अमीरी के इसाफ से नहीं चुनता मेरे ऐसे भी दोस्त हैं जिनोंने गरीबी में जीने की कसम खाईए और ऐसे दोस्त भी हैं जो हर साल करोणों कमाते हैं मुद्दे की बात यह है कि मैं उन सभी से सीखता हूँ और मैं पूरा मन लगा कर उन से सीखने की कोशिस करता हूँ मैं यह मानता हूँ कि मैंने अमीर लोगों की तलास की है परंतो मेरी नजर उनकी दोलत पर नहीं बलकि उनके ग्यान पर थी कई मामलों में ऐसे अमीर लोग मेरे अच्छे दोस्त बन गए जब कि कई बारे ऐसा नहीं हुआ परंतु मैं आपको एक अंतर बताना चाहता हूँ मैंने यह पाया है कि मेरे पैसे वाले दोस्त पैसे के बारे में बात करते है परंतु मेरा यह मतलब नहीं है कि उन्हें पैसे का गमण है वे इस विशे में रुची रखते हैं इसलिए मैं उनसे सीखता हूँ और वे मुझसे मेरे वे दोस्त दो आर्थिक दलदल में पसे हुए हैं वे पैसे वे वे वसाई या निवेस के बारे में बात करना पसंद नहीं करते उनकी नजर में इसा करना मुर्कता पुन या बेमानी होता है इसलिए मैं अपने गरीब दोस्तों से यह सीखता हूँ कि मुझे क्या नहीं करना चाहिए मेरे कई दोस्त हैं जिन्हों ने अपनी छोटी सी जिन्दगी में अर्पों डालर कमाई है उन में से तीन ने एक ही अनुबो बताया उनके गरीब दोस्त उनसे यह पूसने कभी नहीं आई कि उन्होंने ऐसा किस तरह किया है परंतु वे उनसे दो में से एक चीज या दोनों ही चीजों के बारे में मदद मांगने आई पहला कर्ज और दूसरा नोकरी चेतावनी गरीब या डरेवे लोगों की मत सुनिये मेरे कई गरीब दोस्त हैं जिनसे मैं प्रेम भी करता हूँ परंतु वे जिन्दगी में डरे हुए मुरूए है जब पैसे की बात आती है खास कर निवेस की तो उनकी नजरों में आसमान हमेशा गिरने वाला होता है वे आपको हमेशा यह बता सकते हैं कि कोई चीज क्यों कामियाब नहीं होगी समझ्चा यह है कि लोग उनकी बात सुनते है और जो लोग इन रसावादी विचारों को आँख मूंद कर मान लेते हैं वे भी छोटे मुर्गे बन जाते हैं जैसे एक पुरानी कहावता है एक जैसे विचार वाले लोगों में सहमती होती है अगर आप CNBC देखते हैं जो निवेस की सुचना देने वाली सोने की ख़दान है तो आपके पास अक्सर तथा कतित विचे सग्यों का एक पैनल होता है एक विचे सग्यों यह कहेगा कि बाजार दरा सही होने वाला है और दूसरा यह कहेगा कि बाजार में उठाओ आने वाला है अगर आप स्मार्ट हैं तो आप दोनों की बात सुनेगी आपके दिमाग को खुला रखिए क्योंकि दोनों के पास अपने अपने तरक हैं दुर्भग्या से ज़्यादा तर गरीब लोग चोटे मुर्गे की बात सुनते हैं मेरे बहुत से करीबी मित्र हैं सोदे या निवेश से रोकने के लिए अपने तरक देते हैं कुछ सालों पहले मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि वह इसलिए रोमान चित था क्योंकि उसे अपनी जमापुंजी पर 6 फिजदी ब्याज वाला बोन्ड मिल गया था मैंने उसे बताया कि मैं सरकार से 16 फिजदी ब्याज कमा रहा हूँ अगले ही दिन उसने मुझे एक लेख वेश दिया जिसमें यह लिखा था कि मेरा निवेश क्यों खतरनाक था मैं सालों से 16 फिजदी ब्याज कमा रहा हूँ और वह अब भी 26 पर 30 ब्याज ही ले रहा है मैं तो यह कहूँगा कि दोलत बनाने में सबसे कटिन चीज यह है कि आप अपने प्रतिमांदार रहें और भीड के साथ चलने की इच्छा ने रखें बाजार में आम तोर पर भीड सबसे बाद में आती है और इसलिए हलाल हो जाती है अगर मुख्य परस्पर किसी बड़े सोदे की खबर चपी है तो ज्यादा तर मामलों में बहुत देर हो चुकी है किसी नए सोदे की तलास करिये जैसा हम तैरने वालों से कहा करते हैं हमेज़ा एक और लहर आती है जो लोग जल्दबाजी करते हैं और किसी लहर पर देर से पहुंचते हैं वे एकसर धराशाई हो जाते हैं स्मार्ट निवेसक बाजार की टाइमिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं अगर एक लहर चली गई है तो वे अगली लहर की खोज करते हैं और खुद को पोजिशन में कर लेते हैं ज्यादातर लोगों के लिए यह मुश्किल इसलिए होता है क्योंकि जो लोगप्रिया नहीं है वह खरीदना उनके लिए डरावना होता है डरपोग निवेसक उस भेड के जुंड की तरह होते हैं जो भीड के साथ ही चलते हैं या उनकी लालच उन्हें उस समय अंदर लाता है जब समझदार निवेसक मुनाफ़ा कमा कर बाहर जा चुके हैं समझदार निवेसक उस समय शेयर खरीदते हैं जब यह लोगप्रिया नहीं होता वे जानते हैं कि वे खरीदते समय मुनाफ़ा कमाते हैं बेशते समय नहीं, वे धीरत से इंतजार करते हैं, जैसा मैंने कहा, वे मार्केट की टाइमिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं, किसी तैरने वाले की तरह हैं, वे भी अगली बड़ी लेहर के लिए खुद को पोजिशन कर लेते हैं, यह इंसाइडर ट्रेडिंग या इसे कितनी दूरी पर हैं, अंदरुनी जानकरी रखने वाले हमीर दोस्तों को बनाई रखने का एक कारण यह भी होता है, क्योंकि पैसा यहीं बनाया जाता है, यह सूचना के अधार पर बनाया जाता है, आप अगले उच्छाल के बारे में जान लेते हैं, प्रवेस कर लेत आप उतने ही कम खत्रे में उतना ही जदा लाब कमाँ पाएंगे, दोस्त इसलिए होते हैं और यही फाइनेंशिल बुद्धी है, नमबर चार, किसी फार्मूले के विशे सग्या बन जाईए और फिर एक और नया फार्मूला सीख लेजिए, जल्दी सीखने की ताकत, ब्रे हम में से ज़्यादातर लोगों ने यह कावत सुनी है, आप वह हैं जो आप खाते हैं, मैं इसी कावत को दूसरी तरह से कहना चाहूँगा, मैं कहता हूँ आप वह बनते हैं जो आप पढ़ते हैं, दूसरे सब्दों में, आप साउधान रहें कि आप क्या पढ़ रहे हैं, या क्या सीख रहे हैं क्योंकि आपका दिमाग इतना ज्यादा तकतवर है कि आप जिस चीज़ के बारे में सीखेंगे आप वही बन जाएंगे उधारन के तोर पर अगर आप कुकिंग सीखते हैं तो आप कुक बन जाते हैं अगर आप कुक नहीं बनना चाहते हैं तो आपको को प्रिशे को सावदाने से चुनें जब पैसे की बात आती है तो ज्यादातर लोगों के पास वही एक मुल्बूत फर्मूला होता है जो उन्हें स्कूल में सिखाया जाता था और वह फर्मूला है पैसे के लिए काम करो संसार में सबसे ज़दा लोग प्रिया फर्मूला यही है इसके कारण हर दिन करोडों लोग सूबए उठते हैं और पैसे कमाते हैं बिल चुकाते हैं चेक बूक को बैलेंस करते हैं कुछ म्योचल फंड करीद लेते हैं और फिर से काम पर चले जाते हैं यही उनका मूलबूत फार्मूला या नुसका है अगर आप जो कर रहे हैं उससे आप ठक गई हैं या परेप नहीं कमा रहे हैं तो आपको अपने पैसे बनाने के फार्मूले को बदल लेना चाहिए बहुत समय पहले जब मैं 26 साल का था मैंने सब्तांत की एकक्षा में भाग लिया जिसका सिर्शक था किस तरह रियल स्टेट फॉर क्लोजर्स को खरीदें मैंने एक फार्मूला सीख लिया अगला कदम था अपने सीखे हुए सी दांत को असली जीवन में आजमाना यहां पर ज़्यादातर लोग रुक जाते हैं तीन सालों तक जब मैं जेरक्स के लिए काम कर रहा था मैं खाली समय में फॉर क्लोजर्स को खरीदने की कलाक में पारंगत होने की कोशिस कर रहा था मैंने उस फार्मूले से कई करोड डलर बनाए है परंटो आज यह बहुत धिमा फार्मूला है और फिर भी बहुत से लोग इसका प्रियोग कर रही है एक बार मैं उस फार्मूले का विसे सग्या बन गया तो मैं नए फार्मूले की खोज करने लगा कई कक्षाओं में मुझे कोई नई जानकरी सीधे रूप से नहीं मिली परंटो मैंने हमसा कुछ ना कुछ नया जरूर सिखा मैंने इसी बहुत सी कक्षाओं में भाग लिया है जो केवल डेरिवेटिव सोधे बाजों के लिए आयोजित की गई थी और वस्तों के आप्शन सोधे बाजों के लिए तथा अराजक बाजियों के लिए युजत कक्षाओं में भी मैं गया हूँ मैं अपने दाइरे से पूरी तरह बाहर पहुंच गया था और एक ऐसे कमरे में था जहां परमाणों भोती की और स्पेस साइंस की विसेसग्यों की भीड थी परंदों मैंने वहां बहुत कुछ सीखा जिससे मेरा स्टोक और रियल इस्टेट निवेस ज़्यादा अर्थपूर्ण और फाइदे मन बन गया ज़्यादा तर जूनियर कालेजों और समुदाई कालेजों में फाइनेंशियल प्लानिंग या पारंपरिक निवेस को खरीदने के तरीकों पर कक्षाई आयोजित की जाती है सुरुआत करने के लिए बहुत अच्छी जगह है तो मैं हमेशा एक ज़्यादा तेज़ फार्मूले की खोश करता रहता हूँ इसी कारण नियमत रूप से मैं एक दिन में जितना कमा लेता हूँ उतना कमाने में कई लोगों की पूरी जिन्दगी लग जाती है एक और बात आज की तेज़ी से बदल रही दुनिया में आप कितना जानते हैं यह ज़्यादा मैतपूर्ण नहीं रह गया है क्योंकि प्राई आज आज आप जितना जानते हैं वह पुराना हो चुगा है मैतपूर्ण यह है कि आप कितनी तेजी से सीखते हैं यह कला अनमोल है ज़्यादा तेज फार्मूले डूनने में यह बहुत काम आती है पैसे के लिए कड़ी मेनत करना एक पुराना फार्मूला है जो गुफा मानों के जमाने से पैदा हुआ था नमबर पांस खुद को सबसे पहले वेतन दे खुद पर अनुसासन की ताकत अगर आप खुद पर काबू नहीं रख पाते तो अमीर बनने की कोशिश भी ने करें आपको इससे पहले मरीन काप्स या किसी धार्मिक संस्ता में जाना चाहिए ताकि आपको खुद पर काबू रखना आ जाए इस बात का कोई मतलब नहीं है कि निवेश करें पैसा कमाएं और उसे फूंक दें खुद पर अनुसासन की कमी के कारण ही करोडों डालर की लाटरी जीतने वाले लोग जल्दी दिवालिया हो जाते हैं यह खुद पर अनुसासन की कमी ही है जिससे तनक्वा बढ़ने पर लोग ततकाल बाजार जाकर नई कार खरीद लेते हैं या विदेश यात्रा पर निकल जाते हैं यह कहना कठिन है कि दस कदमों में कौन सा सबसे ज़ादा मैत्वपून है परन्तो सभी कदमों में से इस कदम की विशे सग्यता सबसे कठिन है अगर यह आप में पहले से ही मुझूद ने हो मैं तो यहे भी कहना चाहूंगा कि खुद पर अनुसासन की कमी ही वह सबसे बड़ा कारण है जो लोगों को तीन समुदायों में बांटता है अमीर, गरीब और मद्यमवरग सीधे तरीके से कहें सीधे तरीके से कहें कि जिन लोगों में आतम विस्वास कम होता है और जो फाइनेंसियल दबाओं को ज़्यादा सहन नहीं कर पाते वे कभी अमीर नहीं बन सकते और कभी नहीं का मतलब होता है कभी नहीं जैसा मैंने पहले बताया था मैंने अपने अमीर डईडी से यह सबक सीखा था कि दुनिया आपको इदर उदर तकेलेगी दुनिया लोगों को इदर उदर तकेलती है तो इसलिए नहीं क्योंकि बाकी लोग गुंडे होते हैं बल्कि इसलिए कि आप में आंतरिक नियंदरन और अनुसासन की कमी होती है। जिन लोगों में आंतरिक सेंसक्ती की कमी होती है, वे एकसर उन लोगों के शिकार हो जाते हैं, जिन में आतम अनुसासन होता है। मैं जिन व्यवसाई कक्षाओं में पढ़ाता हूँ, वहां मैं लोगों को लगातार यह है याद दिलाता हूँ, कि वे अपने सामान या सेवा पर अपना ध्यान के अंदरित ने करें, बलकि मैनेजमेंट की कला पर अपना ध्यान के अंदरित करें, अपना खुद का का मैंनेजमेंट मैं यह कहूंगा कि ये तीनों दक्सताइं के वल व्यावसाई शुरू करने वालों के लिए ही नहीं बलकि सभी काम करने वालों के लिए हैं ये तीनों आपके जीवन सहले में में तपून भूमिकाने बाती है फ्यक्ति के रूप में परिवार के सदस्य के रूप में व्यवसाई में किसी दार्मिक संग्ठन में शहर या देश में ये सवी दक्सताइं आत्मा नस्वासन को साधने से बढ़ जाती है मैं खुद को सबसे पहले बुक्तान करें सिद्धान को हलकेपन से नहीं लेता जार्ज कलासे इनकी पुस्तक दरीचेस्ट मैन इन बेविलोन में खुद को सबसे पहले बुक्तान करें का वक्तव्य सबसे पहले आया है इस पुस्तक की करोडों पर तियां विक चुकी है हालांकि करोडों लोग जबरदस जुमले को दोराते हैं पर बहुत कम लोग इस चला का पालन करते हैं जैसा मैंने कहा है financials अक्षर था अक्षर पढ़ने की योगता देती है और अंक कहानी बता देते हैं किसी व्यक्टिक के इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस इट देखकर मैं तत्काल यह देख सकता हूँ कि जो लोग खुद को सबसे पहले बुगतान करें किसी दान्त का राग अलापते रहते हैं वे दर असल इसका कितना पालन करते हैं एक चित्र हजार सब्दों के बराबर होता है तो एक बार फिर हम एसे लोगों के फाइनेंसियल स्टेटमेंट की तुल ना करें जो खुद को सबसे पहले बुगतान करते हैं और जो एसान नहीं करते हैं चित्रों का अध्यन कीजिए और देखिए किया आप कुछ अंतर पकड़ सकते हैं इसके लिए कैस्पलो की समझ जरूरी है जिससे कहानी बताई जाती है ज्यादातर लोग अंक देखते हैं और कहानी को अंदेखा कर देते हैं अगर आप सचमस कैस्पलो की ताकत समझना शुरू कर देते हैं तो आपको जल्द ही यह पता चल जाएगा कि अगले चित्र में कहां गड़वड़ी है और 90 फिस्दी लोग क्यों जिन्दी वर कड़ी मेनत करते रहते हैं और इसके बाद उन्हें सोसल सिक्योरिटी जैसी सरकारी मदद की जुरूर क्यों होती है क्या आप इसे देख सकते हैं यह चित्रूस व्यक्ति के काम को दरसाता है जो खुद का बुगतान सबसे पहले करता है हर महीने अपने मासिक खर्चों का बुगतान करने से पहले वे अपने संपति वाले कालम में पैसा डालते हैं हलांकि करोडों लोगों ने क्लासेन की पुस्तक पड़ी है और खुद को सबसे पहले बुगतान करें का सिदान समझा परंतो हकीकत में वे खुद को सबसे आखिर में बुगतान करते हैं अब मैं आप मैंसे उन लोगों की चेक पुकार सुन सकता हूँ जो अपने बिल्स का बुगतान सबसे पहले करने में गंबीरता पूर विस्वास करते हैं और मैं यहे भी सुन सकता हूँ कि सभी जिम्मेदार लोग अपने बिल्स समय पर चुकाते हैं मैं यहे नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदार हो जाएं यह आपने बिल्स का बुकतान ने करें मैं सिर्फ यहे कहता हूँ कि आप वही करें जो यहे उस तक आपको सिखाती है यानि खुद को सबसे पहले पैसा दें और पिछला चितर इसी सिदान्द का सही लेखांकन चितर है जबकि बाद में आने वाला चितर पूरी तरह से गलत है मेरी पतनी और मेरे पास कई बुक कीपर्स, अकाउंटेंट्स और बेंकर हैं जिने शुरू में इस खुद को सबसे पहले पैसा देंसी दान्द से बहुत समश्या होती थी इसका कारण यह है कि यह फाइनेंसियल प्रोस्पेस्नल भी दरसल वही करते हैं जो कि जन्ता करती है यानि वे भी खुद को सबसे आखिर में पैसा देते हैं वे बाकी लोगों को सबसे पहले पैसा देते हैं मेरे जिवन में इसे महीने भी आई हैं जब किनी कारणों से मेरा कैस्पलो मेरे बिल्स से काफी कम रहा है फिर भी मैंने खुद को ही सबसे पहले पैसे दिये मेरे अकाउंटेंट और बुक की पर चीखने लगे वे आपके पीछे पढ़ जाएंगे आपको जेल भी हो सकती है आप अपनी क्रेडिट रेटिंग बिगार देंगे वे लोग बिजली कार देंगे मैंने फिर भी सबसे पहले खुद को ही पैसा दिया क्योंकि दे रिचेस्ट मैन इन बेविलोन की कहानी इसी बारे में है खुद पर अनुसासन की ताकत और आंत्रिक सेहन सकती के बारे में इसे बोलचाल की बासा में गुर्दा भी कहते हैं जैसा मेरे अमीर डैडी ने नोकरी के पहले मा में मुझे बताया था कि जयदातर लोग दुनिया की ठोकरे सेहन करते रहते हैं पैसे वसोलने वाला आता है और आप या तो पैसे चुकाऊ लगना तो आप उसे पैसे दे देते हैं और खुद को पैसे नहीं देते हैं एक सेल्स कलर कहता है आप इसे अपने कार्ड चार्ज में डाल दे आपका रियल इस्टेट एजेंट आपसे कहता है आगे चले वड़ो घर खरीदने पर सरकार आपको टेक्स में छूट देती है पूरी पूस्तक दरसल इसी बारे में है आप में धारा के विरुद जाने का और अमीर बनने का गुर्दा होना चाहिए हो सकता है कि आप कमजोर ने हो परन्तु जब पैसे की बात आती है तो कई लोगों का होसला पस्त होने लगता है मैं यह नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदारन बने मुझे पर ज़्यादा करज नहीं है और एसा इसलिए है क्योंकि मैं खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ मैं अपनी आए को कम से कम इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं इसे सरकार को नहीं देना चाहता इसलिए आप में से जिन लोगों ने The Secret of the Rich नाम का वीडियो देखा है उन्हें मैं यह है बता दूँ कि मेरी आए नेवादा के कार्परेशन के जरीए मेरे संपती वाले कॉलम से आती है अगर मैं पैसे के लिए काम करता तो सरकार इसे ले लेती क्योंकि मैं अपने बिल्स का वुगतान सबसे आखिर में करता हूँ परन्तु मुझ में इतनी आर्थिक समझ है कि मैं किसी मुश्किल में नहीं करता हूँ मैं कंजुमर कर्ज को पसंद नहीं करता हूँ मेरे पास इतने दाइतो है जो 99 फिजदी लोगों से ज्यादा है परन्तु उनका बुगतान मैं नहीं करता बलकि दूसरे लोग मेरे देंदारियों को चुकाते है वे मेरे किराईदार कहलाते है तो खुद को पैसा देने का पहला नियम यह है कभी कर्ज में मत फसो हलांकि मैं अपने बिल्स का बुगतान सबसे आखिर में करता हूँ परन्तु मैं के और कुछ मैं तवहिन बिली बचा कर रखता हूँ दूसरी बात यह है कि जब भी मेरे पास पैसा कम होता है तब भी मैं खुद को ही सबसे पहले पैसे देता हूँ मैं कर्ज देने वालों और सरकार को चीखने देता हूँ जब वे कठोर होते हैं तो मुझे अच्छा लगता है क्यों? क्योंकि ये लोग मुझे पर एक ऐसान कर रही है वे मुझे प्रेदित कर रही है कि मैं जाओं और ज़्यादा पैसा कम हो तो मैं खुद को सबसे पहले पैसा देता हूँ उस पैसे को निवेस करता हूँ और कर्ज देने वालों को चीखने देता हूँ मैं वैसे आम तोर पर उन्हें सही समय पर भुगतान कर देता हूँ मेरी पतनी और मेरी साख बहुत अच्छी है हम केवल दवाव में नहीं आते हैं और कर्ज उतारने के लिए अपनी बच्छत को इस्तेमाल नहीं करते नहीं उनके लिए अपने स्टोक को बिशते हैं इसमें बहुत ज़्यादा समझदारी नहीं है तो जवाव यह है नमबर एक एसे बड़े कर्ज में ने फसे जिसका बुगतान आपको करना हो अपने खर्चों को सीमित रखें अपने संपती को बनाई अपने संपती को सबसे पहले बनाई फिर बड़ा घर या शांदार कार खरी दें चुहा दोड़ में फसे रहने में समझदारी नहीं है नमबर दो जब आपके बास पैसा कम हो तो दवाव को बढ़ने दें और अपनी बचत या निवेस को खर्चने करें उस दवाव को अपनी फाइनेंसियल परतिबा को प्रेरित करने के लिए इस्तेमाल करें ताकि आप ज़्यादा पैसा कमाने और अपने बिल्स का बुगदान करने के नई तरीकों के बारे में सोच सकें इस से ज़्यादा पैसा कमाने के आपकी योगधा भी बढ़ेगी और आपकी फाइनेंसियल बुद्धी भी ज़्यादा विक्सित होगी मैं कई बार फाइनेंसियल बट्टी में तपा हूँ और मैंने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके ज़्यादा आमदनी हासिल की है और यह ध्यान रखा है कि मेरे संपत्ति वाले कालम को कोई नुकसान नहीं पहुंचे मेरा भुक की पर चीखने लगा और बचाओ के लिए छुप गया परंतु मैं उस तरह का सिफाई था जो किले की रक्षा के लिए लड़ रहा था गरीब लोगों की आद्टे में गरीब होती है एक आम बुरी आदत है बचत में से पैसे निकाल लेना अमीर लोग चानते हैं कि बचत को ज़्यादा धन कमाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ने की बिलों का भुक्तान करने के लिए मैं जानता हूं कि ये कठोर जान पड़ता है परंतु जैसा मैंने कहा अगर आप अंदर से कठोर नहीं है तो दुनिया को इदर से उदर दखे लेगी अगर आप आर्थिक दबाव पसंद नहीं करते हों तो एक ऐसा फार्मूला कोज ले जो आपके लिए कारगर सावित हो एक अच्छा फार्मूला यह होगा कि खर्च कम किया जाए पैसे को बैंक में रखा जाए ज्यादा इंकम टेक्स चुकाया जाए सुरक्षित म्यूचल फंड खरीदे जाए और ओसत बने रहने की कसम खाई जाए परंतु यह है खुद को सबसे पहले बुगतान करें कि इसी दान्त का उलंगन करता है यह नियुम आतम बलेदान या आर्थिक सन्यास को प्रोटसाइट नहीं करता है इसका मतलब यह नहीं है कि खुद को सबसे पहले पैसे देने के बाद बुखे मरो जिन्दगी मोजमस्ती के लिए है अगर आप अपने फाइनेंसियल परतिवा को जागरत कर लेंगे तो आपके पास जीवन के सभी सुक हो सकते हैं आप अमेर बन सकते हैं और बिल चुका सकते हैं और इस प्रकिरिया में अच्छे जिन्दगी जी भी सकते हैं और यही फाइनेंसियल पुद्धी कहलाती है नमबर छे अपने ब्रोकर को अच्छा पैसा दें अच्छी सला की शक्ती मैं एकसर देखता हूँ कि लोग अपने गर के सामने एक पट्टी टांग देते हैं मालिक बेचना चाता है या मैं टीवी पर देखता हूँ कि कई लोग डिसकाउंट ब्रोकर होने का दावा करते हैं मेरे अमीर टेडी ने मुझे इसका उल्टा सिखाया है वे इस बात में बरोसा करते थे कि प्रोफेशनल्स को अच्छा बुगतान किया जाई और मैंने भी उसी सिदान्द को अपनाया है आज मेरे पास महेंगे वकील अकाउंटेंट्स रियल इस्टेट ब्रोकर और स्टोक ब्रोकर हैं क्यों? क्योंकि अगर और मेरा सच्पुज मानना है अगर लोग प्रोफेशनल्स हैं तो उनकी सेवाँ से आपको पैसा मिलना चाहिए और वे जितना ज़्यादा पैसा कमाएंगे आप भी उतना ही ज़्यादा पैसा कमाएंगे हम सुचना के युग में रहे रहे हैं सुचना बेश कीमती है एक अच्छा ब्रोकर आपको सुचना तो देगा ही आपको सिक्षित करने के लिए समय भी देगा मेरे पास कई ब्रोकर हैं जो मेरे लिए यह करने के इच्छुक है कुछ ने मुझे तब्सिक आया है जब मेरे पास बहुत कम पैसा था या बिल्कुल भी पैसा नहीं था और मैं आज भी उनके साथ हूँ मैं ब्रोकर को जितना पैसा देता हूँ वह है मेरे द्वारा उसकी सूजना से कमाए गई धन का बहुत चोटा इससा होता है मैं इसे पसंद करता हूँ जब मेरा रियल इस्टेट ब्रोकर या स्टोक ब्रोकर बहुत पैसा अब कमाता है क्योंकि इसका आम तोर पर यह मतलब होता है कि मैंने भी बहुत सा पैसा कमाया है एक अच्छा ब्रोकर मुझे पैसे कमाने के जानकारी देने के अलावा मेरा समय भी बचाता है जैसे उस समय जब मैंने खाली समीन के टुकडे को 9000 डालर में खरीदा और ततकाल इसे 25000 डालर में बेच दिया ताकि मैं अपने लिए जल्दी से कार खरीच सकूँ ब्रोकर आपके लिए बाजार की आँख और कान है वे हर रोज वहां होते हैं और इसलिए मेरी वहां कोई जरूरत नहीं होती मैं इसके बजाए गोल्फ खेल सकता हूँ इसके अलवा जो लोग खुद ही अपना घर बेचते हैं उनके लिए खुद के समय की कोई खास कीमत नहीं होती मैं कुछ पैसे बचाने के चक्कर में अपना समय क्यों खराब करूँ जबकि इस समय को मैं ज़्यादा पैसा कमाने या अपने अंतरंग लोगों के साथ बिताने में इस्तेमाल कर सकता हूँ मुझे यह बहुत मज़ेतार लगता है कि इस से ज़्यादा गरीब और मद्य उमर गया लोग रेस्तरों में खराब सर्विस के बवज़ूद पंदरा से बीस फिजदी टिप देते हैं और ब्रोकर को तीन से साथ फिजदी देने में अनकानी और शिकायत करते हैं वे खर्च वाले कालम के लोगों को टिप देते हैं और संपति वाले कालम के लोगों को टिप देने से कतराते हैं यह आर्थिक समझदारी नहीं है सभी ब्रोकर एक जैसे नहीं होते दुर्भग्य से ज्यादातर ब्रोकर सेल्जमेन होते हैं मैं तो यह कहूँगा कि रियल इस्टेट के सेल्जमेन सबसे बुरे होते हैं परंतो उनके पास खुद बहुत कम या बिल्कुल भी रियल इस्टेट नहीं होता घर बेचने वाले ब्रोकर और निवेस बेचने वाले ब्रोकर में बहुत बढ़ांतर होता है और यह स्टोक, बोंड, म्यूचल फंड और बीमा ब्रोकर के बारे में भी सही है जो खुद को फाइनेंसियल प्लानर कहते हैं परी कथा की ही तरह, आप एक राजगमार खोजने के लिए बहुत से मेंड़कों को चूमते हैं पुरानी कहावत को याद कीजिए अगर आपको एनसाइकलोपीडिया की जुरूरत हो तो एनसाइकलोपीडिया बेचने वाले से मत पूछिए जब मैं किसी प्रोफेशनल का इंट्रिव लेता हूँ तो मैं पहले यह पता करता हूँ कि उसके पास खुद कितने विक्तिकित प्रोपरटी या स्टोक है और वह कितने परतिसर टेक्स दे रहा है मैं अपने टेक्स अटारने और अकाउंटेंट के बारे में भी यही करता हूँ मेरे पास एक अकाउंटेंट है जो अपने काम से काम रखती है उसका पिसा हालांकि अकाउंटिंग है परन्तो उसका काम रियल स्टेट में है मेरे पास एक अकाउंटेंट था जो एक छोटा बिजनस अकाउंटेंट था परन्तो उसके पास रियल इस्टेट नहीं था मैंने अकाउंटेंट बदल लिया क्योंकि हम एक ही बिजनस से प्रेम नहीं करते थे एसा ब्रोकर खोजी है जो आपके सर्वसरेश्टितों को ध्यान में रखता हो कई ब्रोकर आपको सिक्षित करने के लिए समय निकाल लेंगे और वे आपके द्वारा खोजीगी सर्वसरेश्ट समपति साबित हो सकते हैं बस उदार रहिए और वे भी आपके परती उदार रहेंगे अगर आप उनके कमिशन में कटोती करने के बारे में ही सोचते रहेंगे तो वे आपके आसपास क्यों रहना चाहेंगे यह विशुद और आसान सा तरक है जैसा मैंने पहले कहा था management की दख्षताओं में से एक लोगों का management है कई लोग के वले से लोगों को manage कर पाते हैं जो उन से कम smart हो और जिन पर उनकी सप्था हो जैसे किसी office में अदीनस्ट कोई दोयम दरजे के manager's, दोयम दरजे के manager's ही बने रहींगे और उन्हें कभी तरक्की नहीं मिल पाएगी क्योंकि वे यह हैं तो जानते हैं कि नीचे वालों के साथ कैसे काम किया जाता है परंतु वे यह नहीं जानते कि उपर वालों के साथ कैसे काम किया जाई असली दक्सता है किसी दक्निकिक छेतर में अपने से स्रेश्ट और ज्यादा स्मार्ट लोगों को मैनेज करना और उन्हें अच्छे पैसे देना इसलिए कंपनियों में बॉर्ड आफ डारेक्टर होता है आपके पास भी होना चाहिए और यह है फाइनेंसियल समझदारी है नमबर साथ इंडियन दाता बनिये यह बिना कुछ दिये पाने की ताकत है जब अमेरिका में गोरे लोग गए तो उन्हें अमेरिकी इंडियन्स की परंप्रिक संसक्रती से जटका लगा उधारन के तोर पर अगर किसे गोरे व्यक्ति को ठंड लगती थी तो इंडियन उन्हें कंबल दे देते थे स्वेत परवासी इसे उपहार समझ लेते थे और जब इंडियन कंबल वापस मांगता था तो उन्हें बहुत बुरा लगता था इंडियन को भी बुरा लगता था जब उन्हें यह पता चलता था कि स्वेट प्रवासी कंबल वापिस नहीं करना चाते थे इस तरह इंडियन दाता वाक्यांस पैदा हुआ एक छोटी सी सांस्कृतिक ना समझी के कारण संपत्ति के कोलम कि दुनिया में इंडियन सदाता बनना दोलत के लिए बहुत जुरूरी है परिशकर्ट निवेस्ट का पहला सवाल यह होता है मेरा पैसा मुझे कितनी जल्दी वापिस मिल जाएगा वे यह भी जानना चाते हैं कि उन्हें मुफ्त में क्या मिल रहा है इसलिए निवेस्ट पर वापसी इतनी मेहतपून है उदारन के तोर पर मुझे एक छोटा रियल एस्टेट मिला जो मेरे घर से थोड़ी ही दूरी पर था बैंक साथ हजार डॉलर चाहती थी और मैंने पचास हजार डॉलर की बुली लगाई जो उन्होंने सिर्फ इसलिए स्विकार कर ली क्योंकि बुली के साथ पचास जार डॉलर का चेक भी लगाई था उन्होंने यह महसूस किया कि मैं गंबीर था ज्यादातर निवेसक यह कहेंगे कि क्या आप अपना बहुत सा पैसा पसा नहीं रहे हैं क्या इस पर लोन लेना ज्यादा बेतर नहीं हो तका इसका जवाब है इस मामले में बिलकुल नहीं मेरे निवेस कंपनी जाड़े के मैंनों में इसे वेकेशन रेटल के रूप में इस्तेमाल करती है जब परवासी पक्षी एरेजोना से आते हैं और इसे चार मैंनों के लिए डाह जार डॉलर किराए पर दे रेती है बाकी के आठ मेंनों में इसका किराया केवल एक अजार डालर होता है मेरा पैसा लगवग तीन सालों में वापिस आ गया था अब मैं इस अंपती का मालिक हूँ जो हर मेंने मेरी आमदनी बढ़ाती रहती है यही स्टोक के बारे में किया जाता है प्राइब मेरा बरोकर मुझे सला देता है कि मैं किस कंपनी के स्टोक में काफी पैसा लगाँ क्योंकि उसके विचार से याए कंपनी को इसा कदम उठाने वाली है जिससे उसके शेर में तेजी आ जाएगी और कोई नया सामान बाजार में लाने वाली है मैं अपने पैसे को एक अपते से लेकर एक महीने तक लगाए रखता हूँ जब शेयर की किम्ते बढ़ती है फिर मैं अपनी मूल दनराशी को निकाल लेता हूँ और बाजार के उतार चड़ाओं से बेफिकर हो जाता हूँ क्योंकि मूल रखाँ वापस आ चुकी है और दूसरी संपते पर काम करने के लिए तयार है इस तरह मेरा पैसा जाता है और फिर वाहर आ जाता है और मैं एक ऐसी संपती का मालिक बन जाता हूँ जो एक तरह से मुझे मुझे मुफ्त में मिलती है यह सच है कि मैंने कई मुखों पर पैसा खोया भी है परन्तु मैं इतने ही पैसों से खेल खेलता हूँ जितने का नुक्सान मैं सहन कर सकता हूँ मैं यह कहूंगा कि ओसर दस निवेसों पर कुझे दो या तीन में बहुत वाइदा होता है जबकि पांच या च्छे में कोई लावानी नहीं होती मैं दो या तीन में गाटा भी खाता हूँ परन्तु मैं अपने नुक्सान को उसी पैसे तक्सियमी तरक कर लेता हूँ जो मेरे पास उस समय होते हैं जो लोग जो खिम से नफरत करते हैं वे अपने पैसे को बैंक में रख लेते हैं और दिरक्काल में उनकी बच्छत कुछ नहीं से बेहतर ही होती है परन्तु आपको अपना पैसा वापिस निकालने में बहुत लंबा समय लग जाता है और ज्यादातर मामलों में तो आपको इसके साथ कुछ भी मुफ्त नहीं मिलता पहले तो वे टोस्टर दिया करते थे परन्तु आज का लेसा बीरेल ही होता है मेरे हर निवेस पर एक नए एक चीज मुफ्त होनी चाहिए एक छोटा रियल एस्टेट एक मीनी स्टोरेज खाली जमीन का टुकड़ा घर स्टोक शेयर्स या आफिस बिल्डिंग और जोखिम भी सीमित होना चाहिए इस विशे पर इतनी ज़्यदा पुस्त की लिखी जा चुकी है कि मैं इसे नहीं जाना चाहूँगा मैकडोनाल्स के मसूर रेक रोक हैंबर्ग फरंचाईजी इसलिए नहीं बेचते थे क्योंकि उन्हें हैंबर्ग से प्यार था बलकि इसलिए क्योंकि उन्हें उस फ्रेंचाईजी के साथ आने वाला रियल इस्टेट मुफ्ट में मिलता था तो समझदार निवेशकों को ब्याज की दर से ज़्यादा चीजों का ध्यान रखना चाहिए आपका पैसा वापिस मिल जाए और आपके पास क्या समपत्य आती है यह भी मैतब्गून है यह फाइनेंसिल समझदारी है नमबर आठ समपत्य से विलासिता की चीज़ें खरीदी जाती है केंदरित करने की शक्ति मेरे एक दोस्त का बेटा बहुत खर्चिला था और एसा लगता था जैसे उसकी जेब में छेद हो गई हूँ 16 साल की उमर में सववाविक रूप से उसे अपनी कार चाहिए थी बहाना यह था सभी दोस्तों के मम्मी डैडी ने अपने बच्चों के लिए कार खरीदी है यह लड़का अपनी बचत में से पैसे निकाल कर नगत कार खरीदना चाहता था एसे समय में उसकी डैडी ने मुझसे सला मांगी आप क्या सोचते हैं कि मुझे उसे इसा करने देना चाहिए या मैं भी दूसरे पिताओं की तरह उसे कार खरीद कर दे दूँ इसके जवाब में मैंने कहा कुछ समय के लिए तो ठीक है परंतो लंबे समय के लिए आप उसे क्या सिखा पाएंगे क्या आप अपने बच्चे की कार प्राप्त करने की इच्छा से उसे कुछ सीखने के लिए प्रेजित कर सकते हैं अचानक उसकी टूबलाइट चमकी और वह तुरंद घर की तरफ चल दिया दो महिने बाद मुझे वैदोस्त मिल गया क्या तुम्हारे बेटे को उसकी नई कार मिल गई? मैंने पूछा नहीं उसे नहीं मिली परंतु मैं गया और उसे कार के लिए तीन अजार डाटल दे दिये मैंने उसे कहा कि वह अपने कॉलेज के पैसे के बजाए मेरे पैसे का उप्योग करे मैंने कहा यह है तो आपकी उधारता है? नहीं उस पैसे के साथ एक शर्त भी जुड़ी है मैंने आपकी सला मान ली और उसकी कार खरीदने की परबल इच्छा के साथ सीखने की सर्त भी लगा रखी है शर्त क्या है? मैंने पूछा पहले तो हमने आपके कैश पलो गेम का साहरा लिया हमने इसे खेलते हुए पैसे के समझदारी से इस्तिमाल पर एक लंबा विचार विमर्ज किया फिर मैंने उसे वाल स्ट्रीट जनरल की सदस्ता दिलवा दी और स्टाक मार्केट पर कुछ पुस्त केंवी दिलवाई फिर दिखत कहां थी? मैंने उससे कहा कि तीन हजार डालर उसके हैं परंतु वह इसे सीधे कार नहीं खरीच सकता वह इनके स्टोक खरीदे और बेच सकता है खुद का ब्रोकर ढूंड सकता है और एक बार वह इन तीन हजार डालर के छे हजार डालर बना लेता है तो वह अपनी कार खरीच सकता है और बाकी के तीन हजार डालर उसके कालेज के फंड में जाएंगी मैंने पुछा और इसके परिणाम क्या निकले? वह सुरुआत में किसमत वाला रहा परंतो कुछ दिनों बाद उसे अपने मुनाफे के सारी रकम गवा दी तब वह सचमुच रूची लेने लगा आज चाहिवे दोजार डालर के गाटे में हो परंतो उसकी रूची बहुत बढ़ गई है उसने मेरे दुआरा खरीदी सारी कितबें बढ़ डाली और वहे और ज़्यादा पुस्तकों की खोज में पुस्तकालिया भी चला गया वहे मन लगाकर वाल स्ट्रीट जनरल पढ़ता है सुचकों पर नजर रखता है और MTV के बजाए CNBC देखता है उसके पास केवल एक जार डालर बचे हैं परन्तु उसकी रूची और ग्यान आश्मान को चू रही है वहे जानता है कि अगर वहे इस पैसे को खो देगा तो फिर उसे दो सालों तक अपने पैरों पर ही चलना पड़ेगा परन्तु उसकी ऐस कोई खास चिंता नहीं पड़ी यह अब उसे कारा हसिल करने में ज्यादरूची नहीं है क्योंकि उसे एक एसा खैल मिल गया है जिसमें उसे ज्यादा अनन दिलता है क्या होगा अगर वहे सारा पैसा हार जाता है मैंने पूछा जब होगा तब देखा जाएगा मैं तो चाहूँगा कि वह अपी सारा पैसा हार जाए बजाए इसके कि वह हमारी उम्र में आकर सारा पैसा हारे और इसके अलावा मैं तो यह मानता हूँ कि उसकी सिक्षा पर खर्च किये गया यह सर्वसरेश तीन जार डालर थे जो वह सीख रहा है वह जिन्दगी वर उसके काम आएगा और वह पैसे की ताकत का सम्मान का भी सीख गया है मुझे लगता है कि अब उसके जेव का छेट बंद हो चुका है जैसा मैंने खुद को सबसे पहले पैसे देंवाले खंड में कहा था अगर कोई वेक्ति आतमानुसासन की ताकत हासिल नहीं कर सकता तो बेतर यही होगा कि वह कभी अमीर बनने की कोशिश नहीं करें सैदान्तिक एसाब से संपत्य वाले कालम से कैस्पलो विक्षित करने की परकिरिया आसान नजर आती है परंतो इसमें पैसे की दिशा देने की मानसिक शक्ती की जरूरत होती है जो मुश्किल सावित होती है बाहरी आकरशनों और परलोबनों के कारण आज की खरिदारी की दुनिया में यह ज्यादा आसान होगे चला है कि पैसे को पूरा उड़ा दिया जाए कमजोर मानसिक शक्ती के कारण ही वह पैसा सबसे कम परतिरोध वाले रास्ते पर बहे जाता है यही गरीबी और आर्थिक संगर्स का कारण है मैंने फाइनेंसियल समझदारी का यह है आंकडों का उदारन इसलिए दिया ताकि पैसे से ज़्यदा पैसे कमाने की योगता को जाना जा सके अगर हम सो लोगों को साल के शुरू में दस अजार डालर दे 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 तो साल के अंत में क्या होगा असी के पास कुछ भी नहीं बचेगा वास्ता में कई तो ज़्यदा करज में दवे होंगे क्योंकि उन्होंने नई कार, फ्रीज, टीवी, वीचियार या छुट्टियों के लिए नगत पैसा दिया होगा सोला ने उस दस अजार डालर को पांच से दस फिजदी बढ़ाया होगा और चार ने इसे बीस अजार डालर या लाखों डालर तक बढ़ाया होगा हम किसी प्रोफेशन को सीखने के लिए स्कूल जाते हैं ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें मेरे विचार में यह सीखना भी मैं तो पूर्ण होता है कि पैसे से अपने लिए कैसे काम करवाया जाई मैं भी हर व्यक्ति की तरह विलासिता की वस्तों से प्रेम करता हूँ अंतर यह है कि कई लोग अपने विलासिता को करज लेकर खरीदते हैं यह पडोशियों से परत्योगिता करने का जाल है। जब मैं कार खरीदना चाहता था तब आसान रास्ता यही था कि मैं अपने बेंकर को बुला कर लोन ले लेता। परन्तु मैंने दाइतो वाले कालम को बढ़ाने के वज़ाए संपत्ती वाले कालम पर ध्यान के इंद्रित र के निरित करते हैं और पैसा बनाने पर ध्यान के निरित नहीं करते हैं यहाई रास्ता उत समय के लिए तो आसान है परन्तु लंबे समय में यहाई बहुत मुश्किल सापित होता है यहाई एक ऐसी बूरी आदट है जो हमें इनसानों के रूप में और राष्ट के रूप में भी है याद रखें आसान रास्ते अक्सर मुस्किल बन जाते हैं और मुस्किल रास्ते अक्सर आसान बन जाते हैं जितनी जल्दी आप खुद को और अपने प्रियजनों को पैसे के सासके रूप में परशिक्षित कर लेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा पैसा बहुत बड़ी ताकत है दुर्भग ऐसे लोग पैसे की ताकत को अपने खिलाप इस्तेमाल करते हैं अगर आप में पैसे की समझ कम है तो पैसा आपके उपर राज करेगा यह आप से ज्यादा स्मार्ट होगा अगर पैसा आपसे ज्यादा स्मार्ट बन जाएगा तो आप इसके लिए जिन्दगी भर काम करते रहेंगे पैसे के उपर सासन करने के लिए आपको इससे ज्यादा स्मार्ट बनना होगा फिर पैसा वही करेगा जो आप इससे कहेंगे यह आपके आग्या का पालन करेगा इसके गुलाम होने के बज़ाए आप इसके मालिक होंगे यही आर्थिक समझदारी है नमबर नो, नाइकों की जुरुत मिथक की ताकत जब मैं छोटा था तब मैं विली मेज, हैंक आरन, योगी बेरा का बहुत बड़ा प्रसंद सकता वे मेरे आदर्स थे लिटिल लीग खेल रहे बच्चे के रूप में मैं उनकी तरह होना चाता था मैंने उनके बेसबाल कार्ड भी सहीज रखे थे मैं उनके बारे में सब कुछ जान लेना चाता था मैं उनके बारे में सभी आंकड़े जानता था उनके बेटिंग के उसक, उन्हें मिलने वाली धन्राशी और वे किस तरह बड़े हुए, सब कुछ मैं सब कुछ इसलिए जानना चाता था क्योंकि मैं उनके जैसाब बनना चाता था नो या दस साल की उमर में मैं जब बेसबाल खेलने के लिए मैदान पर जाता था तो वह मैं नहीं जाता था बलकि मेरे रूप में योगी या हैंक मैदान पर उतरते थे यह सीखने के सबसे ससक तरीकों में से एक है जो हम बड़े होने के बाद खो देते हैं हम अपने नाइकों को खो देते हैं हम अपने नोसिखिये पन को खो देते हैं आज मैं अपने घर के पास छोटे बच्चों को बासकेट बाल खेलते देखता हूँ कोर्ट पर वे छोटी जानी नहीं होते वे तो माइकल जोडन, सर चार्ल्स या कलाइड होते हैं आदर्स नाइकों की नकल करना ग्यान प्रापत करने का सचा और सचक तरीका है और इसलिए जब O.G. सिंक्चन की तरह का नाइक बदनाम होता है तो इतने चिख पुकार मस्ती है यह किसी अदालती कारवाई से जड़ा होता है यह एक आदर्स नाइक को खो देना होता है एक A.C. व्यक्ति जिसकी तरह बनने का सपना लोग बच्पन में संजोई रहते हैं और वे जिसकी पूजा करते हैं अचानक हमें उस व्यक्ति को अपनी जिन्दगी से निकालना पड़ता है जब मैं बड़ा बोल गया था तो मेरे नाइक बदल गए थे मेरे गोल के हीरो बने पीटर जैक्प्शन फ्रेड कपल्स और टाइगर बूर्स मैं उनके शोट की नकल करता था हूँ और उनके बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिश करता हूँ मेरे आदर्स नाइको में डोनाल्ड ट्रम्प, वारेन बूफे पीटर लेंच, जाद सोरोस और जिम राजर्स भी है बड़ा हो जाने के बाद मैं उनके आंकडे उसी तरह जानता हूँ जिस तरह कि अपने बच्पन में बेस्पाल हिरोज के आंकडे जानता था मैं अनुसरन करता हूँ जब बारेन बूफे निवेस करते हैं और बाजार के बारे में उनके नजरिये के बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिश करता हूँ मैं बूफे स सुन्ने के अनकी तकनिक को समझा सकूँ और मैं द। टरंप के बारे में बीच्पन बारे में इसलिए पढ़ने करता हूँ जिस तरह मैदान पर बेसबाल के लिए बेटिंग करते जाते समय मैं खुद की भूमिका में नहीं होता था उसी तरह जब मैं बाजार में उतरता हूँ या मैं कोई सोधा करता हूँ तो मैं आवचेतन रूप से ट्रम्प की बातुरी का अबिने करता हूँ या जब मैं किसी प्रवर्ती का विशलेशन करता हूँ तो मैं उसे इस तरह देखता हूँ जैसे पीटर लिंच यह काम कर रहे हूँ आदर्सनाइक होने से हम अपनी कच्ची परतिबा के व्रहद सुरूत का दहन करते हैं परन्तु आदर्सनाइका में प्रेरित करने से भी ज़्यादा बड़ा काम करते हैं वे चीजों को ज़्यादा आसान बना देते हैं चीजें आसान दिखने के कारण हम भी उनी की तरह बनना चाते हैं अगर वे ऐसा कर सकते हैं तो मैं भी यही कर सकता हूँ जब निवेस की बात आती है तो ज़्यादातर लोग इसे बहुत कठिन समझते हैं इसके बजाए उन्हें आदर्स नाइकों की तलास करना चाहिए जो इन्हें आसान बना देते हैं नमबर दस सिखाओ और आपको हासिल होगा देने की शक्ती मेरे दोनों डैडी सिखशक थे मेरे अमीर डैडी ने मुझे ऐसा सबग सिखाया जो मेरे साथ जिन्दगी वर चल रहा है और वह सबग था परोपकार करना या देना मेरे पढ़े लिखे डैडी ने अपने समय और ग्यान द्वारा दूसरों को बहुत दिया परन्तु शायद ही कभी अपना पैसा दिया हो जैसा मैं बता चुका हूँ वे सामाने ता कहा करते थे कि वे तभी देंगे जब उनके पास कुछ अतरिक धन होगा और उनके पास कभी भी अतरिक धन नहीं होता था मेरे अमीर डैडी ने पैसा भी दिया और शिक्षा भी वे देने के इसी दान्त में पक्का यकीन रखते थे अगर आपको कुछ चाहिए तो आपको पहले कुछ देने की जरूरत है वे हमेशा कहा करते थे जब उनका हाथ तंग होता था तब भी वे अपनी चर्च या अपनी पसंदिदा धार्मिक संस्था को दान देते थे अगर मैं आपके पास कोई विचार छोड़ना चाहता हूँ तो वह विचार यही होगा जब भी आपको किसी चीज़ की कमी या जरूरत मैसस हो तो पहले उस चीज़ को दे दें बाद में वह बाल्टियों से बरकर आपके पस लोटाएगी यह पैसा, मुस्कुराहाट, प्रेम, दोस्ती सभी के बारे में सही है मैं जानता हूँ कि कोई भी व्यक्ति इसा नहीं करना चाहेगा परंतु मैंने इसा किया है और इसके फाइदे भी उठाई है मैं विश्वास करता हूँ कि आदान पर्दान का सिदान सही है और इसलिए मैं वही चीज़ देता हूँ जो मैं पाना चाहता हूँ मुझे पैसा चाहिए इसलिए मैं पैसे देता हूँ और यह कई गुना होकर मेरे पास वापिस आ जाता है मैं विक्री बढ़ाना चाहता हूँ इसलिए मैं किसी और विक्तिगी कुछ बेजने में मदद कर देता हूँ और मेरे विक्री बढ़ जाती है मैं संपर्क बढ़ाना चाहता हूँ तथा मैं किसी और की संपर्क बढ़ाने में मदद कर देता हूँ और जादू की तरह मेरे भी संपरक बढ़ जाते हैं मैंने सालों पहले एक काहाउत सुनी थी इस वर को कुछ नहीं चाहिए पर इनसानों को देना चाहिए मेरे अमीर डेडी एकसर कहा करते थे गरीब लोग अमीरों से ज़्यदा लालची होते हैं उन्होंने इसे समझाते हुए कहा कि अगर कोई व्यक्ति अमीर है तो वह व्यक्ति दूसरों द्वारा चाहिए कुछ चीज़ दे रहा है मेरे जीवन में मेरे तमाम वर्सों में जब भी मैंने पैसे की कमी या जरूरत महसूस की है तो मैंने पहले तो अपने दिल को टटोला है कि मैं क्या चाहता हूँ और फिर इसे देने का फैसलात किया है और जब मैंने दिया है तो यह हमेशा मेरे पास वापस लोटा है यह मुझे उस व्यक्ति की कहनी याद दिलाता है जो जाड़े की ठंडी रात में लकडियां लेकर बैठा है और पास में धीमे धीमे जल रेश्टो पर चिला रहा है जब तुम मुझे गर्मी दोगे तब मैं कुछ लकडियां अंदर डालूँगा और जब पैसे प्रेम सुक बिक्री और संपर्क की बात आती है तो हर व्यक्ति को यही याद रखने की जरूरत है कि जो आप चाते हैं पहले आप उसे दे दे और यह कई गुना होकर आपके पास लोट आईगा बहुदा केवल यही सोचने की परकिरिया से भी कि मैं क्या चाता हूँ और इसे किसी और को किस तरह दे सकता हूँ मेरे अंदर उदारता का ज्वर आने लगता है जब भी मैं यह देखता हूँ कि लोग मेरी तरफ देखकर नहीं मुस्करा रहे हैं तो मैं आराम से मुस्कुराना और हेलो करना चालू कर देता हूँ और जादू की तरह मेरे आसपास अचानक बहुत से मुस्कराने वाले लोग जमा हो जाते हैं यह सच है कि आपकी दुनिया केवल आपका दरपन है तो इसलिए मैं कहता हूँ सिखाओ और आपको मिलेगा मैंने पाया है कि मैं सीखने वालों को जितनी गंबेरता से जितना ज़्यादा सिखाता हूँ मैं भी उतना ही ज़्यादा सीखता हूँ अगर आप पैसे के बारे में सीखना चाते हैं तो इसे किसी और को सिखाई ऐसा करने से आपके दिमाग में बहुत से नए विचारों और फार्मूलों की बाड़ा जाएगी ऐसे भी समय आये हैं जब मैंने दिया है और कुछ भी वापस नहीं लोटाया या जो मुझे मिला वह मैं नहीं चाता था पर अंतु करीबी जांच और आतम अवलोकन से मुझे पता चला कि उन मामलों में मैं देने के लिए नहीं दे रहा था बलकि पाने के लिए दे रहा था मेरे डैडी ने सिक्षकों को सिखाया और वे एक मास्टर टीचर बन गई मेरे अमीर डैडी ने युवा लोगों को अपना बिजनस करने का तरीका सिखाया मैं पीछे पलट कर देखता हूँ कि यह सीखने वालों की अपनी ग्यान के प्रती उदारता ही थी जिसके कारण वे ज़्यादा स्मार्ट बन गई इस दुनिया में ऐसी ताक्ते हैं जो हमसे ज़्यादा स्मार्ट है आप वहां खुद अपने दम पर पहुंच सकते हैं परन्तों उन ताक्तों की मदद से वहां पहुंचना ज्यादा आसान होता है आपको बस इतना ही करना है कि आप उदार हों और वे ताक्तें भी आपकी प्रती उदार होंगी धन्यवाद आइए चलते हैं अध्याई दस की और जो है और चाधा चाहिए कुछ काम जो आपको करने चाहिए आपका दिन शुब हो रिछ डैड, पूर डैड, अध्याई दस और चाहिए कुछ काम जो आपको करने चाहिए हो सकता है कि कई लोग मेरे दस कदमों से संतोष्ट ने हो उनकी नजर में यह फिलोस्पी जदा है और इसमें काम की बातें कम है मैं यह मानता हूँ कि फिलोस्पी भी उतने ही मैतवपूर्ण है जितने की काम की बातें एसे कई लोग हैं जो सोचने के बजाए करना चाते हैं और एसे लोग भी हैं जो सोचते हैं परंतु करते कुछ नहीं है मैं यही कहूंगा कि मैं दोनों परकार के लोगों का सही योग हूँ मैं नई विचारों को पसंद करता हूँ और मैं काम करना भी पसंद करता हूँ तो उन लोगों के लिए, जो किस तरह शुरू करें के बारे में कुछ मार्ख दर्शक बातें जानना चाते हैं मैं संक्षेप में कुछ ऐसी बातें बताउंगा जो मैं करता हूँ आप जो कर रही हैं वह करना बिंद कर दें दूसरे सबदों में, आवकास लें और यह आंकलन करें कि कौन से चीज़ काम आ रही है और कौन से चीज़ काम नहीं आ रही है पागल्पन की परिवथा साइ यही है, कि आव व़ही चीज़ करते चले जाएं और अलग पर इनाम की आफिक्षा करें जो सफल नहीं हो रहा है वहे करना बंद कर दें और कुछ नया करने की खोजें नए विचारों की तलास करें नए निवेस के विचारों के लिए मैं किताब की दुकान में जाता हूँ और अलग-अलग तथा अनूठे विशो पर पुस्त के ढूनता हूँ मैं उन्हें फार्मूलों का नाम देता हूँ मैं कैसे करें पुस्त के उस फार्मूले के लिए खरीता हूँ जिसके बारे में मैं कुछ भी नहीं जानता उधारन के लिए मैंने एक किताब की दुकान में जोल मासको विर्ज की पुस्तक The 16% Solution देखी मैंने वह पुस्तक खरीदी और पड़ डाली ततकाल काम करें अगले बुद्वार को मैंने बिल्कुल वही किया जो पुस्तक में कहा गया था मैंने हर कदम पुस्तक के अनुसार उठाया था वकिलों के आफिसों या बैंक में मैंने रियल एस्टेट के सोदों के साथ भी यही किया है ज्यादातर लोग तकाल कदम नहीं उटा थे या वे एक तरह से इस बात का इंतजार करते हैं कि कोई आएगा और उन्हें बताएगा कि उनके दोरा सिखा गया नया फार्मूला गलत है और उसका अनुसरन करना बिलकुल बेकार है मेरे पडोसी ने मुझे बताया कि मेरा सोला फिजदी का फार्मूला क्यों बेकार है बहराल मैंने उसके बात पर इसलिए ध्यान नहीं दिया क्योंकि उसने कभी ऐसा करके नहीं देखा था किसी ऐसे आदमी को खोजे जिसने वह किया हो जो आप करना चाते हैं उन्हें लंच पर ले जाएं उनसे टिप्स लें बिजनस की बारिकियां समझे अपने सोला फिजदी के प्रमान पत्रों के लिए मैं काउंटी टेक्स आफिज गया और मैंने वहाँ पर काम करने वाले सरकारी करमचारियों को खोजा मैंने यह पाया कि वहबी इन में नुएस करती है तदकाल ही मैंने उसे लंच का नोता दे दिया उसने रोमान चित होकर मुझे यह समझा दिया इसे कैसे करना है और उसने अपना पूरा ग्यान मेरे सामने प्रोस दिया लंच के बाद उसने पूरे दिन मुझे वह जगें दिखाई जहां मैं इस तरह का सोदा कर सकता था अगले दिन तक मैंने उसकी मदद से दो बड़ी जायदतों को पा लिया था और मैं तब से उन पर 16 फिस्दी की दर से ब्यास कमा रहा हूँ मुझे पुस्तक पढ़ने में एक दिन लगा कदम उठाने में एक दिन लगा लंच में एक गंटा लगा और दो बड़े सोदे करने में केवल एक दिन लगा कक्षाओं में भाग लें और टेप खरी दें मैं अकबारों में नई और रोचक कक्षाओं की खबर रोज़ा ना खोज़ता रहता हूँ इन में से कई तो मुफ्त होती है या उनकी फिस्द बहुत कम होती है मैं जो सीखना चाता हूँ उस विशे पर मैं महेंगे से मिनारों में भी जाता हूँ मैं इसलिए अमीर हूँ और मुझे इसलिए नोकरी करने की कतई जुरूरत नहीं है क्योंकि मैंने इस तरह के पाठ्ठे करमों में भाग लिया है मेरे कुछ दोस्त हैं जो मुझे यह बताया करते थे कि इस तरह के करकरमों में भाग लेकर मैं अपना समय और पैसा दोनों बरबाद कर रहा हूँ वे आज भी वही काम कर रही है हमेशा आफर देते रही जब भी मैं कोई रियल इस्टेट की प्रोपर्टि चाहता हूँ तो मैं कई प्रोपर्टि देखता हूँ और आम तोर पर एक आफर लिख देता हूँ अगर आप नहीं जानते कि सही आफर क्या होना चाहिए तो यह मैं भी नहीं जानता यह तो रियल इस्टेट एजेंट का काम है वे ओफर का आंकड़ा देते हैं मैं जहां तक संभव हो सकता है कम से कम काम करता हूँ मेरी एक मित्र चाती थी कि मैं उसे अपार्टमेंट हाउस खरीदना सिखाऊं एक शेनिवार को वे है उसका एजेंट और मैं गए और हमने छे अपार्टमेंट हाउस देखे चार तो गटिया थे परन्तु दो अच्छे थे मैंने उससे कहा कि वह सभी छे पर आफर लिखे और मालिकों द्वारा मांगी गई कीमत से आदी का आफर दे यह सुनते ही उसे और उसके एजेंट को दिल का दोरा पढ़ते पढ़ते बचा उसके हिसाब से यह बत्तमी जी होगी और इससे मकान मालिकों को बुरा लग सकता है परन्तु मैं वास्तों में नहीं सोचता कि एजेंट इतनी कड़ी मेनत करना चाहता था इसलिए उन्होंने कुछ नहीं किया और वे एक बेतर सोदे की तलास में चले गई उन्होंने कभी कोई ओफर नहीं दी और वह आज भी सही कीमत पर सही सोदे के लिए भटक रही है आप नहीं जानते हैं कि सही कीमत क्या है जब तक कि सोदा करने के लिए आपके सामने दूसरी पार्टी नहीं हो ज्यादा तर बेचने वाले बहुत ज्यादा किमत मांगते हैं यह दुरलब ही है कि कोई बेचने वाला वास्तो में इसी किमत मांगे जो वास्तो एक मुल्या से कम हो इस काने से हमें यह सिख्षा मिलती है कि हमें आफर देना चाहिए जो लोग निवेसक नहीं होते उन्हें ये समझ ही नहीं होती कि कोई चीज बेचना कितना कठिन होता है मेरे पास एक रियल एस्टेट की प्रोपर्टी थी जिसे मैं महीनों से बेचना चाहता था मैंने किसी भी चीज का स्वागत किया होता मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं बढ़ता कि कीमत कितनी कम थी उन्होंने अगर मुझे दस सूरों का वियाफर दिया होता तो भी मैं खुश हो गया होता ओफर की कीमत से नहीं बलकि इस बात से कि कोई तो मेरी प्रोपर्टी में रूची रखता है इसके जवाब में मैं बदले में पूरे के पूरे सूरों फार्म को हसल करने की कोशिस करता तो यहे खेल इस तरह से खेला जाता है खरीदने और बेचने का खेल बड़ा मज़ेदार होता है इस बात का हमें सांद्यान रखें यह मज़ेदार है और यह केवल एक खेल है ओफर देते रहें कोई तो कभी हाँ कहेगा और मैं हमेशा अपने आफर में बचाओ के वक्या डाल देता हूँ रियल इस्टेट में मैं हमेशा अपने ओफर में यह लिखता हूँ कि बिजनस पार्टनर के अनमोदन के बाद ही यह समझो था अंतिम माना जाएगा मैं यह कभी नहीं बताता कि मेरा बिजनस पार्टनर कौन है ज्यादातर लोग यह नहीं जानते कि मेरी बिजनस पार्टनर मेरी बिल्ली है अगर वे आफर को मान लेते हैं और मैं सोदा नहीं करना चाता तो मैं घर फोन लगाता हूँ और अपनी बिली से बात कर लेता हूँ मैं यह आजीगों करीब वक्त वे इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप यह जान सकें कि यह खेल कितना आसान और सरल है ज्यादातर लोग चीजों को बहुत ज्यादा जटिल बना देते हैं और उन्हें काफी गंविरता से ले लेते हैं एक अच्छा सोदा खोजना या सही बिजनस डूडना सही लोग या सही निवेसक डूडना दरसल डेटिंग यही तरह है आपको बाजार में जाना होता है और बहुत से लोगों से बात करनी होती है और बहुत से ओफर देने होते है कई ओफरों का जवाब देना होता है तर्चा करनी होती है एस्वीकार या स्वीकार करना होता है मैं जानता हूँ कि एसे भी अकेले लोग होते हैं जो घर पर बैठकर फोन की घंटी बजने का इंतजार करते रहते हैं परन तो जब तक आप सिंडी कारफोर्ड या टाम क्रूज नहीं होते हैं मैं सोचता हूँ कि आपके लिए बेहतर तो यही होगा कि आप बाजार में जाएं चाहे सूपर मार्केट में ही चले जाएं खोजें, आफर दें, ऐस्विकार करें, सोदे बाजी करें और स्विकार करें यह जिन्दगी में हर चीज के बारे में दोराई जाने वाली प्रकिरिया है महिने में एक बार, किसी निश्चित स्थान से दस मिनट तक जोगिंग करते हूए या टहलते हूए, या गाड़ी चलाते हूए निकले मैंने अपने उच बहतरिन रियल इस्टेत के निवेस्तों जोगिंग करते समय ही खोजी है मैं एक साल तक किसे निश्चे धायरे में जोगिंग करता था मैं परिवर्तनों को देखता रहता था किसी भी सोदे में फाइदे के लिए दो तत्वों का होना जरूरी है एक तो सोदा और दूसरा परिवर्तन हलांकि सोदे तो बहुत से होते है परन्तु परिवर्तन को भाप लेने से सोदा एक फाइदे मन मौके में बदल जाता है इसलिए जब मैं जोगिंग करता हूँ तो मैं जोगिंग करने के लिए एसी जगह चुनता हूँ जहां मैं निवेस करना चाहता हूँ बार बार उसी जगे के चक्कर लगाने से मैं वहाँ हो रही छोटे छोटे परिवर्तनों को देख सकता हूँ मैं एसे रियल स्टेट के साइन बोर्ड को भाप लेता हूँ जो वहाँ काफी लंबे समय से लगे भी है इसका मतलब यह होता है कि बेचने वाला सोधा करने के लिए बहुत ज़्यादा ही चुक होगा मैं जाते वे ट्रुकों को भी दिखता हूँ और आते वे ट्रुकों पर भी निगा लगाए रखता हूँ मैं रुक कर ड्राइवरों से बात करता हूँ मैं डाकियों से भी बात करता हूँ उन्हें अपने इलाके के बारे में गजब की जानकरी होती है मैं एक बुरा इलाका खोज लेता हूँ खासकर एसा इलाका जहां लोग किसी बुरी खबर से डरे हुए होते हैं मैं वहां साल में कई बार यह देखने के लिए चक्तर लगाता हूँ कि सुधार के लक्षन कहा नजर आ रही है मैं रिटेलर से बात करता हूँ खासकर नए दुकानदारों से और उनसे यह पूचता हूँ कि वे इस इलाके में क्यों आए हैं इसके लिए महिने में कुछ मिनट का समय देना होता है और मैं इसे तब करता हूँ जब मैं कसरत कर रहा होता हूँ या इसी तरह का कोई दूसरा का कर रहा होता हूँ जैसे स्टोर जाने या आने का काम स्टोक के मामले में मुझे पीटर लिंस की पुश्तक beating the street इसलिए बहुत ज़ारा पसंद है क्योंकि इसमें एसे स्टोक को चुनने का फार्मूला दिया गया है जिनकी कीमते बढ़ने वाली है मैंने यह पाया है कि कीमत पढ़ने के सिदान्थ हर जगे एक जैसे होती है साहे वे रियल इस्टेट हो, स्टोक हो, म्यूचिल फंड हो, नया पालतु कुता हो, नया घर हो, नया जीवन साती हो या लॉन्डरी के डिटरिजेंट पर बार्गेनिंग हो पर किरिया लगबग वही रहती है आपको यह जानने की जरूरत होती है कि आप किस की तलास कर रहे हैं और इसके बाद आपको उसे तलास ना होता है ग्रहा का हमेशा गरीब क्यों रहेंगे जब सूपर मार्केट में कोई सेल लगती है जैसे टोईलेट वेपर की तो ग्रहा क दोड़कर स्टोक इकठा कर लेते है जब स्टोक मार्केट में सेल लगती है जिसे सामने तेक क्रेस या उतार या सुधार कहा जाता है तो ग्रहा क इसे दूर भाग जाते है जब सूपर मार्केट अपनी कीमतें बढ़ा देता है तो ग्रहा क कहीं और जाकर खरीद दाई करता है जब स्टोक मार्केट अमनी कीमतें बढ़ा देता है तो गरहाख खरीदना शुरू कर देता है सही जगों पर खोजिए मेरे पड़ोसी ने कांडो मीनियम एक लाख डोलर में खरीदा मैंने उसके बगल में यह वैसा ही कांडो मीनियम पचास अजार डालर में खरीदा उसने मुझे बताया कि वैकीमतों के बढ़ने का इंतजार कर रहा है मैंने उससे कहा कि फाइदा खरीदते समय होता है नहीं की बेजते समय उसने एक ऐसे रियल स्टेट ब्रोकर को चुना था जिसकी खुद की कोई प्रोपर्टी नहीं थी मैंने एक बार बैंक के फोरकलोजर डिपार्टमेंट की मदद ली थी मैंने एक ककशा में 500 डॉलर की फीज देकर यह सिखा था कि येसा कैसे किया जा सकता है मेरे पडोसी का विचार था कि रियल इस्टेट में निवेस की कक्षा के लिए 500 डॉलर की फीज बहुत महंगी थी उसने कहा कि उसके पास नए तो इतने पैसे हैं नए ही समय इसलिए अब वो है किमत बढ़ने का इंतजार कर रहा है मैं पहले तो उन लोगों की तलास करता हूँ जो खरीदना चाते हैं फिर मैं उस व्यक्ति को ढूंडता हूँ जो बेचना चाता है मेरा एक दोस्त एक प्लाट ढूंड रहा था उसके पास पैसा था परन्तु उसके पास समय नहीं था मैंने भी ढूंडना चालू किया और मुझे अपने दोस्त की जरूर्ट से बड़ा टुकडा मिल गया मैंने इसे एक विकल्ब के साथ जोड़ दिया अपने दोस्त को फोन किया और उसे इसका ओफर दिया उसे जमीन का छोटा टुकडा चाहिए था इसलिए मैंने उसकी जरूर्ट का टुकडा उसे बेज दिया और जमीन खरीद ली जमीन का बाकी बचा टुकडा मैंने मुफ्त में ही अपने पास रख लिया इस कहानी से हमें यह सिक्षा मिलती है केक खरीदो और उसे टुकडों में बांट दो ज्यादातर लोग अपनी हैसियत के मुताबिछ सामान की खोज करते हैं इसलिए ये कम सामान के ज्यादा कीमत चुकाते हैं चोटे विचार वाले लोगों को बड़े अवसर नहीं दिखते हैं इसलिए अगर आप ज्यादा अमीर बनना चाते हैं तो पहले तो बड़े विचारों को सोचना सुरू कीजी दुकांदा ज ा समान खरि़ने वालों को डिसकाउंट देते थे और वेकेवल ऐसा इस लिए करते हैं क्योंकि ज़्यादा थर दो साइज ज़्यादा खर्च करने वाले लोगों को पसंद करते हैं जियादा सामान खरेदने वालों को डिसकाउंट देते हैं और वेकेवल एसा इसलिए करते हैं क्योंकि जादा तर वियảoसाई ज्यादा खरच करने वाले लोगों को पसंद करते हैं अगर आप कम खरच भी करते हों तो भी आपको हमेसा बड़े विचार को ही सोचना चाहिए थे, मैंने यही सेरों के साथ भी किया, चोटे लोग हमेसा चोटे ही रहेंगे, क्योंकि उनकी सोट चोटी है, या तो अकेले ही काम करें, या फिर काम ही ने करें, इतिहास से सिखें, स्टोक एक्सचेंड की सभी बड़ी कमपनिया, चोटी कमपनियों की रूप में शुरू हु जब तक साथ साल की उमर में, उन्होंने अपना सब कुछ नहीं गवा दिया था, बिल गेट्स तीस साल से भी कम उमर में, दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से एक हैं, सक्रियता हमेसा निस्क्रियता को हरा देती है, अवसर पैचानने के लिए, केवल कुछ ही चीजी हैं, जो मैं करता आया हूँ, और अब भी कर रहा हूँ, इन में से सबसे महत्व कुछ शब्द है, किया और करो, जैसा इस पुस्तक में कई बार दोर आया जा चुका है, संपत्ति के पुरुषकार को पाने से पहले, आपको सक्रिय होना पड़ेगा, तो काम पर जुट जाएं, अ कोलेज की सिक्षा, आपका दिन सुभ हो, रिच डैड, पूर डैड, उपसाहार, केवल सात अजार डालर में ही कोलेज की सिक्षा, अब जब यह पुस्तक खतम हो रही है, और चपने जा रही है, मैं आपके साथ अपना एक अंतिम विचार बांटने जा रहा हूँ, इस पैसे की समस्य जिन्दगी की समन्य समश्यां को सुलजाया जा सकता है, वितिय प्रशिक्षन के बिना हम उनीगी से पिटे फार्मूलों के साहरे जिन्दगी काड़ देते हैं, जैसा कड़ी मेहनत करो, बचाओ, उधार लो और बहुत ज़्यादा टेक्स चुको, आज हमें ज्यादा समझदारी की जरूरत है, मैं निजे दी हुई कहानी को एक ऐसी आर्थिक समश्या के अंतिम उधारन के रूप में प्रस्तूत कर रहा हूँ, जिससे कई युवा परिवार आजजूज रही हैं, आप अपने बच्चों के लिए किस तरह अच्छी शिक्षा का इंति कर सकते हैं, और अपने खुद के रिटायर्मेंट के लिए पैसाई कठा कर सकते हैं, इसी लक्षे की प्राप्ति के लिए कड़ी मेहनत के बजाई वित्य अबुद्धी का प्रियोग किस तरह किया जा सकता है, यह इसी का उधारन है, मेरा एक दोस्त एक दिन अपना जमा कर रहा था, और अब तक उसके पास 12,000 डॉलर जमा कर लिए गई थे, उसे अपने बच्चों को कालेज बेजने के लिए 4,000,000 डॉलर की जरूरत थी, उसके पास इसे जमा करने के लिए 12 साल थे, क्योंकि उसका सबसे बड़ा बच्चा तब 6 साल का था, यह 1991 की बात थी और उस समय फिनिक्स का रियल स्टेट बाजार दुर्दसा में था, लोग बाग अपना घर पार बेचने में लगे थे, मैंने अपने इस सहवाटी को सुझाया, कि उसके पास म्यूचल फंड में जो पैसा जमा है, उसके कुछ हिस्से में वह एक घर खरीद ले, यहे विचार उसे कुछ-कुछ जम गया, और हम इस सम्भावना पर विचार करने लगे, उसकी मुख्य चिन्ता यह थी, कि एक और घर खरीदने के लिए उसकी बैंक में क्रेडिट नहीं थी, और उसके पास इतना नगद नहीं था, मैंने उसे पर होसा दिलाया, कि किसी प्रोपर्टी को फाइनांस करवाने के लिए, बैंक के पास जाने के लाव़ दूसरे रास्ते भी होते हैं, हमने दो हपतों तक मकान खोजा, एक एसा घर जो हमारी सारी जरूरतों को पूरा करता हो, चुनने के लिए हमारे पास बहुत से घर थे, इसलिए हमें शोपिंग में मज़ा भी पारा आता, आखिरकार हमने एक अच्छे महले में तीन बेटरूम और दो बात वाला घर खरीद लिया, घर पसंद किया, मालिक उसी दिन घर बेचना चाहता था, क्योंकि वहे और उसका परिवार कैलिफोर्निया के लिए जा रहे थे, जहां उसकी नोकरी उसका इंतजार कर भी थी, वहे एक लाग दो हजार डालर चाहता था, परंतो हमने उसे उन्यासी हजार का आफर दिया, उसने ततकाल उसे मन्जूर कर लिया, उसकर पर एक नोन कौलिफाइंग लोन था, जिसका मतलब यह था, कि कोई बिना नोकरी वहला आदमी भी, उसे बेंकर के अनुमोदन के बिना खरीद सकता था, मकान मालिक पर 32,000 डालर का खर्ज बागी था, इसलिए मेरे दोस्त को केवल बचे हुए 7,000 डालर का انतिजाम करना था, जो कर्ज की रकम और खरीदने की रासी का अंतर थी, जैसे ही मालिक ने घर खाली किया मेरे दोस्त ने मकान की रहे पर उठा दिया सारा खर्च निकालने के बाद जिसमें करज की किस्त भी शामिल थी उसकी जेब में हर मेंने 125 डालर आने लगे उसकी योजना थी कि वह मकान को 12 साल तक अपने पास रखे और हर मेंने मिलने वाली अतिरिक 325 डालर का उप्योग करके जल्दी से जल्दी करज उतार दे हमने अनुमान लगाया कि 12 सालों में करज का एक बड़ा भाग चुक जाएगा और जब उसका वहला बच्चा काले जाएगा तो उसके पास 800 डालर पर 3 महा की अमदनी होगी अगर उस मकान की किमत बढ़ जाती है तो वह घर को बेच भी सकता है 1994 में फिनिक्स में रियल इस्टेट मार्केट अचानक बदल गया और उसे उसी घर के लिए उसके किराईदार ने 156,000 डॉलर का ओफर दिया जो उस घर में रहता था और उससे प्रेम करने लगा था एक बार फिर उसने मुझसे पूछा कि इस बारे में मैं क्या सोचता हूँ और मैंने वास्तविक रूप से कहा कि वह इसे 1031 टेक्स विहिन एक्सचेंज के आदार पर बेच दे अचानक ही उसके पास लगबग 80,000 डालर अतिरिक ता गए मैंने ओस्टिन टेक्सास में अपने एक और दोस्त को फोन किया एक मिनी स्टोरेज फैसिलिटी में लगा दिया तीन महीने के बीतर उसे हर महीने लगबग 1000 डॉलर के चेक मिलने लगे इसे वह कालेज म्यूचल फंड में जमा करने लगा और वह बहुत तेजी से बढ़ रहा था 1996 में मिनी वेर आउस बिक गया और उसे बिकरी के हिस्से के रूप में लगबग 30,000 डॉलर का चेक मिला जो उसने एक नए प्रोजेक्ट में लगा दिये जिससे उसे हर मेंने 3,000 डॉलर से ज़्यादा आमदनी होने लगी जो उसके कालेज म्यूचल फंड में जाने लगी उसे अब पूरा विस्वास है कि उसका 4,000,000 डॉलर का लक्षे आसानी से हासिल हो जाएगा और इसके लिए उसे शुरुआत में केवल 7,000 डॉलर और थोड़ी सी वित्य गुद्धी का इस्निमाल करना पड़ा उसके बच्चों को अब उतनी सिक्षा मिल रही थी जो वे हासिल करना चाते है और वह है अपनी मूल पुंजी का प्रियोग अपने रिटाइर्मेंट के लिए कर सकता है जो अभी उसके सी कर्परेशन में निवेस की हुई है इस सफल निवेस रिननिती के कारण अब वह जल्दी ही रिटाइर्मेंट ले सकता है इस पुस्तक को पढ़ने के लिए धन्यवाद मुझे आशा है कि इस से आपको कुछ समझ मिली होगी कि किस तरह पैसे की ताकत का इस्तेमाल किया जाए ताकि पैसा आपके लिए काम करे आज हमें बचे रहने के लिए भी पैसे की समझ की जरूरत है यहे विचार की पैसा बनाने के लिए पैसे की जरूरत होती है बित्य रूप से ना समझ लोगों का विचार होता है इसका यहे मतलब नहीं है कि वे समझदार नहीं है इसका मतलब केवल इतना है कि उन्होंने पैसे बनाने की कला अभी नहीं सिखी है पैसा केवल एक विचार है अगर आप ज़्यादा पैसा कमाना चाते हैं तो केवल अपने विचारों को बदल दीजिए हर आत्म निर्मित आदमी ने छोटे पहमाने पर एक विचार से शुरुआत की थी और बाद में इसे बढ़ा किया था यही निवेस के बारे में भी लागू होता है शुरू करने के लिए केवल कुछ डालर ही काफी है और बाद में इन से बड़ी रकम बनाई जा सकती है मैं इसे बहुत से लोगों से मिलता हूँ जो जिन्दिवी पर किसी बड़े सोदे के पीछे भागते रहते हैं या बड़े सोदे के लिए बहुत सा पैसा जुठाते रहते हैं परन्तु मेरी नजर में यह मुर्क ता पूर्ण है ज्यादातर मैंने ना समझ निवेसकों को अपना बड़ा अंड़ा एक ही समझोते में लगाते हुए और इस कारणों ने तेजी से बरबाद होते हुए देखा है वे अच्छे काम करने वाले हो सकते हैं वे अच्छे नागरिक हो सकते हैं परन्तु वे अच्छे निवेसक नहीं थे पैसे के बारे में सिक्षा और बुद्धी मैतवपून है जल्दी शुरुआत करें, कोई पुस्तक करी दें, किसी सेमिनार में जाएं, अब भ्यास करें, चोटी शुरुआत करें मैंने 6 साल से भी कम समय में 4500 डालर को 10 लाख डालर की संपति में बदला है जिस سے हर महीने 5000 डालर का कैस ऐल वाता है औरन्तु मैंने यह बच्पन से सीखा है मैं आपको सीखने के लिए इसलिए प्रेरित करता हूँ क्योंकि यह इतना मुश्किल नहीं है दरसल एक बार आपको इसकी लख पड़ जाए तो आपके लिए यह असान हो जाएगा मैं समझता हूँ कि मैंने अपना संदेश बहुत सपष्टा से पूंचा दिया है आपके हाथ में क्या है इस बात का निरने इस बात से होता है कि आपके दिमाग में क्या है पैसा केवल एक विचार है एक बहुत बढ़ी अपुस्तक है सोचिए और अमीर बनिये इसका सिरसकी यह नहीं है कि कड़ी मेंनत करिए और अमीर बनिये यह सीखें कि किस तरह आप पैसे से अपने लिए कठोर मेंनत करवा सकते हैं और आपकी जिन्दगी किस तरह ज्यादा आसान और सुखद हो सकती है आज इस बात की जरूरूरत है कि आप सुरुक्षात्मक खेल खेलने के बज़ाए स्मार्ट बने और अपनी बुद्धी का प्रियोग करें धन्यवाद